नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं kapil kathpal। जो आपका upcoming SBI Clerk Mains exam है उसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट सब सेक्शन रहता है जिसमें सबसे ज्यादा क्वेश्चंस आते हैं वो रहते हैं आरबीआई से रिलेटेड न्यूज या फिर बैंकिंग सेक्टर से रिलेटेड न्यूज। और आज के इस सेशन में मैं उन तमाम खबरों को या उन तमाम चीजों को आपके सामने लेकर आया हूं जो कि आरबीआई से रिलेटेड है, बैंकिंग सेक्टर से जुड़ी हुई है। उम्मीद करता हूं आपने मेरा एक Banking Current Affairs की जो मैराथन है वो ऑलरेडी आपने देख ली होगी, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए मैराथन थी, इसी चैनल पर अवेलेबल है। और ये वाली भी मैराथन मैंने अभी आपके लिए शेड्यूल की है जो कि एक रिकॉर्डेड फॉर्म में है आपकी। इस पर्टिकुलर मैराथन में जो आगे आने वाले सेक्शंस हैं इसमें आपको मैं अक्टूबर से लेकर जनवरी तक की जो भी आरबीआई की वेबसाइट से मैं डायरेक्ट पढ़ाऊंगा आपको, आरबीआई की वेबसाइट पे जितने भी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशंस या फिर प्रेस रिलीजेस आती हैं उन सभी के ऊपर डिटेल में डिस्कशन करेंगे। और ये सेशन ना ही केवल करंट अफेयर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, जबकि मैं उस पर्टिकुलरली सर्कुलर नोटिफिकेशन को पढ़ाते हुए आपको जो स्टैटिक बैंकिंग अवेयरनेस की टर्म्स होती हैं उनको भी कंप्लीटली मैं आपको समझाऊंगा। तो इस सेशन को आपके SBI Clerk Mains के पॉइंट ऑफ व्यू से तो आप देख ही सकते हैं, साथ ही साथ अगर आप एक SBI Clerk Mains के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं देखना चाहते, आप जस्ट नॉलेज गेन करना चाहते हैं जो स्टैटिक बैंकिंग अवेयरनेस की नॉलेज होती है, उसके लिए भी ये सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। सेशन के लास्ट तक बने रहेगा। सेशन थोड़ा लंबा है, ऑब्वियस है, मैं जानता हूं, लेकिन इसमें एक एक प्रेस रिलीज को, नोटिफिकेशन को, सर्कुलर को जो है वो निचोड़ा गया है, बहुत डिटेल में समझाया गया है, एक एक चीज को, एक एक शब्द को बड़े प्यार से समझाया गया है आपको। आपको यहां पर एक नया जोश, एक नया कुछ पैदा होगा और डेफिनेटली जो SBI Clerk Mains exam है उसमें आप बहुत बेहतर स्कोर कर पाएंगे इस सेशन को करने के बाद। प्लस मेरा जो सात घंटे की एक और मेरे इसी चैनल पर Banking Current Affairs की एक्सक्लूसिव मैराथन है, उस सेशन को करने के बाद, इस सेशन को करने के बाद, और आने वाले दिनों में मैं मंथ वाइज आपके लिए कंपाइलेशन लेकर आ रहा हूं अपनी करंट अफेयर्स की। तो ये सारे के सारे सेशन जो अभी एक हो चुका है ये आप देख रहे हैं, आने वाले दिनों में जो आने वाले हैं उन सबसे आपकी SBI Clerk Mains की तैयारी बहुत ही शानदार सॉलिड मैं करवाने का जिम्मे ले, ले चुका हूं। और बस जिम्मेदारी आपकी है कि इन सेशंस को ऑनेस्टली फॉलो कीजिए, अच्छे से फॉलो करिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं। इसमें कहीं कोई आ, ब्रेक नहीं होगा, कोई मैं लाइव चैट यहां पर पढ़ने नहीं वाला, जस्ट मैं पढ़ा रहा हूं, रिकॉर्डेड सेशंस हैं, पढ़ा रहा हूं और आप उसको पढ़ते जाइए, समझते जाइए, शांति से, आराम से पढ़ते रहिए। और उम्मीद करता हूं आप इस चैनल को फॉलो करते रहेंगे डेली करंट अफेयर्स के लिए, सब चीजों के लिए। मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना at the rate K Kathpal search करके, ताकि आपको मेरी बाकी क्लासेस की पीडीएफ्स, अपडेट्स वगैरह सब वहां पर मिल जाए। एट the rate के काठपाल लिखोगे, general awareness with Kapil Kathpal करके चैनल मिलेगा, उसी चैनल को ज्वाइन कीजिएगा। बेस्ट विशेस। चलिए शुरुआत करते हैं इस सेशन की।
International trade settlement in Indian rupees, opening of additional current account for export proceeds. ठीक है, ये न्यूज मैंने CURRENT AFFAIRS की क्लास में कराई थी, आपको याद होगा, आप में से बहुत सारे लोगों ने इस न्यूज को समझा था मेरे से। लेकिन अब क्या सर खास कराने वाला हूं, पहली चीज इस न्यूज की रिवीजन हो जाएगी क्योंकि इंपॉर्टेंट है, दूसरी चीज इसमें मैं और भी बहुत सारे कंसेप्ट लिंक कर करके आगे बताऊंगा, ठीक है। चलो, मैं बिल्कुल भी स्क्रीन पे मोबाइल पे नहीं देखूंगा, ठीक है, कोई कमेंट मैं एंटरटेन नहीं करूंगा। I will be focusing on that this thing, और बिल्कुल इस पर आपको ध्यान देना है। कहीं पर भी कोई दिक्कत होगी, आवाज नहीं आ रही है सर, कुछ नहीं दिख रहा, then I will look into that, but otherwise मैं किसी भी कोई क्वेरी नहीं एंटरटेन करने वाला, मैं पहले बता दूं, क्योंकि I want you to focus on this news hundred percent, किसी भी तरह से कोई चीज स्किप नहीं होनी चाहिए, ठीक है। ओके, चलो let's start. International trade settlement in Indian rupees, opening of additional current account for exports proceeds. इन्होंने कहा है कि आपका काफी साम, काफी टाइम पहले आ, इंडियन रुपीस को थोड़ा सा प्रमोट करने के लिए भारतीय सरकार ने कहा था कि हम एक्सपोर्ट इंपोर्ट जो करते हैं, हम डॉलर वगैरह उसमें हम डील करते हैं, हम इंडियन रुपीस में डील करना चाहते हैं। ये चीज आपकी नोटिफिकेशन काफी समय पहले आया भी था, ठीक है। ये आपका नोटिफिकेशन यहां पर काफी टाइम पहले आया था, ये वाला नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं, इसकी डेट है ग्यारह जुलाई दो हज़ार बाईस की नोटिफिकेशन की बात कर रहा हूं, जिसमें इन्होंने कहा था इंटरनेशनल ट्रेड सेटलमेंट जो है वो इंडियन रुपीज में होना चाहिए, ये कहा था। इस नोटिफिकेशन में बहुत सारी बात की गई थी कि बाहर के जो बिलिंग बनती है, एक्सचेंज रेट होता है, सेटलमेंट होती है, सेटलमेंट जो होती है वो आईएनआर में होनी चाहिए, ठीक है, जो कि जबकि आप डॉलर रुपी, डॉलर यूरो वगैरह उसमें करते हैं। तो इंडियन करेंसी को प्रमोट करने के लिए यह सर्कुलर यहां पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा निकाला गया था। अब इसी सर्कुलर के संदर्भ देते हो, संदर्भ मतलब इसी सर्कुलर के कंटेक्स्ट में एक और अपडेशन किया गया है अभी हाल ही में आरबीआई के द्वारा। इन्होंने कहा कि जो हमने आपको ये सर्कुलर दिया था, ये वाला जिसमें इंडियन रुपीस की डील करना था, उसमें हमने ये कहा था कि आप एक वोस्ट्रो अकाउंट खोलिए। वोस्ट्रो अकाउंट क्या होता है? वोस्ट्रो अकाउंट होता है कि मान लीजिए मैं एक ए कंट्री हूं, ठीक है, ए बैंक हूं जो ए कंट्री में है, राइट, ठीक है, चल जाएगा पेन यहां पर, चल तो जाना चाहिए, ठीक है, बिल्कुल चलेगा, दौड़ेगा, ओके परफेक्ट। एक ए कंट्री है, एक बी कंट्री है। ए कंट्री में एक बैंक है, एक बी कंट्री में बैंक है। अगर ये बैंक जो ए कंट्री में है ये दूसरी कंट्री में अपना एक अकाउंट खुलवाता है और इस कंट्री की करेंसी में अकाउंट खुलवाता है, तो ये जो अकाउंट बी कंट्री में खोला जाएगा इस कंट्री करेंसी में ए के द्वारा, वो अकाउंट वोस्ट्रो अकाउंट कहलाएगा, वो अकाउंट वोस्ट्रो अकाउंट कहलाएगा। तो ये कहा था यहां पर कि आप एक वोस्ट्रो अकाउंट खोल सकते हो जिसमें यहां पर इंडियन रुपीस में अगर कोई एक्सपोर्टर है यहां पर, कोई करना चाहता है पेमेंट, ठीक है, तो एक्सपोर्टर क्या करेगा, एक्सपोर्टर अब एक्सपोर्ट करेगा, उसका पैसा आएगा, पैसा किसमें आएगा, जो वोस्ट्रो अकाउंट खुला होगा इंडियन करेंसी में उसमें आएगा। इंपोर्टर होगा उसका वोस्ट्रो अकाउंट खुलेगा तो पैसा इंडियन करेंसी में आएगा, ठीक है। तो इस तरह इंडियन करेंसी में पेमेंट करनी है उसको, तो इंडियन करेंसी में वोस्ट्रो अकाउंट के थ्रू पेमेंट करेगा। तो वोस्ट्रो अकाउंट खोलने की परमिशन दी गई थी, लेकिन अकेला वोस्ट्रो अकाउंट से काम नहीं चल रहा था, तो इसलिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अब कह दिया कि भाई साहब वोस्ट्रो अकाउंट से काम नहीं चल रहा था, तो इसलिए अब हम अलाउ करते हैं कि एक सेपरेट अकाउंट भी खोला जाए, एक एडिशनल करंट अकाउंट खोलने की हम इजाजत दे देते हैं। जो भी आप एक्सपोर्ट करेंगे उससे जो भी पैसा आएगा वो जरूरी नहीं है कि आप वोस्ट्रो अकाउंट में डालें, वो पैसा आप यहां पर एक अलग करंट अकाउंट में भी डाल सकते हैं। I hope कि ये न्यूज अब समझ में आ गई होगी, जो ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने पिछले सर्कुलर के कंटेक्स्ट में ये बात यहां पर की है, ठीक है। यहां पर एडी वन लिखा हुआ है, authorised dealer category. Authorised dealer category ऐसी ब्रांचेस होती हैं जिनको रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा अलाउ किया जाता है फॉरेन एक्सचेंज में डील करने के लिए, फॉरेन करेंसी में डील करने के लिए। सभी ब्रांचेस, सभी बैंक्स यहां पर डील नहीं कर सकते हैं करेंसी में, फॉरेन करेंसी में कुछ ही ब्रांचेस होते हैं, उनको लाइसेंस दिया जाता है और उनको हम ऑथराइज्ड डीलर कैटेगरी वन में रखते हैं। गुड, समझ में आ गया, बढ़िया चीज लगी, ठीक है। अब आगे और चलते हैं इसमें। Further attention of AD1 category is invited to this circular on opening of current account and CCOD account by banks in terms of this provision. ये कहा गया है, एक और सर्कुलर का यहां पर इन्होंने जिक्र किया। अब ये सर्कुलर का जो जिक्र किया है इन्होंने, ये सर्कुलर का जिक्र किया है उन्नीस अप्रैल दो हज़ार बाईस के। उन्नीस अप्रैल दो हज़ार बाईस को ये सर्कुलर यहां पर काफी लंबा चौड़ा आरबीआई का आया था, ठीक है। आप लोगों को बोरिंग थोड़ा सा लगेगा, मतलब इतना सर इतना बड़ा, बेटा अभी तो तुम मैंने नौकरी की नहीं है ना, जब तुम नौकरी करोगे ना, जब तुम शुरू करोगे ना बैंक की नौकरी, तो ये तो कुछ भी नहीं है, ये तो I think कोई चार पांच पेज का सर्कुलर होगा बस, ज्यादा से ज्यादा, है ना, नौ पेज का सर्कुलर है। बैंक में जब जॉब लगोगे ना तब तो तुम्हें पता नहीं बीस बीस पच्चीस पच्चीस पेज का सर्कुलर ये पढ़ने पड़ेंगे, है ना, डेली के आएंगे तब आएगा मजा, है ना, मुझे तो आदत है। हाँ अच्छा ठीक है। अब इन्होंने इस सर्कुलर का हवाला दिया, ठीक है। अब ये सर्कुलर क्या कहता है, बड़ा ही इंपॉर्टेंट, बड़ी अच्छी न्यूज, बड़ी अच्छी खबर बताता हूं, मतलब इसमें बड़ा अच्छा तुम्हें एक चीज बताऊंगा, कंसेप्ट बताऊंगा, मजा आएगा तुम्हें जानकर, शायद तुमने कभी पहले इसके बारे में सुना भी नहीं होगा। न्यूज वो हो गई, एक अलग बैंकिंग कंसेप्ट पे चलते हैं, एग्जाम पॉइंट से इंपॉर्टेंट है। आप एक बिजनेसमैन हो, आप एक बिजनेसमैन होकर बैंक में अपना अकाउंट खुलवाते हो, क्या खुलवाते हो, करंट अकाउंट खुलवाते हो, ठीक है, बिजनेसमैन का करंट अकाउंट खुलता है। लोन लेते हो बैंक से, ठीक है, तो क्या होता है, CC account, cash credit account, overdraft account खुलवाते हो।
एक व्यक्ति, एक बिजनेसमैन जिसका सीसी अकाउंट है, ओडी अकाउंट है, वो एक करंट अकाउंट नहीं खुलवा सकता किसी दूसरे बैंक में। मेरा एक सीसी ओडी अकाउंट SBI में है, मैं अपना करंट अकाउंट पीएनबी में नहीं खुलवा सकता, किसी पीएनबी या किसी भी अकाउंट में नहीं खुलवा सकता। क्यों नहीं खुलवा सकता भाई? ऐसी क्या रिस्ट्रिक्शन है? सर दूसरे बैंक में तो खुलवा सकते हैं, मेरे तो सेविंग अकाउंट पांच पांच बैंक में है, मेरे सेविंग अकाउंट उस बैंक में भी, उस बैंक में भी है। एक बिजनेसमैन क्यों नहीं खुलवा सकता? इसलिए नहीं खुलवा सकता, वैसे तो खुलवा सकता है लेकिन एक रिस्ट्रिक्शन लगी हुई थी किसी टाइम पर। वो क्यों नहीं खुलवा सकता? क्योंकि एक सीसी अकाउंट, ओडी अकाउंट जो होते हैं उसमें एज अ बिजनेस आपको सारी की सारी ट्रांजैक्शन उसी अकाउंट में करनी होती है, क्योंकि आपने बैंक से लोन ले रखा है, बैंक से पैसा ले रखा है, तो बैंक की एक कंडीशन होती है कि जितनी भी बिजनेस ट्रांजैक्शन होंगी वो आप कैश क्रेडिट या फिर ओवरड्राफ्ट अकाउंट आपने ले रखा है उसी में होंगी, दूसरे किसी अकाउंट में नहीं होंगी, ताकि हम आपकी ट्रांजैक्शन को ट्रैक कर सकें। सीसीओडी अकाउंट पर्टिकुलरली एक पर्पज के लिए दिया जाता है, आपके स्टॉक के अगेंस्ट, डेटर्स के अगेंस्ट, आपके बिजनेस के लिए दिया जाता है। अगर आप उसमें से, उसमें जो पैसा आना चाहिए वो पैसा उसमें ना आकर किसी और अकाउंट में जाएगा तो एक बैंक उस अकाउंट्स को, उस ट्रांजैक्शन को ट्रैक नहीं कर पाएगा। एक फाइनेंशियल डिसिप्लिन जिसको कहते हैं ना, वो सही मेंटेन नहीं होता। एक टर्म्स एंड कंडीशन में आता है कि आपको जो भी पैसा है बिजनेस का वो सीसीओडी में लाना है। अगर सीसीओडी में पैसा नहीं लाते, किसी और अकाउंट में लाते हो, तो that is against the terms and condition of the bank, और उस टर्म को हम कहते हैं डाइवर्जन ऑफ द फंड्स। क्या कहते हैं? फंड्स को डाइवर्ट कर रहे हो आप, फंड्स को कहीं और यूटिलाइज कर रहे हो, बैंक्स के फंड्स को कहीं और यूटिलाइज कर रहे हो, आप बिजनेस में नहीं कर रहे हो, यह माना जाता है, जो कि एक गलत चीज है, बिजनेस प्रैक्टिस सही नहीं आंकलन की जाती। अब यहां पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कहा कि यार इसमें क्या है, इसमें दिक्कत आती है कस्टमर को। क्यों दिक्कत आती है? अब मान लीजिए आपका एक अकाउंट SBI में है और आपको टैक्स भरना है। मान लीजिए SBI में टैक्स जो डिपार्टमेंट है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने SBI को ऑथराइज ही नहीं कर रखा टैक्स भरने के लिए, कि उसके अकाउंट से SBI के ब्रांच से आप टैक्स भर ही नहीं सकते, तो किसी एक पर्सन को टैक्स भरने के लिए किसी दूसरे बैंक में अपना अकाउंट खुलवाना पड़ेगा, वहां से भरेगा। या फिर यह भी हो सकता है कि मान लीजिए उसने दुकान पर कोई क्यूआर कोड, स्वाइप मशीन या कुछ भी ऐसा लगा रखा है, उसका बैंक उसको वो प्रोवाइड ही नहीं कराता है, दूसरा बैंक उसको प्रोवाइड कराता है, तो उसको इस तरह की सुविधा देने के लिए दूसरे बैंक में अकाउंट खुलवाना पड़ेगा, करना पड़ेगा ना। इस तरह की बहुत सारी ऐसी चीजें थी जो कि दिक्कत आ रही थी एक कस्टमर को कि हमें सीसीओडी अकाउंट के अलावा एक करंट अकाउंट और चाहिए होता है, अगर किसी और बैंक में हम खुलवाना चाहे तो हमें परमिट किया जाए। तो उसी से related reserve bank of India ने एक सर्कुलर निकाला, consolidated on opening of current account and CC account by the banks 19 अप्रैल 2022 को। अब आप सोच रहे हो कि सर 19 अप्रैल 2022 का सर्कुलर, आप तो 6 महीने CURRENT AFFAIRS कहते हो आएगी, सर भाई 2022 का सर्कुलर वो भी डेढ़ साल पुराना सर्कुलर थोड़े ना आएगा। बेटा ये सर्कुलर डेढ़ साल पुराना है, लेकिन कंसेप्ट तो आज भी एग्जिस्ट करता है बैंक में। इसीलिए कहते हैं कि CURRENT AFFAIRS, जो बैंकिंग CURRENT AFFAIRS है, बैंकिंग कंसेप्ट जो है वो क्लियर होने चाहिए, वो कभी भी किसी भी लेवल पर पूछे जा सकते हैं। अब इस सर्कुलर में क्या कहता था, इस सर्कुलर में 9 पेज का सर्कुलर है, आप क्या ही पढ़ोगे, मैं आपको एक जगह पे लेके चलता हूं।
और उससे समझते हैं हम इस चीज को। खुल जा सिम सिम, खुल जा सिम सिम। ओके, एक फ्लो चार्ट है, ठीक है। आई होप कि आपने इंजीनियरिंग में ऐसे फ्लो चार्ट देखे होंगे। आई होप कि पढ़ने में आ रहा होगा, नहीं पढ़ने में आ रहा तो मैं फिर भी आपको पढ़ा रहा हूं, कोशिश करता हूं आपको, ठीक है। जितना आपको समझ में आया थोड़ा सा और जूम कर देता हूं, फिर नीचे वाला ले चलूंगा फ्लो पे। एक बोरोवर जो अप्रोच करता है बैंक में एक करंट अकाउंट ओपन करने के लिए, does the borrower have a CCOD facility from the banking system? अगर उस बोरोवर की सीसीओडी फैसिलिटी है बैंकिंग में या नहीं है, यह पूछा गया है। क्या उस बोरोवर की सीसीओडी फैसिलिटी है या नहीं है? अगर है यस, तो क्या चीज होगी? तो यहां पर आपका कितना उसका एक्सपोजर है, यानी कि कितना उसका सीसीओडी कितने अमाउंट का ले रखा है। अगर उसकी अमाउंट पांच करोड़ से कम है तो वो किसी भी अकाउंट, किसी भी बैंक में अपना करंट अकाउंट खुलवा सकता है। सिर्फ और सिर्फ उसको यहां पर एक अंडरटेकिंग देनी होगी उस बैंक में जहां उसका सीसीओडी अकाउंट है कि मैं भाई साहब अकाउंट खुलवा रहा हूं उसमें, ठीक है। अगर वो सीसीओडी की जो लिमिट है वो पांच करोड़ से ज्यादा है तो इन that case क्या होगा? Any one of the bank with which customer has CCOD facility can open current account provided that bank has at least 10% of the exposure of banking system to the borrower. क्या कहना चाहता है? ये कह रहा है कि सीसीओडी अकाउंट है, हो सकता है किसी एक बैंक से, दो बैंक से हो उसके बाद सीसी अकाउंट, टर्म लोन हो, ऐसे करके। तो जिस बैंक में उसकी एटलीस्ट टेन परसेंट एक्सपोजर है, मान लीजिए मेरा एक सीसी अकाउंट है दस करोड़ का, दूसरे बैंक में मैंने टर्म लोन रखा है पांच करोड़ का, तो टोटल पंद्रह करोड़ का मेरा एक्सपोजर हो गया। लेकिन किसी एक बैंक में जहां पर दस परसेंट से ज्यादा है मेरा एक्सपोजर, उस, उस पर्टिकुलरली बैंक में मैं यहां पर आपका खुलवा सकता हूं, यहां पर आपका with which the customer has CCOD can open current account provided that bank has at least ten percent of the exposure of that banking system. यानी कि वो करंट अकाउंट खुलवा सकता है लेकिन उसी बैंक में खुलवा सकता है जिसमें उसका जो एक्सपोजर का एटलीस्ट दस परसेंट हिस्सा है। Other lending banks can open collection account. अगर वो चाहता है कि किसी और बैंक में खुलवाए, मुझे उस बैंक में नहीं खुलवाना, ठीक है, जहां सीसीओडी है किसी और बैंक में खुलवाना तो खुलवा सकता है, लेकिन उसको क्या करना पड़ेगा, उसको यहां पर उस अकाउंट का एज अ कलेक्शन अकाउंट बनाना पड़ेगा, यानी कि वहां से पैसा आएगा और within thirty days, within thirty days ये पैसा इस अकाउंट से उसको अपने सीसीओडी अकाउंट में ट्रांसफर करना पड़ेगा। ये कंडीशन के साथ करंट अकाउंट, करंट अकाउंट एक बोरोवर का, सीसीओडी के बोरोवर का ओपन हो सकता है। आपको हो सकता है ये न्यूज मुश्किल लग रही हो समझने में, तो मैं पूरा प्रयास कर रहा हूं इसको समझाने का, लेकिन हो सकता मुश्किल लग रही है और हो सकता है आप में से बहुत सारे लोग ऐसे सोच रहे हो कि ये हो क्या रहा है, ये चल क्या रहा है सर।
ये चीज मैं ना आज आपको करवा रहा हूं। अगर ये क्वेश्चन डायरेक्ट आ गया ना एग्जाम में, मैं गारंटी देता हूं अभी 500 लोग बैठे ना और इस वीडियो को जितने लोग भी देखेंगे ना वो सारे के सारे इस क्वेश्चन को सही करके आएंगे और बाहर जो बैठे होंगे ना बच्चे सिर पकड़ के बैठे होंगे कि क्वेश्चन आ कहां से गया। क्योंकि ये जो चीज मैं करवा रहा हूं ये भाई साहब गोल्ड माइन है, डायमंड माइन, जो भी आप समझ लो, कोई नहीं कराता आपको और कोई करवाने की हिम्मत नहीं रखता, सही बता रहा हूं, ठीक है। अगर ध्यान से समझ के मेरे इस सेशन को कर लिया, मैं बड़ी मेहनत के साथ ये सेशन ले रहा हूं और one of the best banking awareness का सेशन ये होने वाला है। मैं टाइमिंग नहीं देखूंगा, एक घंटा बीतेगा, दो घंटे बीतेंगे, I don't know, लेकिन जितनी मैंने न्यूज आज नवंबर की सोची है मैं करवा के जाऊंगा आपको, जितना मर्जी समय लगे, मैं बड़े प्यार से समझा रहा हूं और बड़ा मजा आएगा। आंख कान नाक मुंह सब खोल के सुनना इस न्यूज को, इतनी चीजों को बताऊंगा मैं आपको, ठीक है। चलो अब आगे चलते हैं, उम्मीद करता हूं ये चीज समझ में आ गई होगी। अब यहां पर चलते हैं हम सीधा नो वाले पॉइंट पे। ये तो यस वाला पॉइंट था, अब चलते हैं हम नो वाले पॉइंट पे। नो वाला पॉइंट क्या कहता है? नो वाला पॉइंट कहता है कि अगर उसका सीसीओडी अकाउंट नहीं है, सीसीओडी अकाउंट नहीं है सर, नो है तो ठीक है, फिर क्या दिक्कत है, फिर तो अकाउंट खुलवाए। लेकिन यहां पर एक ट्विस्ट है, उसने कहा सीसीओडी अकाउंट नहीं है, टर्म लोन अकाउंट हो सकता है कि नहीं हो सकता किसी पर्सन का? लोन में बहुत सारी फैसिलिटी होती है, cash credit, OD, term loan, letter of credit, bank guarantee, बहुत सारी चीजें होती हैं। सारी की सारी चीजें क्रेडिट एक्सपोजर में काउंट होती हैं। अगर आपने बैंकिंग अवेयरनेस बेसिक में कर रखा है तो, है ना, इतना तो ज्ञान होगा आपको, होना भी चाहिए इतना ज्ञान। अगर आप बैंकिंग की तैयारी कर रहे हैं, अगर यही नहीं पता कितने टाइप ऑफ एडवांसेस है तो भाई साहब पीछे हो, फिर आप बैंकिंग अवेयरनेस मस्ट है, वो करना चाहिए आपको अगर आपने नहीं कर रखा तो। टर्म लोन होता है आपका एक, ठीक है, उस पर्सन का टर्म लोन हो सकता है, सीसीओडी नहीं है लेकिन टर्म लोन है, तो, तो टर्म लोन है तो उसका एक्सपोजर कितना है टर्म लोन का? अगर उसका एक्सपोजर टर्म लोन का पांच करोड़ से कम है तो वही कंसेप्ट कि भाई साहब अंडरटेकिंग लगेगी, बात खत्म। लेकिन अगर उसका जो पांच करोड़ से पचास करोड़ तक है उसका एक्सपोजर, तो किसी भी लेंडिंग बैंक में वो अपना करंट अकाउंट ओपन करा सकता है और नॉन लेंडिंग बैंक अपना कलेक्शन अकाउंट ओपन करेंगे, जहां से पैसा तीस दिन के अंदर अंदर उसको ट्रांसफर करना अनिवार्य है जिस बैंक में उसने टर्म लोन ले रखा है। और अगर वो पचास करोड़ से ज्यादा फिगर है तो उसको एक एस्क्रो अकाउंट ओपन कराना पड़ेगा। Only the lending bank acting as escrow managing bank agent can open the current account. Only escrow account जो है जहां पर उसका खुला है वहीं पर उसका करंट अकाउंट खुलेगा। Other lending bank collection account खोल सकते हैं। Non lending bank shall not open any collection account. Non lending bank को तो यहां पर रिस्ट्रिक्शन है, जैसे यहां पर नॉन लेंडिंग बैंक को रिस्ट्रिक्शन नहीं थी ना, इस केस में नॉन लेंडिंग बैंक, अच्छा इसमें भी can not था, इसमें भी केवल और केवल यहां पर अदर लेंडिंग बैंक ही खोल सकते हैं, इसमें भी नॉन लेंडिंग बैंक था, इसमें भी सेम ही है। नॉन लेंडिंग बैंक तो ओपन कर ही नहीं सकता उसका करंट अकाउंट, पांच करोड़ से कम का कर सकता है लेकिन पांच करोड़ से ऊपर का तो नॉन लेंडिंग वाला खोल ही नहीं सकता अकाउंट, उसमें तो खुलवाना ही नहीं आपको। लेंडिंग बैंक पे जरूर कलेक्शन अकाउंट खुल सकता है उसका। इसमें एक और वर्ड आ गया एस्क्रो। अब एस्क्रो क्या है सर? जब मैं किसी बैंक से टर्म लोन लेता हूं तो मैं किसी पर्पज से लेता हूं, मैंने किसी पर्पज से लिया ना। मान लीजिए मैंने एक मॉल बनाया, मैं एक रियल एग्जांपल देता हूं, मैंने खुद तीस करोड़ का लोन किया था एक मॉल का, ठीक है। तो उस मॉल को हम क्या करते थे, तीस करोड़ का एक लोन था, ये रियल है, मतलब मेरे द्वारा, मतलब मैंने नहीं सैंक्शन किया था, मेरे सीनियर्स ने सैंक्शन किया था, मेरे थ्रू फाइल प्रोसेस हुई थी। तो तीस करोड़ का जो टर्म लोन था ये हमने किया था, इसमें हमने एस्क्रो अकाउंट खोला था। एस्क्रो अकाउंट कैसा, अब मॉल में कई छोटी छोटी दुकानें होती हैं, ठीक है। अब जैसे जैसे कोई एक दुकान बिकती थी उसमें से थोड़ा थोड़ा पैसा जो है ना, थोड़ा थोड़ा जो पैसा है ना वो आता था। अब मॉल का पैसा तो हमने तीस करोड़ दे दिया बनाने के लिए, अब दुकान उसमें से बिकी पांच लाख की, दस लाख की, पंद्रह लाख की, ऐसी दुकानें बिकी। अब जब पांच लाख, दस लाख, पंद्रह लाख आता था ना, अब उसकी इंस्टॉलमेंट हमारे पास पर मंथ आती थी, लेकिन उसका जो पांच दस लाख बीस लाख जो पैसा दुकान को बेचने से आता था ना, वो पहले हमारे एक अकाउंट में आता था। उस अकाउंट को कहते थे एस्क्रो अकाउंट। उस एस्क्रो अकाउंट से हमें जितनी उसकी किश्त चाहिए होती थी, हम उस किश्त को वहां से निकाल लेते थे, अपने जो मेन अकाउंट है टर्म लोन उसमें डाल देते, बाकी जो पैसा बच जाता था वो कस्टमर को दे देते थे। इस तरह से एस्क्रो अकाउंट एक ब्रिज का काम करता है कस्टमर जिसने टर्म लोन ले रखा है और बैंक के बीच में, ताकि बैंक का पैसा भी आता रहे और कस्टमर को भी पैसा मिलता रहे। यानी कि जब टर्म लोन देते हो तो उससे जो भी प्रोसीडिंग्स, जो भी हम सामान उससे जो भी चीज हम बनाएंगे उस चीज से जो इनकम होगी वो इनकम एस्क्रो अकाउंट में आएगी और एस्क्रो अकाउंट से वो आगे डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी बैंक के पास और कस्टमर के पास। उसको एस्क्रो अकाउंट कहते हैं। क्लियर है? समझ में आया? ये फ्लो चार्ट एकदम क्लियर समझ में आया? मजा आया? कुछ नया सीखा? ठीक है। हाँ, और क्या है? अच्छा, ये तो ओपनिंग ऑफ करंट अकाउंट है। अब मुझे किसी और के अकाउंट में, किसी और जगह पे मुझे सीसी और ओडी अकाउंट खुलवाना है, तो क्या फ्लो चार्ट कहता है देखते हैं। ठीक है, अब ये तो बड़ा छोटा सा है। बोरोवर यहां पर एक सीसीओडी अकाउंट खुलवाने जा रहा है, ठीक है, उसका यहां पर किसी भी aggregate exposure of the banking to the borrower अगर पांच करोड़ से कम है तो सीसी अकाउंट बिना किसी रिस्ट्रिक्शन के यहां पर ओपन कर सा, कर सा, करा सकता है। अगर उसका पांच करोड़ से ज्यादा है और उसका एक्सपोजर किसी एक पर्टिकुलर बैंक में दस परसेंट से ज्यादा है, मान लीजिए कहीं और सीसीओडी ले रखा है, कहीं और से लेना जाता है, तो यहां पर वो चीज भी की जा सकती है। लेकिन यहां पर भी रिस्ट्रिक्शन है, however it can be used only for credit in the account, the debit can only to remit the fund to the CCOD account. ये केवल और केवल यहां पर कलेक्शन अकाउंट के रूप में यूज किया जा सकता है, और अगर उसका यहां पर एक्सपोजर यस के केस में आता है तो वो बिना किसी रिस्ट्रिक्शन के इस अकाउंट को, सीसीओडी अकाउंट को खुलवा सकता है। ये वाला जो कंसेप्ट है ये नॉर्मल कंसेप्ट है, इसमें कुछ चेंजेस नहीं किए थे आरबीआई ने, ये पुराना सदा पुराने साल से चला आ रहा है। जो मेन कंसेप्ट था, जो ये changes opening of current account के द्वारा किए गए थे। ये जो चीज है ना बंधु, ओपनिंग ऑफ करंट अकाउंट, अब तुम्हारे बैंक की नौकरी में काम आएगी। कैसे काम आएगी? अब तुम्हारे पास कोई कस्टमर आ जाता है किसी और बैंक का जिसने सीसीओडी अकाउंट खुलवा रखा है कहीं और से, आपको पता लगता है इसका सीसीओडी अकाउंट है। अब तुम उसका करंट अकाउंट खोलोगे कि नहीं खोलोगे?
खोलोगे कि नहीं खोलोगे? और अगर तुमने किसी को सीसीओडी अकाउंट खुद दे रखा है और आपको पता लग जाता है इसने किसी और बैंक में करंट अकाउंट खुलवा रखा है, तो क्या करोगे? उसके ऊपर पेनल्टी लगाई जाती है भाई साहब, इंटरेस्ट प्लस टू परसेंट की पेनल्टी। आरबीआई कहता है कि आप अगर कोई भी टर्म्स एंड कंडीशन नहीं मानता है बरोबर आपका, तो आपके ऊपर पेनल्टी लगाई जा सकती है इंटरेस्ट प्लस टू परसेंट की, जब तक आपकी बात अगर उसने नहीं मानी है उतने टाइम तक। ठीक है, थोड़ी सी अंदर की बात होगी, छोड़ो, है ना। ठीक है, अच्छा, तो ये सर्कुलर का मैंने कंटेक्स्ट दे दिया, न्यूज कहां थी और कहां पहुंच गए, देख रहे हो बंधु, न्यूज क्या चल रही थी, इंटरनेशनल ट्रेड सेटलमेंट की न्यूज चल रही थी, पहुंच गए हम करंट अकाउंट के कंसेप्ट पे। चलो बताओ भाई, कैसा लगा ये न्यूज, कैसा लगा ये सर्कुलर, इस सर्कुलर से कनेक्टेड कितनी चीजें हमने पढ़ ली आज, कितने कंसेप्ट अभी सीख ले, फॉरेन एक्सचेंज सीख लिया, सेटलमेंट सीख लिया, इंडियन रुपी कर लिया हमने, हमने एडी ब्रांच पढ़ लिया, हमने करंट अकाउंट पढ़ लिया, हमने वोस्ट्रो अकाउंट पढ़ लिया, नोस्ट्रो अकाउंट भी ऐसा ही होता है, हमने करंट अकाउंट का कंसेप्ट पढ़ लिया, सीसीओडी में पहुंच गए, क्या क्या नहीं करवा रहा मैं। कैसा लगा, क्या लगा, मजा आया, झटका लगा दिल में जोर का, कुछ नया सीखा, दिमाग हिला कि सर समझ नहीं आया, कौ, कौन ऐसा है सर समझ नहीं आया सर, कोई तो होगा सर समझ नहीं आया सर, होगा होगा, कोई बात नहीं, टेंशन नहीं, एक और बार देख लेना क्लास समझ में आ जाएगा। अगला 16 नवंबर का चले, 16 नवंबर को क्या कहती है जनता? 16 नवंबर की एक न्यूज आई थी, regulatory measures towards consumer credit and bank credit to NBFC. ये मैंने करंट CURRENT AFFAIRS की क्लास में कवर नहीं की हुई न्यूज, और मैंने जानबूझ के कवर नहीं की थी क्योंकि इस न्यूज को मैं बहुत अलग से अलग से वीडियो में बनाना चाहता था, लेकिन वीडियो नहीं बना पाया, लेकिन आज मौका मिल गया है इस न्यूज को और अच्छे से एक्सप्लेन करने का। इस न्यूज के लिए अलग से वीडियो को बनाना चाहता तो उसके पीछे मैं कारण आपको बताता हूं, ठीक है, उसके पीछे के कारण मैं बाद में बताऊंगा, पहले न्यूज समझाता हूं मैं, ठीक है। Regulatory measures towards consumer credit and bank credit to NBFC. यहां पर कंज्यूमर क्रेडिट और एनबीएफसी को लोन देने की बात की जा रही है। कंज्यूमर क्रेडिट से यहां पर मतलब क्या है? कंज्यूमर क्रेडिट से मतलब है कि मैंने आपको लोन दिया, नॉर्मल एक हम किसको लोन दे रहे हैं, आप जैसे मेरे जैसे व्यक्ति को लोन देते हैं, पर्सनल लोन देते हैं ना, वो वाला। और bank credit to NBFC non banking financial companies को बैंक्स के द्वारा लोन दिया जाता है, उसकी बात करें तो उसमें कुछ रेगुलेटरी मेजर्स में बदलाव किए गए हैं। क्या बदलाव किए गए हैं? आपने मुझसे या कहीं से कभी यह टर्म पढ़ी है, बेजल नॉर्म्स मुझसे पढ़े हैं, बेजल वन, बेजल टू, बेजल थ्री, कहीं से पढ़ी हो, मुझसे पढ़ी हो, कहीं से पढ़ी हो, पढ़ी होगी। बैंकिंग की तैयारी कर रहे हो तो कहीं ना कहीं नाम सुना होगा। इस बेजल नॉर्म्स के अंदर एक टर्म आती है रिस्क वेट। पढ़ा है इसके बारे में? नहीं पढ़ा, कोई बात नहीं, पढ़ा होना चाहिए वैसे, है ना। इसलिए कहता हूं बैंकिंग अवेयरनेस बेसिक आपके अंदर क्लियर होनी चाहिए। अगर आप मेरे स्टूडेंट हो तो डेफिनेटली मुझे नहीं लगता ऐसा मेरा कोई स्टूडेंट होगा जिसने इन टर्म्स के बारे में ना सुना हो, क्योंकि इन टर्म्स को मैंने अपने बैंकिंग अवेयरनेस के बेसिक कोर्स में भी करवा रखा है और ये टर्म्स आए ना दिन कहीं ना कहीं करंट अफेयर्स की क्लास में आती है तो मैं डिस्कस करता रहता हूँ, ठीक है। और अगर आपने कहीं और से पढ़ा है, हंड्रेड परसेंट होता है ना, नहीं मैं हंड्रेड परसेंट नहीं, मैं टू हंड्रेड परसेंट श्योर हूं कि गलत पढ़ा होगा। ये मेरा एरोगेंस नहीं है कि मैं ये बता रहा हूं कि हाँ अरे सर आपने ऐसे कैसे हमारे टीचर को गलत बता दिया। मुझे पता है ये गलत ही पढ़ाते हैं। कोई भी रिस्क वेट बेंस बेसल का कंसेप्ट कोई सही तरीके से आज तक मैंने नहीं सुना किसी भी कहीं से भी किसी भी जगह पे ढंग से सही तरीके से समझाया हो। दो कंसेप्ट को मिक्स कर देते हैं लोग। पता है क्या करते हैं लोग, किस कंसेप्ट को मिक्स करते हैं? ये रिस्क वेट के कंसेप्ट को ना, जहां से भी आपने पढ़ा होगा आप उसी बात से एग्री भी करे होंगे अगर आपने कहीं से पढ़ा होगा, इस कंसेप्ट को ना प्रोविजन के साथ मिक्स कर दिया जाता है। प्रोविजन कौन से वाला प्रोविजन भला? एनपीए वाला प्रोविजन। इसीलिए मैं इसके लिए सेपरेट वीडियो बनाने वाला था, क्योंकि यहां पर जहां से भी मैंने ये कंसेप्ट कहीं से भी इधर उधर से सुने हैं ना, तो उन्होंने क्या किया, जो रिस्क वेट है ना उसको प्रोविजन से लिंक कर दिया कि बैंक में जो लोन अकाउंट होते हैं ना उसके अगेंस्ट हमें प्रोविजन करना होता है, तो उसको रिस्क वेट करना होता है, हमें प्रोविजन को रिस्क वेट बना दिया और वो रिस्क वेट हमें ऐसे ऐसे देने होते हैं, ये चीज समझाई गई, ठीक है। ये एक मिसकंसेप्शन या एक कुछ एरर था, है ना, जो समझाया गया, जबकि ऐसा कुछ नहीं होता बंधु, ये कुछ ऐसा कुछ भी नहीं होता। Provision is a totally different concept, NPA is totally different concept, risk weight is totally different concept. तो उसी कंसेप्ट को थोड़ा सा आज क्लियर भी करेंगे। क्या कहती है जनता यहां पर? ये जनता कहती है कि भाई साहब एक आरबीआई एक सर्कुलर लेकर आया है और उसमें यह कहता है कि जो बेजल नॉर्म्स के तहत हम रिस्क वेट असाइन करते हैं डिफरेंट डिफरेंट लोन्स को, लाइक द कंज्यूमर क्रेडिट को जो पर्सनल लोन दिया जाता है, या फिर एनबीएफसीज को, या फिर क्रेडिट कार्ड को, तो उनका जो रिस्क वेट है उसमें बदलाव किए गए हैं। अब रिस्क वेट क्या है? रिस्क वेट क्या है? रिस्क वेट एक ऐसा कंसेप्ट है जो कि यहां पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा दिया गया है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यह कहता है कि आपके जितने भी बैंक में लोन है, जो भी आप बैंक में लोन देते हो, जितने भी लोन देते हो, उनका एक रिस्क पैरामीटर होता है। रिस्क पैरामीटर किस चीज का भला, कि ये लोन हमें वापस मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, ये लोन का क्रेडिट रिस्क कितना है, काउंटर पार्टी रिस्क कितना है, कि लोन दिया तो गया है, रीपेमेंट मिलेगा कि नहीं मिलेगा, आएगा ही नहीं आएगा। ये एक रिस्क कैलकुलेशन की जाती है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा। ये रिस्क वेट यहां पर दिए गए हैं। वैसे तो बेजल का जो कंसेप्ट है वो एक इंटरनेशनल लेवल पे एक कंसेप्ट है, बैंक फॉर इंटरनेशनल सेटलमेंट के द्वारा वहां पर दिया गया है, बेजल स्विट्जरलैंड में है, वहां से कंसेप्ट आया है। लेकिन रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अपने लेवल पर सर्कुलर निकालकर सभी बैंक्स को यह कहा है कि आपके जितने भी लोन्स हैं उन लोन्स को आप उनके रिस्क के अकॉर्डिंग एक रिस्क वेट असाइन कीजिए, और वो रिस्क वेट हम बता रहे हैं, सभी बैंक्स को साइन नहीं करने, हम आपको बता रहे हैं किस लोन पे कितना रिस्क वेट देना है। अब रिस्क वेट देकर क्या होगा, किसी एक लोन को हम रिस्क वेट क्यों दें? किसी लोन को मान लीजिए कोई लोन रिस्की है, बहुत ज्यादा रिस्की है, यानी कि मुझे लग रहा है कि लोन वापस नहीं आएगा, मैं उसको डेढ़ सौ परसेंट रिस्क वेट दे देता हूं, मतलब कि मैं उसको मान रहा हूं कि ये लोन डेढ़ गुना रिस्की है। सौ रुपए का लोन दिया लेकिन मैं उसको कैलकुलेट करूंगा डेढ़ सौ के बराबर। क्यों? क्योंकि यहां पर बेजल नॉर्म्स के अकॉर्डिंग एक कंसेप्ट होता है जिसको मैं कहता हूं कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो, CAR। ये कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो आरबीआई कहता है कि आपको नाइन परसेंट मेंटेन करना है, ठीक है। और कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो की कैलकुलेशन कैसे होती है? कैलकुलेशन होती है tier one capital plus tier two capital divided by the risk weighted assets, RWA। और ये रिस्क वेटेड असेट्स जो है ना, यही मैं बात कर रहा हूं इनकी। ये जो डिवाइड में आता है डिनोमिनेटर में, ये रिस्क वेटेड असेट्स ही होती हैं। असेट्स क्या होती हैं? असेट्स हमारे लोन होते हैं। जितने भी हमारे लोन है, जितने भी लोन है उनको मैं एक रिस्क वेट असाइन कर देता हूं, ठीक है। और फिर फाइनल में जो इस कॉलम में कैलकुलेशन लेकर आता हूं, इसका जो टोटल बनेगा ना, ये टोटल डिवाइड में रिस्क वेटेड असेट्स में आएगा। और tier one plus tier two capital, ये टाइप ऑफ कैपिटल होता है। टीयर वन कैपिटल ऐसी कैपिटल होती है जो नॉर्मल हमारे पूंजी जो इस्तेमाल की जाती है, और टीयर टू कैपिटल ऐसी कैपिटल होती है जो कि कंपनी या बैंक जब बंद होने वाला होता है, वाइंडिंग अप होती है, उस केस में वो पूंजी इस्तेमाल की जाती है। वो तीन तरीके की होती है, ठीक है। तो वो यहां पर टोटल आपका टीयर वन प्लस टीयर टू को डिवाइड करूंगा आरडब्ल्यू से, ये परसेंटेज मेरे पास नाइन परसेंट आनी चाहिए। अब ये नाइन परसेंट मिनिमम है, इससे नीचे नहीं जाना चाहिए। आरबीआई की रेगुलेटरी कंप्लायंस है, अगर जाता है तो पेनल्टी लगेगी, आरबीआई आपको पेनल्टी लगाएगा। अब इस मान लीजिए मैं एक मैथ्स का सिंपल सा लॉजिक पूछता हूं, इतना तो आपको पता ही होगा यार, इतना तो हमने स्कूल में ही सीख लिया जो पूछने वाला हूं, कि आपको नाइन परसेंट अगर मेंटेन करना है, किसी चीज को नाइन परसेंट में मेंटेन करना है और आपके पास एक न्यूमरेटर है एक डिनोमिनेटर है, क्या चीज करोगे? डिनोमिनेटर, अगर मैं डिनोमिनेटर को इंक्रीज कर दूं, अगर मेरा डिनोमिनेटर इंक्रीज हो जाएगा तो परसेंटेज पे क्या इफेक्ट पड़ेगा? अगर मेरा डिनोमिनेटर इंक्रीज होगा, अगर मेरा रिस्क वेटेड असेट यानी कि मैं जो लोन दे रहा हूं वो मेरे लोन ज्यादा रिस्की होते जाएंगे, तो मेरा जो कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो का जो परसेंटेज है वो क्या इफेक्ट पड़ेगा? इंक्रीज होगा, डिक्रीज होगा? नॉर्मल मैथ्स का कंसेप्ट है, कुछ बैंकिंग का नहीं पूछ रहा मैं, क्या होगा?
If RWA increases then percentage will decrease. ठीक है, ये आरडब्ल्यूए डिक्रीज होगा, यानी कि मुझे 9% मेंटेन करने के लिए अपना आरडब्ल्यूए सही रखना है कि नहीं रखना? मुझे यानी कि ऐसे लोन्स में ऐसे लोन्स देने हैं जिनका रिस्क वेट कम हो। समझ रहे हो मेरी बात, कंसेप्ट समझ रहे हो ना, कि मुझे ऐसे लोन देने पड़ेंगे जिनका रिस्क वेट कम हो, तभी मैं 9% को मेंटेन कर पाऊंगा ना। अगर मैं ऐसा लोन देता रहूं जिनके रिस्क वेट बहुत ज्यादा है तो मेरा 9% उतना कम होता रहेगा। अभी मान लीजिए किसी बैंक का आरडब्ल्यूए, अगर किसी बैंक का कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो 11% है, अगर मेरा रिस्क बढ़ता रहेगा तो 11 का 9, 9 का 8 होने में देरी नहीं लगेगी। तो इसलिए आरडब्ल्यूए मुझे मेंटेन करके चलना है। ठीक है, अब आरडब्ल्यूए मैं क्यों समझा रहा हूं, यही आरडब्ल्यूए अब इस पर्टिकुलरली सर्कुलर में लगेगा। क्या लगेगा आओ समझते हैं। अब देखो इन्होंने क्या किया है, बैंक ने ये कहा, आरबीआई कहता है कि जो आपका कंज्यूमर क्रेडिट एक्सपोजर है, कंज्यूमर क्रेडिट एक्सपोजर है जिसपे आपका रिस्क वेट जो है पहले 100% हुआ करता था, ये रिस्क वेट 100% हुआ करता था, अब इसको हमने बढ़ाकर 125% कर दिया है। आरबीआई ने ये रिस्क वेट बढ़ाकर जो है वो 125% कर दिया है, आरबीआई ये कह रहा है। यानी कि बैंक को, आरबीआई को यह लग रहा है कि लोगों को जो कंज्यूमर क्रेडिट यानी कंज्यूमर लोन दिए जा रहे हैं, कंज्यूमर लोन कौन से, कोई देते नहीं इलेक्ट्रिसिटी वगैरह, ये मोबाइल का लोन, ये फलाना लोन, वो लोन देते नहीं, जिस पे लिए बजाज फाइनेंस के ऊपर भी रोक भी लगाई गई थी, लगाई गई थी, न्यूज पढ़ी थी ना। तो उस टाइप के लोन आरबीआई समझ रहे कि भाई साहब रिस्की है। अब बैंक क्या करेगा, अगर उस लोन्स पे आपका 100% की जगह रिस्क वेट 125% हो गया तो बैंक क्या करना चाहता है, बैंक क्या सोचेगा, बैंक ये सोचेगा यार ये लोन हम अब नहीं देंगे, हम इन लोन को रिस्ट्रिक्ट करते हैं देना। अगर रिस्ट्रिक्ट करेंगे देना तभी तो हमारा रिस्क वेट मेंटेन होगा बराबर, नहीं तो मुझे 125% बनाना पड़ेगा। 125 करूंगा, मैं लोन ज्यादा देता रहूंगा तो मेरा कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो मेंटेन करने का मेरा जो पर्पज है वो यहां पर डाउन होता रहेगा, मतलब डिक्रीज हो जाएगा ना आरडब्ल्यू, सॉरी सीआर, जो कि मुझे डिक्रीज नहीं करना है। तो इसलिए आरबीआई ने ये चीज कही है, क्योंकि है आरबीआई चाहता है कि जो कंज्यूमर लोन है वो कम हो, कंज्यूमर लोन ज्यादा नहीं होने चाहिए क्योंकि उनको रिस्क ही मान रहा है। इसी तरह से यहां पर आरबीआई ने और भी कर दिया। आरबीआई क्या कर रहा है, आरबीआई कह रहा है जो एनबीएफसी को लोन देते हो उस पर भी हम रिस्क वेट 100 का 125 कर दिया भाई साहब, कि एनबीएफसी को भी भाई साहब रुक जाओ, एनबीएफसी को भी थम जाओ, लोन मत दो, अब डायरेक्टली देखो कई चीजें मना नहीं की जा सकती। मान लीजिए भारतीय सरकार है, भारतीय सरकार को लग रहा है कि यार ये चीज ना, जैसे हम चाइनीज आइटम इंपोर्ट करते हैं ना, भारतीय सरकार को लगता है चाइनीज आइटम इंपोर्ट नहीं होनी चाहिए। अब एकदम से इंपोर्ट बंद नहीं कर सकते, क्या किया जाता है, चाइनीज आइटम पे टैक्स बढ़ा दिया जाता है। इनडायरेक्टली उनका इंपोर्ट महंगा हो गया, इंपोर्ट महंगा होगा तो लोग कम खरीदेंगे, लोग कम खरीदेंगे उसकी डिमांड कम होगी, हम मंगवाएंगे नहीं उसको, खत्म मार्केट चाइनीज प्रोडक्ट की। वही चीज तो यहां पर की जा रही है, 100 का 125 कर दिया, 100 का 125 कर लिया, इनडायरेक्ट आरबीआई कह रहा है कि भाई साहब इनको लोन मत दो, ये कह रहा है आरबीआई, ठीक है। तीसरा, क्रेडिट कार्ड रिसीवेबल्स, जो क्रेडिट कार्ड होते हैं इन पे यहां पर 125% था, ठीक है। While that of NBFC attracted risk weight of 100% in it has been decided to increase the risk weight by 25% to 150% and 125%। लो जी, जो क्रेडिट कार्ड दिए जाते हैं उन पे भी 150 और 125% कर दिया गया है, ये क्रेडिट कार्ड्स के लिए भी कर दिया गया है, ये इंक्रीज किया, ठीक है। आगे चलते हैं, बैंक क्रेडिट टू एनबीएफसी, यही बात कर रहे थे, इसी की बात कर रहे थे, क्रेडिट एक्सपोजर टू एनबीएफसी। इसमें इन्होंने यहां पर वही 25% की बात की है। अच्छा, इसमें एक लाइन लिखी है, in all cases where the, in all cases where the extent risk weight as per external rating NBFC is below 100%। अब सर ये क्या है, external rating of NBFC is 100% से बिलो होती है, उसके रिस्क वेट के अकॉर्डिंग सर रिस्क वेट देना है, उसके एक्सटर्नल रेटिंग के according, risk weight associated with the given external rating, उसके अकॉर्डिंग रिस्क वेट असाइन करना है। मतलब जो एक्सटर्नल रेटिंग है जो एनबीएफसी को दी गई है उसके अकॉर्डिंग उसको रिस्क वेट देना है। सीधा 100 का 120 25 नहीं करना, 25% बढ़ाना है, लेकिन उन्हीं का बढ़ाना है जिनका जो एक्सटर्नल रेटिंग के अकॉर्डिंग रिस्क वेट जो है ना 100% आता है, 100% से कम आता है, उन्हीं का 25% बढ़ाना है। अब ये क्या सर है, ये क्या चीज बता दिया आपने, समझ नहीं है, ऊपर से चलेगी है ना, ऊपर से चलेगी ना, अभी बताता हूँ, ठीक है। नीचे भी यहां पर और चीजें लिखी हुई हैं, कुछ ज्यादा खास इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, डन, ये सर्कुलर डन। अब मैं आपको एक नए कंसेप्ट पे लेके चलता हूं, उम्मीद करता हूं ये चीज समझ में आ गई होगी। चीज समझ में आई एक बार बताओ कमेंट सेक्शन में, मजा आया, मजा आया, कुछ नया सीखा? लोग भागते हुए नजर आ रहे हैं क्योंकि लोगों के ऊपर से जा रही हैं चीजें। याद करोगे भाई साहब, याद करोगे ऐसी कोई क्लास हिस्ट्री में हुई थी, वो भी बैंकिंग के टीचर ने ऐसी क्लास ली थी। चैलेंज करता हूं कोई लेके दिखाए यार, नहीं ले पाओगे बंधु। लो आ जाओ, ये एक बैंकर ही समझा सकता है जो मैं समझाने वाला हूं। अभी मैंने क्या बात की, अभी मैं बात कर रहा हूं कि एनबीएफसी जो है वो यहां पर उसकी एक लाइन लिखी थी, NBFC risk weight associated with the given external rating. External rating का रिस्क वेट से क्या संबंध है ये बताता हूं आपको।
बेजल थ्री का एक सर्कुलर है, मास्टर सर्कुलर आरबीआई का लेटेस्ट सर्कुलर है, तकरीबन 330 पेज का सर्कुलर है। और ये आप बिलीव नहीं करोगे, मैं सच बता रहा हूं, झूठ नहीं बोलूंगा। आपको लग रहा होगा सर इस क्लास में बहुत बातें कर रहे हैं, बहुत अपने बारे में बता रहे हैं, लेकिन अब जो हूं मैं वो बताना बनता है। मैं बहुत कम बार ऐसी चीजें बोलता हूं अपने बारे में, लेकिन ये किसी जमाने में 330 पेज का सर्कुलर मुझे याद था, क्योंकि मैं इस डिपार्टमेंट, बेजल के डिपार्टमेंट, जो रिस्क मैनेजमेंट डिपार्टमेंट होता है बैंक में, उसमें मैंने बहुत सालों तक काम किया है। मुझे सर्कुलर पूरा याद था। ये मेरा one of the favourite circular होता था और इस सर्कुलर के पेज पेज याद था कि किस पेज पे कौन सा कंटेंट है, ये तक याद था। ठीक है, उसके बाद चीज़ें फिर दूसरे डिपार्टमेंट में डिपार्टमेंट चेंज हुए, फिर दूसरी चीज़ें आते रही, है ना, तो चीज़ें पुरानी फिर थोड़े बहुत याद रहनी बंद हो जाती है ना, उम्र भी हो जाती है, बुजुर्ग हो गए, उम्र बहुत ज़्यादा हो गई, अब क्या करें। अच्छा, मुद्दे की बात पे आते हैं। ये 330 पेज का सर्कुलर है, ये सभी बैंक्स के ऊपर एप्लीकेबल है। देखो कैपिटल रिक्वायरमेंट यहां पर दे रखी है, यहां पर ये सर्कुलर है बेजल नॉर्म्स का सर्कुलर, इसमें सारी डेफिनेशन, कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो, जो रिस्क वेट मैं बता रहा हूं ना, इसमें अलग अलग टाइप ऑफ लोन के रिस्क वेट इसी में दे रखे हैं। अगर आपने मान लीजिए कोई पब्लिक सेक्टर एंटिटी है, उसने लोन ले रखा है तो उस पर रिस्क वेट कितना होगा। अगर आप कॉर्पोरेट है, कंपनी को लोन दे रखा है, एनबीएफसी को लोन दे रखा है, उस पर रिस्क वेट कितना होगा। अगर रिटेल पोर्टफोलियो, उस पर रिस्क वेट कितना होगा। अगर रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी पे लोन दे रखा है, हाउसिंग लोन दे रखा है, रिस्क वेट कितना होगा। एनपीए है तो उस पर रिस्क वेट कितना होगा। ये सारे के सारे रिस्क वेट से रिलेटेड सर्कुलर और बहुत सारी चीजों से रिलेटेड ये सर्कुलर बनाया गया था। ठीक है, बनाया गया है। इसमें 5.8 जो है ये कहता है claim on corporates and NBFC. NBFC पे जो रिस्क वेट होता है वो कितना होना चाहिए, ये चीज कही गई है। इस पे पेज नंबर दे नहीं रखे हैं ना, तो ये 330 पेज का सर्कुलर है। 5.8 पे हमें जाना है। चलो देखते हैं कितना नीचे होगा। मुझे भी अब पेज नंबर तो अब तो भूल भाल गया, तब तो याद होते हैं मुझे पेज नंबर, लेकिन फिर भी एक आइडिया मैं लगा सकता हूँ। 5.6 आ गया है ना, 5.6 आ गया, यहीं कहीं होगा। लो पहुंच गए। देखा, बस इतनी देर ही लगनी थी मुझे, ज़्यादा देर नहीं लगे। और ऐसा मत सोचना सर पहले से सर्कुलर सर देख कर आए होगे, मैंने आप ही के सामने खोला, पहले मैंने खोला ही नहीं था, पहले मैंने हाँ देखा था ये न्यूज़ आई है, ठीक है हो गया। अब जहाँ जहाँ क्लिक हो रहा है ना, आपके सामने फर्स्ट टाइम ही क्लिक हो रहा है इस क्लास में। अच्छा, अगर मैं किसी एनबीएफसी को लोन देता हूं तो उस पर रिस्क वेट कितना है। अगर एनबीएफसी को जो लोन दिया गया उस पर जो एक्सटर्नल रेटिंग के द्वारा, एक्सटर्नल रेटिंग के द्वारा यहां पर आपका जो आ, जो रिस्क वेट दिया गया है, जो रेटिंग दी गई है, ट्रिपल ए दे रखी है तो 20% रिस्क वेट होगा, डबल ए है तो 30% होगा, ए है 50 होगा, ट्रिपल बी है 100 होगा, डबल बी और बिलो है 150 होगा, अनरेटेड है तो 100 होगा। अब एक्सटर्नल रेटिंग क्या होती है? एक्सटर्नल रेटिंग बेसिकली ये हमारे इंडिया में आ, ये नाम दे रखे है ना, राइट, बिल्कुल सही जगह पे है, 1 2 3 4 5 6, ब्रिक वर्क, ब्रिक वर्क को पहले यहां पर सेबी ने कह दिया था कि भाई साहब आप जाइए, आप एक्सटर्नल रेटिंग एजेंसी की तरह काम नहीं करेंगे, आपका लाइसेंस हम रद्द करते हैं, छह महीने में अपना काम धाम धंधा मंदा सब समेट दीजिए। लेकिन सेबी ने अभी फिलहाल सितंबर में इनको छह महीने की और मोहलत दी है, तो अभी छह महीने के लिए और काम करेंगी, लेट्स सी उसके बाद क्या होता है। तो ये छह क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज हैं इंडिया में। ये छह क्रेडिट रेटिंग एजेंसी, अगर आपका लोन का एक्सपोजर किसी भी कस्टमर को अगर आप पांच करोड़ से ऊपर का लोन देते हो तो इन दैट केस आपको क्या करना होता है, किसी भी एक्सटर्नल क्रेडिट रेटिंग एजेंसी से रेटिंग करानी होती है, उसकी स्कोरिंग करानी होती है कि उस पर्सन ने प्रीवियस उसका क्या रिकॉर्ड था, अभी क्या बिजनेस कर रहा है, फ्यूचर में क्या उसके प्रोजेक्शन है, उसके एनालिसिस, उसके फंडामेंटल, उसके टेक्निकल, उसके फाइनेंशियल, उसके नॉन फाइनेंशियल, सारी चीजें एनालिसिस करके एक रिपोर्ट बनाई जाती है इन एक्सटर्नल रेटिंग एजेंसीज के द्वारा, जिसके बेस पर वन ऑफ द फैक्टर जिसके बेस पर हम ये देख सकते हैं कि इस पर्सन को लोन दिया जा सकता है नहीं दिया जा सकता, जिसमें वो रेटिंग देते हैं ए बी सी डी इस तरह से करके। जो ए वन है ये टॉप नॉच होती है, like the A one A one A one A one, ये टॉप नॉच रेटिंग है। डी अगर रेटिंग आती है तो यानी कि बहुत डाउनग्रेड मामला है, सही कंपनी नहीं है वो। तो अगर किसी एनबीएफसी को मुझे लोन देना है और उसकी मैं रेटिंग अगर किन्हीं भी रेटिंग एजेंसी से कराता हूं और वो इस, इस पैरामीटर में आती है तो उनका रिस्क वेट, अगर वो ए कैटेगरी में आती है तो उसको रिस्क वेट बीस देना है, तीस देना है, पचास देना, सौ देना, डेढ़ सौ देना। अगर वो अनरेटेड है यानी उसका पांच करोड़ से नीचे कम लोन है तो अनरेटेड हो गया, ऑब्वियस उसके रेटिंग कराने की जरूरत नहीं, तो उस पर मुझे रिस्क वेट हंड्रेड देना है। तो जो सर्कुलर आया था उस सर्कुलर में यह कहा गया था कि अगर इनका जो रिस्क वेट इनकी एक्सटर्नल रेटिंग के हिसाब से सौ से नीचे है उन्हीं में पच्चीस परसेंट इंक्रीज करना है। अगर उसका रिस्क वेट डेढ़ सौ है, सौ है, तो उसका पच्चीस नहीं करना है इंक्रीज, उसका पच्चीस नहीं, hundred and below, sorry hundred and below आपको पच्चीस इंक्रीज करना है। अगर ऑलरेडी वो डेढ़ सौ आता है, डेढ़ सौ का एक सौ पिछहत्तर नहीं करना। ये उस सर्कुलर में एक छोटी सी बात थी जो शायद आपसे मिस होगी होगी, लेकिन यही उसमें लिखा हुआ था। क्लियर है? समझ में आया? मजा आया? आज की दूसरी खबर, मुझे तकरीबन चालीस मिनट होते हुए क्लास को समझाते हुए, और इन चालीस मिनट में आई थिंक मैंने बैंकिंग के बहुत सारे कंसेप्ट आपको क्लियर किए हैं। मजा आ रहा है सर्कुलर देखकर, एक अलग फील आ रहा है, है ना बेटा? इसी को बैंकिंग का एक्सपीरियंस कहते हैं। मैं आज तक आपको वो वीडियोस नहीं बनाई हैं मेरे, मैं पासबुक प्रिंट करने जा रहा हूं, है ना। मैं उन वीडियोस में बिलीव नहीं करता, मैं इन वीडियोस में बिलीव करता हूं जो एक बैंकर को बनानी चाहिए। मैं सच्ची कहता हूं कि जो एक्चुअल में बैंकर है और जो इस तरह की चीजें कर रहा है, भाई आकर पढ़ा दो ना। आपको इतने टाइम का एक्सपीरियंस, दो तीन साल तुम अपनी नॉलेज शेयर करो, नॉलेज क्यों नहीं शेयर करते यार तुम?
लोगों को पहुंचाओ ऐसी नॉलेज, उनको बताओ, उनको बैंकिंग फील्ड में जाना, उनको ये दिखाओ ना, उनको ये क्यों दिखा रहे हो पासबुक प्रिंट करनी है यार, पासबुक प्रिंट करने के अलावा दुनिया में बहुत कुछ है, ये काम मैंने किया है, कम से कम पांच साल रिस्क मैनेजमेंट डिपार्टमेंट है, ये बताओ ना बच्चों को, हाँ भाई ये डिपार्टमेंट भी होता है। लोगों के मन में ये धारणा बनी है पासबुक प्रिंट करनी होती है हमें। भाई ये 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 सच्चाई बताओ, बैंक का असली काम तो ये खेल है। पासबुक प्रिंट तो क्लर्क करता है, ऑफिसर तो वो भी नहीं करता है ना। अगर ऑफिसर को कह दूं ना पासबुक प्रिंट करने के लिए, मुंह सुझा देता था भाई साहब कि मुझे कैसे कह दिया सर ने पासबुक प्रिंट करने, तो क्लरिकल का काम है, मैं तो ऑफिसर हूं। यहां तक बात हो जाती है। माई टूर है ना, अरे भाई इस सर्कुलर का टूर करा दो किस दिन, घर पे बैठे बच्चों को नॉलेज दे दो यार। टूर करवा रहे हो, इस चीज का टूर करवा दो, ये क्या क्या होता है, किस दिन क्लास ले लो, रोज का समझाते जाओ। हम तो टीचर हैं, हमारे पास रिस्पॉन्सिबिलिटी और भी है, और भी क्लासेस लेनी होती है, आपके पास रिस्पॉन्सिबिलिटी, आप रोज आकर एक टर्म सिखा दो बच्चों को, क्यों नहीं सिखाते यार? नॉलेज ही होगी, हम तो सिखा ही रहे हैं, हम तो रिस्पॉन्सिबिलिटी ले ही रहे हैं, जितनी कर सकते हैं उतना कर रहे हैं, आप भी ले लो। चलो भाई अगले सर्कुलर पे चलो। अच्छा पंद्रह नवंबर का सर्कुलर है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन फिर भी आपको बता देता हूं ये क्या चीज है। यू आपा यू आपा लिखा हुआ है, यूएनएससी लिखा हुआ है ना, ये क्या चीज है बता देता हूं, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है एग्जाम पॉइंट से। यहाँ पर अल कायदा लिखा हुआ है, अरे सर आरबीआई अल कायदा क्या मतलब, आरबीआई अल कायदा में सर्कुलर निकाल रहा है? नहीं, हाँ निकाल रहा है, वैसे सही है निकाल रहा है। इसमें यहाँ पर यू आपा यू आपा सियापा अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट 1967, ये इसका पूरा नाम है, ठीक है। UNSC United Nation Security Council है। देखो पूरे दुनिया में यहाँ पर बहुत सारी ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस है, बहुत सारे ऐसे टेररिस्ट ग्रुप हैं, टेररिस्ट्स हैं, ठीक है। आ, एक list time to time update होती रहती है और ये जो सर्कुलर निकाला है ये बहुत फ्रीक्वेंट आता रहता है, ये ऐसा नहीं है कि वन टाइम सर्कुलर है, बहुत फ्रीक्वेंट आता है। इसमें क्या होता है कि टाइम टू टाइम यहाँ पर यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल है या बहुत सारे देश दुनिया के और अदर ऑर्गेनाइजेशन है, वो किसी ना किसी संस्था को, किसी ना किसी व्यक्ति को यहाँ पर टेररिस्ट ग्रुप, टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन या टेररिस्ट घोषित करते रहते हैं। तो ये एक वार्निंग के रूप में ये निकाला जाता है एक सर्कुलर, और आरबीआई के द्वारा निकाला जाता है कि अगर आपके पास कोई भी ऐसा व्यक्ति इस नाम से, इस डेट ऑफ बर्थ से, ये ये इसकी पहचान है जो भी इन्होंने दे रखी है अलग अलग भाषा में, अगर इस व्यक्ति से तुम्हारे पास कोई भी व्यक्ति आता है अकाउंट खुलवाने के लिए, तो उसका अकाउंट नहीं खोलना है, क्योंकि वो अकाउंट सस्पिशियस अकाउंट हो जाएगा, वो एक टेररिस्ट का अकाउंट है। तो इस तरह के अकाउंट से बचिएगा। ये एक वार्निंग निकाली जाती है आपकी। और ये नाम जो है ना बंधु, ये नाम कोई ऐसे नहीं है, देखो इंटरपोल का नाम का जिक्र है, बहुत सारे नाम है, कई सारे नाम है, ठीक है। तो ये यहां पर more details are available at following URL, time pass करना हो तो जाकर देख लेना, ठीक है, बाकी जरूरत नहीं है। तो ये सारे के सारे सर्कुलर है केवाईसी से जुड़ा हुआ कि इनको यहां पर आपको केवाईसी कंप्लायंस करना है, आपको इनके अकाउंट नहीं खोलने हैं, ठीक है।
आगे चलें, समझ में आई चीज? चलो अगले सर्कुलर पे चलते हैं। अगला सर्कुलर क्या कहता है? Guidelines on import of silver by qualified jewellers and notified by International Financial Service Centre Authority. नहीं, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ये ऐसी है, ये नहीं है, एग्जाम में नहीं आएगी ऐसी चीज, छोड़ो। हाँ, ज्वेलर्स ज्वेलर्स छोड़ो। Formation of new district in state of Rajasthan, ठीक है, हाँ ये करते हैं, अच्छी न्यूज है। हाँ, राजस्थान के रहने वाले हो तो आपको पता होगा राजस्थान में पिछले दिनों में बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट्स बनाए गए, नए डिस्ट्रिक्ट्स बनाए गए, है ना, नए डिस्ट्रिक्ट्स फॉर्म हुए राजस्थान में। बताओ कितने डिस्ट्रिक्ट हो गए राजस्थान में टोटल, बताओ। करवाया हुआ CURRENT AFFAIRS में कितने डिस्ट्रिक्ट हुए हैं राजस्थान में, बताओ जरा। अच्छा सरप्राइज बताऊं क्या? सरप्राइज चाहिए क्या? सरप्राइज क्या है? मैंने बोला लाइव आना, सरप्राइज बताऊंगा यार। हाँ करते हैं, इंटरव्यू की हेल्प करते हैं, ठीक है। अच्छा सरप्राइज ये है, अभी बजे हैं दस बज के बाईस मिनट, ठीक है, दस बज के बाईस मिनट। वैसे हर्षल सर सॉरी है ना, टाइम मिला नहीं अपने को बात करने का, डिस्कशन करने का, आपके इजाज़त के बिना ये चीज़ अनाउंस कर रहा हूँ, है ना, कि समय नहीं मिला, एकदम से मेरे दिमाग में आई चीज़। तो ऐसा है कि हर्षल सर के कोर्सेज पे तो बीस टका छूट चल रही है, Smriti मैम के कोर्स पे बीस टका छूट चल रही है, तो फिर यार आपके जो जिनको आप कैप्टन SHARK कहते हो उनके कोर्स पे भी कुछ देना तो बनता है यार, कुछ टाइम के लिए। बच्चे आए हैं, है ना, इतनी दूर दूर तक बैठे हैं, इतनी देर से बैठे हैं, वेट कर रहे हैं। तो आज रात बारह बजे तक केवल डेढ़ घंटे के लिए, केवल डेढ़ घंटे के लिए मेरे कोर्सेज, जो मेरा एक्सक्लूसिव एनुअल कोर्स है ना, उस पर भी बीस परसेंट ऑफ मैंने दे दिया है। कोड यूज कर लेना SHARK twenty, कोड यूज कर लेना SHARK twenty. अगर आप मेरा एनुअल कोर्स खरीदना चाहते हो, एनुअल सब्सक्रिप्शन खरीदना चाहते हो, जिसमें मेरी video classes, banking financial economics awareness का कोर्स पूरा बेसिक्स से पूरा एडवांस लेवल तक वो चल रहा है अभी, है ना, अभी उसकी सोलह क्लासेस हुई हैं और भी आगे चलती रहेंगी। प्लस मेरा वीकली रिवीजन कोर्स जो कि कल स्टार्ट होने वाला है, कल उसकी पहली क्लास है सुबह साढ़े आठ बजे आप सभी को आना है, ठीक है, वो वाली। प्लस उसके बाद मंथली रिवीजन क्लासेस वो भी आने वाले समय में शुरू करूंगा। उसके अलावा मेरा जो डेली के क्विजेज हैं, वीकली क्विजेज हैं, मंथली क्विजेज हैं, स्पेशल क्विजेज हैं, Mock Tests है जनरल अवेयरनेस के, वो सारे के सारे मेरे एनुअल Subscription Package में, जिसका डिस्क्रिप्शन में लिंक लगा हुआ है, उस पर अभी तक टेन परसेंट Discount था, अगले डेढ़ घंटे तक बारह बजे तक बीस परसेंट Discount मिलेगा। SHARK twenty use करके लेना हो किसने ले लेना बंधु, ठीक है।
अपग्रेड का ऑप्शन नहीं आएगा बच्चा, ठीक है। जिसको लेना है ले सकता है, बीस परसेंट है ना, चालीस दे दो हर्षल सर की डिमांड ना भाई, बीस परसेंट मैंने लगा दिया उस पर, बीस ही मिलेगा, इससे ज्यादा नहीं कर सकता मैं, है ना। आ जाओ न्यूज पे, ठीक है। न्यूज क्या कहती है? न्यूज कहती है sir assignment, assignment of the lead bank responsibility. जो नए डिस्ट्रिक्ट बनाए गए हैं उसमें लीड बैंक की रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है। अब सर ये लीड बैंक क्या हो गया, ये लीड बैंक क्या चीज है समझो। जितने भी इंडिया में डिस्ट्रिक्ट हैं, हर एक डिस्ट्रिक्ट में एक पर्टिकुलर बैंक को एक लीड बैंक की भूमिका दी जाती है। अब लीड बैंक की भूमिका किस बैंक को दी जाती है? जैसे आप देख लो ये अनूपगढ़ है, इसमें पंजाब नेशनल बैंक को लीड बैंक बनाएगा, बालोतरा में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, ब्यावर में बैंक ऑफ बड़ौदा। इसका मतलब क्या हुआ? ये देखा जाता है कि उस एरिया में किस बैंक की प्रेजेंस थोड़ी सी ज्यादा है, नंबर ऑफ ब्रांचेस के हिसाब से देख लो या कस्टमर के हिसाब से देख लो। अगर उस एरिया में जिस पर्टिकुलर बैंक की प्रेजेंस थोड़ी सी ज्यादा होती है उस बैंक को लीड बैंक की रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाती है। अब ये लीड बैंक करता क्या है? लीड बैंक का एक अलग से ऑफिस होता है, उस बैंक के द्वारा एक अलग से ऑफिस बनाया जाता है जिसमें अलग से स्टाफ होता है, बैंक का ही एम्प्लॉयज उसमें काम करते हैं। उसमें एक स्टाफ भी होगा प्रॉपर, जैसे ऑफिस रहेगा, बिल्कुल बैक ऑफिस रहेगा, कस्टमर डीलिंग नहीं होती उसमें। अब उस लीड बैंक का काम होता है कि जो गवर्नमेंट की तरफ से स्कीम्स आती हैं, गवर्नमेंट की तरफ से टाइम टू टाइम स्कीम्स आती है ना बहुत बार, ठीक है, ओके, वो स्कीम्स यहां पर बैंक के लिए होते हैं कि बैंक्स के थ्रू वो स्कीम्स को इंप्लीमेंट करना होता है ताकि वो कस्टमर तक पहुंचे। ये चीज होती है कि कस्टमर के पास उन स्कीम्स को पहुंचाना। फॉर एग्जांपल जैसे कोई लोन की योजना आई है ना, कोई लोन की पर्टिकुलर योजना आई कि हाँ भाई ये एजुकेशन लोन इस इस कैटेगरी के लोगों को देने हैं, टारगेट है, सरकार ने टारगेट दिए हैं, हर एक ब्रांच को, हर एक बैंक की हर एक ब्रांच को ये दो दो लोन करने हैं एक महीने में। तो क्या होगा, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन यानी कलेक्टर को वो टारगेट दिए जाएंगे कि अपने एरिया के बैंक से ये चीज फुलफिल कराइए, ठीक है। डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर्स क्या करेंगे, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर अपने डिस्ट्रिक्ट का जो लीड बैंक होगा, जो लीड बैंक का ऑफिस होगा, उनको बुलाएंगे अपने पास और उनको कहेंगे कि ये भाई साहब ये टारगेट आया है, आपको अपने जुरिस्डिक्शन में जितने भी बैंक्स हैं उनकी जितनी ब्रांचेस हैं उनसे ये टारगेट पूरे करवाने हैं। समझे मेरी बात? क्या है लीड बैंक? लीड बैंक है ये काम कि आपको टारगेट्स पूरे करवाने हैं उनसे जो स्कीम्स गवर्नमेंट ने निकाली है। अब लीड बैंक मान लीजिए पंजाब नेशनल बैंक का लीड बैंक है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि पीएनबी अपने ही ब्रांचेस से टारगेट पूरे कराएगा, नहीं, पीएनबी को अथॉरिटी दी गई है कि वो जितने भी बैंक्स हैं, चाहे वो प्राइवेट बैंक हो, चाहे पब्लिक बैंक हो, कोऑपरेटिव बैंक हो, जो भी बैंक्स हैं उसके एरिया में, उस डिस्ट्रिक्ट में, उन सभी के ब्रांचेस को वो टारगेट देगा गवर्नमेंट के बिहाफ पर और वो पूरा कराएगा। लीड बैंक एक प्रकार से गवर्नमेंट के बिहाफ पर काम कर रहा होता है, नाम बैंक का जरूर है लेकिन गवर्नमेंट के बिहाफ पर काम करता है, that is the lead bank, उसको कहते हैं लीड बैंक।
ठीक है, अब एक लीड बैंक हो गया, ये तो हो गया, ठीक है। इसके अलावा एक और स्टेट लेवल पर भी एक लीड बैंक होता है जिसको हम एसएलबीसी कहते हैं। क्या कहते हैं उसको? उसको कहते हैं SLBC, state level bankers committee, state level bankers committee, state level या स्टेट लीड बैंक कमेटी इसको कहते हैं। स्टेट लेवल ही बोलते थे ना, रुको एक सेकेंड, सर्कुलर ही निकाल लेते हैं ना यार, क्या है टेंशन लेनी, लीड बैंक का सर्कुलर निकालते हैं ना, थोड़ा पुराना सर्कुलर आया है लेकिन चलो काम बन जाएगा अपना। हाँ, स्टेट लेवल बैंकर्स कमेटी ये रहा, ठीक है, ये स्टेट लेवल बैंकर्स कमेटी में बात कर रहा था मैंने, शायद यही बताया था full form. State level bankers committee 1977 में बनाया गया था, ठीक है। इसमें क्या होता है, इसमें जितने भी लीड बैंक हैं हमारे राजस्थान के, मतलब जो स्टेट के जितने भी लीड बैंक हैं उन सबका भी एक लीडर होता है, स्टेट लेवल पर एक लीडर होता है। वो लीडर कौन हो सकता है? कोई भी बैंक। जैसे मैं राजस्थान की बात करूं, राजस्थान में bank of Baroda act as SLBC, और वो फिर आगे उनके अंडर लीड बैंक्स काम करते हैं। तो एक अथॉरिटी बना रखी है एसएलबीसी नाम की, जो कि इन लीड बैंक्स को यहां पर हैंडल करती है। उनका बैंक उनको सैलरी देता है सिर्फ, लेकिन जो ऑर्डर्स आएंगे, जो अथॉरिटी आएंगी, वो सारी की सारी उनको एसएलबीसी या फिर जो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है वो उनको देगा, ठीक है। तो ये यहां पर लीड बैंक की स्कीम है। उम्मीद करता हूं लीड बैंक की जो स्कीम थी ये यहां पर एक प्रोफेसर डी आर गडगिल थे, गडगिल स्टडी ग्रुप, इनके द्वारा यहां पर एक रिपोर्ट दी गई थी, उसके अंडर यहां पर ये लीड बैंक जो है वो यहां पर लीड बैंक स्कीम को बनाया गया था। I hope कि ये चीज लीड बैंक वाली क्लियर होगी होगी आपको, है ना। Fully accessible route for investment by non-resident in government security, inclusion of sovereign green bonds. Sovereign green bonds मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है। सोवरेन ग्रीन बॉन्ड्स एक ऐसे बॉन्ड्स होते हैं, मान लीजिए मुझे पैसा चाहिए, मैं पैसा ले लेता हूं, इन पैसे को मैं कहां लगाऊंगा, किस पर्पज से लगाऊंगा, किसी ना किसी पर्पज से लगाऊंगा ना, किसी ना किसी जगह पे लगाऊंगा, तभी मैं आपसे पैसा ले रहा हूं, है ना। मतलब मैं मतलब मैं इन द सेंस कंपनी के बिहाफ पर बात कर रहा हूँ, वो नहीं बात कर रहा कि आपने मुझे पैसा दिया तो मैं बोर्ड पे लगा दिया, मैंने अपने लिए कार खरीद ली, नहीं, है ना।
मतलब आपसे पैसा ले रहा हूं तो आपको उसके बदले में कुछ दे रहा हूं। हाँ जरूर, जो मैं प्रॉफिट कमा रहा हूं अपनी फैमिली के लिए उसको भी पैसे को लगा रहा हूं, ठीक है। लेकिन यहां पर जो पैसा लगाया गया एज ए कंपनी मैंने पैसा लिया, उस पैसे को मैं कहां इन्वेस्ट कर रहा हूं? मैं अगर उस पैसे को किसी ऐसे प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट कर रहा हूं जो कि एक environment friendly, environment climate conservation के लिए कोई प्रोजेक्ट है, तो that will be known as the green bond. कि मैं आपसे पैसा ले रहा हूं लोन के फॉर्म में, आपको ब्याज दे रहा हूं, that is a bond, और उस पैसे को मैं किसी ऐसे प्रोजेक्ट में लगा रहा हूं जो कि क्लीन एनवायरनमेंट से जुड़ा हुआ है, कंजर्वेशन से जुड़ा हुआ, that will be known as the green bond, ठीक है। और उसके आगे सॉवरेन वर्ड लग गया, सॉवरेन का जहां पर भी वर्ड लगता है उसका मतलब है गवर्नमेंट है, कि सरकारी है भाई साहब, ये चीज सरकारी है, that is sovereign green bond. इसी तरह सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड होते हैं, है ना, इस तरह सॉवरेन ग्रीन बॉन्ड हो गए। तो इसमें इन्होंने ये कहा है कि जो नॉन रेजिडेंट है, जो नॉन रेजिडेंट है यानी कि बाहर में रहे, बाहरी व्यक्ति हैं जो बाहर नॉन रेजिडेंट एनआरआई रहते हैं, fully accessible route for investment by the non resident. Non resident के द्वारा यहां पर जो उनको इन्वेस्टमेंट करनी होती है फुल्ली एक्सेसिबल रूट के तहत, यानी कि उनको एक ना कुछ गवर्नमेंट सिक्योरिटीज असाइन कर रखी हैं यहां पर नॉन रेजिडेंट इंडियंस को, उनको कहा रखा कि आप इसको इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं इन चीजों में, और इन चीजों में इन्वेस्टमेंट करने के लिए आपको हम ज्यादा पूछताछ, मतलब ज्यादा हम फॉर्मेलिटीज वगैरह नहीं करेंगे, आपको हमने एक्सेसिबल उसको बना दिया इस रूट में, इस गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में आप आराम से तसल्ली से अपनी इन्वेस्टमेंट कीजिए। तो उन्हीं सिक्योरिटीज में सॉवरेन ग्रीन बॉन्ड को भी शामिल कर दिया गया है, ठीक है, उन ग्रीन बॉन्ड्स में सॉवरेन ग्रीन बॉन्ड को शामिल कर दिया गया है, ठीक है। ये 26 सितंबर का एक सर्कुलर क्या है, इन्होंने रेफरेंस दिया है, ये क्या है, आ, अच्छा ठीक है, ये कैलेंडर है, ठीक है, इतना हम ये सॉवरेन ग्रीन बॉन्ड का कैलेंडर है या किसी और का, हाँ ठीक है, हाँ गवर्नमेंट सिक्योरिटीज जारी करेंगे हम सॉवरेन ग्रीन बॉन्ड्स को इंक्लूड करके। ये देखो गवर्नमेंट, ये आरबीआई जो है ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बिहाफ पर ये सिक्योरिटीज इतनी अमाउंट की 30,000 करोड़ की, ये देखो क्या लिखा है, 30,000 करोड़ रुपए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मांगती है भाई साहब, 30,000 करोड़ रुपए 5 साल के लिए लेती है, फॉर 7,000 करोड़ रुपए लेगी 5 साल के लिए, 10 साल के लिए 13,000 करोड़ लेगी, 30 साल के लिए 10,000 करोड़ लेगी। ये अलग अलग इंस्टीट्यूशन से पैसा, एनआरआईज वगैरह से पैसा या बड़े फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से पैसा इसमें इन्वेस्ट किया जाता है, इस, इस डेट को होगा। अभी क्या चल रही है डेट ये ना, अभी देखो फिलहाल 30,000 करोड़ चल रहा है सामान, है ना, 3 साल का 8,000 करोड़ मांगा गया, 14 साल ये टेन्योर है उसका, 14 साल के लिए, ठीक है। अच्छा, इसमें क्या क्या चीजें लिखी हैं, चलो छोड़ो, ये आपके बहुत ज्यादा ऊपर की चीज चली जाएगी। दो खबरें आई हैं तकड़ी वाली, मजा आएगा अब, अब बनेगा flow. Okay, regulatory sandbox third cohort on MSME lending. Okay, so यहां पर regulatory sandbox third cohort, Reserve Bank of India यहां पर हाँ रेगुलेटरी सैंडबॉक्स से संबंधित, आवाज आ रही है ना बिल्कुल मेरी, कोई दिक्कत तो नहीं ना?
ठीक है। सो यहाँ पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा यहाँ पर आए ना आए दिन कुछ ना कुछ इनोवेशन, कुछ ना कुछ बदलाव यहाँ पर हमारी बैंकिंग इंडस्ट्री में किए जाते हैं। अब देखो, कई बार बहुत सारी चीज़ें बदलाव लाते हैं, बहुत बार हम कोई चीज़ें चेंजेस लाते हैं, तो इन चीज़ों को करने से पहले हम उसको ट्रायल करते हैं, करते हैं, ठीक है, एग्री करते हो, ठीक है। आ, लेकिन ये ट्रायल भी जो बड़ी संस्थाएं होती हैं उनके लिए पॉसिबल होता है, हम जैसे छोटी संस्था, अब जैसे आप, हमने आपके लिए फ्री क्विज ली है, आपने कहा सर फ़ोन का इश्यू आ रहा है, अब वही है ना, हम क्या ट्रायल करते हैं, हमने आपको दिया, आप ही हमारे लिए एक बार ट्रायल हो, कुछ दिन दिक्कत आएगी, ठीक है, वो चीज़ स्मूथ हो जाएगी। जैसे हमने क्लासेस नए प्लेटफॉर्म पर स्टार्ट की, पाँच सात दिन दिक्कत आई, फिर उसके बाद स्मूथ हो गई, अब कोई दिक्कत नहीं आती, गिनती चुनते कुछ बच्चों को आते हैं, ठीक है, रिजॉल्व हो जाती है। उसी तरह से ये क्विज में जैसे दिक्कत आ रही है तो ये भी रिजॉल्व हो जाएगी, टेंशन नहीं है ना। लेकिन आरबीआई जैसी संस्था मार्केट में जो जहां पर पैसों का खेल चलना है, वहां पर ऐसी कोई चीज रिलीज कर दे कि भाई साहब ये चीज है, और कल को पता लगे ये प्रोडक्ट उन्होंने यूपीआई टाइप का कोई रिलीज कर दिया और यूपीआई आने के बाद पैसा यहां का यहां, यहां का यहां, यहां का यहां पहुंच गया, किसी का पैसा किसी के खाते में, किसी का पैसा किसी के खाते में, तो ऐसा तो आरबीआई तो हिट एंड ट्रायल नहीं कर सकता ना। इसलिए आरबीआई ने यहां पर एक फ्रेमवर्क निकाला है, रेगुलेटरी सैंडबॉक्स को बोलते हैं। इस पर्टिकुलर फ्रेमवर्क के तहत आरबीआई क्या करता है, आरबीआई यहां पर आपको आ, एक रियल टाइम एनवायरनमेंट में कुछ जगहों पर अपने द्वारा जो नया प्रोडक्ट उन्होंने लॉन्च करना है उसका ट्रायल करता है, उसकी टेस्टिंग करता है। उसी चीज को रेगुलेटरी सैंडबॉक्स कहते हैं, ठीक है। अब रेगुलेटरी सैंडबॉक्स के तहत आरबीआई ने टोटल चार कोहोर्ट्स निकाले थे। चार कोहोर्ट्स का मतलब कि चार ऐसी अलग-अलग फील्ड्स हैं जिसमें हम आप जैसे जो मार्केट से, अब आरबीआई के खुद के एम्प्लॉइज जो हैं वो तो चलो काम कर ही रहे हैं, अब खुद के एम्प्लॉइज तो नई इनोवेशन नहीं कर सकते। आज की डेट में बहुत सारे ऐसी नई चीजें जो आ रही हैं वो प्राइवेट सेक्टर की ही देन मानी जा रही है, और कहीं ना कहीं उस पर हम कोई ये नहीं कह सकते यार ये प्राइवेट सेक्टर हम क्यों अडॉप्ट करें, नहीं, ऐसी रिजिडिटी आजकल की डेट में पब्लिक सेक्टर में नहीं है। अब जैसे हमारे बैंक के जो सॉफ्टवेयर हैं जिस पे हम काम करते हैं, जिसके थ्रू आप लोगों की ट्रांजेक्शन करते हैं, आप लोग भी सीखोगे कल को, वो भी यहाँ पर किसी कंपनी के हैं। लाइक दी SBI में जो सॉफ्टवेयर चलता है बैंक्स लिंक नाम का, टीसीएस कंपनी ने बनाया है। बाकी ऑलमोस्ट सारे बैंक्स में जो सॉफ्टवेयर चलता है, फिनेकल चलता है, वो इन्फोसिस ने बनाया है, ठीक है। प्राइवेट सेक्टर है, बैंक्स के साथ जुड़े हुए हैं, राइट। तो इसी तरह से आरबीआई क्या करता है, आरबीआई ने ये कहा कि हम चार कोहोर्ट्स निकालते हैं, चार डिवीजन उन्होंने निकाली, उसमें उन्होंने कहा ये डिवीजन है, इसमें हमें आपकी तरफ से कुछ ना कुछ नया इनोवेशन चाहिए, जिसमें से एक कोहोर्ट था एमएसएमई लेंडिंग का, थर्ड कोहोर्ट था, ठीक है। उन्होंने कहा ये थर्ड कोहोर्ट है, हमने रिलीज किया, इसके तहत हमें एमएसएमई लेंडिंग यानी कि हमने बिजनेस वालों को micro small and medium enterprises के अंडर जो आती हैं संस्थाएं, उनको हमने लोन देना है। अब एक तो लोन हम ट्रेडिशनल वे में वो बैंक में आ रहे हैं और हम दे रहे हैं, लेकिन हमें कुछ नया दीजिए जिससे हम जो लोन की सुविधाएं हैं उन तक बहुत ही क्विकली, बहुत ही जल्दी, बहुत ही ईजिली पहुंचा पाए।
ठीक है, ये उन्होंने इनवाइट की एप्लीकेशंस इस कोहोर्ट के तहत एमएसएमई लेंडिंग। तो वही पीछे लिखा हुआ है एमएसएमई लेंडिंग के तहत कोहोर्ट में आरबीआई के पास यहां पर तकरीबन आठ एंटिटीज ऐसी थी जिन्होंने यहां पर अपने प्रोडक्ट्स को टेस्टिंग के लिए भेजा। ठीक है, Products of the entities which completed the test phase were evaluated based on the mutually agreed test scenarios and expected outcome. जो आउटकम आए उससे accordingly the five products outlined below have been found viable with the boundary condition defined during the testing under the RS. कि उस कंडीशन में ये पाए गए। अब ये जो पांच प्रोडक्ट्स आए हैं, अब ये पांच प्रोडक्ट्स आपको बहुत ही जल्दी आने वाले दिनों में मार्केट में एमएसएमई लेंडिंग को और आसान बनाने के लिए दिखाई देंगे। यानी कि इन प्रोडक्ट्स के बारे में अभी डिटेल नहीं है, डिटेल आएंगी जब ये लॉन्च कर दिए जाएंगे किसी बैंक के द्वारा, किसी गौर, किसी आरबीआई के द्वारा, तब इनकी पूरी की पूरी डिटेल आएगी कि ये प्रोडक्ट आए हैं। अब ये एमएसएमई जो है वो लोन इस तरह से भी ले सकती हैं, उनको इस तरह से आसान होगा लोन लेना। ठीक है, तो वही एमएसएमई कोहोर्ट के तहत यहां पर आपका ये जो थर्ड कोहोर्ट है उसके तहत यहां पर ये एंटिटीज को चुना गया। सैंडबॉक्स एंटिटी मतलब उनको ट्रायल के लिए चुना गया था, राइट, ओके। जिसमें सबसे पहले था Fin AGG technologies private limited, Mind, Rupeefy, small industry development bank SIDBI की बात करें, सिस आर्क की बात करें, ये पांच संस्थाओं ने पांच ऐसे प्रोडक्ट यहां पर दिए। इनमें से जो प्रोडक्ट है फिन एजीजी ने, फिन एजीजी ने क्या प्रोडक्ट दिया? तो product quick cash flow enables a completely digital cash flow based credit underwriting process. Okay, so इन्होंने एक ऐसा प्रोसेस बताया, इन्होंने एक ऐसा सॉफ्टवेयर या ऐसी टेक्नोलॉजी एक दी जिस टेक्नोलॉजी के माध्यम से हम यहां पर कैश फ्लो के थ्रू, कैश फ्लो के थ्रू हम क्रेडिट अंडरराइटिंग प्रोसेस को एग्जीक्यूट कर सकते हैं। क्रेडिट अंडरराइटिंग प्रोसेस यहां पर कुछ नहीं, यहां पर एक लोन ही है, एक लोन हम दे सकते हैं यहां पर किसके थ्रू? कैश फ्लो के थ्रू। कैश फ्लो क्या होता है? अगर आप में से बहुत सारे जो स्टूडेंट कॉमर्स वाले होंगे उनको पता होगा कैश फ्लो क्या होता है। पता है कैश फ्लो क्या होता है? याद आ रहा है कैश फ्लो क्या होता है? इलेवंथ या ट्वेल्थ क्लास की कॉमर्स में किया था और उसके बाद आने वाले काफी सालों तक हम कर रहे हैं कैश फ्लो, फंड फ्लो, है ना। कैश फ्लो स्टेटमेंट बनाते हैं, इसके अंदर तीन पार्ट्स होते हैं, फाइनेंसिंग एक्टिविटी, ऑपरेटिंग एक्टिविटी और एक और कौन सा होता है, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, है ना। तीन एक्टिविटीज होती हैं, तीनों एक्टिविटीज के अंडर अंडर हम चीज़ों को लिखते हैं, कितना कैश आया है, कितना कैश गया है, पूरा का पूरा कैश का मतलब जितना बैंक में पैसा गया, जितना बैंक अकाउंट में गया, जितना कैश में हमने डील किया, उन सारों के सारों की एक्टिविटी, उन सारों के लेखा जोखा हम उस स्टेटमेंट में लिखते हैं। और वो स्टेटमेंट यहाँ पर हमारे लिए एक हमें पोजीशन बताती है कि मेरे आज की डेट में, एज ऑन डेट, जिस डेट को मैं कैश फ्लो स्टेटमेंट बना रहा हूं, कि उस डेट को मेरे हाथ में, मेरे बैंक अकाउंट में और मेरे हाथ में कितना कैश है, मेरे बैंक अकाउंट में कितना पैसा पड़ा है और मेरे हाथ में कितना पैसा है, ये कैश फ्लो स्टेटमेंट हमें बताता है।
ये कॉमर्स वाले उनको पता होगा, लेकिन जो नॉन कॉमर्स वाले हैं उनको मैंने जरा सा थोड़ा सा आइडिया दिया है, ठीक है, ज्यादा डीप में जाने की जरूरत नहीं है। लेकिन ये अभी तो बच्चे बोल रहे हैं, अभी मैंने कमेंट्स नहीं पढ़े, नीचे लिख रहे होंगे हाँ सर, हाँ सर पढ़ा है, पढ़ा है सर, बिल्कुल पढ़ा है सर, याद है मुझे। और यही जब मैं इनका इंटरव्यू लूंगा ना, मॉक इंटरव्यू है ना, मॉक इंटरव्यू मेरे पास देने आओगे तो जब मैं मॉक इंटरव्यू लूंगा ना कॉमर्स वालों से मैं क्वेश्चन पूछता हूँ, बेटा कैश फ्लो स्टेटमेंट क्या होती है? मैंने बोल, मैं, मेरी आवाज नहीं बंद हुई, ये उनका रिएक्शन होता है ऐसा, उधर देखते हैं, उधर देखते हैं, ऊपर देखते हैं, नीचे देखते हैं, तब याद नहीं आएगा इनको। अभी हाँ हाँ कर देंगे, है ना, किया होगा, देखे किया होगा किसने, हाँ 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 जी सर, यस सर, है ना, लिख रहे हैं ना, है ना, तो तब इनकी भीगी बिल्ली बन जाए, तब ऐसे रिएक्शन, सर याद, सर याद नहीं आ रहा सर, है ना। तो जो कैश फ्लो स्टेटमेंट बैंक के पास जाएगी, मतलब बैंक के पास जो भी इंस्टीट्यूशन को ये सॉफ्टवेयर प्रोवाइड कराएंगे उनके पास जाएगी, कैश फ्लो स्टेटमेंट के बेस पर मैं लोन दे पाऊंगा। देखो अभी मैं इतना डिटेल में नहीं जाऊंगा इन चीजों को लेकर, क्योंकि अभी तो आपको यही नहीं पता लोन किस किस बेस पर, बहुत सारी चीजें होती हैं, उनको एनालिसिस करने के बाद लोन दिया जाता है, that is not part of the your things, ठीक है, अभी वो पार्ट नहीं है। तो इसलिए आपको सिंपल ये बता दूं, कैश फ्लो स्टेटमेंट के बेस पर एक लोन दिया जा सकता है, वो यहां पर ऐसा कुछ सॉफ्टवेयर डिजाइन किया है फिन एज ने, ठीक है। अगला है M one exchange small small is a one step plug, one stop plug and play platform for cash flow based financing to small MSME seller on trades. Trades एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कि डिस्काउंटिंग सिस्टम का प्लेटफॉर्म है, ट्रांजैक्शन डिस्काउंट्स इसमें होती हैं। इसमें बेसिकली जो receivable, trade receivables electronic discounting service, इसका पूरा नाम है, शायद मैंने नाम फुल फॉर्म सही ली है जहां तक मुझे याद आ रही है। ट्रेड रिसीवेबल, ट्रेड रिसीवेबल होता है जो आपके डेटर्स होते हैं, यानी कि आपने किसी को उधारी दी है, जिसको आप उधारी देते हो उससे आप कोई ना कोई रिसिप्ट लेते हो कि भाई साहब मैंने तुम्हें उधारी दी, प्रूफ तो दे दो, साइन करके दे दो, ये ले भाई ये चिट्ठी साइन करके दे दो, मैंने तेरे को उधारी दी है, है ना, प्रूफ तो लोगे, डॉक्यूमेंट्स। अब वो डॉक्यूमेंट या इनवॉइस जो होगा, बिल जो होगा, अब वो इनवॉइस आप क्या करोगे, ट्रेड्स नाम का प्लेटफॉर्म है, यहां पर आप दे देते हो, ये आपको यहां पर उस इनवॉइस के बदले में लोन प्रोवाइड करा देते हैं, पैसा दे देते हैं कि जब तक आपकी उधारी चल रही है उस बंदे से तब तक आप हमसे पैसा ले लीजिए, हम आपसे कमीशन या ब्याज ले लेंगे, और जब वो पैसा आपका चुका दे तो हमें पैसा चुका दीजिएगा। तो ये एक ट्रेड प्लेटफॉर्म करता है। तो उसी ट्रेड प्लेटफॉर्म को यहां पर और इजी ऑन इजी गोइंग बनाने के लिए M one exchange small small नाम का एक प्रोडक्ट लॉन्च किया गया है, जिसमें क्रेडिट एनालिटिक इंजन वगैरह, क्रेडिट एनालिस्ट होगा, इनवॉइस फैक्टरिंग, इनवॉइस फैक्टरिंग यही होता है कि इनवॉइस को आप दे देते हो और उसके बदले में आपको लोन मिल जाता है।
अगला है product pay by Rupeefy provides MSME real time access to working capital through digital credit lines which can be used to make purchase from the B to B market place. अगर आपको किसी भी तरह की B to B business to business, अगर आप बिजनेस करते हो और आपको होलसेलर से कोई सामान खरीदना है, आपके पास पैसे की कमी है, तो यहाँ पर आप अपनी वर्किंग कैपिटल को पूरा करने के लिए, यानी कि जो आपकी वर्किंग कैपिटल, जो आपके रूटीन के खर्चे हैं, वो आपका पास पैसा नहीं है, पैसे की तंगी आ गई है, लिक्विडिटी आपके पास कम है, तो उस कमी को पूरा करने के लिए ये प्रोडक्ट दिया है पे बाय रूपीफाई। आप इमीडिएट लोन ले सकते हो और आपको पैसा आप अपने जिससे होलसेलर से सामान खरीदो उसको पैसा दे दोगे, पैसा आपके पास आपके पास प्रोडक्ट पहुंच जाएगा। प्रोडक्ट जीएसटी सहाय, ये आपका जीएसटी सहाय जो प्रोडक्ट है ये आपका बेसिकली एक ऐसा पोर्टल है, एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसके थ्रू जो जीएसटी पे करते हैं, आपको जीएसटी का ज़्यादा आइडिया नहीं होगा। जीएसटी मतलब कि आ, मैंने आपसे, मतलब वैसे तो जीएसटी पता होगा लेकिन इस ऐप का कैसे इस्तेमाल होगा ये नहीं पता होगा। हाँ, फॉर एग्जाम्पल आपने अभी हमारा कोर्स परचेज किया, ठीक है, कोई भी आप कोर्स परचेज करते हो उसको आपको एक रिसिप्ट मिलती है, सभी को मिलती है उसकी रिसिप्ट, ठीक है, एग्री करते हो, सभी को मिली होगी। अब जो रिसिप्ट आपको मिली है उस रिसिप्ट को कभी खोल के देखना, उस पर एक टर्म लिखी होगी जीएसटी की। मान लीजिए आपने कोई कोर्स पांच सौ रुपए का खरीदा है, उसके अंदर ही 18% का, 5% का जो भी है स्लैब, उसका आपका एक जीएसटी लगा होगा, ठीक है। वो जीएसटी जो कंपोनेंट आपका लगाया गया है, जो लगा है आपका जीएसटी कंपोनेंट, वो कंपोनेंट हम अपने पास नहीं रखते हैं, वो कंपोनेंट हम सरकार को दे देते हैं, टैक्स पे करते हैं। मतलब आप हमें पे कर रहे हो, हम सरकार को पे करते हैं। अब मैं सरकार को जो टैक्स पे करता हूं उस पर मैं गवर्नमेंट की जो वेबसाइट है उस पर डिक्लेयर करता हूं कि मेरा इस साल इतना इतना रेवेन्यू आया, आपने मुझे इतना इतना पैसा दिया है। तो सरकार उस हिसाब से अपने आप कैलकुलेशन बिठा के टैक्स बना देती है और मैं टैक्स सरकार को पे कर दूं। तो वहां पर मैंने लिखा ना मेरा कितने साल का, इतना साल का रेवेन्यू है, मैंने पूरे साल कितना कमाई है, मैंने वहां पर लिखा। अब इसका मतलब जो रिपोर्ट वहां से मैं निकलेगी या फिर जीएसटी वेबसाइट पे जो मेरी रिपोर्ट होगी वो रिपोर्ट सही होगी, सत्य होगी, बिल्कुल गड़बड़ नहीं होगी। तो अगर मैं यहां पर लोन लेना है, और लोन मुझे किस बेसिस पर लेना है, लोन मुझे लेना अपने जीएसटी रिटर्न के बेसिस पर, जो जीएसटी मैंने फाइल किया, जो मैंने रेवेन्यू वहां पर रखा है उसके बेस पर लोन लेना है। तो मेरा बैंक क्या करेगा, एक जीएसटी सहाय ऐप है, उस सहाय ऐप में मेरी सारी की सारी डिटेल, मेरे से कस्टमर से कुछ नहीं मांगेगा, वो आपसे आपका जीएसटी नंबर मांगेगा, आप जीएसटी नंबर दोगे और बैंक यहां पर जीएसटी नंबर डालेगा और आपकी जितनी भी रेवेन्यू जो आपने जनरेट किया है, जितना आपने टैक्स पे किया, वो सारा का सारा आपके पास एक रिपोर्ट के थ्रू बैंक के पास पहुंच जाएगा। बैंक आपसे कोई फॉर्मेलिटी नहीं करेगा और बैंक आपके रेवेन्यू के बेस पर आपको जो भी कमाई की है आपने, जो भी सॉरी कमाई नहीं, जो भी आपने पैसा जनरेट किया है लोगों से, उसके बेस पर आपको यहाँ पर लोन की सुविधा दे देगा। मतलब आपकी फॉर्मेलिटीज कम हो जाएगी। जीएसटी सहाय आप जीएसटी के थ्रू आपको लोन मिल गया, ये चीज की जाएगी। नेक्स्ट है product lend perfect Shishu Mudra enables end to end digital straight through process journey for MSME Mudra loan in partnership with the bank. ठीक है, एक पोर्टल बनाया गया शिशु मुद्रा।
शिशु, किशोर, तरुण, तीन टाइप के मुद्रा स्कीम के तहत तीन टाइप के लोन डिवाइड किए गए। शिशु लोन जो होते हैं पचास हजार तक के लोन को हम शिशु लोन कहते हैं। तो इन्होंने कहा पचास हजार रुपए तक का लोन लेना है अगर आपको, तो एक ऑनलाइन पोर्टल बना दिया जाएगा लैंड परफेक्ट करके। इस पोर्टल पे आप अप्लाई करेंगे, वहां पर पोर्टल पे सारी की सारी चीजें, क्रेडिट ब्यूरो यानी कि आपका जो रिपोर्ट है सिविल वाली वो निकल जाएगी, ऑनलाइन डिजिटल सिग्नेचर करोगे, केवाईसी आपकी अपलोड हो जाएगी, इंस्टेंट आपको अप्रूवल मिल जाएगा लोन का उसके डॉक्यूमेंट्स के बेस पर जो जमा कराओगे, और आपका इंस्टेंट अकाउंट खुल जाएगा लोन अकाउंट, और आपकी डिसबर्समेंट हो जाएगी। ये जो पचास हजार रुपए तक के लोन है उनके लिए ये प्रोडक्ट लिया जाएगा। अब ये सारे के सारे मैंने आपको पांचों के पांचों बता दिए हैं जो अभी आने वाले हैं प्रोडक्ट्स, अभी अप्रूवल मिला है, यानी कि ये चीजें हम शायद दोबारा से फिर कभी पढ़ेंगे। आज की डेट में आपको ये चीज अभी मालूम हो गई भाई साहब, ये चीजें मालूम चल चुकी हैं आपको, सोचो है ना। अब जब ये प्रोडक्ट आएंगे मार्केट में, वैसे जीएसटी सहाय मुझे समझ नहीं आ रहा, जीएसटी सहाय तो ऑलरेडी है, पता नहीं इसमें क्या बदलाव किया गया। जीएसटी ये प्रोडक्ट जो इन्होंने लॉन्च किया है ये ऑलरेडी अवेलेबल है मार्केट में। मार्केट में मुझे वैसे तो मैं सही बताऊं, ये वाला प्रोडक्ट भी मैंने इस्तेमाल किया होगा, ट्रेड्स वाला मुझे पता है इसमें है, हाँ जीएसटी सहाय भी है इसमें है, ठीक है, लैंड परफेक्ट वगैरह ये थोड़ा सा नया है, लेकिन ये और ये है। फिर इन्होंने क्या चीज़ की है मुझे ये नहीं समझ, क्योंकि ये डिटेल में नहीं है ना, और ज़्यादा डिटेल में होता तो शायद मैं डिफरेंस समझ में आ जाता, लेकिन डिफरेंस मुझे नहीं समझ आया। जो एग्जिस्टिंग है ये वाला प्रोडक्ट, ये product already trades platform available है, जीएसटी सहाय ऑलरेडी कई बैंक्स कर रहे हैं इसको इस्तेमाल। मैं भी जीएसटी के थ्रू यहाँ पर लोन बहुत सारे दिए हैं, जीएसटी हम उसका ले लेते थे, एक हमारा एक्सट्रैक्ट, हमारी रिपोर्ट निकलती थी, उससे एक्सट्रैक्ट कर रहे डाटा, उसको लोन दे देते थे। बस ये है, शायद ऑनलाइन हो रहा होगा सिस्टम, माइट भी उस वजह से है, कुछ बदलाव तो होंगे डेफिनेटली। अच्छी लगी है न्यूज़, काफ़ी देर से कोई बढ़िया से खबर आई नहीं थी, I hope कि अब ये क्लियर होगी होगी। अच्छा, अब मुझे एक सेकंड कमेंट्स में ये बताना कि, कि जैसे मैंने आपको बताया कि चार कोहोर्ट है, एक कोहोर्ट तो भाई एमएसएमई लेंडिंग है, तीन कोहोर्ट कौन से हैं? फर्स्ट, सेकंड, फोर्थ, थर्ड तो ये वाला है, फर्स्ट, सेकंड, फोर्थ कौन कौन से हैं बताओ, याद होंगे, काफी पुरानी चीज है, कहां थे हम, ठीक है। अगला है अल्लाह <laughs> चलो पांचवा आ गया, Announces opening of the fifth cohort. Okay, पांचवा कोहोर्ट जारी कर दिया है यहां पर आपका, और ये पांचवा कोहोर्ट क्या है? Will be theme neutral, it now announces opening application है किस चीज का? अनाउंस्ड वाइड पांच सितंबर।
Okay, regulatory sandbox fifth cohort announcement on opening on tap application for second cohort on cross border payment. मतलब वो तो क्रॉस बॉर्डर पेमेंट दूसरा कोहोर्ट था, fifth cohort announcement, fifth cohort under will be theme neutral. अच्छा न्यूट्रल थीम है, ओके न्यूट्रल थीम ही न्यूट्रल कर दी कि लाओ भाई जो लाना है आप लेकर आओ, है ना। Would be eligible innovative product services technology cutting across various functions in RBI. अच्छा ओपन कर दिया प्लेटफॉर्म कि भाई साहब कुछ मर्जी लाओ, ओपन है। पहले तो उन्होंने थीम बेस्ड लाया था ना कि एमएसएमई लेंडिंग के लिए लाओ, क्रॉस बॉर्डर के लिए लाओ, इसके लिए लाओ, उसके लिए लाओ। अब उन्होंने ओपन कर दिया, जितने भी हम आरबीआई के फंक्शन कर सकते हैं उन सब के लिए लेकर आओ, सबके लिए लेकर आओ, कुछ भी लाओ आप, हम उसको देखेंगे, टेस्ट ट्रायल करेंगे, फिर बात करेंगे, ठीक है, ठीक है। उद्गम पोर्टल आप सबको मालूम होगा, I hope so, that is unclaimed deposit gateway to access information, ठीक है, ये उद्गम का पूरा नाम है। 17 अगस्त 2023 को पब्लिक के लिए ओपन किया गया था, जो कि यहां पर अनक्लेम्ड डिपॉजिट, उस दिन हमने डेफ के बारे में पढ़ा था, ये उसी से रिलेटेड है कि आपने जो अनक्लेम्ड डिपॉजिट है उससे रिलेटेड एक पोर्टल बनाया गया, वहां पर सारी डिटेल अवेलेबल रहेगी। तो इसमें यहां पर अभी तक 7 बैंक्स को ये पोर्टल का एक्सेस अवेलेबल कराया गया था और अब ये 30 बैंक्स को इस पोर्टल का एक्सेस प्रोवाइड करा दिया गया, 30 बैंक्स को, ये 30 बैंक्स। अब मतलब आज की डेट में ये 30 बैंक्स हो चुके हैं जिनको इसका एक्सेस उपलब्ध कराया जा चुका है, ठीक है, ये 30 बैंक्स है। सनसेट कमिंग, नीचे आ रहा सनसेट कमिंग, सनसेट कम भी होता है क्या? आता है सनसेट, कि सनसेट होता है। सो ये 30 बैंक्स हैं, इनको यहां पर का नंबर याद रख लेना, 30 बैंक के नाम तो कैसे याद रखोगे, है ना, ठीक है। एडवांसेस की लिमिट एक बार पढ़ लो, ये वाली ना आपको पता होगी। वेज एंड मीन्स एडवांसेस जो कि सरकार को टेम्परेरी बेस पर हम गवर्नमेंट को लोन देते हैं, है ना, पैसा देते हैं। एक बार फटाफट पढ़ लो इसको, रिवाइज कर लो, ठीक है। सिंपल होती है, रेपो रेट पे देते हैं और अगर आ, कोई सिक्योरिटी नहीं दी जाती है तो 2% अबव चार्ज करते हैं रेपो रेट पे, ठीक है। So bank of England, England का बैंक है ना, सिंपल सी बात होगी। इंडिया का जैसे आरबीआई वैसे वहां का। तो यहां पर बैंक ऑफ इंग्लैंड ने क्लियरिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के साथ और reserve bank of India, bank of England ने क्लियरिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के साथ टाई अप किया। क्लियरिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के साथ जो टाई अप किया है वो क्या किया है, ये किस लिए किया है? क्लियरिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के साथ जो टाई अप हुआ किस लिए किया है? ये बेसिकली टाई अप, पहले तो क्लियरिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया का कंसेप्ट समझो। सीसीआईएल जो है ये यहां पर एक प्रकार से एक व्यक्ति, एक व्यक्ति जिसके पास, इसको एग्जांपल से करते हैं, ऐसे नहीं समझ आएगा।
ए बी, ए के पास एक प्रोडक्ट है किसी भी चीज का, कोई भी प्रोडक्ट है, ये प्रोडक्ट यहां पर ए ने बी को सेल किया, ठीक है, बी उसके बदले में क्या करेगा, पेमेंट करेगा उसको, क्लियर है, पेमेंट करेगा, ठीक है। अब मैं कहता हूं कि एक बीच में, एक तो इनके बीच में डायरेक्ट इंटरेक्शन है, ए को पता है बी कहां रहता है, बी को पता है ए कहां रहता है, ठीक है। अब ये दोनों एक दूसरे को नहीं जानते, वो एक दुनिया के कोने बैठा है, वो दुनिया के दूसरे कोने बैठा है, दोनों नहीं जानते एक दूसरे को। मैं बीच में आ जाता हूं सी, है ना, और मैं ए को भी जानता हूं, बी को भी जानता हूं, या फिर मैं एक बड़ी रिकॉग्नाइज्ड संस्था हूं, अच्छी संस्था हूं जिसको सारी दुनिया जानती है कि भाई साहब ये मस्त संस्था है, इससे बात करते हैं। तो मैं क्या करता हूं, इन दोनों के बीच में मध्यस्थता करता हूं। ए कहता है कि मुझे बी को सामान बेचना है, या पूरी दुनिया में किसी A B C D X Y किसको बेचना है। सी कहता है ठीक है कोई बात नहीं, हम हैं, ठीक है। तो बी को ढूंढता है, बी को यहां पर यह सामान पहुंचाया जाता है ए के द्वारा, और बी के द्वारा ए को पेमेंट पहुंचाई जाती है। ये तो हो गया। अब सी का क्या रोल है, सी क्या करता है, सी यहां पर डायरेक्टली इनके बीच में जो इंटरेक्शन होता है वो इनके बीच में डायरेक्टली ना कराकर अपने थ्रू रूट करता है। ये क्या करता है, ए से यहां पर प्रोडक्ट अपने पास मंगवा लेगा, बी से पेमेंट अपने पास मंगवा लेगा, और अपने से पेमेंट जो है ए को भेजेगा, और अपने यहां से जो सामान है वो बी को भेज देगा। तो जो सी है एक प्रकार के मीडिएटर कर रहा है, मीडिएटरशिप कर रहा है। अब मीडिएटरशिप का सर ये तो ब्रोकर हो गया, दलाल भी तो ऐसे करते हैं। दलाल ऐसा नहीं करते। दलाल क्या करते हैं, दलाल काम करते हैं बेसिकली डायरेक्टली, ए और बी के बीच में डायरेक्ट इंटरेक्शन होगा। दलाल तो दोनों को मिलवाते हैं। दलाल अपने पास कोई प्रॉपर्टी दलाल ने रखी तो प्रॉपर्टी अपने नाम नहीं कराएगा ना दलाल। ब्रोकर, ब्रोकर जो होता है वो प्रॉपर्टी अपने नाम पहले कराकर फिर थोड़े ना बेचेगा, वो तो उसके नाम ही प्रॉपर्टी, ब्रोकर तो इन दोनों को मिलवाएगा। लेकिन यहां पर इसने अपने पास अपने से रूट किया फिर दूसरे के पास। तो ये जो संस्था है, इस तरह की संस्था यहां पर आपका जो काम कर रही है उसी टाइप का काम यहां पर जो क्लियरिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया है वो करती है। लेकिन clearing corporation of India sir कैसे करती है काम ये वाला? क्लियरिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया जो काम करती है बेसिकली ये काम करती है फाइनेंशियल मार्केट में। फाइनेंशियल मार्केट में कैसे? ए और बी के बीच में जो शेयर की ट्रांसफर्स होते हैं, ए ने यहां पर शेयर बेचे हैं किसी थर्ड पार्ट किसी पर्सन को, और बी से वो पेमेंट ए के पास पहुंचेगी, तो ये अब ए बी तो एक दूसरे को जानते नहीं, तो यहां पर जो ब्रोकर होते हैं, जो ब्रोकर्स होते हैं वो ए बी को मिलवा देते हैं, लेकिन ब्रोकर्स ये श्योरिटी नहीं देते कि भाई साहब पैसा ट्रांसफर हो जाएगा या वो उनको शेयर मिल जाएंगे। वो सीसीआईएल जो है वो इंश्योर करता है कि ये ट्रांजैक्शन पूरी हो सके। सीसीआईएल इंश्योर करता है ए से जो शेयर है वो बी के पास पहुंच जाए, बी से शेयर, बी से जो पेमेंट दे रहा है वो ए के पास पहुंच जाए, ये सीसीआईएल के श्योरिटी देता है।
इसी तरह का एक काम यहां पर सीसीआईएल अब यहां पर रिजर्व बैंक और बैंक ऑफ इंग्लैंड के बीच में करने जा रहा है। ये एक प्रकार से मीडिएटरशिप ही रहेगी यहां पर। अगर किसी भी तरह के ट्रांजैक्शंस को एग्जीक्यूट करना है, ट्रांजैक्शंस को एग्जीक्यूट किया जाएगा यहां पर यूके बेस्ड के बैंक्स के द्वारा इंडिया के बैंक्स के साथ मिलकर। कोई भी ट्रांजैक्शन किसी भी तरह की अगर करनी है इंडिया ने यूके के साथ, यूके बेस्ड बैंक के साथ, तो यहां पर सीसीआईएल की इन्वॉल्वमेंट को शामिल किया गया कि सीसीआईएल के थ्रू यहां पर ट्रांजैक्शन होगी, ताकि दोनों देशों के बैंक्स का यहां पर एक विश्वास बना रहे, दोनों देश के बैंक यहां पर एक दूसरे पर ट्रस्ट कर सके कि हाँ भाई पैसा आ जाएगा, पैसा चला जाएगा, ट्रांजैक्शन हो जाएगी। अब आपको कि सर ए और बी मान लो बैंक है, दो बैंक ऑफ इंग्लैंड है, मान लो इंडिया का कोई बैंक है, तो एक दूसरे का ट्रांजैक्शन क्या करेंगे, क्या ट्रांजैक्शन करनी है इनको एक दूसरे का? कोई मैं, मैं बैंक इंडिया का बैंक कोई बैंक ऑफ इंग्लैंड, इंग्लैंड के बैंक को कोई सामान थोड़े ना बेचूंगा, हमारे पास तो पैसों का खेल है, पैसों का खेल ही ट्रांसफर होगा। कैसे? मैंने यहां से पेमेंट करनी है कहीं पर इंग्लैंड में, एक तरीका है स्विफ्ट वगैरह मैसेजेस के थ्रू पेमेंट हो जाती है, ठीक है। एक दूसरा तरीका यहां पर मैं सीसीएल के थ्रू अगर करना चाहता हूं, मैं यहां पर पैसा भेजना चाहता हूं किसी दूसरे इंग्लैंड के किसी बैंक को, ठीक है। तो यहां पर इंडिया में क्या होता है, इंडिया में हम चेक काट के दे देते हैं, चेक बाद में क्लियरिंग में लगता है। अगर आपको क्लियरिंग हाउस का कंसेप्ट याद होगा, मैं दोबारा नहीं बताऊंगा यहाँ पर। क्लियरिंग हाउस का कंसेप्ट याद है, जिसमें एक क्लियरिंग हाउस मास्टर होता है, चेक आपके उसके बाद जाते हैं वो मीडिएटर के थ्रू यहाँ पर दूसरे पर्सन दूसरे बैंक के पास आपका चेक ट्रांसफर करता है। तो वैसा ही काम क्लियरिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया करेगा। ये पेमेंट जो होती है एक कस्टमर से दूसरे का कस्टमर को, एक बैंक से दूसरे बैंक के को पहुंचाने में, किसी कस्टमर की पेमेंट एक बैंक से दूसरे बैंक में पहुंचाने में सीसीआईएल यहां पर योगदान देगा। That is why the Bank of India और Bank of England and Reserve Bank of India has tied up with the CCIL for executing these kind of transactions very smoothly. I hope कि न्यूज समझ में आ गई होगी। न्यूज क्या है ये, ये आपकी न्यूज कहती है। गॉट इट? ठीक है, चलो कहेंगे सर चलो सर बोर ही हो रहा है सर, अब ये थोड़ा सा ढूंढने में आएगी है ना। हेलो मनोरंजन, मनोरंजन करते हैं तुम्हारा। लो जी, मनोरंजन मिश्रा जी को ईडी अपॉइंट किया गया था आरबीआई का, ठीक है। आरबीआई का ईडी किसको अपॉइंट किया था? मनोरंजन जी को। मनोरंजन जी ने क्या कर रखा है पढ़े? मनोरंजन जी ने पोस्ट ग्रेजुएट है इकोनॉमिक्स में और एमबीए बैंकिंग एंड फाइनेंस में। He also holds a master degree in finance and financial regulation from Aston Business School UK. भाई साहब देख लो, ईडी बनने के लिए ये करना पड़ेगा तुम्हें। क्या कहती है जनता, जरूरी नहीं है सारों ने कर रखा हो यार, है ना। हाँ, FATF high risk and other monitored jurisdiction, FATF के ऊपर क्या आ गया? Financial action task force, I hope मेरे स्टूडेंट्स को सबको पता ही होगी एफएटीएफ क्या है ना, तो ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है इसमें। हम्म, अच्छा, क्या है इसमें? अच्छा, इनको यहाँ पर वो लिस्ट में शामिल कर लिया होगा ना, किसी को हटा दिया गया होगा, किसी को शामिल कर लिया होगा, ये लोग करते रहते हैं ना। Bulgaria has been added to the list of jurisdiction while Albania, Cayman Island, Jordan and Panama have been removed from the list based on the review by the FATF. Financial Action Task Force जो है ये यहाँ पर एक ऐसी संस्था है जो कि यहाँ पर आपकी आ, कुछ देशों को अपनी मॉनिटरिंग अंडर रखती है। मॉनिटरिंग अंडर कैसे रखती है कि ऐसी कोई संस्था, ऐसे कोई कंट्रीज जो कि यहाँ पर टेररिस्ट फंडिंग में, मनी लॉन्ड्रिंग में अगर शामिल हैं, तो ऐसी कंट्रीज को ऊपर वॉच रखने के लिए एक एफएटीएफ नाम की एक संस्था बनाई गई है। ठीक है, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स नाम की एक संस्था बनाई गई है। ये फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की संस्था जो है ये सब काम ऐसे ही जुड़ा हुआ एंटी मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़ा हुआ करती है और आ, इसको ग्रे लिस्ट और एक ब्लैक लिस्ट, दो तरह की लिस्ट में शामिल करती है। ठीक है, ग्रे लिस्ट वो होती है जिनको वार्निंग दी जाती है कि ये पॉइंट्स हमने दे दिए हैं, इनमें आपकी कमियां हैं, इन पॉइंट्स को पूरा कर लीजिए। अगर वो उन पॉइंट्स को पूरा कर लेती है तो उनको शाम हटा लिया जाता है, अगर उन पॉइंट्स को पूरा नहीं करती तो उनको ब्लैक लिस्ट में शामिल कर लिया। ब्लैक लिस्ट और ग्रे लिस्ट में शामिल होने का मतलब ये है कि बाकी कंट्रीज जो उनको फंडिंग देती हैं, जो उनको पैसा देती है, वर्ल्ड बैंक या आईएमएफ उनको पैसा देने से हिचकिचाएगा, है ना, कहेगा भाई साहब ये पैसा लेकर हमारा पैसा टेररिस्ट को देंगे, हम क्यों पैसा दें इनको। तो इसलिए कोई भी कंट्री इनकी ग्रे लिस्ट ब्लैक लिस्ट में आना नहीं चाहेगी। ठीक है, तो फिलहाल वही चीज इन्होंने की है कि उनके ऊपर Albania, Cayman Island, Jordan and Panama को यहां पर हटा दिया गया है उनकी लिस्ट से।
उत्पन्न होते हैं। ठीक है, रेगुलर फॉलो करने वाले को ऐसे क्वेरीज उत्पन्न ही नहीं होती, सर पीडीएफ दे दो, ये दे दो, वो दे दो, सब पता उनको क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा, है ना। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, एट द रेट के काटपाल, सब पता लग जाएगा। आज की अक्टूबर नवंबर हमने उस दिन कंप्लीट कर लिया था, आज अक्टूबर देखते हैं। अक्टूबर की काफी सारी हैं तो देखते हैं जितनी हो पाएंगी, क्योंकि मैं ऐसे फटाफट तो कराना नहीं चाहता, जितना हो पाएगा उतना करा दूंगा, क्वालिटी डाउनग्रेड नहीं करनी हमने। पहला जो नोटिफिकेशन है वो रहा है regulation of payment aggregator cross border P A cross border. Okay, so ये क्या है? Payment aggregator cross border P A cross border. सबसे पहले तो हमें पेमेंट एग्रीगेटर के बारे में पता होना चाहिए कि आखिरकार पेमेंट एग्रीगेटर क्या भला है, क्या चीज है पेमेंट एग्रीगेटर, आखिरकार क्या चीज है। ठीक है, तो पेमेंट एग्रीगेटर यहां पर आपका सबसे पहले समझते हैं। सिंपल सी बात है, बहुत बार क्लास में भी डिस्कशन हुआ है हमारा कि जब एक व्यक्ति, आप लोग ने अभी ब्लैक फ्राइडे सेल चल रही है, कुछ ना कुछ ऑनलाइन परचेज किया होगा, पक्का किया होगा, लड़कियों ने किया होगा, नाइका में भी चल रही है पिंक फ्राइडे सेल, है ना, मैंने ब्लैक फ्राइडे सुना था, पिंक फ्राइडे पहली बार सुना, तो पिंक फ्राइडे सेल चल रही है, है ना। अब उस पर आप कुछ भी परचेज करते हो, कोई भी चीज परचेज करते हो, इसकी पेमेंट कहाँ करते हो? इसकी पेमेंट वो कंपनी को करते हो, नाइका को मान लीजिए पेमेंट करी आपने, अब नाइका के बाद जो पेमेंट पहुंचती है वो इस उसकी वेबसाइट के थ्रू पहुंचती है नहीं, उसकी वेबसाइट के थ्रू नहीं पहुंचती। इस नाइका ने किसी एक और के साथ पेमेंट गेटवे ले रखा है, पेमेंट गेटवे सर्विस ले रखी है। पेमेंट गेटवे सर्विस क्या होती है, जब यहां पर आप पेमेंट करते हो उस वेबसाइट पे तो सबसे पहले जो पेमेंट होती है वो सीधा नाइका के डायरेक्ट अकाउंट में ना जाकर एक पेमेंट गेटवे के पास जाता है, एक कंपनी सर्विस प्रोवाइड कराती है, उससे पैसा लेना और आपके खाते में डालने का, that is the payment gateway. Okay, अब पेमेंट गेटवे के पास यहां पर पैसा जाता है, वो आपको ये सुविधा प्रोवाइड कराता है इस कस्टमर के अकाउंट से डेबिट करके आपके अकाउंट में क्रेडिट करने की। पेमेंट गेटवे ऐसी कंपनीज बहुत सारी है इंडिया में। One of the companies the Razorpay है, कैश फ्री है, ऐसा कुछ नाम भी है ना, कैशिफाइड करके है, ऐसी कई कंपनीज हैं यहाँ पर जो कि इस तरह के उपलब्ध कराते हैं सुविधा। अगर आपने हमारी वेबसाइट से Learning Niti से कुछ परचेज किया होगा तो डेफिनेटली आपको भी रेजर पे करके एक विंडो दिखी होगी, तो that is a payment gateway. तो उसके बाद पैसा जाता है, वो हमें पैसा फिर आपके जो है ट्रांसफर कर देता है। तो ये जो पेमेंट गेटवे सर्विस है ये प्रोवाइड की जाती है पेमेंट गेटवे प्रोवाइडर के द्वारा as well as the payment aggregator के द्वारा। Payment aggregator is a wider term, payment gateway is a narrow term. Payment aggregator में पेमेंट गेटवे और भी बहुत सारी सर्विसेज इंक्लूड होती हैं जो कि यहां पर वो कंपनीज को या जैसे हमने पेमेंट गेटवे ले रखा है उनका, तो उनको प्रोवाइड करवाई जाती है। ठीक है, तो वही पेमेंट एग्रीगेटर की यहां पर बात करें और ये बात करें क्रॉस बॉर्डर की। क्रॉस बॉर्डर यानी कि ये बात कर रहे हैं जब यहां पर हम इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हैं कोई भी चीज, यानी कोई व्यक्ति जिसने बाहर एक्सपोर्ट किया वो पैसा बाहर से आएगा कहीं ना कहीं से, ठीक है, मैंने इंपोर्ट किया तो मुझे पेमेंट बाहर भेजनी है। कुछ इस तरह से यहां पर जो पेमेंट हम भेज रहे हैं पेमेंट गेटवे के एग्रीगेटर के माध्यम से, उससे related guidelines Reserve Bank of India ने यहां पर आपकी निकाल ली है। ठीक है, ओके, तो ये आपकी न्यूज पेमेंट एग्रीगेटर से संबंधित आती हुई। ठीक है, अब इसमें कुछ गाइडलाइंस इन्होंने निकाली है। गाइडलाइंस क्या निकाली है? गाइडलाइंस ये, ये कहते हैं कि जितने भी पेमेंट एग्रीगेटर हैं जो कि प्रोसेस करते हैं domestic transaction in online mode, यानी कि इंडिया में जो ट्रांजैक्शन को जो आपका प्रोसेस करते हैं, आज covered within the scope of the circular, इसको इस सर्कुलर में यहां पर वो इंक्लूड किए जा चुके हैं। और जितने भी यहां पर अब जो इंडिया में काम कर रहे थे, इसमें ज्यादा कुछ पढ़ने वाला नहीं है, इसमें जस्ट जिस्ट यही है कि जितने पेमेंट एग्रीगेटर इंडिया में डोमेस्टिक लेवल पे काम कर रहे थे उनको कहा गया है कि आप क्रॉस बॉर्डर भी काम कर सकते हैं, यानी कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट बाहर से कोई पैसा आ रहा है उसको भी एक्सेप्ट कर सकते हैं, बाहर पैसा भेजना है वो आपके थ्रू भी भेजा जा सकता है। इस तरह की चीज यहां पर इन्होंने इस पर्टिकुलर सर्कुलर के तहत यहां पर आपकी रेगुलेट किया है। इस तरह से उन्होंने आपका इंस्ट्रक्शन जारी की है सभी सभी जो पेमेंट सिस्टम प्रोवाइडर है, पेमेंट सिस्टम पार्टिसिपेंट्स हैं, उन सबको। ठीक है, ये अलग लेवल, लेवल के अलग अलग सर्कुलर्स हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के 2021, 2010, 2013, 2015, 2022, इन सब में थोड़ा थोड़ा बदलाव किया गया है। और पेमेंट एग्रीगेटर जो एक्सपोर्टर्स है, जो क्रॉस बॉर्डर है, क्रॉस बॉर्डर मतलब बाहर भेजना, उन सबको यहां पर ये गाइडलाइंस जारी की जा चुकी है। ठीक है, लेकिन इस गाइडलाइन को पूरा करने के लिए ऐसे पेमेंट एग्रीगेटर को यहां पर कुछ एलिजिबल भी होना पड़ेगा, कुछ मिनिमम क्राइटेरिया फॉलो करना पड़ेगा। वो मिनिमम क्राइटेरिया रिलेटेड है उनके नेटवर्थ से। नेटवर्थ, नेटवर्थ क्या है? नेटवर्थ मान लीजिए कोई भी नॉन बैंक है, नॉन बैंक यानी कि कोई बैंक नहीं है लेकिन वो पेमेंट एग्रीगेटर क्रॉस बॉर्डर के सर्विस प्रोवाइड कराना चाहता है, तो उसकी जो मिनिमम नेटवर्थ है, उसकी जो तो धीरे बहुत आता है, ठीक है, मिनिमम नेटवर्थ है वो यहां पर 15 करोड़ रुपए होनी चाहिए, 15 करोड़ रुपए होनी चाहिए अभी फिलहाल एज ऑन डेट जब ये सर्कुलर आ रहा है, और 25 करोड़ उसको नेटवर्थ लेकर आनी है 31 मार्च 2026 तक। 2026 तक उसकी नेटवर्थ जो है 25 करोड़ रुपए होनी। नेटवर्थ यानी कि उसकी पूंजी, जो मिनिमम पूंजी जो बिजनेस स्टार्ट कर रहा है कैपिटल से, और प्लस उसके जो प्रॉफिट है या फिर रिजर्व्स मिलाकर जो पैसा होता है उसको हम नेटवर्थ कहते हैं। अकाउंटिंग की टर्म है यहां पर आपकी एक नेटवर्थ उसकी एज ऑन डेट 15 करोड़ है, तभी उसको payment aggregator cross border cross border border eligible कर पाएगा, वो कर पाएगा, उन ट्रांजैक्शन एग्जीक्यूट कर पाएगा। अगर इतना नहीं है उसके बाद नेटवर्थ में तो वो एलिजिबल नहीं है, और उसको यहां पर 31 मार्च 2026 तक 25 करोड़ तक इंक्रीज करनी है अपनी नेटवर्थ को, ठीक है। और अगर आप एक न्यू नॉन बैंक है, ये तो एग्जिस्टिंग थे जो ऑलरेडी काम कर रहे हैं, और अगर आपने अभी लाइसेंस इसका रजिस्ट्रेशन लेना है तो क्या क्राइटेरिया है, तो इन्होंने कहा है कि आपको अपनी नेटवर्थ जो है 25 करोड़ करनी पड़ेगी 3 साल तक। जब आपको रजिस्ट्रेशन मिल जाएगा उसके 3 साल तक आपकी जो नेटवर्थ है वो 25 करोड़ आपको करनी पड़ेगी। ये इसमें क्राइटेरिया दे रखा है, ओके। और इसके लिए जो non bank payment aggregator CB cross border हैं जो एग्जिस्टिंग कर अभी फिलहाल एग्जिस्ट कर रहे हैं सर्कुलर के डेट को, उनको एक सर्टिफिकेट देना है from their statutory auditor. Statutory auditor से उनको सर्कुलर देना। स्टैच्यूटरी ऑडिटर क्या होता है? एक कोई भी ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी कंपनी अपने सारे साल में जो भी काम दाम करता है, जो भी sales, purchase, stock, dock, profit कितना कमाया, कितनी पूंजी है, क्या डेटर है वगैरह, जितनी भी अकाउंटिंग की ट्रीटमेंट, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हम लोग बनाते हैं अकाउंटिंग में, उन सबको चेक करवाया जाता है। सिंपल सरल भाषा में बता रहा हूं मैं, बड़े कॉमर्स वाली भाषा में नहीं बता रहा, सिंपल सरल भाषा में उनको चेक करवाया जाता है। भाई साहब आ, हमारे देश में यहाँ पर एक कानून है IT का, उसके तहत उनकी एक चेकिंग करानी चार्टेड अकाउंटेंट से, जो चार्टेड अकाउंटेंट का मेन फंक्शन है, वो करवाया जाना अनिवार्य होता है, है ना। अगर आपका रेवेन्यू साल में 3 करोड़ से ज्यादा है तो, तो अगर वो रेवेन्यू 3 करोड़ से ज्यादा है तो उसको अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की ऑडिट करवानी पड़ेगी, चेकिंग करवानी पड़ेगी एक्सटर्नल ऑडिटर से, बाहर के ऑडिटर से, यानी कि चार्टेड अकाउंटेंट से। तो वही स्टैच्यूटरी ऑडिटर की हम बात कर रहे हैं कि उनसे यहां पर सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा। ऐसे नहीं मैं कह दूं हाँ हाँ मेरी 15 करोड़ हो गई जी, नहीं, स्टैच्यूटरी ऑडिटर जो है, चार्टेड अकाउंटेंट जो है, वो कंफर्मेशन देगा इतनी हो चुकी है, तब जाके उसको यहां पर Reserve Bank of India accept करेगा।
ठीक है, ओके। और जितने भी नॉन बैंक्स हैं उनको ये सारी सारी कंडीशन जो है वो आपकी पूरी करनी है 31 जुलाई 2024 तक। उनको बताना है कि हाँ भाई हम जो करने आ, आपका जो शर्त है ये 25 करोड़ वाली, इसको हम पूरा करेंगे। उससे संबंधित उनको अपनी एक ऑथराइजेशन, परमिशन वगैरह जो भी देनी है वो दे देनी है आपकी इस डेट तक। अगर ये नहीं देते हैं तो उनका लाइसेंस, उनका रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर दिया जाएगा। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं ये रिक्वायरमेंट जो है ये भी आपको समझ में आ गई होगी कि कितनी क्या-क्या रिक्वायरमेंट है। एक और चीज इसमें, आ, इसमें यहां पर इन्होंने एक और दे रखा है अमाउंट 2.5 लाख रुपए की, कि 2.5 लाख रुपए से ऊपर की अगर कोई भी ट्रांजैक्शन होती है तो उसको यहां पर दोबारा से चेक करवाने की आवश्यकता पड़ेगी। भाई साहब 2.5 लाख से ऊपर की कोई भी ट्रांजैक्शन कर रहे हो तो उसको अच्छे से एनालाइज करना, अच्छे से चेक करना, रीचेकिंग करना कि जो ट्रांजैक्शन हो रही है सही हो रही है, सही तरीके से की जा रही है, वैलिड ट्रांजैक्शन है, ऐसे तो कोई फर्जी ट्रांजैक्शन तो नहीं कर रहा या फिर गलती से तो नहीं होगी। तो 2.5 लाख रुपए अमाउंट भी यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है, ओके। नीचे एक्सपोर्ट ओनली ट्रांजैक्शन का और मुझे कुछ इसमें खास लगता नहीं इंपॉर्टेंट यहाँ पर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है, ये अमाउंट फिगर्स जो होते हैं ये ज्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं क्योंकि एग्जाम में इन्हीं अमाउंट और फिगर से क्वेश्चन ज्यादा पूछे जाते हैं, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आपके बनते हैं। ठीक है, अच्छा एक और चीज है, एक और चीज आपको बता दूं मैं, है ना, बढ़िया आपके लिए। उस दिन ना काफी लोग ना ये पूछ रहे थे मुझसे कि सर जो आपने पढ़ाया है इसमें से क्वेश्चन कैसे बनेंगे सर। खैर क्वेश्चन में आपको जो समझदार व्यक्ति है, जो रेगुलर फॉलोअर है, उसको तो समझ में आ गई होगी हाँ सर ने क्वेश्चन ऐसे ऐसे बनाया, क्योंकि वो उनको आदत है मेरी, उनको पता है कि हाँ सर ऐसे ऐसे क्वेश्चन ऐसे ऐसे तरीके से बनवाते हैं। ठीक है, उनको पता है, उनको मेरे साथ वो सिंक एकदम से बैठा होता है। लेकिन फिर भी कुछ नहीं होते हैं या किन्हीं को अभी तक वो इतनी समझ नहीं होती क्वेश्चन कैसा बन सकता है। ठीक है, तो उनके लिए या फिर मेरे पुराने जो पहले स्टूडेंट जिनको पता है हाँ सर ऐसा ही क्वेश्चन बनेगा, क्योंकि अब आपने आदत बना दी, अब आपको न्यूज पढ़ाते हैं हमें खुद ब खुद समझ आ जाता है इसमें से क्वेश्चन कैसा बनेगा। फिर भी आपकी प्रैक्टिस के लिए मैंने क्रॉसवर्ड के अंदर, जो क्रॉसवर्ड मेरा क्विज सीरीज है, क्विज का मेरा एक वर्जन है आपका Learning Niti पे अवेलेबल है, पेड है, है ना, उसके अंदर मैंने एक स्पेशल क्विज फोल्डर में RBI Corner का डे 1 जो हुआ था उससे रिलेटेड, उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस आज शाम तक अपलोड हो जाएंगे। इस सेशन से रिलेटेड भी क्विज उम्मीद करता हूं कल या परसों शाम तक अपलोड हो जाएंगे। ठीक है, तो जो पिछला सेशन हुआ था उससे रिलेटेड क्वेश्चंस कुछ तो रेडी हैं, कुछ रेडी हो रहे हैं, तो उम्मीद यही है कि आज शाम तक मैं उनको अपलोड करवा दूंगा। ठीक है, तो आप उस सेशन के डे 1 के क्विजेज वहां पर जाके अटेम्प्ट कर सकते हैं। आज के सेशन में क्विजेज मिल जाएंगे। इस तरह से जो भी मैं सेशन लूंगा उनके क्विजेज, सेपरेट क्विजेज एक अलग से आपको क्रॉसवर्ड के अंदर स्पेशल क्विज कैटेगरी में मिल जाएंगे। ठीक है, अच्छा एक और जो अभी हाल ही में वर्ल्ड कप हुआ था उससे रिलेटेड भी तकरीबन 20 क्वेश्चन मैंने अपलोड करवाए हैं, वो अटेम्प्ट कर लेना, वो अपलोडेड पड़े हैं, उनको भी अटेम्प्ट कर लेना आपका वर्ल्ड कप से रिलेटेड। ठीक है, ओके ग्रेट। चलो आगे चले, अगली, अगले नोटिफिकेशन पे चले। समझ में आ गया ये? कोई दिक्कत, कोई परेशानी? I don't think कुछ होगी। अगले पे चलते हैं। अगला सर्कुलर 30 अक्टूबर का आया था, यहां पर आपका नोटिफिकेशन आया था, सर्कुलर नहीं कहूंगा। बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 2020 एक अमेंडमेंट किया गया, change in the name of cooperative bank, ठीक है, कोऑपरेटिव बैंक के नामों में किसी भी तरह का बदलाव। अच्छा ऐसा हो अगर, अच्छा मेरे को एक क्वेश्चन का जवाब दो, अगर अभी आरबीआई की वेबसाइट एकदम से चलती चलती बंद हो जाए या मेरा इंटरनेट कनेक्शन चलता चलता बंद हो जाए तो क्लास तो नहीं हो पाएगी। कैसे करेंगे क्लास? पॉसिबल तो नहीं है ना क्लास करना फिर, जब आरबीआई की वेबसाइट ही डाउन है तो हम क्या कर सकते हैं भाई साहब, है ना? ठीक है, कुछ, कुछ नहीं कर सकते। अच्छा, जो अभी मैंने एक इंसिडेंस बताया कि आरबीआई की साइट चलती चलती क्लास में बंद हो जाए, मेरे इंटरनेट कनेक्शन बंद हो जाए, ठीक है, तो इस चीज को क्या कहते हैं, मतलब क्या मतलब इन द सेंस, ये किस टाइप का रिस्क है? अगर आपने मेरे टाइप ऑफ रिस्क वाली क्लास को देखा होगा, पढ़ा होगा मुझसे, तो उससे अलग-अलग टाइप के रिस्क आते हैं बैंकिंग सेक्टर में जो जुड़े होते हैं रिस्क। अब ये जो अभी होगा इनकेस हो जाता है, वैसे तो हम प्रे करेंगे ना हो, लेकिन हो जाता है तो उसको किस टाइप का रिस्क कहते हैं बताओ जरा मुझे कमेंट सेक्शन में, देखते हैं कितना ज्ञान है आपको, कितना याद है आपको, है ना। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ऑपरेशनल रिस्क, गजब, सबने कर रखा है बैंकिंग ब्लूप्रिंट। और कोई बच्चा नया करना चाहता है, मेरा नया कोर्स अवेलेबल है Learning Niti में, मैं डेली वहां पर क्लास ले रहा हूं, ठीक है, अब तक 16-17 सेशंस ले चुका हूं, ओके। और अभी मैंने परसों आपको यह भी कहा था कि उसमें मैं कुछ नया करवाया, तो जिन्होंने नहीं क्लास अटेंड की वो वाली पिछले मेरे बैंकिंग अवेयरनेस वाली तो कर लेना, कुछ नया कराया, बैंकिंग ब्लूप्रिंट वाले कोर्स से भी नया अपडेट कराया इस बार मैंने कुछ, ठीक है। और मंडे को भी मैं जो क्लास कर लूंगा उसमें मैं कुछ नया अपडेट कराऊंगा, कुछ नया कराऊंगा उसमें, ठीक है। हाँ, ऑपरेशनल, चलो अगली न्यूज पे चलते हैं। Banking regulation amendment act, change in the name of cooperative bank. अच्छा, जो कोऑपरेटिव बैंक है, जो सहकारी बैंक है, इनके नाम में अगर परिवर्तन किया जाए तो उसका एक प्रोसीजर बताया है। देखो कोऑपरेटिव बैंक सिंपल सी बात है, कोऑपरेटिव बैंक कैसे बनते हैं, कैसे कैसे ओरिजिन कैसे होता है उसको समझते हैं। कोऑपरेटिव बैंक यहां पर सहकारी बैंक जो होते हैं सबसे पहले कहां जाते हैं, सबसे पहले ये बैंक जो है वो आपके रजिस्टर उनको कराना पड़ता है under the cooperative society act, ठीक है। कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट के तहत वो रजिस्टर होते हैं। अगर वो किसी एक स्टेट में अपना ब्रांचेस को ओपन रखना चाहते हैं तो वो यहां पर रजिस्टर किसमें होते हैं, वो यहां पर एज अ, स्टेट का जो सेंट्रल रजिस्टर अथॉरिटी है, है ना, सेंट्रल रजिस्टर अथॉरिटी जो है, सेंट्रल रजिस्ट्रार जो सोसाइटी है उसके बाद रजिस्टर होते हैं। और अगर वो एक से ज्यादा स्टेट में अपना ब्रांचेस या अपना काम को करना चाहते हैं तो सेंट्रल की जो आरसीएस होती है, central registrar of cooperative societies होती है, उनमें रजिस्टर होते हैं, ठीक है, सेंट्रल लेवल की। अगर एक ही स्टेट में करना है तो RCS that is registrar of cooperative society उस स्टेट का हो जाएगा, और अगर एक से ज्यादा स्टेट में करना है तो सीआरसीएस में रजिस्टर होते हैं। जब ये रजिस्टर हो जाते हैं उसके बाद इनको रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का अप्रोच करते हैं और इनको कहते हैं हमें बैंक का लाइसेंस दे दिया जाए। तो ये एक तरीका होता है एक कोऑपरेटिव बैंक को स्टार्ट करने का, ठीक है। अब अगर कोऑपरेटिव बैंक चाहता है कि मेरे नाम में बदलाव हो, मेरा नाम तब्दील किया जाए, भाई साहब पुराना नाम है नया कर दो, है ना, कुछ कर दो, लाइक लाइक दी जैसे आरबीएल बैंक था, खैर वो तो अलग बैंक था, आरबीएल बैंक था। आरबीएल बैंक का ओरिजिनल नेम था रत्नाकर बैंक लिमिटेड, तो ऑब्वियस है रत्नाकर बैंक लिमिटेड जो जेन जी आपकी जैसी जनरेशन है, अगर उसको पता लगे रत्नाकर बैंक लिमिटेड, अरे यार ये कौन सा बैंक आ गया, है ना। और जैसे उसको पता लगा आरबीएल बैंक, हाँ यार कोई विदेशी बैंक लग रहा है, बढ़िया बैंक है ना। आपकी जेन जी, तभी तो आजकल की सारी चीजों को शॉर्ट किया जा रहा है ना, इतना ज्यादा शॉर्ट हो रहा है, इतना ज्यादा शॉर्ट हो रहा है कि आपको जो सक्सेस चाहिए वो भी बड़े ही शॉर्ट ड्यूरेशन में चाहिए। आप लोग ये नहीं देखते हैं कि जिस इंसान को सक्सेस मिलती है वो कितनी मेहनत, कितने सालों की लगन के साथ उसको आज उस सिचुएशन में पहुंचा, पोजीशन में पहुंचा है। आप उस इंसान को देखकर ये सोच लेते हो कि मैं इस तरह का कैसे बन सकता हूं within six months, within one year. जो चीज यहां पर अगर उस इंसान ने छह साल लगाकर, दस साल लगाकर, पंद्रह साल लगाकर अचीव किया, उसको आप अचीव करना चाहते हैं छह महीने में, क्योंकि this is Gen Z population है ना, सब कुछ छोटा चाहिए, सब कुछ शॉर्ट में चाहिए। वैसे ही बैंक का नाम भी शॉर्ट होना चाहिए, बड़े बैंक का नाम थोड़ा सा अजीब लगता है ना। तो वैसे ही कोऑपरेटिव बैंक अगर अपना नाम बदलना चाहते हैं, तब्दील करना चाहते हैं, तो उनके लिए प्रोसीजर क्या है, उनको पहले यहां पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास जाना पड़ेगा। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से उनको एनओसी लेना पड़ेगा। उनको कहा गया है कि आप एनओसी लीजिए कि आप नाम बदलना चाहते हैं। एनओसी मतलब नॉन ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लीजिए, आरबीआई आपको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट देगा। फिर उस नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट आप लेकर जाएंगे किसके पास, आरसीएस या फिर सीआरसीएस के पास, जहां पर भी आप रजिस्टर हैं वहां जाएंगे, फिर आपका नाम यहां पर बदला जाएगा। ये इस पूरी की पूरी नोटिफिकेशन का एक सार इन्होंने दिया है, ठीक है। ये मैंने नोटिफिकेशन का एक सार आपको वैसे ही बता दिया है जो इसमें लिखा हुआ है पूरा पूरा, ठीक है। बस इतना ही है इसमें, और कुछ ज्यादा समझने की, ज्यादा जानने की जरूरत, याद करने की जरूरत नहीं है। देखो, central register cooperative society CRCS, register cooperative society RCS, ये लिखा हुआ है। Shall not signify its approval to the change of name of any cooperative bank unless the Reserve Bank certifies in writing that it has no objection to such change. Further, in terms of section 49C, no application for confirmation or alteration of bylaws of cooperative bank shall be maintainable under Reserve Bank certifies that there is no objection to such alteration. Got it? ठीक है, बढ़िया है, समझ गए।
एक बच्चा पूछ रहा है सर ये क्लास किस चीज़ की है? बेटा टाइटल पढ़ लो यार, है ना। आई होप टाइटल तो पढ़ ही सकते हैं अपने, है ना। टाइटल में सब कुछ लिखा ही हुआ है, टाइटल में लिखा हुआ है, थंबनेल में लिखा हुआ है, क्या कहती जनता, लिखा हुआ है कि नहीं लिखा हुआ बच्चा, है ना। अब ये तो वही बात होगी, तुम एग्ज़ाम देने गए, एग्ज़ाम हॉल में अंदर में जाकर बैठ गए और साइड वाले स्टूडेंट से पूछ रहे हो अरे यार आज एग्ज़ाम किस चीज़ का है। एक इंसिडेंस बताऊँ क्या हुआ। Smriti, आपकी Smriti मैम उस दिन पेपर देने गई, ठीक है, एग्ज़ाम देने गई S B I P O prelims का, तो उसके पीछे एक लड़की खड़ी थी, वो कहती आ, उससे पीछे मतलब वो दो लड़कियां आपस में डिस्कशन कर रही थी, वो कहती तुम पेन, पेन नहीं लेकर आई? वो लड़की कहती पेन की क्या ज़रूरत है? वो कहती पेन की तो ज़रूरत पड़ेगी ना एग्ज़ाम में। कहते क्यों पेन की क्यों ज़रूरत पड़ेगी, ऑनलाइन पेपर है ना, सामने तो टिक ही तो करना है, और क्या करना, माउस होगा ना, माउस कीबोर्ड, उससे ही काम करना है, पेन की तो ज़रूरत होनी नहीं चाहिए। तो Smriti कहती मुझे इतनी हंसी आ रही थी उस टाइम पे, मैं कंट्रोल करके रखी हुई थी उस लाइन में, क्योंकि काफ़ी लोग देख रहे थे उस टाइम पे मुझे कि मैडम भी है यहाँ पर। कहते मैंने कंट्रोल किया क्योंकि पीछे जस्ट मेरे खड़ी थी और मैं कैसे हंसती। कहते मतलब ऐसे स्टूडेंट भी हैं, मतलब एग्ज़ाम देने आए हो पेन के बिना आए हो और कह रहे हैं सर ऑनलाइन एग्ज़ाम ही तो है, क्या करना है पेन का, है ना। बेटा बिगनर हो, ये कह रहा है बिगनर हो यार बिगनर भी हो, मैं मानता हूँ बिगनर हो, लेकिन बिगनर भी बच्चा ऐसा तो नहीं होगा उसको ये नहीं पता एग्जाम में पेन की जरूरत है या नहीं है। मतलब एग्जाम एक बिगनर बच्चे को भी एटलीस्ट ये तो पता होगा कि बैंक एग्जाम में देने जा रहा हूँ, पेन तो जरूरत पड़ेगा यार। मतलब इसका मतलब वो कोई भी क्लास, कोई भी क्वेश्चन कहीं पर भी कुछ भी अटेम्प्ट करके नहीं गई, इसका मतलब ये हो गया, है ना। कुछ भी नहीं है, मतलब क्लास भी नहीं गई, एक क्लास कर लेते फिर भी उसको पता होता कि पेन की जरूरत तो पड़ेगी, है ना। चलो आगे चलते हैं। अगला नोटिफिकेशन क्या कहता है? अरे यार ये बैक नहीं किया, वापस से आ गया, चलो कोई नहीं। अच्छा अगला नोटिफिकेशन कहता है clarification regarding shifting of branches office extension counter within same city town villages by D A DCCBs and guideline on closure of branches extension counter by DC. नहीं कुछ नहीं, वैसे ही है, नॉर्मल है, मतलब कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, जस्ट शिफ्टिंग के बारे में दे रखा है कि शिफ्टिंग करनी हो एक जगह से दूसरी जगह, छोड़ो, ठीक है। अगला पढ़ते हैं, joining the account aggregator ecosystem as financial information user. हाँ ये थोड़े ढंग की न्यूज आई, लेवल की न्यूज आई, अच्छा है छोटी सी लेकिन, लेकिन हाँ अच्छी है ये न्यूज, बढ़िया है, ठीक है, अच्छी चीज समझ में आएगी आपको, बढ़िया। अच्छा आपका मान लीजिए दस बैंक में अकाउंट है, दस बैंक्स में आपके अकाउंट है, है क्या? कितने लोग हैं जिनके यहाँ पर स्विस बैंक में अकाउंट है?
मेरी साइड वालों को कैसे टिक करना है स्क्रॉल करके वो भी नहीं पता था। <laughs> ठीक है, अच्छा एसएससी में अंदर मिलता है पेन? अरे बेटा उसको तो ये भी नहीं पता था पेन अंदर मिलना, उसको तो उसको यही नहीं पता कि पेन की जरूरत भी पड़ेगी, उसको ये भी नहीं पता था कि पेन की जरूरत भी पड़ेगी। अच्छा किसी का स्विस में अकाउंट है? मैंने क्रॉसवर्ड ऑलरेडी परचेज करके मुझे वीडियो बट ऑप्शन नहीं। बेटा ऐसा ऑप्शन नहीं है रश्मि, ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है, है ना। अच्छा बैंक अकाउंट में कितना बैलेंस कितना बढ़ा है आपके बैंक अकाउंट में, कितना बैलेंस बढ़ा अभी? रश्मि स्पैम मत करो, ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है प्लीज़ यार, सॉरी, है ना। चार सौ अड़तालीस, एक सौ निन्यानवे, डेढ़ सौ रुपया, दस रुपये, बारह पैसे, बारह पैसे वाला कौन है? चार सौ सतासी रुपये, पंद्रह हजार वाला कौन है? पकड़ो उसको, उसको क्या सारों के फॉर्म फिल किया अगर हमारे, है ना। चालीस हजार, ओहो भाई सौ चालीस हजार बड़ा है, <laughs> लूट लो, पूरे साल के कोर्सेज आ जाएंगे सारे के सारे तुम्हारे। बीस हजार, हो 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 हो, ठीक है। अब तुम्हारे मान लीजिए उन्हें सीरियस नोट, तुम्हारे कई सारे बैंक में अकाउंट है, ठीक है। अब तुम्हें बैलेंस चेक करना है, तुम भाई साहब sbi के एप्लीकेशन पे डाउनलोड करके बैठे हो, बैंक ऑफ बड़ौदा की कर ली, एचडीएफसी कर ली, इसकी कर ली, फलाना की कर ली, उसकी कर ली, ढिमका की कर ली, है ना। लेकिन अब आपको ऐसी कोई सुविधा प्रोवाइड कर दी जाए जिसमें यह कहा गया कि एक ही बैंक में, एक ही बैंक के एक एप्लीकेशन आपको प्रोवाइड करा रहा है, इस एप्लीकेशन में आप सारे के सारे बैंक्स के अकाउंट का एक्सेस ले सकते हो, देख सकते हो इन अकाउंट्स को, तो आपको कैसा लगेगा? कैसा लगेगा? फिलहाल आपको कुछ नहीं लगेगा क्योंकि मुश्किल से आपका एक अकाउंट है और एक अकाउंट में एक सौ इकतालीस रुपये पड़े हैं, तो आपको बाकी बैंक में तो खाते खुलवाने की नौबत ही नहीं आई। मान लो दूसरा खुला भी हो तो वो तो डोरमेंट पड़ा होगा, तो उसमें तो वैसे ही बैलेंस नेगेटिव में पड़ा होगा, है ना। तो अभी तो ज़रूरत नहीं है, लेकिन थोड़ा सा जब बढ़िया लेवल पर पहुंच जाओगे तो ऑब्वियस है हो जाता है। कई बार हमारे दो तीन बैंक्स में अकाउंट हो जाते हैं, और खासकर जो बिजनेसमैन होते हैं उनके अकाउंट्स इस तरह से रैंडम कई दो तीन बैंक्स में होते हैं, ठीक है। तो अगर आपको एक ही छत के नीचे एक ही जगह पर अपने सारे के सारे बैंक अकाउंट की डिटेल मिल जाए तो कैसा रहेगा? अच्छी बात है। तो इसी चीज को यहां पर पॉसिबल किया रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने यहां पर अकाउंट एग्रीगेटर का यहां पर एक लाइसेंस उपलब्ध करवाया, रजिस्ट्रेशन उपलब्ध कराया आपका बैंक्स को, कुछ नॉन बैंक्स को, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को, ठीक है। उसी के बारे में हम बात कर रहे हैं, अकाउंट एग्रीगेटर इकोसिस्टम की बात कर रहे हैं। अब अकाउंट एग्रीगेटर सिस्टम में दो तरीके की चीजें थी, ठीक है। अकाउंट एग्रीगेटर सिस्टम में दो तरीके के यहां पर इंस्टीट्यूशंस थे।
दो तरीके के इंस्टीट्यूशंस कौन से थे? ये अकाउंट एग्रीगेटर, इसके तहत दो इंस्टीट्यूशन से दो अलग अलग पार्ट्स थे इनके। एक था यहां पर फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन प्रोवाइडर, ठीक है, और दूसरा है फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन यूजर, ठीक है, फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन यूजर, यही यहां पर लिखा है F I P F I U, ये लिखा हुआ फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन प्रोवाइडर और फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन यूजर, ठीक है, ये दो थे। अब यहां पर क्या हुआ, जब अकाउंट एग्रीगेटर सिस्टम शुरुआत हुई थी तब यहां पर ये दोनों बिल्कुल अलग-अलग सेपरेट होते थे कि जो फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन प्रोवाइडर है, यानी कि ये एक ऐसा इंस्टीट्यूशन था जो कि दूसरे बैंक की, दूसरे बैंक्स की यहां पर आपको डिटेल दे देता था। मान लीजिए आपका sbi में अकाउंट है तो sbi अगर अकाउंट एग्रीगेटर की सुविधा उपलब्ध करा रहा है तो आपका sbi में अकाउंट है, एक्सिस में अकाउंट है, तो अब sbi और एक्सिस बैंक दोनों की अकाउंट की डिटेल यहां पर आप sbi के उस पर्टिकुलर एप्लीकेशन के अकाउंट एग्रीगेटर इकोसिस्टम में देख सकते थे। तो sbi यहां पर क्या काम कर रहा था, फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन प्रोवाइडर का, कि आपको इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करवा रहा है, ठीक है, ओके। अब फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन यूजर कौन था? Financial information user for example ऐसी संस्था, ऐसा इंस्टीट्यूशन, ऐसा बैंक था जो कि केवल और केवल उस फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन का इस्तेमाल कर रहा है, वो आपको वो यूज नहीं करा रहे। यानी कि मान लीजिए मेरे वाले केस में sbi और एक्सिस बैंक मैंने उठाया, ठीक है, तो sbi यहां पर क्या कर रहा है, sbi यहां पर आपको इंफॉर्मेशन प्रोवाइड भी करा रहा है एक्सिस बैंक की, आपके एक्सिस बैंक के अकाउंट की। मैं एक्सिस बैंक के पास गया, मैंने कहा भाई साहब ऐसी कोई सिस्टम है, अकाउंट एग्रीगेटर सिस्टम है, मैं जहां पर आपका एक्सिस बैंक का अकाउंट तो देख सकता हूं, sbi का अकाउंट भी देख सकता हूं। वो कहता है नहीं सर हमारे यहां ऐसी सुविधा नहीं है। लेकिन अगर सुविधा नहीं है आपके यहाँ पे, एक सोचने वाली बात है, अगर आपके यहाँ पे सुविधा नहीं है तो मेरे अकाउंट की डिटेल sbi को कैसे मिली? अगर आप इस सुविधा में नहीं है, अगर आप इस इकोसिस्टम में नहीं है तो हाउ इट इज पॉसिबल? नहीं पॉसिबल ना। लेकिन ये पहले पॉसिबल हुआ करता था। कैसे? कि इसमें ऑप्शन दे रखा था कि भाई साहब जो अकाउंट इंफॉर्मेशन जो इस इकोसिस्टम का पार्ट है वो चाहे तो प्रोवाइडर बन सकता है, चाहे तो नहीं बन सकता, लेकिन उसको दूसरे बैंक को अपने बैंक अकाउंट की सारी की सारी डिटेल और कस्टमर की देनी पड़ेगी। वो यूजर बन सकता है दूसरे किसी बैंक के लिए, अपने कस्टमर के लिए वो प्रोवाइडर नहीं बन सकता। पॉइंट समझ रहे हो मेरा? समझ रहे हो कि एक्सिस ने sbi को तो डिटेल दे दी, लेकिन एक्सिस, एक्सिस जो है वो अपने कस्टमर को उसका दूसरे अकाउंट की डिटेल देने से मना कर रहा है, क्योंकि वो as a financial information user की तरह काम कर रहा था, प्रोवाइडर की तरह काम नहीं कर रहा था। लेकिन आरबीआई ने जो नोटिफिकेशन निकाला इसमें यह कहा कि भाई साहब ऐसी चीज नहीं करनी है, अगर आप एक फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन यूजर हैं तो आपको फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन प्रोवाइडर भी बनना पड़ेगा। तो यानी कि सिंपल सी बात है कि इन दोनों को यहां पर अलग-अलग ना करके अब एक कर दिया गया है कि जो फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन प्रोवाइडर है वो फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन यूजर भी है, जो फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन यूजर भी है वो फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन प्रोवाइडर भी है, ठीक है। Bank joining the double A system as FIU shall necessarily join as FIP also if they hold the specific financial information and fall under the definition of FIP.
गॉट इट? समझ गए मेरी बात, क्या कहना चाहता हूं मैं? क्लियर है एकदम जो मैंने समझाया आपको? इजी सा था, कुछ मुश्किल नहीं था। बट क्या होता है यार, ये जो आरबीआई की सर्कुलर लाइंस वाइंस होती है ना, थोड़ी सी वो कॉम्प्लिकेटेड से लगती है हमें पढ़ने में, लेकिन होता ओवरऑल चीज सिंपल ही है, ठीक है। ओके, आई होप सो कि हाँ बस इतना ही है, ठीक है। चलो अगली न्यूज पे चलते हैं, अगले नोटिफिकेशन पे चलते हैं। अगला नोटिफिकेशन क्या कहता है? अगला नोटिफिकेशन है review of financial information provider as account aggregator framework. ये तो आई थिंक सेम ही हो गया ना। uh, क्या है ये? As per the national pension system, ठीक है, ओके, कुछ नहीं, खास नहीं है, सिंपल सी न्यूज है। इसमें क्या है, इसमें हम बात कर रहे हैं एनपीएस की, एनपीएस की, नेशनल पेंशन सिस्टम की। जो यहां पर एक संस्था है हमारे देश में, that is known as the central record keeping agency. Central record keeping agency जो हमारे यहां पर है, ये वाली, ये क्या काम करती है? Central record keeping agency section 27 और pension fund regulatory and development authority act के तहत यहां पर एक इंटरफेस प्रोवाइड कराती है between different intermediaries in NPS system. यानी कि सीआरए जो है, ये सभी के सभी यहां पर जो डेफिनेशन लिखी थी वो इससे संबंधित है। मैं वैसे सीआरए का एक ओवरऑल वर्क बता देता हूं। सीआरए जो है एक ऐसी संस्था है जो कि आपका सारा का सारा रिकॉर्ड रखती है। रिकॉर्ड किस चीज का रिकॉर्ड रखना? आपके बैंक अकाउंट, आपके पेंशन अकाउंट, आपका इंश्योरेंस, आपके म्यूचुअल फंड, आपका शेयर मार्केट, जितने भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, चाहे मनी मार्केट, कुछ भी आपने कहीं पर भी इन्वेस्ट कर रखा है, कहीं पर भी आपका पैसा पड़ा है, किसी बैंक में आपका पैसा पड़ा है, वो सारी की सारी डिटेल एक ही जगह पर आपकी रखी जाती है कंसोलिडेटेड वे में, और वो सेंट्रल रिकॉर्ड कीपिंग एजेंसी का काम रहता है। यानी कि एक ही जगह पर आपका पूरा पूरा कच्चा चिट्ठा वहां पर अवेलेबल रहता है। ठीक है, ओके, समझ गया सेंट्रल रिकॉर्ड कीपिंग एजेंसी का मतलब। अब यहां पर जो ये कह रखा है कि अकाउंट एग्रीगेटर का में काम क्या था, सिर्फ बैंक की डिटेल, बैंक की डिटेल एक दूसरे से साझा होती थी, लेकिन सेंट्रल रिकॉर्ड कीपिंग एजेंसी में सारे के सारे जितना भी आपने और इन्वेस्टमेंट कर रखा है उन सबकी डिटेल यहां पर साझा होती है। तो यहां पर यह कहा है कि जो इंटरमीडियरीज है एनपीएस सिस्टम में, एनपीएस सिस्टम में मतलब जो एनपीएस है, न्यू पेंशन स्कीम जो है आपकी, नेशनल पेंशन सिस्टम जो है आपका, जिसके तहत आपका यहां पर जो आप जॉब लगोगे उसके बाद आपका पैसा थोड़ा बहुत कटता है, है ना, आपके अकाउंट से कटता है, सैलरी में से आपका दस परसेंट कटता है, आपका एम्प्लॉयर जो है अपनी तरफ से चौदह परसेंट देता है, वो सारा का सारा आपका एनपीएस में जाता है। एनपीएस का पैसा जो है आपको रिटायरमेंट के वक्त मिलता है, कुछ पैसा आपको इकट्ठा मिल जाता है और कुछ पैसे की पेंशन बन जाती है, ठीक है। तो वो एनपीएस का सिस्टम रहता है। तो वही एनपीएस सिस्टम की बात कर रहे हैं यहाँ पर। आपका जो एनपीएस सिस्टम में डिफरेंट इंटरमीडिएटरीज है, मतलब कि पैसा बैंक से आ रहा है, एनपीएस में जमा हो रहा है, एनपीएस का पैसा जो है अदर इंस्टीट्यूशन में हम इन्वेस्ट कर रहे हैं, दूसरे इंस्टीट्यूशन में इन्वेस्ट, ऐसा तो नहीं है पैसा हम पड़ा रहेगा सरकार के पास, एनपीएस के पास, और कहीं इन्वेस्ट नहीं करेगी, बाद में पैसा कैसे दे देगी, इतना इंक्रीज कैसे हो जाएगा पोर्टफोलियो, नहीं होगा। ऐसा मैंने दस हजार रुपये जमा करेगा, वो साठ साल बाद मुझे दस हजार रुपये मिलेंगे, मुझे क्या फायदा। तो वो कहीं ना कहीं उस पैसे को इन्वेस्ट करती है। तो वहां पर भी बहुत सारे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस यहाँ पर उनके पास जुड़ते हैं, उनसे जुड़ते हैं, जहां पर उन्होंने इन्वेस्ट किया वहीं से वो मुनाफा खुद भी कमाती है और बाकी पैसा जिसने जमा कराया उसको दे देती है उसके रिटायरमेंट के टाइम। तो जितने भी लोग यहां पर इन्वॉल्व रहते हैं डिफरेंट इंटरमीडिएट्स इन दिस, यहां पर उन सबको लिए यहां पर जो सीआरए है वो एक प्रकार से एक इंटरमीडिएरी के रूप में यहां पर काम करेगी, इंटरफेस के रूप में काम करेगी। तो यहां पर यह भी कह रखा है, as suggested by PFRD, it has been decided to replace pension fund with the central record keeping agency as a financial information provider in the double A system. Double A system में यहां पर अब अगर कोई ऐसी एनपीएस से रिलेटेड कोई अकाउंट है या कुछ भी है तो उससे रिलेटेड जो भी पेंशन फंड वर्ड शब्द वहां पर यूज किया जाता है पेंशन फंड, उसकी जगह पर वो वर्ड यूज किया जाएगा सीआरए, क्योंकि सीआरए सारी की सारी इंफॉर्मेशन दे रहा है, सीआरए फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन यूजर की तरह काम कर रहा है, ना कि कोई पेंशन फंड जो है वो as a financial information user की तरह काम कर रहा है। क्योंकि आपका एनपीएस का जो पैसा होता है वो यहां पर अलग-अलग तरीके के पेंशन फंड में जाता है। किस पेंशन फंड में आपको पैसा डालना है वो आपका एम्प्लॉयर डिसाइड करता है। अलग-अलग तरीके के पेंशन फंड होते हैं, उनमें पैसा जाता है और इन्हीं अलग-अलग तरीके के पेंशन फंड में यहां पर वही कह रहा है कि ये पेंशन फंड वर्ड यूज ना करके हम उस वर्ड को central record keeping agency word use वहां पर करेंगे डबल ए इकोसिस्टम के तहत। I hope कि समझ में आगे होगी आपको ये बात, ठीक है, ओके। चलो आगे चलते हैं हम अगली न्यूज पे, अगले नोटिफिकेशन पे। एक पूछ रहा है सर एनपीएस वर्सेस ओपीएस। बेटा अगर एनपीएस वर्सेस ओपीएस बताने लग गया ना तो शायद ये क्लास रह जाएगी, फिर तुम्हारा एनपीएस वर्सेस ओपीएस ही रह जाएगा और वो एग्जाम में आएगा भी नहीं, है ना। तो ऐसे मुद्दों से अपने बेटर है कि दूर रहें कंट्रोवर्शियल मुद्दों से। This is one of the controversial मुद्दा जो इस क्लास में उठा दिया तो फिर क्लास दो घंटे चल जाएगी और ये हमारी जो एग्जाम सेंट्रिक चीजें ना वो रह जाएगी, क्योंकि अभी भी कई स्टूडेंट्स को ये लगता है ये एग्जाम सेंट्रिक नहीं है। उस दिन दो तीन कमेंट ऐसे भी आए पिछली क्लास में, अरे गुरुजी क्या टाइम वेस्ट करा रहे हो, ये थोड़ी ना एग्जाम में आता है, है ना। अब उनको क्या पता, पिछले किसी को अगर लगता है ना सर ये क्या पढ़ रहे हैं अपने, क्यों पढ़ रहे हैं ऐसा, तो पिछली क्लास की जो RBI Corner थी उसकी क्लास की एक पिन कमेंट, मैंने कमेंट पिन किया था, उस कमेंट को पढ़ लेना, उसमें क्या लिखा था। एक लड़की ने लिखा कि सर पिछले साल SBI PO mains देने के बाद मुझे ये चीज़ समझ नहीं आई कि ये आरबीआई के सर्कुलर में से क्वेश्चन आया, ये कहाँ से करूंगी, ये क्या आ गया, ऐसा क्या आ गया। और अच्छा आपकी आज क्लास देखी तो समझ में आ गया, गिफ्ट मिल गया, यही तो था जो मुझे चाहिए था, जो पिछले साल मुझे नहीं कहीं से मिला था, ठीक है। तो बंधु अभी तुमने sbi एग्जाम नहीं दिया है, राइट, इसलिए ये बात कर रहे हो। और ये सीरीज मैं आरआरबी पीओ के टाइम और आईबीपीएस पीओ के टाइम क्यों नहीं लेकर आए, ये भी सोचो। कोई ना कोई कारण होगा कि SBI PO और SBI Clerk के टाइम ही क्यों लेकर आए हो, है ना। लाने को तो पहले ले आता आरआरबी पीओ के टाइम, भीड़ भी आज, आज मान लो यहां पर 300 बच्चा लाइव बैठा, उस टाइम पे हो सकता है 1000 बच्चा लाइव बैठा था, क्योंकि उस टाइम भीड़ बहुत थी। उसके बाद बच्चे कम होते जाते हैं धीरे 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 धीरे। तो लाने को तो मैं ले आता, लेकिन क्या फायदा, उस टाइम नहीं जरूरत थी इस तरह की सीरीज की, है ना। जिस टाइम जरूरत है उसी टाइम आएगी सीरीज। हाँ, review of instruction of bulk deposit for RRBs के ऊपर पहले भी चर्चा की जा चुकी है वैसे, लेकिन चलो फिर से रिवाइज कर लेते हैं। देखो क्या होता है कि यहां पर एक शब्द होता है बल्क डिपॉजिट, एक पहले तो शब्द होता है फिक्स्ड डिपॉजिट एफडी, है ना। बैंक में आप जब जाते हो और बैंक में आप एफडी कराते हो, बैंक में आप फिक्स्ड डिपॉजिट कराते हो आप, है ना, कि एक साथ एक मुश्त में पैसा जमा कराया, उसके अगेंस्ट आपको एफडी करा कर दे दी जाती है। आपके मम्मी पापा आपके नाम से, आपके बेटा तेरी शादी होगी, बेटा तेरे बेटे होंगे, बच्चे होंगे, है ना, बेटी होगी, या बेटी तेरी शादी में काम आएगा, तो वो थोड़ा थोड़ा पैसा जमा करते रहते हैं। हमारे मिडिल क्लास में एक मेंटालिटी है एफडी कराने की, कि एफडी करा दी जाती है, छः सात परसेंट ब्याज मिल जाता है, बढ़िया ब्याज है उनके हिसाब से, और पैसा भी सुरक्षित रहता है, बैंक में पैसा बढ़ा रहता है, और कभी भी जरूरत होती है तो एफडी से पैसा तोड़ भी तोड़ दी जाती है और एफडी में से पैसा निकलवा लिया जाता है। एक ये चीज हमारे मिडिल क्लास में काफी कॉमन है। फिक्स्ड डिपॉजिट को बड़ा एक बड़ा ही गजब वाला इन्वेस्टमेंट का तरीका माना जाता है, और उनके द्वारा क्यों माना जाता है, क्योंकि उनको बताई ही ये चीज गई है। फ्रेंकली बोलूं कि जो फाइनेंशियल जो अवेयरनेस है, या फाइनेंशियल एडवाइस कह लीजिए या फाइनेंशियल नॉलेज कह लीजिए, उनकी फाइनेंशियल नॉलेज उतनी तक ही सीमित है। उनको किसी ने एडवाइस ही नहीं दिया कि म्यूचुअल फंड नाम की भी कोई चीज हो सकती है, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज भी हो सकती हैं, या और भी बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स हैं जहां पर आप इन्वेस्ट कर सकते हो, डायरेक्टली स्टॉक मार्केट में भी कर सकते हो। इस तरह की चीज़ों के बारे में उनको नॉलेज ही नहीं दी जाती, और अगर उनको नॉलेज देनी दी जाती है तो उनके माइंड में यही आता है, अरे नहीं नहीं बहुत रिस्की है, mutual funds are subject to market risk है, तो सरकार भी एडवर्टीजमेंट कर रही है, है ना, तो वो बिल्कुल सुनते ही नहीं है, पूछते नहीं है। हमारे देश में mutual fund, stock market, insurance, इन सब चीजों को यहां पर बहुत ही साइडलाइन करके देखा जाता है कि नहीं नहीं इसमें बहुत ज्यादा रिस्क है, हमें पैसा डुबाना नहीं है, ये शब्द इस्तेमाल किए जाते हैं इन सब सेक्टर्स के लिए, ठीक है। लेकिन ये देखना, अभी ये जो सेक्टर्स है ना इतना ज्यादा ग्रो कर रहे हैं ना, और आने वाले दिनों में आपको बैंक में फिक्स्ड डिपॉजिट की जो अमाउंट है वो कम होती हुई नजर आएगी, और mutual fund investment, stock market, insurance companies, इनमें पैसा ज्यादा इन्वेस्ट होता नजर आएगा। आज से अभी नियर फ्यूचर में तो ये चीज नहीं पॉसिबल है, लेकिन हाँ टेन टू फिफ्टीन ईयर्स, आज से दस से पंद्रह साल बाद आप ये चीज फील करोगे। तब बैंक में यहां पर आपको फिक्स डिपॉजिट करवाने वाले लोग कम आएंगे और आपसे म्यूचुअल फंड परचेज करने वाले लोग ज्यादा आएंगे। देखना अभी तो बैंक्स म्यूचुअल फंड्स या फिर स्टॉक मार्केट में क्या इंटरमीडिएरी की तरह काम करते हैं कि किसी थर्ड पार्टी के साथ टाई अप करते हैं और वो म्यूचुअल फंड बिजनेस वगैरह वो रन कर रहे हैं उनके बिहाफ पर। अभी देखना 10 से 15 साल बाद बैंक्स खुद एक अपना इंस्टीट्यूशन खोलेंगे और वो ही यहाँ पर काम करेगा mutual fund. Like the SBI ने तो ऑलरेडी खोल ही रखा है, sbi के तो अपने खुद के म्यूचुअल फंड्स एजेंसीज खुद की कंपनीज हैं, म्यूचुअल फंड्स की कंपनी है, लाइफ इंश्योरेंस की कंपनी है, जनरल इंश्योरेंस की कंपनी है, है ना, प्राइवेट सेक्टर की कंपनी है, लेकिन है खुद की ना, है ना, बाकी बैंक्स की नहीं है। बाकी बैंक्स की भी है, कुछ बैंक्स की है, सारे बैंक्स की नहीं, कुछ बैंक्स की है, ठीक है, ओके चलो। और फिर आपकी जनरेशन भी आगे आगे अवेयर करेगी, है ना, आगे आगे अवेयरनेस क्रिएट करेगी। अब जैसे मेरी अगर बैंकिंग अवेयरनेस की जो कोर्स दे रखे उसमें मैंने एक क्लास में आपको फाइनेंशियल एडवाइजर की क्लास लेता हूँ ना, मैं आपको बताता हूँ कैसे फाइनेंशियल एडवाइज करना, कैसे आपको अपनी इन्वेस्टमेंट जो भी आप करना चाहते हो फ्यूचर में जब आप जॉब लगोगे उसको कहाँ कहाँ कैसे कैसे इन्वेस्टमेंट किया जाए, इन्वेस्टमेंट प्लानिंग कैसे की जाती है, फाइनेंशियल एडवाइस की क्लास लेता हूँ ना मैं। अगर आप में से काफ़ी स्टूडेंट्स ने वो वाली क्लास मेरी ज़रूर अटेंड की होगी, है ना, तो वो वाली क्लास है ना, उसी की बात करो। तो जैसे मैंने आपको दिया एक सजेशन, आप अपने घर पे दोगे, आगे आगे फिर आगे आगे बढ़ती रहेगी चीज़ें, अवेयरनेस क्रिएट होती रहेगी, ठीक है। खैर हम थोड़ा सा मुद्दे से भटके, कोई बात नहीं, नॉलेज ही मिलती है ऐसी चीज़ों से। बल्क डिपॉजिट की मैं बात कर रहा हूँ, फिक्स डिपॉजिट पे आते हैं। तो फिक्स डिपॉजिट जो करवाया जाता है, अगर ये फिक्स डिपॉजिट बैंक में, बैंक में जाकर अगर मैं कहूँ कि सर मेरे पास 2 करोड़ रुपए हैं, ठीक है, मुझे एक फिक्स डिपॉजिट कराना है, तो अगर 2 करोड़ या उससे ऊपर की अमाउंट, ये लिखो लिखा हुआ है 2 करोड़ या उससे ऊपर की अमाउंट जो है, ये ये अमाउंट अगर किसी शेड्यूल कमर्शियल बैंक में आप जमा कराते हो, स्मॉल फाइनेंस बैंक में जमा कराते हो, तो उसको हम बल्क डिपॉजिट कहते हैं, ठीक है। और आरआरबी में ये फिगर जो था वो 15 लाख था पहले। अगर आरआरबी में जमा कराते हैं फिक्स डिपॉजिट 16 लाख 15 लाख का, उसको बल्क डिपॉजिट कहते हैं। लेकिन अब इसकी डेफिनेशन आरआरबी के लिए बदल दी गई है, अब ये डेफिनेशन 1 करोड़ कर दी गई है, ठीक है। एक ऐसी जो है ये एक 15 लाख से 1 करोड़ कर दी। अब सर आप ये क्या फायदा, मतलब कि ये बताओ मेरे को कि बल्क डिपॉजिट डेफिनेशन देने का क्या फायदा, मतलब तुक क्या है 2 करोड़ 1 करोड़ वाला, ठीक है फिक्स डिपॉजिट है तो है, काहे को बल्क डिपॉजिट एक अलग से नाम दे दिया उसको, काहे को एक डेफिनेशन दे दी और काहे को याद करने की समस्या दे दी हमें, है ना। ये इसलिए दिया गया है कि बल्क डिपॉजिट एक ऐसा बेंचमार्क है, जितने भी हमारे इंडिया के बैंक्स हैं उनके लिए बेंचमार्क है कि जो बल्क डिपॉजिट हमारे पास आते हैं उनका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो आप अपने लेवल पे डिसाइड कर सकते हो, उनका रेट ऑफ इंटरेस्ट अपने लेवल पे डिसाइड कर सकते हो। कैसे? अब बैंक में आप जब जाते हो, जब बैंक में जाते हो, एक सेकंड रुको ना, मैं एक खोलता हूँ ना एक सर्कुलर, यहाँ है ना लिंक होगा, हाँ यही है ना, ठीक है, लो चलो एक बड़ी अच्छी चीज बताता हूं, सुनोगे? मजेदार चीज बताऊंगा। थोड़ा सा 2016 के सर्कुलर की डिस्कशन करते हैं। अपडेट है वैसे 26 अक्टूबर का ये सर्कुलर आया था, ये देखो 2019, फिर अपडेट हुआ 2021 में, फिर अपडेट हुआ 2021, फिर 22 23 में। ओरिजिनल सर्कुलर 2016 का है, फिर इसमें अपडेशन अपडेशन आती रही इसी सर्कुलर, मास्टर सर्कुलर है ये। अगर पेज निकालोगे तो उसके पेज काफी लंबे चौड़े पेज होंगे, काफी ज्यादा लंबा सर्कुलर है, ठीक है। इसको पढ़, इसको थोड़ा थोड़ा पढ़ाऊं, इसमें से कुछ इंपॉर्टेंट, बड़े इंटरेस्ट आएगा, बड़ा मजा आएगा तुम्हें, है ना। देखो सुनो, आ, कौन से चाहिए इनको, SBI Clerk के, हाँ हो जाएंगे कुछ दिन में हो जाएंगे यार। अच्छा आज बड़ी इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं, जो चीज इसी से रिलेटेड हो जाएगी, जो अभी सर्कुलर पड़ा है उससे रिलेटेड। अच्छा, बैंक में जब जा, जाते हो तो इंटरेस्ट रेट मिलता है आपको बैंक में, सेविंग अकाउंट खुलाते हो, करंट अकाउंट या फिर कोई एफडी एफडी कराते हो, होता है ना। बैंक में जो सेविंग अकाउंट होता है, इस पे जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है, इसकी एक कहानी बताता हूं, ठीक है। इसकी कहानी यहां पर लिखी हुई है। पहले तो करंट अकाउंट की बात करते हैं, करंट अकाउंट की, ठीक है। देखो, interest rate on domestic current account, अगर आपने कोई करंट अकाउंट बैंक में खुलवा रखा है तो आपको कोई भी इंटरेस्ट नहीं मिलता उस पर। क्यों नहीं मिलता? क्योंकि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया भाई साहब ने खुद कह रखा है, no interest rate shall be paid on deposit held in the bank account, current account. भाई साहब देना ही नहीं है करंट अकाउंट में, कोई भी बैंक रेट इंटरेस्ट नहीं देता है। हाँ, अब आप कहोगे सर आपने ही कहा था एक बार कुछ बैंक्स इंटरेस्ट देते हैं करंट अकाउंट पे 6-7%। सर यस बैंक है, कोटक महिंद्रा बैंक है, और भी 2-3 बैंक है, प्राइवेट बैंक से देते हैं। सर वो कैसे दे देते हैं? वो बंधु ऐसे देते हैं कि उनके पास जो भी करंट अकाउंट में बैलेंस होता है, वो करंट अकाउंट में बैलेंस को हर एक शाम को वो क्या करते हैं, तो स्वीप कर देते हैं। स्वीप का मतलब कि ऑटोमेटिकली जितना करंट अकाउंट में बैलेंस पड़ा होगा एक मिनिमम बेंचमार्क तक, उस अकाउंट की एक फिक्स्ड डिपॉजिट ऑटोमेटिकली बना देते हैं। ऑटोमेटिकली बन जाते हैं, मतलब बैंक में जाकर आपको एफडी बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ऑटोमेटिकली उसकी एफडी बन जाएगी, ठीक है। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कहा करंट अकाउंट के बैलेंस पे कोई अकाउंट कोई इंटरेस्ट नहीं देना, लेकिन फिक्स्ड डिपॉजिट पे उन्होंने मना नहीं किया ना, तो फिक्स्ड डिपॉजिट पे दे देते हैं। अब आप कहोगे कि सर करंट अकाउंट मुझे अगले दिन मान लीजिए पैसा चाहिए तो मेरे अकाउंट में तो बैलेंस ही नहीं है, उसकी तो एफडी बन गई, क्या करूंगा? तो आपको सिंपल कुछ नहीं करना, आपको पैसा चाहिए आप अपने अकाउंट से नॉर्मल ट्रांजैक्शन कीजिए। जिस सिस्टम ने ऑटोमेटिकली आपकी एफडी स्वीप करके आपके अकाउंट से एफडी बनाई थी, वही सिस्टम उस एफडी को तोड़ देगा और आपके अकाउंट में पैसा ऑटोमेटिकली उसी वक्त आकर आपको पैसा मिल जाएगा।
तो ये फैसिलिटी उपलब्ध कराते हैं बैंक्स, जो कि कहते हैं हम करंट अकाउंट पे ब्याज देते हैं, जबकि करंट अकाउंट पे ब्याज नहीं, वो क्या करते हैं ऑटो स्वीप कर देते हैं, यानी कि ऑटोमेटिकली आपकी एफडी क्रिएट कर देते हैं और आपको उस एफडी पर ही ब्याज मिलता है। वो आपको एक दिखाने के लिए किया जाता है कि हम करंट अकाउंट पे दे रहे हैं ब्याज, लेकिन करंट अकाउंट में नहीं, आपकी एफडी। अब एफडी तो उन्होंने क्या किया, ऑटोमेटिकली बना दी। आजकल तो इंटरनेट बैंकिंग, मोबाइल बैंकिंग इतना बढ़िया आ गया कि आप अपने आप अपने लेवल पर खुद की मर्जी से भी तो एफडी बना सकते हो, खुद की मर्जी से भी तो एफडी बना सकते हो। कहाँ किसने रोका एफडी बनाने से, है ना। पहले होता था कि आपको बैंक में जाकर एफडी बनानी पड़ती, स्पेशल जाना पड़ता था, टाइम लगता था, टाइम कंज्यूम होता था। आजकल तो जैसे ही बैलेंस आया तुरंत फटा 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 विद इन टू मिनट खुद अपनी मर्जी से एफडी बना दो। तो फिर इस तरह की स्वीप फैसिलिटी की नीड ही क्या है, है ना। हाँ, जिनके अकाउंट में बहुत ज्यादा ट्रांजेक्शन होते हैं उनको डेली फिक्स डिपॉजिट बनाना पड़ता है, भाई टाइम नहीं मिलेगा, कब बनाऊंगा, क्या बनाऊंगा, रह जाएगा, तो फिर वो ऑटो स्वीप फैसिलिटी का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आरबीआई कहता है किसी भी तरह का इंटरेस्ट रेट नहीं मिलेगा करंट अकाउंट पे। और क्या कहता है RBI, interest rate domestic saving deposit, जितने भी सेविंग अकाउंट है इस पे आरबीआई ने कहा है कि इस पे आप इंटरेस्ट दे सकते हो, लेकिन इस पे भी आरबीआई ने कंडीशन दी है। क्या कंडीशन है देखो, आरबीआई कहता है कि a uniform interest rate shall be set on a balance up to rupees one lakh irrespective of the amount in the account within this limit. अगर एक लाख तक आपका अकाउंट में बैलेंस रहता है तो जितने भी कस्टमर हमारे हैं जिनका एक लाख तक हमारे अकाउंट में बैलेंस रहता है, उन सबको हमें उन सबको हमें यहां पर फिक्स एक रेट ऑफ इंटरेस्ट देना है। मान लीजिए मेरा अकाउंट में बैलेंस पचास हजार है, शाम का दो, दो, शाम का बीस हजार है, है ना। आप में से कोई और नाम लिख लो, जैसे आदित्य का चालीस हजार है मान लीजिए, शीतल कहती है कि मेरा साठ हजार है। तो जितने भी लोग जिनका बैलेंस एक लाख है सबको एक ही रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। मतलब मुझे तीन परसेंट मिल रहा है तो उसको भी तीन मिलेगा, उसको भी तीन मिलेगा, उसको भी मिलेगा, सबको बराबर मिलेगा, ठीक है। लेकिन आरबीआई ने यह भी कहा है कि अगर आपका जो इंटरेस्ट रेट है और जो आपका बैलेंस है वो एक लाख से अगर ज्यादा हो जाता है सेविंग अकाउंट में, तब आप उस कस्टमर के साथ थोड़ी डिफरेंशिएशन कर सकते हैं। मेरे अकाउंट में दो लाख बैलेंस है, ठीक है, किसी कस्टमर के अकाउंट में एक लाख बैलेंस रहता है, नॉर्मल एक लाख रहता है, मैं दो लाख मिनिमम बैलेंस मेंटेन करता हूं, वो एक लाख करता है, तो मैं दो लाख वाले को different rate of interest offer कर सकता हूं इन कंपैरिजन टू दी एक लाख वाले को। ये मेरी डिस्क्रिप्शन है, आरबीआई ने आपको छूट दे रखी है। लेकिन नॉर्मली ऐसा बैंक्स बहुत रेयरेस्ट केस में मैंने देखा है कि सेविंग अकाउंट में बैंक सभी अलग अलग कस्टमर को अलग अलग रेट दे रहे हैं, सभी नॉर्मली सभी कॉमन ही देते हैं। हाँ, ये जरूर कह देते हैं कि अगर आपका एक लाख तक बैलेंस पड़ा रहेगा तो हम तीन परसेंट ब्याज देंगे, अगर एक लाख से ऊपर बैलेंस देंगे तो हम आपको साढ़े तीन परसेंट ब्याज दे देंगे, जो भी बैलेंस आपका एक लाख से ऊपर बढ़ा रहेगा उसका। ये जरूर काफी बैंक्स करते हैं। तो वही चीज यहां पर लिखी है कि एक लाख तक और एक लाख से ऊपर आप यहां पर आपका डिफरेंशियल रेट ऑफ इंटरेस्ट यानी कुछ डिफरेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट उनको ऑफर कर सकते हो।
क्लियर आई, समझ आई, कुछ नया पता लगा पहली बार, है ना। अब बात आती है आपकी डोमेस्टिक टर्म डिपॉजिट की। डोमेस्टिक टर्म डिपॉजिट की बात मैं अगर करूं तो यहां पर मैं लेकर चलता हूं आपको कहां पर, यहां लेकर चलता हूं बल्क डिपॉजिट वाले केस में। बैंक्स जो आरबीआई है या बैंक्स जो है वो ये करते हैं कि जितने भी बल्क डिपॉजिट है, आरबीआई ये कहता है कि जो भी आपके नॉर्मल फिक्स्ड डिपॉजिट है, यानी कि जो बल्क डिपॉजिट नहीं है एज पर दैट डेफिनेशन, उन पे आपको जो रेट ऑफ इंटरेस्ट देना है वो सभी कस्टमर को कॉमन देना है। जैसे आपका एक लाख का फंडा था ना इसमें सेविंग का, वैसे उसमें बल्क डिपॉजिट का फंडा है कि आपको सेम रेट ऑफ इंटरेस्ट देना, उसमें आपको अलग अलग डिफरेंशिएशन नहीं करनी। लेकिन अगर कोई बल्क डिपॉजिट वाला अकाउंट होल्डर है तो उसको आप different rate of interest offer कर सकते हो अलग अलग कस्टमर को, उनको अट्रैक्ट करने के लिए कि अच्छा दो करोड़ है, अच्छा तीन करोड़ आ रहे हो, चलो आपको हम इतना दे देंगे ब्याज, आपको इतना ब्याज देंगे, कंपटीशन पर्पस है ना, दूसरा बैंक कोई ज्यादा ना दे दे उसको। तो इसलिए ये एक बल्क डिपॉजिट की डेफिनेशन है जिसके तहत ये किया गया है कि आप यहां पर ब्याज जो है दूसरे किसी कस्टमर को ज्यादा दे सकते हो इन कंपैरिजन दूसरा कस्टमर। ठीक है, ओके। अच्छा, अब यहां पर जो ऑलरेडी स्टूडेंट जानते हैं उनको ये चीज मालूम होगी, ठीक है, उनको ये चीज मालूम होगी, वो एक बार यस यस करके एक बार जोश भी दिखाना कमेंट्स में मुझे कि बैंक में जब आप जाते हो तो अलग-अलग टेन्योर का अलग-अलग टेन्योर का अलग-अलग इंटरेस्ट होता है, होता है कि नहीं होता? अलग-अलग टेन्योर का अलग-अलग इंटरेस्ट होता है ना, यानी कि आपका मान लीजिए सात से चौदह दिन का अलग ब्याज दर होगी, है ना, चौदह से इक्कीस की अलग ब्याज दर होगी, एक से तीन महीने की अलग ब्याज दर होगी, इस तरह से अलग-अलग ब्याज दर होती है अलग-अलग लेवल पे, होती है कि नहीं होती? होती है ना। एक से दो साल की अलग होगी, चार सौ दिन की अलग होगी, है ना, पांच साल की अलग होगी। अब ये अलग-अलग क्यों होती है? अलग-अलग टाइम पीरियड की अलग-अलग ब्याज क्यों होती है? पता है कि नहीं पता? पता है ना, सबको पता है। कोई ऐसा व्यक्ति है जिसको नहीं पता कि क्यों, रीजन क्या है इसके पीछे? ऐसा कोई एक भी व्यक्ति है? देखो सबको पता है। <clears throat> क्या बात है, आज तो तुम लोग शरीफ बन के आए हो यार, क्या बात है, हैं, गजब है, गजब यार तुम तो, हैं, सब लोग पढ़े लिखे आए हो आज तो क्लास में मेरी, क्या बात है, अच्छी बात है, बता दो। असेट लाइबिलिटी मैनेजमेंट कहते हैं उसको, है ना बंधु। चलो ये वाला सर्कुलर बस इतना ही, इसमें और समझाने लग गया तो फिर पूरी रात ही <laughs> हो जाएगी, तीस पन्ने तीस पॉइंट्स है, छोड़ो इस पर अब और डिस्कशन नहीं करते। अच्छा, जिस चीज की मैं बात कर रहा था कि अलग-अलग रेट ऑफ इंटरेस्ट, अरे भाई कहाँ चला गया मेरे बंधु, हाँ, ये बड़ा डिले से आता है यार। उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं असेट
लायबिलिटी मैनेजमेंट है ना, यही कहते हैं ना कि असेट लायबिलिटी मैनेज करना। इसी बेस पर यहां पर हम जो आरओआई है, जो आरओआई है, जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है, यहां पर सभी टेन्योर्स का अलग-अलग यहां पर होता है, ठीक है। हाँ, हम्म, मैंने क्या गलत खोल लिया क्या? ये तो सेविंग खाता है क्या? हाँ, ये रहा ना, हाँ ये देखो दिख रहा है ना, बिलो टू करोड़ अबव टू करोड़ आ गया ना यहां पर डिफरेंस, गॉट इट। ये बल्क डिपॉजिट वाली डेफिनेशन बिलो टू करोड़ वाली, ठीक है। ये देखो ये सारा अलग अलग है। sbi का रेट ऑफ इंटरेस्ट है सात से चौ-, पैंतालीस दिन, छियालीस से फोर पॉइंट फाइव, ये है ना, ठीक है। ये देखो सारे के सारे अलग अलग है। चार सौ दिन में सबसे ज्यादा दे रहे हैं सात पॉइंट दस। और अगर बैंक स्टाफ, अगर बैंक स्टाफ हो ना, sbi में एम्प्लॉय हो, तो आपको इससे एक परसेंट ज्यादा मिलता है, ठीक है, ओके। पच्चीस नंबर का पीडीएफ बटा दे तो दिया यार कल, ठीक है। तो ये I think सबको मालूम है इसके पीछे का कंसेप्ट क्या है, तो इस पीछे का कंसेप्ट मैं अभी नहीं समझाऊंगा, बहुत बार डिटेल में अपनी बैंकिंग अवेयरनेस की क्लास में डिस्कस कर चुका हूं। अगर आप नए स्टूडेंट हैं तो डेफिनेटली वो क्लास में करवा भी चुका हूं, है ना। कुछ दिन पहले मैंने नई वाले कोर्स में भी वो वाली क्लास करा दी थी। I think सभी स्टूडेंट्स को इसलिए पता है कि नए वाले कोर्स में मैंने वो क्लास करवा दी थी, है ना, वो क्लास हो चुकी है। तो ये बल्क डिपॉजिट का डेफिनेशन समझ में आ गई। चलो अगले पे चलते हैं। हाँ, अगला क्या है? अगला है आपका यहां पर non callable deposit master direction और इंटरेस्ट रेट ऑन डिपॉजिट। ये भी छोटा सा ही कंसेप्ट है, ज्यादा लंबा चौड़ा नहीं है इसमें। नीचे बस सर्कुलर लंबा चौड़ा है, लेकिन मैं शॉर्ट एंड स्वीट में बता देता हूं इसमें क्या है। देखो बैंक्स में आप जाते हो, एफडी कराते हो, टीडी यहां पर बोलते हैं, टीडी टाइम डिपॉजिट वगैरह। उसमें आप बैंक में एफडी कराते हो तो आपको क्या है, आपको पहले मिल जाता है उसका, आप तुड़वा सकते हो, जिसको हम प्री मैच्योर विड्रॉवल कहते हैं। क्या बैंक में एफडी को कभी भी तुड़वा सकते हो ना, अगर मान लीजिए एक साल की आपको पैसा चाहिए, छह महीने बाद, आप छह महीने बाद उसको तुड़वा लोगे, ऑप्शन दिया जाता है बैंक्स के द्वारा। लेकिन ये ऑप्शन यहां पर बैंक्स के द्वारा दिया जाता था कि आपकी अगर पंद्रह लाख तक रुपए की एफडी है, पंद्रह लाख रुपए तक की एफडी है, तो आप उसको प्री मैच्योर विड्रॉवल करवा सकते थे।
बैंक उस पर पेनल्टी भी ले सकता था, बैंक उस पर यहाँ पर आपको जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है उसमें भी बदलाव हो जाता है, ठीक है। इसमें एक बदलाव किया गया कि पहले ये 15 लाख की लिमिट तक था कि प्रीमेच्योर विड्रॉल फैसिलिटी जो है 15 लाख तक अवेलेबल थी एफडी की, अब उस 15 लाख को बढ़ाकर 1 करोड़ कर दिया गया है। क्या कर दिया गया है? 1 करोड़ कर दिया गया है, 15 लाख को 1 करोड़ कर दिया गया है। ये चीज यहां पर आपकी लेकर आए हैं, इसमें ये सुविधा आपकी बदलाव किया गया है आपका एक प्रीमेच्योर। ये देखो, provided that all term deposit accepted from individuals held jointly for amount of rupees 15 lakh and above shall have premature withdrawal facility। और यहां पर अब जो अमेंडमेंट है वो किया गया for amount of rupees 1 crore and below shall have premature withdrawal facility, ठीक है। और सेम एनआरई और एनआरओ अकाउंट के लिए भी किया गया है। एनआरई अकाउंट क्या से होते हैं? नॉन रेजिडेंट एक्सटर्नल अकाउंट और non resident ordinary account. NRE NRO, NRE NRO के बीच में डिफरेंस पता है। एनआरई अकाउंट वो अकाउंट होते हैं जो कि किसी एनआरआई के द्वारा ओपन किए गए हैं और वो जो फॉरेन से इनकम अर्न कर रहा है, यानी कि कहीं और देश में बैठा है और वो इनकम अर्न कर रहा है और अपना पैसा इंडिया के किसी अकाउंट में जमा कराता है, तो उसको एनआरई अकाउंट में उसको जमा कराना होता है, उसको एनआरई अकाउंट ओपन कराना है। और एनआरओ अकाउंट वो होता है जिसमें यहां पर है वो एनआरआई, लेकिन वो इंडिया में ही अर्निंग कर रहा है, इंडिया में पैसे अर्न कर रहा है अपने इंडिया में बिजनेस से, और वो अर्निंग जो है जो अर्न कर रहा है उसका पैसा जो इंडिया के किसी अकाउंट में बैंक में जमा कराता है तो वो एनआरओ अकाउंट होता है। एक बार फिर से बता दूं, एनआरई अकाउंट एनआरआई हो, आप दूसरे देश से कमा रहे हो और अपना पैसा इंडिया के किसी बैंक में जमा कराना चाहते हो तो उसके लिए एनआरई अकाउंट ओपन कराना पड़ेगा। अगर आप एनआरआई हो, इंडिया में ही अर्न कर रहे हो, इंडिया में ही बैंक में अपना पैसा जमा कराना चाहते हो तो वह एनआरओ अकाउंट कहलाएगा, ठीक है। ओके, गॉट इट, समझ गए मेरी बात कि एनआरई और एनआरओ के बीच का डिफरेंस क्या है। I hope कि ये भी क्लियर होगा। नीचे कोऑपरेटिव बैंक वगैरह के बारे में सभी में डेफिनेशन वही कर रखी है, बस वो 15 1 करोड़ 15 1 करोड़, चाहे वो एनआरई एनआरओ हो, चाहे एचयूएफ हो वगैरह वगैरह, कोऑपरेटिव बैंक्स, नॉर्मल बैंक सभी के लिए किया हुआ है। बस उसमें जो मेन हाईलाइट थी वो ये थी। चलो अगले नोटिफिकेशन पे चलते हैं। अगला नोटिफिकेशन क्या कहता है? अगला नोटिफिकेशन कहता है framework for compensation to customers for delayed updation rectification of credit information. ठीक है, अच्छी खबर है। Framework for compensation to customer for delayed updation rectification of credit information. क्या होता है यहां पर आपका कि आ, लोन लेने जाते हो, सबको कंसेप्ट पता होगा, सबको अगर वो वाला कंसेप्ट पता है तो सबको ये भी कंसेप्ट पता होगा कि चार हमारी क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनीज होती हैं, चारों कंपनीज हमें इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराती है क्रेडिट रिलेटेड, है ना, लोन रिलेटेड, लोन से संबंधित कि अब मैं किसी और बैंक में गया, उसने किसी और बैंक से अकाउंट खुलवा रखा तो उसकी सारी की सारी इंफॉर्मेशन मैं एज अ बैंकर मैं एक्सट्रैक्ट कर सकता हूँ, उसकी क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनी चार मुझे, चार कंपनीज जो है मुझे रिपोर्ट कर सकते हैं, मुझे रिपोर्ट मिलती है, क्रेडिट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट उसको बोलते हैं, ठीक है।
वही क्रेडिट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट की बात कर रहा हूं। क्या होता है, बहुत बार ऐसा होता है कि आपकी जो क्रेडिट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट आप निकलवाते हो, एक्सट्रैक्ट करवाते हो, तो उसमें कई बार ऐसा कोई लोन दिख जाता है, ऐसा कोई गड़बड़ दिख जाती है जो कि आपने लिया ही नहीं हुआ। लाइक मेरी क्रेडिट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट में एक एजुकेशन लोन दिख रहा था, जो पुराने स्टूडेंट्स उनको मैंने पहले ही बहुत बार ये बात बताई है कि मेरी क्रेडिट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट में एजुकेशन लोन दिख रहा है, जबकि मैंने आज तक कोई लोन लिया ही नहीं। मैंने अपने बारह साल की बैंक की नौकरी में आज तक किसी भी तरह का कोई एक सिंगल लोन नहीं लिया, ठीक है। हाँ, जबकि लोग बोलते हैं अरे बैंक में नौकरी करके तूने लोन नहीं लिया आज तक, क्योंकि बैंक में नौकरी लग के लोन आपको सिंपल इंटरेस्ट में मिलता है, पांच परसेंट मिलता है। लोग पता है क्या करते हैं, लोग पांच परसेंट में ब्याज उठा, ब्याज में लेकर बाहर किसी और को पैसा दे देते हैं। ऐसे भी क्यों लोग करते हैं, ठीक है। लेकिन नहीं, चाहे बैंक में चाहे नॉन बैंक में, लोन नहीं तो नहीं, मतलब वो एक कंसेप्ट फंडा क्लियर होता है कि यार दिमाग में ना बोझ ज्यादा डालने की जरूरत नहीं होता। अगर दिमाग में इस तरह का लोन वोन का बोझ आ जाता है ना, तो फिर बंदा कुछ भी ना गलत कदम उठाने में भी कई बार मजबूर हो जाता है, क्योंकि उसके ऊपर दिमाग में बोझ, रोज रात को सुकून की नींद नहीं आती है ना। जब लोन, एक होता है लोन लेना अपनी लिमिटेशन के अंदर लोन लेना, औकात के अंदर लोन लेना। एक जब व्यक्ति के पास पैसा जब नहीं होता इतना और फिर भी उसके बियॉन्ड लोन ले लेता है, है ना, फिर रात को नींद भी नहीं आती, फिर सुकून भी नहीं आता। और ऐसा भी नहीं आप कहोगे सर बैंक जब औकात ही नहीं थी बंदे की तो लोन बैंक ने दिया कैसे, है ना, दे दिया जाता है। ऐसा नहीं उसकी औकात, उसकी उस टाइम पे औकात नहीं है, बाद में फ्यूचर में उसकी इनकम कम होगी, खत्म होगी, फिर क्या, जैसे लोन एनपी होते हैं तो वो भी तो रीजन है। तो ऐसी कोई चीज कि हम इनकम अर्न कर रहे हैं, अभी हमारा मस्ती से एक लाख रुपए महीने का हम कमा रहे हैं, हमने बढ़िया गाड़ी ले ली, बढ़िया मकान ले लिया, लोन पे ले लिया, कल को हमारी ऐसी कोई हरकत होगी, हम सट्टे में, जुए में, शराब, नशे, दारू, है ना, इस तरह की चीज़ों में, हरकतों में पड़ गए कि जो एक लाख इनकम होती थी वो हमारी दस हज़ार, बीस हज़ार रुपया बिल्कुल जीरो पे आ गई। फिर तो दिमाग पे रोज़ रात को बोझ आएगा ही नहीं कि अब घर की किस्तें कैसे भरे, अरे इतनी महंगी गाड़ी ले ली पच्चीस तीस लाख की, है ना, एक करोड़ का लोन ले रखा है घर के ऊपर, तो उनको कैसा पूरा करें। तो वो जब बोझ इस तरह का आता है ना, तो इंसान की जो विनाश काले विपरीत बुद्धि सामने आ जाती है, और विनाश काले विपरीत बुद्धि जब सामने आ जाती है तो इंसान जो है वो बहुत ही गलत डिसीजन लेने लग जाता है, गलत लोगों के साथ मिल जाता है, गलत लोगों के साथ मिलकर गलत गलत काम करने लग जाता है, है ना। तो वो चीज़ नहीं होनी चाहिए इंसान की ज़िंदगी में, ये मैं मानता हूँ। सुकून की ज़िंदगी जियो, बढ़िया जियो, कम खा लो दो रोटी, लेकिन सुकून होना चाहिए, है ना। खैर हम थोड़ा सा फिर से अलग से टॉपिक से हटके, कोई बात नहीं, कुछ ना कुछ ज्ञान मिलता रहना चाहिए, तो हमने भी ज्ञान दे दिया। मोटिवेशनल स्पीकर गुरु जो ज्ञान देते रहते हैं, हमारा ज्ञान भी कभी कभी काम आ ही जाता है ज़िंदगी में, कभी ना कभी याद ज़रूर आएगी इन बातों की भी, कि हम प्रैक्टिकल बात करते हैं, इधर उधर की थ्योरेटिकल कहीं पढ़कर बात नहीं करते कि यहाँ मैंने ये किताब पढ़ लिया, मैंने उसकी वीडियो सुन के आपको चेप दिया डायलॉग, है ना, ऐसा नहीं होता।
क्या बात कर रहे हैं? हाँ, सीआईआर की बात कर रहे थे कि भाई मेरा एजुकेशन लोन था, मैंने कोई लोन ही नहीं ले रखा था ना, अब कैसे हुआ? तो मैंने उसको रेक्टिफाई करवाया। रेक्टिफाई कैसे कराया? जो हमारी चार क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनीज हैं वो आपको ऑफर, वो आपको एक ऑप्शन देती है अपनी रिपोर्ट को रेक्टिफाई करने के, कि आप इस रिपोर्ट को रेक्टिफाई कर दीजिए, आप डिस्प्यूट इस पर रेज कर दीजिए और हम इसको दोबारा से चेक करेंगे और ये सब हो जाएगा। ठीक है, एक तो उनकी वेबसाइट पर जाके आप इस चीज को कर सकते हैं। अब दूसरा ऑप्शन ये भी होता है, जिस बैंक में आप लोन लेने के, बैंक ने आपकी रिपोर्ट निकाली और बैंक ने कहा ये तो आपका लोन चल रहा है, आपने कहा मेरा तो कोई लोन नहीं है, तो आप उस बैंक के थ्रू भी यहां पर अपनी रिपोर्ट को रेक्टिफाई करा सकते हो। तो बैंक क्या करेंगे, बैंक आपसे एक फॉर्म फिल कराते हैं, ठीक है, उस फॉर्म में आपको सारी डिटेल भरनी, साइन करना है और बैंक अपनी रिकमेंडेशन पे इस क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनीज को यहां पर भेज देता है कि इस कस्टमर की कंसेंट है, कस्टमर ने कहा मेरा ऐसा कोई लोन चल नहीं रहा, मेरी रिपोर्ट को रेक्टिफाई कर दीजिए, ठीक है, मेरी रिपोर्ट को रेक्टिफाई कर दीजिए, ऐसा यहां पर वो लोग करते हैं। अब इसी रिपोर्ट की बात करें, रेक्टिफिकेशन की यहां पर बात की जा रही है इस पर्टिकुलरली सर्कुलर में, नोटिफिकेशन में क्या बात की जा रही है कि यहां पर एक बैंक जो है, एक बैंक जो है उसको नौ दिन का समय दिया जाता है कि वो कस्टमर की कंप्लेंट जो है वो फॉरवर्ड कर दे किसको, क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनी को, ठीक है। और फिर क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनी को समय दिया जाता है इक्कीस दिन का कि जो कंप्लेंट आई है कस्टमर की उन बैंक्स के थ्रू, तो उसको इक्कीस दिन में उसका निपटारा किया जाए। अगर ये काम इक्कीस प्लस नौ दिन यानी कि टोटल तीस दिनों में कंप्लीट नहीं होता है, कस्टमर को सेटिस्फैक्टरी रिप्लाई नहीं जाता है, कस्टमर की कंप्लेंट पे डील नहीं किया जाता, तीस दिन बीत जाते हैं, तो हर एक दिन तीस दिन के बीतने के बाद हर एक दिन आपको क्या करना होता है, हर एक दिन आपको हंड्रेड रुपीज का फाइन आपके ऊपर इंपोज किया जाता बैंक या सीआईसी के ऊपर। बैंक और सीआईसी को यहां पर हंड्रेड रुपीज पर डे उस कस्टमर को देना पड़ेगा। A CIC shall pay compensation to complainant if CIC has failed to resolve the complaint within thirty calendar days of being informed by the complainant or a CI, that is credit institution. CI का मतलब क्रेडिट इंस्टीट्यूशन है और सीआईसी का मतलब क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनी है। CI, despite the CI having furnished the updated credit information to CIC within twenty-one calendar days of being informed by the CIC. तो ये देखो नाइन डेज भी लिख रखा है, ट्वेंटी वन डेज भी लिख रखा है, तो ये चीज यहां पर ले रखी है। टोटल थर्टी डेज का इन्होंने प्रोविजन लिख रखा है और सौ रुपए भी कहीं ना कहीं मेंशन कर रखा होगा, है ना, ऊपर कहीं होगा सौ रुपये यार, देख लेना कहीं पर, ये रहा लिखा हुआ सौ रुपये, ठीक है, ये सौ रुपये लिखा हुआ, हंड्रेड रुपीज पर कैलेंडर डे उनको यहाँ पर कंपनसेशन के फॉर्म में देना पड़ेगा by the complainant with the CI और सीआईसी दोनों मिलकर यहाँ पर ये सौ रुपये देंगे, जिसकी भी गलती की वजह से हुआ है ना। मान लीजिए उन्होंने नौ दिन के डिले में भेजा, उन्होंने बारहवें तेरहवें दिन भेजा, तो फिर सीआई जिम्मेवार है। अगर उन्होंने इक्कीस दिन से ज्यादा डिले लिया तो फिर सीआईसी जिम्मेवार है। तो दोनों में से जिसका भी डिले जिसके एंड पर हुआ है तो वो उसको सौ रुपये पर दिन के हिसाब से कंपनसेशन देगा, ठीक है, ओके, ठीक है, समझ गए।
सीआईसी कौन सी कंपनीज होती है बेटा? फिर तुमने ना वो क्लास करी नहीं है ना, इसलिए मैं कहता हूँ बैंकिंग अवेयरनेस कर लिया करो, है ना। कुछ टीचर्स तो आपको ये भी कहते हैं, मैं उस दिन स्ट्रैटेजी सुन रहा था, तीन चार जगह पर ऐसे बोल रहे थे कि बैंकिंग अवेयरनेस एक ऐसी चीज़ है बेटा जो ना प्रीलिम्स एग्जाम के बाद कर लेनी चाहिए, क्योंकि प्रीलिम्स और मेंस के बीच में आपका थोड़ा बहुत जो बीस पच्चीस दिन होता है उसके अंदर बैंकिंग अवेयरनेस आपकी हो जाती है। According to banking awareness is that thing जो कि आपको जब आप तैयारी शुरू करते हो ना, मैं ये नहीं कह रहा फ्रॉम वेरी फर्स्ट डे शुरू कर दो, बट हाँ जब आप तैयारी शुरू करते हो ना तो आप अपने बेसिक्स जब क्लियर कर रहे हो ना, उन्हीं बेसिक्स में से कुछ दिन आपको शुरुआत में ही अपनी बैंकिंग अवेयरनेस के कंसेप्ट सारे क्लियर कर लेने चाहिए। रोज का आधा घंटा भी लगाओगे ना, तो रोज का आधा घंटा भी इंटरेस्ट के साथ लगाओगे ना तो आपका इंटरेस्ट मजेदार तरीके से आएगा और आपकी दिन की जो थकान है, जो मैथ्स रीजनिंग इंग्लिश सीए पढ़कर आपकी जो हो जाती है ना, वो बैंकिंग अवेयरनेस की आधे घंटे क्लास से वो थकान दूर हो जाती है। इतना सुकून मिलता है बैंकिंग अवेयरनेस करके, क्योंकि वो एक नॉलेज वाला सेशन होता है। मैथ्स रीजनिंग करंट अफेयर्स और इंग्लिश पढ़कर आपको कभी भी नॉलेज नहीं, अकॉर्डिंग टू मी वो आपकी एक लंबे समय के लिए काम नहीं आती, वो चीज कैरियर के लिए काम नहीं आएगी मैथ्स में। Maths reasoning English CA is just English कुछ हद तक मैं मानता हूँ ठीक है, लॉन्ग टर्म के लिए काम आती है, लेकिन बाकी सब्जेक्ट्स आपके आप एग्जाम सेंट्रिक है, एग्जाम में पढ़ लिया दैट्स इट. उसके बाद आप अपने सीट पर बैठे कभी स्क्वायर और क्यूब रूट नहीं निकालोगे। Banking awareness is that thing जो आपकी जिंदगी और साठ साल की जब आपकी रिटायरमेंट हो जाएगी तब तक काम आती है, और ऐसी नॉलेज आपको दी जाती है जो आपको सुकून देती है। हाँ यार कुछ आज नया सीखा, अच्छा ऐसा होता है बैंक में, अच्छा ऐसा होता है। इसलिए इस कंसेप्ट को फ्रॉम वेरी फर्स्ट डे कर लेना चाहिए। ये एग्जाम सेंट्रिक की तरह कभी बैंकिंग अवेयरनेस को मत पढ़ो, एक बैंकिंग अवेयरनेस को आप नॉलेज सेंट्रिक की तरह पढ़ो कि मैं इस चीज़ को कैसे अपनी ज़िंदगी में इंप्लीमेंट कर सकता हूँ, कि अगर मेरे साथ किसी ने ऐसा ऐसा बैंक वाले कर रहे हैं तो मेरे साथ गलत कर रहे हैं। लाइक उस दिन मैंने मिस सेलिंग का आपको एक करंट अफेयर्स की क्लास में आपको बताया था मिस सेलिंग कैसे होती है। आप उस वीडियो के कमेंट सेक्शन में देखना, कम से कम दस पंद्रह ऐसे कमेंट थे कि सर हमें आज तक पता नहीं था, हमारे पिताजी के साथ हमारे रिश्तेदार के साथ ऐसे ऐसे बैंक ने मिस सेलिंग कर दी इंश्योरेंस की, अब पता लग गया, अब हम सावधान हो गए। इस पर्पज से बैंकिंग अवेयरनेस को पढ़ा करो। तो इसीलिए कहते हैं जो करना है पहले से कर लो, मजा आता है पढ़ने में। आप आपने पूछा चार कौन कौन सी क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनीज हैं, चलो मेरे बच्चों बंधुओं बता दो चार क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनीज के नाम एक बार, ठीक है, आप बता दो, सबको मालूम है यहाँ पर। अच्छा अच्छा, अब आपको आज एक मैं एक और लेकर आया हूं, बढ़िया एक चीज, क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनी का सैंपल लेकर आया हूं, ओ सॉरी क्रेडिट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट का सैंपल लेकर आया हूं, ठीक है, ये ले लो। ये सिबिल है, one of the credit information company, जिसके द्वारा एक रिपोर्ट दी जाती है सिबिल। ये सिबिल की ये एक वेबसाइट है, वहीं से सैंपल लिया गया, तो मुझे नहीं लगता कोई एक जो इंफॉर्मेशन है वो सही होगी, ऐसी रैंडम इंफॉर्मेशन डाली होगी, है ना। इन्होंने देखो इमेजिनरी बैंक लिख रखा है, प्रभु का बलि ऐसे नाम दे रखा है, तो एक रैंडम इंफॉर्मेशन होगी। तो ये एग्जैक्ट बिल्कुल ऐसी ही रिपोर्ट जब ब्रांच में आप जाओगे, जब जॉब करोगे, तब ऐसी ही रिपोर्ट आपको एक्सट्रैक्ट करके आपको मिलेगी किसी कस्टमर की, ठीक है। ओके, तो यहां पर एक स्कोर आता है कस्टमर का, जो कि सिबिल कंपनी 300 से लेकर 900 तक देती है। 900 का मतलब बढ़िया वाला लेवल पे होता है, 300 का मतलब वर्स्ट लेवल पे होता है। 673 इतना बढ़िया स्कोर नहीं है as per the my knowledge, इसमें कुछ ना कुछ गड़बड़ होगी, इसलिए 673 स्कोर यहां पर आया है, ठीक है। अब यहां पर ये देखो, देखते हैं 673 क्यों आया है। इसमें क्या होता है, इसमें सारे के सारे अकाउंट्स की डिटेल आ जाती है, ठीक है। तीन टोटल अकाउंट है, दो उसमें ओवरड्यू है, जीरो बैलेंस एक अकाउंट का है, ठीक है। और भी चीजें मैं बिल्कुल एक एक बिल्कुल एक एक पॉइंट नहीं डिस्कस करूंगा, बहुत लंबा हो जाएगा, जस्ट सिंपल आपको दिखा देता हूं। देखो इन्होंने क्या कहा है कि तीन अकाउंट है, तीन अकाउंट में पहला अकाउंट मेंबर नहीं, मतलब अकाउंट नंबर डिस्क्लोज नहीं है, उस बैंक ने मना कर दिया था डिस्क्लोज करने से। बाकी सारी डिटेल है कि ये क्लोज हो चुका अकाउंट चौबीस बारह दो हजार चार को। कार लोन था ये आपका सोलह हजार का दे रखा था, कार लोन मतलब ऑटो लोन, बाइक वाइक का लोन होगा सोलह हजार का उस टाइम पे। और ये स्टेटस देखा रिटर्न ऑफ, रिटर्न ऑफ लिख रखा है। रिटर्न ऑफ का मतलब है कि ये लोन एनपीए हो गया था और एनपीए होने के बाद इसने लोन को यहां पर बंद करवाया था, लोन को सेटल कराया था, राइट ऑफ करा दिया था, यानी कि लोन इसने चुकाया ही नहीं था बैंक को, बैंक ने इस लोन को अपने लेवल पे अपने पैसों से इसको बंद किया था, राइट ऑफ किया था। अब लोन एनपीए होता है, इसमें कैसे पता लगेगा एनपीए हुआ था? ये देखो, ये लिखा रहा तीन जीरो दो, तीन जीरो दो का मतलब क्या है, ये तीन जो है ये ईयर और मंथ को डिनोट करता है, ईयर और मंथ को डिनोट करता है, यानी कि ये मार्च 2002 की बात करें, अप्रैल 2002, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, इस तरह से मंथ चल रहा है। और एसटीडी, एसटीडी का मतलब स्टैंडर्ड अकाउंट है, बढ़िया अकाउंट चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है अकाउंट में, ठीक है। ट्रिपल जीरो का मतलब है कोई दिक्कत नहीं है अकाउंट में, सही तरीके से पेमेंट दे रहा है। अब आ गया जीरो थर्टी, जीरो थर्टी का मतलब है कि जब इसकी किश्त ड्यू थी ना, जो नाइन दो हजार दो की, नहीं सितंबर 2002 के वक्त जो किश्त इसकी ड्यू थी, जो ईएमआई इसने भरनी थी, इसने वो ईएमआई उस वक्त ना भर के, यानी कि ट्रिपल जीरो सेम डे ना भर के तीस दिन के बाद पे की थी, तो इसलिए यहां पर थर्टी आ गया। अगली इंस्टॉलमेंट इसने 45 दिन के डिले से भरी थी, अगली इंस्टॉलमेंट इसने 15 दिन के डिले से भरी थी, और यहां पर आ गया स्टैंडर्ड के बाद सब, सब का मतलब है सब स्टैंडर्ड सेट, यानी कि यहां पर आके इसका अकाउंट इस वक्त एनपीए हो गया था, इसने यहां पर पिछले तीन महीने की किश्त नहीं भरी और इसका अकाउंट 90 दिन बाद एनपीए हो गया। फिर उसने जमा करा दिया तो उसका अकाउंट वापस स्टैंडर्ड हो गया, और फिर नौ दिन डिले, फिर नौ दिन, फिर स्टैंडर्ड अकाउंट, फिर बारह दिन डिले, फिर स्टैंडर्ड रहा, फिर पांच दिन डिले, फिर नौ दिन डिले, बारह दिन डिले, बत्तीस दिन, बासठ दिन, बानवे दिन, एक सौ बाईस दिन, एक सौ बावन दिन, एक सौ बयासी दिन।
ये जो बयासी दिन ये चल रहे हैं ना, यहां पर ये बैंक इनको सब भी लिख सकता था, यानी कि उसका अकाउंट ऑलरेडी एनपीए हो चुका था, लेकिन इन्होंने ये कंटिन्यू डेज लिखते रहे कि ये डेज पास्ट ड्यू है, यानी इतने दिन बीत चुके हैं जब हमारा पैसा ड्यू हुआ था उसके पेमेंट किए इसको इतने दिन बीत चुके हैं, इसने पेमेंट नहीं करी है इतने दिन से, अकाउंट एनपीए की कैटेगरी में है और ये अकाउंट पैसा नहीं जमा करा रहा है। और फिर फाइनली बैंक ने डिसाइड किया इस अकाउंट को अपने लेवल पे बंद कर देते हैं, पैसा नहीं जमा करा रहा, तो इस अकाउंट को क्लोज कर दिया गया। कब? यहां पर चौबीस बारह दो हजार चार को, बारह दो हजार चार की चौबीस तारीख को क्लोज कर दिया गया और ये अकाउंट राइट ऑफ हो गया था। समझ में आया? कुछ नया दिखा? अरे सर ये तो रिपोर्ट पढ़नी सिखा दिया आपने। ये रिपोर्ट बंद हो, जब बैंक में नौकरी लोगे तब भी शायद समझाएंगे तुम्हें, तब भी खुद ही मत्था मारना पड़ेगा तुम्हें, मैंने समझा दी। अब कई लोग आएंगे महानुभाव, अरे सर ये क्या पढ़ाते रहते हो, तो बैंक में नौकरी करने के बाद पढ़ लेंगे ना, क्या ही दिक्कत है, है ना। जब इंटरव्यू में तुम्हें क्वेश्चन पूछेंगे ना तब तुम्हें समझ में आएगी कि अरे यार काश सर ने जो पढ़ाया था तब पढ़ लिया होता है ना। चलो सेकंड अकाउंट की डिटेल पढ़ते हैं। सेकंड अकाउंट में क्या है? सेकंड अकाउंट में जो भी ऊपर ओवरड्यू फाइव वन नाइन सेवन है, अभी अकाउंट क्लोज नहीं हुआ है, चल रहा है। यानी कि स्टार्टिंग में क्या था, एक अकाउंट क्लोज था, स्टेटस में एक अकाउंट जीरो बैलेंस था, ये क्लोज था अकाउंट, ठीक है। दो अकाउंट ओवरड्यू थे, तो दो अकाउंट ओवरड्यू जो थे उसमें से एक अकाउंट ओवरड्यू ये फाइव वन नाइन सेवन, यानी कि इसने पेमेंट नहीं करी, फाइव वन नाइन सेवन इसने बकाया है, हमें इसने पैसा देना है। तो सेम उसी तरह से आप पढ़ लेना, बीच में सब आ गया, ठीक है, सब सब वे वाला सब नहीं है। और क्रेडिट कार्ड भी इसने दे रखा है, क्रेडिट कार्ड भी उसका वन टू थ्री फोर से ओवरड्यू है, तीस दिन हो गए इसको पैसा नहीं चुकाए हुए, ये भी ओवरड्यू है। तो तीन अकाउंट है। अब ओवरड्यू अकाउंट रहा इसका, एक अकाउंट राइट ऑफ के क्लोज रहा, तो इसका स्कोर इन्होंने सिक्स सेवेंटी थ्री निकाला। अगर वे कैलकुलेशन अलग ही निकाले, इससे भी कम स्कोर इसका हो जाता है वैसे तो, क्योंकि बहुत एक्सट्रीम लेवल पर ये बंदा काम कर रहा है, मतलब कि इतना स्कोर इससे, मतलब मैंने इस तरह की सिचुएशन में इससे भी बुरे स्कोर देखे है ना। ठीक है, ये सैंपल है वैसे भी, रिपोर्ट कोई ओरिजिनल रिपोर्ट नहीं है, तो जो भी इन्होंने लिख रखा है दैट इज ओके. अच्छा, एक और चीज लास्ट में बताता हूं मैं, यहां पर, यहां पर लिखा है इंक्वायरी। इंक्वायरी का मतलब क्या है? इंक्वायरी का मतलब है कि इस बंदे ने किसी और बैंक में जब आपका गया तो वहां पर इसने इंक्वायरी की। इंक्वायरी किसकी की? इसने पचास हजार के लोन की इंक्वायरी की छब्बीस बारह दो हजार पांच को। सिक्योर्ड लोन एक इसने लेना था, उसकी इंक्वायरी दो हजार छह को, फिर हाउसिंग लोन की इंक्वायरी, फिर उसके बाद इसने इंक्वायरी की क्रेडिट कार्ड की इंक्वायरी, ये इसने इंक्वायरी करवाई है अलग अलग बैंक से। यानी कि जब बैंक में हम लोन लेने जाते हैं, अप्लाई करते हैं, तो बैंक सबसे पहले आपके क्रेडिट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट निकालता है और इस रिपोर्ट में उसको अगर सही लगता है चीजें तो वो लोन के लिए प्रोसीड करता है, नहीं लगता तो मना कर देता है। तो अगर मान लीजिए कल को आपके पास कोई ऐसा कस्टमर आता है जिसकी रिपोर्ट जब आप निकालते हो उसके अंदर इंक्वायरी बहुत ज्यादा हो, तो दस पंद्रह इंक्वायरी हो, तो आपके मन में शक नहीं पैदा होगा कि यार इतनी इंक्वायरी इस बंदे ने करवाई है, इसका मतलब क्या है? या तो ये बंदा हर एक बैंक में दर बदर भटक रहा है कि मुझे लोन कहां से मिल जाता है, दूसरा कि जहां जहां ये जा रहा है वहां से इसको रिजेक्शन मिल रहा है, जिस जिस बैंक में जा रहा है वो कह रहा है हम आपको लोन नहीं देंगे, हम आपको लोन नहीं देंगे, हम आपको लोन नहीं देंगे, तो फिर मैं क्यों इसको लोन दूं?
इतनी इंक्वायरी, 10-15 इंक्वायरी इसकी एक ही लोन की आ गई और मेरे पास लेने आया और मेरी भी एक इंक्वायरी ऐड होगी, यानी कुछ ना कुछ तो गड़बड़ थी पिछले बैंक्स में जहां पर इसको लोन नहीं मिला। तो नंबर ऑफ इंक्वायरीज भी बहुत ज़्यादा हाई नहीं होनी चाहिए, इसकी वजह से भी आपको लोन लेने में जो है थोड़ी सी, थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है, क्योंकि सामने वाला बैंकर ये सोचेगा कि इतनी इंक्वायरीज क्यों है इस कस्टमर की, क्या डाउटफुल में नहीं आओगे, इतनी इंक्वायरी क्यों करी है। कुछ वैसा ही है, लड़की वाले को लड़का देखने आया है ना, तो जब माता पिता ने लड़की वालों ने इंक्वायरी की लड़की लड़के के बारे में, तो ये पता चला कि इन्होंने पहले 10 लड़कियों को देखा है और उन सारों के सारों ने इसको रिजेक्ट कर दिया था। तो आपके माता पिता के मन में क्या डाउट आएगा, ये आएगा यार कुछ तो गड़बड़ है लड़के में या लड़के वालों में, तभी तो 10 घरों ने इसको रिजेक्ट किया है, तो आप भी रिजेक्ट कर दोगे। आप ये नहीं पता लगाओगे कि क्यों किया, क्या कारण था, लेकिन आपके मन में डाउट होगा और वो डाउट यहां से भी क्रिएट होता है। ठीक है, समझे बंधु, समझ में आई बात, क्या गड़बड़ है, है ना। तो ये एक छोटा सा एक सैंपल रिपोर्ट है जो सिबिल का, जो information report, credit information report, ऐसी एक रिपोर्ट सभी लोग अपनी निकाल सकते हैं, एक फ्री इंफॉर्मेशन रिपोर्ट निकाल सकते हैं अपनी सिबिल की वेबसाइट पे जाके, ऐसी ही रिपोर्ट निकलेगी, जरूर देख लेना, क्योंकि कई बार <clears throat> आपकी जो रिपोर्ट में रेक्टिफिकेशन की नीड होती है, क्योंकि आजकल सभी बैंक्स आपकी रिपोर्ट निकाल रहे हैं ज्वाइनिंग के टाइम पे, तो ऐसी गड़बड़ तब सामने ना आए, इट्स बेटर कि इन रिपोर्ट्स को पहले ही निकाल के रख लो। फ्री होती है, अगर पैसे भी लग रहा है 400-500 रुपये लगता है, अगर वो भी लगता है तो वो अगर फ्री में नहीं, नहीं है, अगर रुपये भी लग रहा है तो लगा कर रख लेना चाहिए एज अ सिक्योरिटी के फॉर्म में, कि कहीं कुछ अगर गड़बड़ होती है तो मुझे आज ही पता चल जाए कि मेरे कहीं, जैसे मेरे में एजुकेशन लोन दिख रहा था, है ना, तो वो ऐसा जो मैंने रेक्टिफाई करा लिया, मेरा रेक्टिफाई होकर आ गया था। तो जैसे ही आप सिबिल पे जाएंगे, वहां अगर कुछ गड़बड़ होती है, वहां पर रेज अ डिस्प्यूट का ऑप्शन होगा, वहां से आप भेजकर उसको रेक्टिफाई भी करा सकते हो चीजों को। ठीक है सर, पहले बेरोजगार था SBI PO. सर ये भी तो हो सकता है कि वो 10 लड़कियां लड़के को नहीं पसंद आई। नहीं, मैंने ये कहा कि उसने इंक्वायरी की तो उसके माता पिता ने ये पता चला कि वो 10 लड़के लड़कियों वालों से रिजेक्ट हो चुके हैं। मैंने बड़ा बोला था ये स्पेसिफिक ना बात। हाँ, कितनी देर हो गई? अरे बड़ी लंबी चल गया असली आज आपका। ठीक है, चलो आगे क्या है, strengthening customer service rendered by credit information companies and credit institution. क्या चीज है ये भाई? हाँ अच्छा, वही है, क्रेडिट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट से जुड़ा हुआ चीजें हैं कि भाई साहब अगर आपके किसी भी तरह का बदलाव होता है, किसी भी तरह की आपकी इंक्वायरी होती है, आपकी आपको पता ही नहीं चला भाई साहब इंक्वायरी हो रही है, आपको पता ही नहीं चल रहा कोई नया फोन नंबर ऐड हो रहा है, आपको पता ही नहीं चल रहा नया लोन लिया जा रहा है, है ना, तो उस चीज के लिए अगर आपके केस में ऐसा कुछ होता है तो उनको एसएमएस
ईमेल वगैरह कस्टमर को भेजना पड़ेगा कि आपके केस में ऐसा कुछ बदलाव हो रहा है, आपकी रिपोर्ट में ये चेंजेस दिख रहे हैं, तो आप इस पे एक्शन लीजिए। तो ये चीज आपको alert through SMS email customers को बतानी पड़ेगी। ये चीज यहां पर इस पर्टिकुलर छोटे से सर्कुलर में क्या strengthening customer service rendered by credit information company, the credit information report के थ्रू यहां पर ये चीज करनी पड़ेगी। बाकी कुछ खास नहीं इसमें ऐसे पढ़ने के लिए है, ये सिंपल सा सर्कुलर था, इसमें सच इंपॉर्टेंट नहीं था।
सो, यहाँ पर हम नोटिफिकेशंस के ऊपर फोकस करते हैं बेसिकली। अगर आपको याद होगा जो लास्ट सेशन मैंने लिया था उसमें मैंने 17 नवंबर तक की नोटिफिकेशन आपको करा दी थी, उसके बाद की हमने नोटिफिकेशन को कंटिन्यू करना है, ठीक है, उसके बाद की नोटिफिकेशन को हमने करना है। तो आज की जो नोटिफिकेशन है वो है सॉवरेन ग्रीन गोल्ड बॉन्ड से रिलेटेड, और एक और नोटिफिकेशन 12 दिसंबर की आई है processing of e mandate for recurring transaction. और साथ ही साथ हम प्रेस रिलीजेस को भी लेकर चलते हैं जो कि काफी सारी आ चुकी हैं, और इनमें प्रेस रिलीजेस में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज थी वो थी अभी हाल ही में आई हुई एक monetary policy. Monetary policy Reserve Bank of India के द्वारा एवरी टू मंथ्स बाद जारी की जाती है, जिसमें इस बार भी मॉनेटरी पॉलिसी लाई गई। उसमें खैर किसी भी तरह के पॉलिसी रेट्स, रिजर्व रेशियोज में किसी भी तरह का बदलाव नहीं किया गया है। लेकिन आरबीआई जब भी मॉनेटरी पॉलिसी लाता है दो महीने बाद, तब आरबीआई एक और स्टेटमेंट जारी करता है और वो स्टेटमेंट आपके एग्जाम पॉइंट से काफी रेलेवेंट हो जाती है। मॉनेटरी पॉलिसी में कुछ तब्दीली हुई है फिर वो रेलेवेंट होता है, लेकिन कुछ नए अपडेट्स के साथ आरबीआई यहां पर दो महीने बाद जो लेकर आता है उस स्टेटमेंट के ऊपर अभी मैं डिस्कशन करने वाला हूं, और एक सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड जो आई थी उसके ऊपर आज की क्लास में हम डिस्कशन करेंगे। तो एक इसमें देखते हैं कि कहां पर है वो स्टेटमेंट। आ, ये देखो, ये आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी आई थी। जब भी मॉनेटरी पॉलिसी आती है उसके साथ एक statement on development and regulatory policies ये हमेशा आरबीआई जारी करता है, हमेशा, ऑलवेज, हमेशा मॉनेटरी पॉलिसी के दिन ये भी पॉलिसी जारी होगी। अब इस स्टेटमेंट में यहां पर बहुत सारी अपडेट्स, बहुत सारी नई चीजें आरबीआई इंट्रोड्यूस करता है। इस बार जो चीजें इंट्रोड्यूस की गई हैं वो यहां पर आपके सामने लिखी हुई हैं, चार पांच छह सात, ये सात पॉइंट्स यहां पर इंट्रोड्यूस की गए हैं। क्या-क्या अपडेट है इन्हीं के ऊपर बात करने जा रहा हूं, चलिए शुरुआत करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला डेवलपमेंट यहां पर आरबीआई के द्वारा आया इस बार, वो ये कहा कि हम review of the regulatory framework for hedging of the foreign exchange risk, हम एक रेगुलेटरी फ्रेमवर्क बनाने जा रहे हैं जो कि यहां पर फॉरेन एक्सचेंज रिस्क को से रिलेटेड जो हेजिंग की जाती है उससे रिलेटेड होगा, ठीक है। यहां पर इन्होंने ये कहा है, कुछ फीडबैक यहां पर आया है मार्केट पार्टिसिपेंट से वगैरह वगैरह, उसके हिसाब से उन्होंने कुछ डायरेक्शंस में कुछ चेंजेस किए हैं, कुछ बदलाव किया है, और जो आरबीआई का मास्टर सर्कुलर रहेगा इससे related hedging of foreign exchange risk या फिर फॉरेन एक्सचेंज रिस्क से उसमें यहां पर कुछ चीजें इनकॉर्पोरेट की जाएंगी। अभी देखो इसके अनुसार से ये देखो लिखा हो master direction will be issued separately, तो अभी तक किसी भी तरह की पूरी गाइडलाइन नहीं आई है, लेकिन इस डेवलपमेंट से हमें क्या समझना है, इस डेवलपमेंट से आपको मैं जो समझाने वाला हूं वो समझाने वाला हूं कि आखिरकार ये हेजिंग वर्ड क्या होता है और एक फॉरेन एक्सचेंज रिस्क क्या होता है। बड़े ध्यान से सुनना, बड़ा अच्छा क्वेश्चन इसमें से बन सकता है, ठीक है।
सबसे पहले यहां पर आपका समझते हैं हेजिंग वर्ड क्या होता है। हेजिंग, हेजिंग एक ऐसा शब्द है जो कि यहां पर इस्तेमाल किया जाता है, एक फाइनेंशियल टर्म कह लीजिए, फाइनेंशियल चीज है ये आपकी। ये इस्तेमाल किया जाता है उस पर्पज से जब यहां पर आपको अपना रिस्क कम करना हो। रिस्क किस चीज से रिलेटेड रिस्क? फाइनेंशियल मार्केट में आप जब इन्वेस्टमेंट करते हो, पैसा लगाते हो, तो there is always the risk. क्या रिस्क? कि आपने मान लीजिए कोई शेयर खरीदा है, शेयर की वैल्यू आज दस रुपए है, वो शेयर कल को पंद्रह रुपए हो जाता है, बहुत अच्छी बात है, आपको बढ़िया यहां पर मुनाफा होगा। अगर वो शेयर कम हो जाता है, पांच रुपए हो जाता है, आपको नुकसान होगा। तो you can't anticipate कि क्या होने वाला है, कि भाई बढ़ेगा, कम होगा, क्या होगा क्या नहीं होगा, ये सब आपको इस तरह से एक आइडिया नहीं लग सकता उस चीज का। ठीक है कि टेक्निकल एनालिसिस, फंडामेंटल चीजें होती हैं, उनको देखकर एंटिसिपेशन लगा लिया जाता है, लेकिन हर एक बार वो भी चीज काम नहीं करती है। तो हम अपने इस तरह के रिस्क को कम करने के लिए कि कोई भी हमें फाइनेंशियली नुकसान ना हो, हम हेजिंग कर देते हैं। हेजिंग कैसे कर देते हैं? मान लीजिए आपने शेयर एक खरीदा दस रुपए का, सेम इक्विवेलेंट वही शेयर अगर आपके लिए अवेलेबल है forward market, future market, options market में। अब ये फॉरवर्ड फ्यूचर ऑप्शंस क्या है? डेरिवेटिव्स है। याद आ रहा है कुछ कुछ आपको चीजें कि डेरिवेटिव मार्केट क्या होती है? डेरिवेटिव मार्केट में आप फॉरवर्ड फ्यूचर ऑप्शंस यहां पर होते हैं, स्टॉक शेयर्स के, इंडाइसिस के, उनको आप खरीद सकते हो। तो ये जो फॉरवर्ड फ्यूचर ट्रांजैक्शन होती है, एक आप फॉरवर्ड फ्यूचर ट्रांजैक्शन कर रहे हो, एक उसी शेयर की आप प्रेजेंट ट्रांजैक्शन कर रहे हो, यानी कि प्रेजेंट डेट की ट्रांजैक्शन कर रहे हो। प्रेजेंट में उस शेयर को आपने खरीद लिया दस रुपए में, जिसको हम स्पॉट मार्केट कहते हैं। आपको एक वर्ड बता रहा हूं, आजा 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 मेरे माही, ओके। अगर आप आज की डेट में शेयर मार्केट में कोई चीज खरीदते हो तो वो जिस प्राइस पे खरीदते हो उसको क्या कहते हैं? स्पॉट प्राइस। ठीक है, स्पॉट प्राइस कहते हैं, यानी कि स्पॉट, एट द स्पॉट, आज की डेट में उसका प्राइस। अगर उसी शेयर को आप फ्यूचर मार्केट में खरीदते हो उसको फ्यूचर प्राइस कहते हैं। अब sir future price, future market, future market एक ऐसी मार्केट होती है, फॉरवर्ड मार्केट, जो कि यहां पर आपको आज ही की डेट में आप डीलिंग कर लेते हो कि फ्यूचर में मैं तीन महीने बाद इस शेयर को आपसे परचेज कर लूंगा, लेकिन आज ही की डेट में हम एग्रीमेंट कर लेते हैं। एक आप आज की डेट में खरीद रहे हो, आपने शेयर खरीद लिया और उसको पैसे दे दिए, ठीक है, done, that is spot market. लेकिन फ्यूचर में क्या होगा, आप आज की डेट में डील कर लेते हो, भाई साहब मैं आपसे ना तीन महीने बाद शेयर खरीदूंगा तभी हम पैसे एक्सचेंज करेंगे, लेकिन उस शेयर का प्राइस आज हम डिसाइड करने कर सक कर लेते हैं कि तीन महीने बाद मैं क्या प्राइस पे खरीदूंगा। ठीक है, तो एक तरफ आपने स्पॉट मार्केट में शेयर को खरीद लिया, एक तरफ आपने फ्यूचर मार्केट में उसी शेयर को सेल कर दिया, उल्टा कर दिया। इधर आप परचेज कर रहे हो, उधर सेल कर रहे हो, यानी कि अगर कोई जगह पर आपको अगर शेयर का प्राइस डाउन होता है दूसरी तरफ अगर आपको डाउन होगा तो इधर आपको नुकसान होगा, उधर आपका प्राइस डाउन होगा फ्यूचर में तो आपको फायदा हो जाएगा। तो इसी को हम कहते हैं हेजिंग, कि पैरेलल दो मार्केट में एक ही तरह के शेयर की ट्रांजैक्शन करना, that is called as hedging. अब आप कहोगे सर फिर तो फायदा नुकसान क्या, फिर तो बराबर ही होगी, फिर तो बराबर ही हो गया, उधर फायदा उधर नुकसान क्या हो गया। नहीं, जो फ्यूचर मार्केट होती है उसमें और भी कई तरीके के फंडे होते हैं जिसके बेस पर आपको कहीं ना कहीं स्पॉट मार्केट के हिसाब से फायदा हो जाता है, ठीक है। तो एग्जैक्टली यहां पर ये लोग, ऐसा नहीं है, बड़ा आसान नहीं है कि आप जैसे मेरे जैसे इंडिविजुअल स्पॉट मार्केट और फ्यूचर मार्केट को एक साथ डील कर लें, एक साथ चल लें, कर लें। ये बहुत ही जो एक टेक्निकलिटीज में जो लोग जाते हैं ना, बहुत अच्छे से जो शेयर मार्केट की जानकारी रखते हैं, वो इस तरह की डीलिंग डेली बेसिस पर करते हैं कि भाई साहब अभी प्रेजेंट में भी खरीद लिया, फ्यूचर में खरीद लिया। अगर एक बंदे को मान लीजिए किसी बात का दस रुपए का यहां पर नुकसान हो रहा है, ठीक है, टेन रुपीज का नुकसान होने का चांस है, और दूसरे तो टेन रुपीज का फायदा होने का चांस है, ठीक है, नुकसान भी हो सकता है दस रुपए का, फायदा भी हो सकता है। लेकिन मैं आपको एक ऐसी स्कीम बताऊं कि भाई तुम्हारा नुकसान तो नहीं होगा, लेकिन तुम्हारा फायदा जो है वो तीन रुपए का होगा। क्या आप केस वन को चुनना चाहेंगे या केस टू को चुनना चाहेंगे? आपका ओपिनियन क्या कहता है? दो केसेस आपके सामने। आपको एक कोई भी चीज आपने परचेज की उसमें आपको दस रुपए का नुकसान भी हो सकता है, दस रुपए का फायदा भी हो सकता है, लेकिन केस टू में यह श्योरिटी है कि आपको तीन रुपए का फायदा ही होगा, नुकसान नहीं होगा। केस वन या केस टू? स्टक हो रहा है? स्टक तो नहीं हो रहा? हाँ जी, रिकॉर्डिंग यहीं मिल जाती है इसकी। अच्छा देखो, बिल्कुल रिस्क नहीं लेने का, ठीक है, एक रिस्क है तो इश्क है, ओके ठीक है, ठीक है। देखो केस वन चुना जा सकता है, कोई बड़ी बात नहीं, अगर आपकी एज कम है, आपकी इनकम बहुत ज़्यादा है तो केस वन भी चुना जा सकता है, ऐसा नहीं है केस वन is not कि बिल्कुल नहीं चुनेंगे, ठीक है। केस वन जो लोग रिस्क टेकिंग एबिलिटी रखते हैं और जिनकी इनकम अच्छी खासी है और एज एज ज़्यादा नहीं है, एज वेज फैमिली बर्डन नहीं है, फैमिली डिपेंडेंसी नहीं है, कुछ भी ऐसी, तो केस वन को भी चुना जा सकता है। लेकिन जो मैं आपको हैजिंग बता रहा हूं ना, हैजिंग ये केस टू में होती है, this is called a hedging, कि मैं इस तरह से ट्रांजैक्शन कर रहा हूं एग्जीक्यूट कि मुझे फायदे का सौदा मिलेगा, लेकिन फायदा in comparison to the other case के कम होगा।
This is hedging. I hope so hedging शब्द क्लियर होगा आपको। अगला शब्द हम करते हैं फॉरेन एक्सचेंज रिस्क। अब मैंने हेजिंग को अभी आपको स्पॉट मार्केट फ्यूचर मार्केट से रिलेट करके बताया, उसी तरह से फॉरेन एक्सचेंज एक मार्केट होती है जैसे शेयर मार्केट होती है। फॉरेन एक्सचेंज मार्केट में क्या होता है कि आप डील करते हो करेंसी में, आप एक इंपोर्टर हो, आपने इंपोर्ट किया, आपको पेमेंट करनी है डॉलर में। अब ऑब्वियस है आपके पास, आप डॉलर खरीदोगे तभी तो डॉलर में पेमेंट करोगे, डॉलर कहीं से तो अरेंज करोगे तभी तो आप डॉलर पे पेमेंट करोगे। तो वही चीज है कि आपके पास डॉलर होना चाहिए। अब आज की डेट में मैंने डॉलर खरीद लिया, एक डॉलर के बदले में मैंने एट्टी रुपीज दिए, ठीक है। कल को जब मैं पेमेंट करने जाऊं तब मुझे पता लगा मार्केट में एक डॉलर की कीमत सेवेंटी फाइव रुपीज है। मेरे को नुकसान लगा कि नहीं लगा कि भाई यार काश मैं आज के दिन डॉलर परचेज कर लेता, मैंने पांच दिन पहले क्यों डॉलर परचेज किए, मुझे तो नुकसान हो गया। सही बात है ना, आपने अस्सी रुपए दिए, कहां पर आप पांच दिन बाद खरीदते पचहत्तर रुपए देते। ये एक माइंड में रिस्क है कि फॉरेन एक्सचेंज के जो प्राइसिंग है, जो करेंसी फ्लक्चुएशन है, there could be a currency fluctuation, ये भी ऑब्वियस है, ज़्यादा भी हो सकती है कम भी हो सकती है। इंपोर्टर एक्सपोर्टर के दोनों के केस में ये चीज़ यहाँ पर काम करती है, ठीक है। So this is a foreign exchange risk जो कि यहाँ पर रहता है इंपोर्टर एक्सपोर्टर दोनों को कि करेंसी फ्लक्चुएशन की वजह से। फॉरेन एक्सचेंज रिस्क बेसिकली ना दो तरीके का होता है, हाँ बता देता हूँ वैसे मैं जिसको, चलो बता देते हैं। एक होता है ट्रांजैक्शन रिस्क, एक होता है ट्रांजैक्शन रिस्क और एक होता है ट्रांसलेशन रिस्क। ये थोड़ा सा मैं आउट ऑफ कंटेक्स्ट जा रहा हूँ, ठीक है, लेकिन चलो शायद कुछ अच्छा समझ में आ जाए आपको चीज। फॉरेन एक्सचेंज रिस्क दो तरह के होते हैं, translation risk, transaction risk. Transaction risk जो मैंने अभी आपको बताया that is foreign currency का एक्सचेंज का रिस्क, कि आपने यहां पर आपने कंट्री करेंसी को एक्सचेंज किया, इंपोर्टर एक्सपोर्टर का केस, ठीक है, that is a transaction risk. दोनों ने ट्रांजैक्शन किया आपस में। ट्रांसलेशन रिस्क क्या होता है? ट्रांसलेशन रिस्क होता है कि मान लीजिए मेरी एक कंपनी यूएसए में है, उसका एक सब ऑफिस जो है वो इंडिया में है, सब्सिडरी उसकी इंडिया में है, यानी कि इंडिया की कंपनी उस यूएसए कंपनी को कमा कर दे रही है, अर्निंग कर कर दे रही है, प्रॉफिट करा रही है, ठीक है, लेकिन इंडिया की कंपनी इंडियन रुपीज में करा रही है। अब उसको पेमेंट कब भेजनी है, जो प्रॉफिट आया है ऑब्वियस यूएसए कंपनी अपने पास लेकर जाएगी तो यूएसए कंपनी में भेजेगा पेमेंट डॉलर में, है ना। या फिर ये अपोजिट केस ले लो, इंडिया की कंपनी है उसका ऑफिस बाहर में है तो बाहर से पैसा इंडिया में आएगा, तो वहां पर भी एक प्रकार का करेंसी एक्सचेंज रिस्क हो गया ना कि भाई साहब डॉलर में पैसा आएगा, अगर पहले आ जाता बाद में आ रहा है, कम हो रहा है, ज्यादा हो रहा है, पॉइंट ऑफ व्यू समझ रहे हो। So transaction risk is in case of importer and exporter and translation risk foreign exchange से जुड़ा हुआ is in the case of the head office और द सब्सिडरी ऑफिस जो एक देश से दूसरे देश में होता है। क्लियर है, समझ गए? दो टाइप के फॉरेन एक्सचेंज रिस्क होते हैं, ट्रांसलेशन एंड ट्रांजैक्शन। कुछ नया है ना, कुछ नया।
चलो, आई होप सो हेजिंग का मतलब समझ में आ गया होगा, फॉरेन एक्सचेंज रिस्क का मतलब समझ में आ गया होगा। न्यूज जो आई है उसमें कुछ अपडेट आरबीआई ने नहीं दिया। आरबीआई ने ये नहीं, ये कहा है कि हम इससे रिलेटेड कुछ गाइडलाइंस जो है वो सेपरेटली जारी करेंगे। जो मास्टर डायरेक्शन यानी मास्टर सर्कुलर आएगा फॉरेन एक्सचेंज से जुड़ा हुआ, उसमें हम सारी की सारी चीजें इनकॉर्पोरेट कर देंगे। ठीक है, वो चीज यहां पर आरबीआई ने कही है, तो उससे रिलेटेड हमें उतना ज्यादा डीप में जाने की आवश्यकता नहीं है, हमारे एग्जाम पॉइंट से रिलेवेंट नहीं है वो। क्लियर है? अच्छा लगा, मजा आया, कुछ नया सीखा, फॉरेन एक्सचेंज और हेजिंग वर्ड, बहुत बढ़िया। अगला जो फ्रेमवर्क यहां पर, अगला जो आरबीआई की तरफ से गाइडलाइन आई, वो guideline I related to connecting lending. Connecting lending, connecting lending or the lending to person who are in position to control or influence the decision of a lender can be of concern arm's length relationship with such borrowers. ठीक है, ओके, कनेक्टिंग लेंडिंग वर्ड समझते हैं, नया वर्ड है आपके लिए। आ, मैं अगर आपको एक पूछता हूं, एक चीज पूछता हूं, आप बहुत बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट हो, बहुत बड़े, मतलब खतरनाक वाले इंडस्ट्रियलिस्ट हो, आपके घर में फरारी फरूरी सब, रेंज रोवर फलाना ढींगरा सब गाड़ी, बीएमडब्ल्यू, रॉल्स रॉयस सब है, इतने गजब वाले इंडस्ट्रियलिस्ट हो आप। इमेजिन करो, है ना, इमेजिन करने में क्या जाता है, कर लो, है ना, मैं भी कर ही रहा हूँ। और आपको यहाँ पर बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज ये वो, आपको अब ऑब्वियस इतनी बड़ी इंडस्ट्रीज है, कहीं ना कहीं से पैसे की ज़रूरत होती है, फंड्स की रिक्वायरमेंट है, बैंक में जाते हैं, लोन वोन लेते हैं, है ना, लोन वोन लिया जाता है, बैंक में ब्याज देते हैं, सब कुछ, सब जगह ये चीज़ चल रही है, बैंक भी इसी बेस पर चल रहा है, लोन वोन दिया जाता है। अब आपको एक ऑप्शन दिया जाए, एक ऑप्शन दे देते हैं आपको, है ना, कि बेटा तुम्हें हम ऑप्शन दे रहे हैं, सरकार कहती है कि तुम एक बैंक खोल लो, तुम एक बैंक खोल लो, जैसे तुम्हारी इंडस्ट्री है ना, कोई ऑयल की, ये वो फलाना, A B C D Y X Y Z, मसालों की, बहुत सारी इंडस्ट्रीज तुम्हारी। एक और इंडस्ट्री में आ जाओ, बैंक का तुम्हें लाइसेंस दे देते हैं, लो बैंक खोल लो बेटा जाओ। क्या ओपिनियन है तुम्हारा, खोलोगे बैंक? और बैंक खोलते सबसे पहला काम क्या करोगे? जैसे ही तुम्हें पता लगा कि तुम्हें बैंक का लाइसेंस मिल गया, तुम्हारा बैंक खुद का है, अब सबसे पहला काम क्या करोगे बताओ? जॉब दूंगा, लोन लेंगे, मेरा पैसा दो अब सर, मेरा पैसा दो, <laughs> अच्छा जॉब देंगे, इन्वेस्टमेंट, जॉब, लेंडिंग, खुद के रूल्स, खुद के पैसे खुद लोन पे लेंगे, लंदन भाग जाऊंगा, <laughs> मार्केटिंग, एडवर्टीजमेंट, पैसा लेके फरार, हो हो हो।
अच्छा से सीईओ अपॉइंट करूंगा जिसको काम आता हो। कोई ये नहीं बोल रहा सर सेक्रेटरी अपॉइंट कर लेंगे हम, हैं? ये नहीं किसी की ख्वाहिश है, हैं? सेक्रेटरी अपॉइंट कर लेंगे, कमाल कर रहे हैं। ये तो ख्वाहिश रखनी थी किसी, कोई तो समझदार व्यक्ति होता मेरी क्लास में ऐसी ख्वाहिश रखने वाला, है ना। वैसे आप में से कुछ समझदार व्यक्ति हैं, दो तीन समझदार व्यक्ति थे जिन्होंने बिल्कुल सही उत्तर दिया कि भाई साहब मैं इतना बड़ा इंडस्ट्रियलिस्ट हूँ, मैं दूसरे बैंक में जाकर लोन ले रहा हूँ, मेरे पास बैंक आ गया तो मैं खुद ही अपने आप को लोन दे दूंगा ना यार। क्या बात करो, कौन सा ब्याज, कौन सा ब्याज देना भाई। हाँ बैंक में ऑफिसर भाई तू नौकरी में किसने रखा है? साहब आपने रखा है। ला बेटा भाई लोन दे मेरे को, ला डॉक्यूमेंट मेरे खाते में डाल, पैसा डाल, सब ब्याज, ब्याज का का किसने लो जो नौकरी दी है तेरे को? सब आपने दी है, फिर ब्याज का का मांग रहा है। होगा कि नहीं होगा ऐसा? होगा ना, सच है ना, झूठ थोड़ी ना, वाकई में होगा ऐसा। This is known as the connected lending. इसी को कनेक्टेड लेंडिंग कहते हैं कि आप लोन दे रहे हो उसी को जो आपके इंडस्ट्री से, आपके बैंक से कनेक्टेड है। आप ही मालिक हो, आपको ही लोन चाहिए। ये कुछ वैसा ही है, कल को अडानी जी, अंबानी जी, या फिर मैं मतलब एज सच जितने भी बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, अगर इनको ऑफर दे दिया जाएगा बैंक खोलिए। अब आपको कि सर जियो पेमेंट बैंक तो है ना, लेकिन Jio payment bank that is a payment bank, loan नहीं देता है वो, है ना, वो डिपॉजिट लेता है सिर्फ। इसलिए ये बड़े-बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट को इसीलिए यहाँ पर बैंक का लाइसेंस नहीं दिया जाता, क्योंकि वो हो सकता है, एक्सपेक्टेड है as per the framework for connected lending कि वो उस पैसे का इस्तेमाल खुद के लिए करेंगे। समझ गए बाबू, समझे कि नहीं समझे? क्योंकि वो इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। देखो लिखा है ना, कनेक्टेड लेंडिंग और lending to person who are in position to control और influence the decision of a lender. वो इस पोजीशन में है कि आपको इन्फ्लुएंस कर सकता है, बेटा तुम्हें लोन तो देना पड़ेगा, तुम्हारा मालिक मैं ही हूं। Okay, got it. Can be a concern with such borrowers. Such lending can involve moral hazard issues leading to compromise in pricing. Guidelines on the issue are limited in scope and are not applicable uniformly to all regulated entities. It has accordingly been it has accordingly been decided to come out with a unified regulatory framework on connected lending for all the regulated entities of Reserve Bank of India. Draft circular in this regard will be issued for public comments. अभी आएगा पूरा पूरा इससे रिलेटेड एक कनेक्टेड लेंडिंग से रिलेटेड एक ड्राफ्ट। समझ गए?
समझ गए क्या? समझे कि नहीं समझे? क्लियर है? कुछ नया सीखा? कनेक्टेड लेंडिंग होना चाहिए नहीं होना चाहिए? देखो अब देखो होता है कि नहीं होता, उस रिलेटेड गाइडलाइंस आएंगी, हो सकता है एप्लीकेबल कर देंगे भाई साहब ठीक है बैंक का लाइसेंस मिल जाएगा, लेंडिंग कर सकते हो, आपसे रिलेटेड मान लीजिए कोई बैंक है उससे रिलेटेड कोई मालिक वालिक है इंडस्ट्रियल दे सकते हो, लेकिन उससे रिलेटेड गाइडलाइंस आएंगी, क्या केसेस में किस एक्सेप्शंस के तहत लोन दिया जा सकता है। ओके, हाँ काफी लोगों ने सही बोला था, दो चार लोगों ने सही बोला था, बिल्कुल सही। बाकी तो कोई लंदन भाग रहा था, कोई कहाँ भाग रहा था, कोई कहाँ भाग रहा था। अरे बेटा लंदन खुद का बैंक है, आपसे डिपॉजिट लेके खुद लोन ले, काहे लंदन भागना, इंडिया में एंजॉय करे लीगल। लंदन तो तब भागे ना जब इलीगल काम करेगा बंदा, सामने वाला इलीगल काम थोड़ी ना कर रहा है, अगला तो लीगल काम कर रहा है, अगला अगले को भागने की जरूरत क्या, अगला घर बैठे बैठे लंदन बना देगा ना उसको, अगला इंडिया को लंदन बना देगा, है भागता तो वो इंसान है ना जो इलीगल कर रहा हो। चलो अगला क्या है, regulatory framework for web aggregation of loan product. ठीक है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एक्सेप्ट किया vide its price press release dated, ये प्रेस रिलीज आई थी। Recommendation of the working group on digital lending, chairperson थे Shri Jayant Kumar Das, to come up with the regulatory framework for web aggregator of the loan product. ठीक है, ये यहां पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने क्या की थी, एक प्रेस रिलीज आई थी, मतलब तब प्रेस रिलीज आई थी अगस्त 2022 की, पिछले साल की बात कर रहे हैं, छोड़ो वो 2022 की जो आई थी आई थी, इतनी पुरानी हमारे लिए रेलेवेंट नहीं है। एक वर्किंग ग्रुप बनाया था डिजिटल लेंडिंग के ऊपर, उसके चेयरपर्सन कौन थे, श्री जयंत कुमार दास, याद कर लेना आ सकता है एग्जाम में, जयंत कुमार दास। सो जयंत कुमार दास जो थे ये इसके चेयर, चेयर किया था इन्होंने इस कमेटी को, जिन्होंने डिजिटल लेंडिंग से रिलेटेड कुछ गाइडलाइंस दी थी कि डिजिटल लेंडिंग जो है, डिजिटल लोन्स जो है वो किस तरह से दिए जाने चाहिए। ठीक है, अब उसी गाइडलाइंस का हवाला देते हुए उन्होंने कहा कि एक यहां पर रेगुलेटरी फ्रेमवर्क बनाना चाहिए web aggregation of the loan product. Web aggregation इन्होंने जो कहा है वो क्या है, यहां पर जो शब्द समझने वाला है वो है web aggregation of loan product. ये क्या है, ये कंसेप्ट एक नया आया है, web aggregation of the loan product. ठीक है, इसको समझते हैं। वेब एग्रीगेशन क्या होता है? आपने एक वेबसाइट सुनी होगी पॉलिसी बाजार, ठीक है, पॉलिसी बाजार पे जाते हो, अलग अलग तरह के life non life insurance products आपको मिल जाते हैं, आप कंपैरिजन करते हो उन सब का, करते हो कि नहीं करते? होता है आपको लगता है ये बेस्ट है, ये बेस्ट है, ये बेस्ट है, वो बता देते हैं ये इसमें से ये खामी है, ये इसमें से कमी है, कंपैरिजन सारा हो जाता है। हो जाता है कि नहीं हो जाता? ठीक है, सही बात करी मैंने। अब ऐसा ही एक प्लेटफॉर्म आपके लिए बना दिया जाए लोन से रिलेटेड। जितने भी डिजिटल लेंडिंग के यहां पर प्लेटफॉर्म्स हैं जो ऑनलाइन लोन प्रोवाइड कराते हैं, बहुत सारे ऐसे नियो बैंक्स हैं ना जिनको हम नियो बैंक्स कहते हैं, तो ऐसे बहुत सारे नियो बैंक्स हैं, ऐसे बहुत सारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म हैं, ऐप्स हैं जो कि इस तरह के डिजिटल लोन आपको घर बैठे बैठे मोबाइल के थ्रू उपलब्ध करा देते हैं। अगर मैं इन सारे के सारे डिजिटल लोन प्लेटफॉर्म्स का एक डाटाबेस क्रिएट कर दूं और उसमें यहां पर उन सभी डिजिटल लोन के मैं कंपैरिजन कर दूं, कि मैं जानना चाहता हूं लोन का रेट ऑफ इंटरेस्ट इन दस कंपनीज में क्या है, लाओ भी कंपैरिजन लगाओ, सब में आ गया, एलिजिबिलिटी क्या है, सब में बराबर आ गई। जो मुझे उसमें से बेस्ट लगेगा मैं उसको चुन के उसके पास लोन ले लूंगा। समझ गए, ऐसा ही होता है, ठीक है। वैसी ही चीज अब देखो, मान लीजिए पॉलिसी बाजार या कोई भी ऐसी एजेंसी है, ऑब्वियस है वो एजेंसी कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं उन एजेंसीज में एक और रहता है कि वो प्रॉफिट मेकिंग की तरफ भी है। ऑब्वियस है अगर आप जैसे पॉलिसी बाजार या किसी भी ऐसे वेबसाइट पे जाते हो, वहां पर आपको स्पेसिफिकली कहीं ना कहीं स्पॉन्सर्ड एड्स भी दिखती हैं कि भाई साहब इस पर्टिकुलर कंपनी ने स्पॉन्सर्ड की तो उसका बैनर ऊपर ऊपर लग गया, उसकी एडवर्टीजमेंट ऊपर ऊपर आ रही है, उसका लोन, उसका प्रोडक्ट जो है हर एक जगह पे दिखाई दे रहा है वेबसाइट पे। ऐसा तो होता है, ऑब्वियस है। और ये अकेले इस वेबसाइट पे ना, बहुत सारी जगहों पर अलग अलग तरह पे हम वेबसाइट विजिट करते हैं, वहां पर ये चीज दिखाई देती है। लेकिन यहां पर एक बिल्कुल बायस्ड नहीं, बिल्कुल बायसिज्म से फ्री, एकदम अनबायस्ड प्लेटफॉर्म बनाने के लिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कह रहा है। और उस प्लेटफॉर्म का इन्होंने नाम दिया है, नाम मतलब दिया है, क्या कहा है उसको, web aggregation of loan products, कि हम एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनाने की तैयारी में हैं जो कि जितने भी लोन प्रोडक्ट्स हैं उनका वेब एग्रीगेशन करेगा, यानी कि सारे के सारे लोन प्रोडक्ट की कंपैरिजन एक ही जगह पर, एक ही जगह पर आपके लिए अवेलेबल रहेगी। गॉट माय पॉइंट? समझ गए क्या कहना चाहते हैं आरबीआई? बस इसी से रिलेटेड यहां पर एक गाइडलाइन आई है, वही लिखा है detail guidelines will be issued separately. Okay, ठीक है, क्लियर है वेब एग्रीगेशन और लोन प्रोडक्ट क्या होता है? आई होप सो क्लियर होगा। दिव्यांशी सुधर जाओ ना, तो बड़े तेज हो रहे हो तुम लोग, हुँ? कई बार छूट दे देता हूं, कंट्रोल। <laughs> बस चलो आगे चलते हैं। हाँ, enhancing UPI transaction limit for specified category, ये चीज मैंने उस दिन करंट अफेयर्स की क्लास में भी आपको करवाई थी, ठीक है। हाँ, यूपीआई ट्रांजैक्शन लिमिट कुछ कैटेगरीज के लिए बढ़ा दी गई, स्पेसिफिकली जो हॉस्पिटल्स हैं या फिर आप जो health care department, health care से जुड़े हुए हैं आपके आ, हैं, आपके सेगमेंट्स हैं, इंस्टीट्यूशंस हैं, या फिर एजुकेशन से जुड़े हुए जो इंस्टीट्यूशंस हैं, उनमें आप यूपीआई के थ्रू जो ट्रांजैक्शन कर सकते हो पाँच लाख तक की कर सकते हो। पहले ये लिमिट नॉर्मली आप यूपीआई के थ्रू ट्रांजैक्शन करते हो एक लाख की एक दिन में कर सकते हो, लेकिन अगर आपको पेमेंट करनी है किसी हॉस्पिटल को, किसी एजुकेशन इंस्टीट्यूशन को, तो वो लिमिट अब बढ़ा दी गई यूपीआई के माध्यम से पांच लाख कर दी गई है। इसके अलावा और भी लिमिट यहां पर एक लाख के एक्सेप्शन और भी है जिसमें एक लाख से ऊपर आप ट्रांजैक्शन कर सकते हो, लाइक दी आईपीओ है, इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग में आपने इन्वेस्टमेंट करनी है उसका, या फिर आप यहाँ पर जो आरबीआई की रिटेल डायरेक्ट स्कीम है उसमें, तो इनमें आप जो ट्रांजैक्शन कर सकते हो दो लाख की कर सकते हो यूपीआई के माध्यम से।
और अगर आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो, कैपिटल मार्केट में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो, इसमें तो इनमें इन्वेस्टमेंट आप यूपीआई के माध्यम से 5 लाख तक कर सकते हो। तो ये सब चीजें यहाँ पर आपकी ऑलरेडी मेंशन है। देखो रिटेल, सॉरी मैंने शायद उल्टा बोल दिया, transaction limit was is 2 lakh in December, इन सभी ट्रांजैक्शन लिमिट को यहां पर बढ़ाकर 5 लाख कर देगा। तो ओके, मैंने शायद 2 लाख बोल दिया था। तो इन सब ट्रांजैक्शन, ये जो ऊपर लिखी हुई है ना, सारे के सारे ट्रांजैक्शन लिमिट जो थी वो यहाँ पर already capital market, AMC, broking, mutual fund, collection, credit card payment, loan repayment, EMI, insurance, where the transaction limit is 2 lakh in December 2021 transaction limit for UPI payment की जो 5 लाख की गई थी, मैंने 2 लाख 5 लाख उल्टा बोल दिया, ठीक है। तो वो 2 लाख 5 लाख उसके लिए थी। और जो अभी नया, जो अभी इन्होंने इसके लिए गाइडलाइन जारी की है, उसमें इन ट्रांजैक्शन को आपका 1 लाख से 5 लाख कर देगा मेडिकल और एजुकेशन सर्विसेज के लिए। क्लियर है? ठीक है। अरे बाबा भाई साहब क्या बात है, कौन आया मजनू मेरी क्लास में? हाँ हाँ, आपका शर्माना ही तो आपकी अदा है, जिस पे हम हमेशा से फिदा है, और इसकी बेवफा पे पूरी दुनिया जुदा है। ओहो हो हो, कितना दर्द है इसकी आवाज़ में पगली। लो अब घर पे बैठा दर्द दर्द चिल्लाएगा ये गया। हैप्पी बर्थडे टू यू। चलो आगे चलते हैं। E mandate for recurring online transaction, enhancement of limit for specified categories. E mandates, e mandates में बदलाव किया गया है। इनमें यहां पर ई मैंडेट्स बेसिकली क्या होता है, ई मैंडेट्स होते हैं आपके जो ऑनलाइन आप यहां पर एक अप्रूवल दे देते हो, मंजूरी दे देते हो, अलाउ कर देते हो अपने बैंक को कि मेरे अकाउंट से पैसा कट कर अपने आप इस पर्टिकुलर फिक्स डेट को इतना फिक्स अमाउंट मेरे खाते से कटकर इस पर्टिकुलर जगह पर पहुंच जाए। आपने मान लीजिए कोई म्यूचुअल फंड है, फॉर एग्जांपल, आप म्यूचुअल फंड की क्या होता है, सिप होती है, सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान, जिसमें आप एवरी मंथ कुछ ना कुछ पैसा ऑटोमेटिकली आपके पैसे से, खाते से कटकर म्यूचुअल फंड कंपनी के पास चला जाता है। एक ही एग्जांपल हो सकता है। एक ही एग्जांपल भी हो सकता है, आपने इलेक्ट्रिसिटी बिल का मैंडेट दे रखा हो, जिसमें इलेक्ट्रिसिटी बिल आपके जहां पर जनरेट होता है तो ऑटोमेटिकली आपके खाते से पैसा उतना कटता है जितना इलेक्ट्रिसिटी बिल जनरेट होता है, इलेक्ट्रिसिटी बिल के अकाउंट बोर्ड के खाते में चला जाता है। मान लीजिए आपने अमेजोन, हॉटस्टार, नेटफ्लिक्स वगैरह वगैरह की सब्सक्रिप्शन ले रखी है, तो जो पैसा महीने में या छः महीने में या साल में कटता है तो वो ऑटोमेटिकली आपके खाते से कटकर उनके अकाउंट में चला जाता है। आपने कोई घर में जियो, एयरटेल, फाइबर वगैरह कनेक्शन ले रखा है तो उसका पैसा ऑटोमेटिकली कटकर उनके खाते में चला जाता है, है ना। अब ये चार एग्जाम्पल मैंने क्यों दिए, समझ जाओ क्यों दिए, क्योंकि चारों मेरे लिए चल रहे हैं, ठीक है, चारों मेरे ऊपर एप्लीकेबल है, इसलिए मैंने वही एग्जाम्पल दिए जो मेरे ऊपर लगे हुए हैं। तो यहां पर आपके ऑटोमेटिकली पैसा कटकर आपका
उन पर्टिकुलर खातों में चला जाता है, ठीक है। That is e mandate. अब मुझे हर एक मंथ देखने की जरूरत नहीं पड़ती, अच्छा बिल आया, अरे अरे करो करो पेमेंट करो, अरे यार अरे कपिल वो पेमेंट करना, बापूजी कह रहे हैं कपिल वो पेमेंट, वो हो गई, ऑटोमेटिक हो गई, ठीक है। एक चीज ये फैसिलिटी उपलब्ध है हमारे पास, ऐसी सब चीजें फैसिलिटी उपलब्ध है, वो आप करना चाहो नहीं करना चाहो आपकी मर्जी है, लेकिन ये फैसिलिटीज उपलब्ध करवाई जाती है। That is the e mandate, ठीक है। अब ये ई मैंडेट में चक्कर क्या है, ई मैंडेट में यहां पर चक्कर ये है, या फिर ई मैंडेट के अलावा पहले थोड़ा सा दूसरी तरफ चलते हैं। एक आपने वर्ड सुना होगा टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन, सुना है कि नहीं सुना? टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन सुना है, या एडिशनल फैक्टर ऑफ ऑथेंटिकेशन? हाँ पता होगा आपको, अब मैं बताऊंगा तो आपको पता होगा, डेफिनेटली पता होगा, और रोज आप इस चीज को, रोज या नहीं कभी ना कभी इस चीज को से गुजर चुके होंगे। एडिशनल फैक्टर ऑफ ऑथेंटिकेशन क्या होता है? बिल्कुल जीमेल पे होता है, बिल्कुल एकदम सही सायन। सो यहां पर देखो, आप जब भी कभी आपने जीमेल अकाउंट से एक बार तो आपने मोबाइल फोन पे लॉगिन कर लिया मान लीजिए, अगर उस जीमेल अकाउंट से आप किसी लैपटॉप में, किसी कंप्यूटर पे, किसी थर्ड पार्टी पे आप अगर लॉगिन करते हो, किसी जगह पे लॉगिन करते हो, तो क्या होता है, एक बार तो आप अपना पासवर्ड डालोगे, फिर क्या होगा, फिर वहां पर एक नोटिफिकेशन जनरेट होगा और वो नोटिफिकेशन जाएगा किस पे, आपने मोबाइल नंबर पे, और वो एक फ्लैश मैसेज आएगा वहां पर आपके मोबाइल पे कि उस पे नंबर, वहां तीन नंबर दे रखे होते हैं कि भाई साहब इन तीन में से कौन सा नंबर है जो आपके मोबाइल पे डिस्प्ले हुआ है। अब मोबाइल में देखोगे मेरे मोबाइल पे ये नंबर डिस्प्ले हुआ है, आप उन तीनों में से वो सिलेक्ट करोगे तब जाके आपको आगे जाने देगा। या फिर कोई ओटीपी नंबर या फिर कोई कोड है वो कुछ आपके मोबाइल पे आएगा, वो वहां पर डालोगे फिर। तो एक तो आपने पासवर्ड डाला, एक आपने वो कोड डाला या फिर वो नंबर डाला जो आपके मोबाइल पे आया। That is a double fact, double हुआ ना, double verification. This is the additional factor. एक बार तो पासवर्ड से आपने ऑथेंटिकेशन हो गया, एक एडिशनल फैक्टर ऑथेंटिकेशन आपका इस तरह से होता है। इसी को हम एडिशनल फैक्टर ऑथेंटिकेशन कहते हैं। ये additional factor authentication banking sector में भी होता है। कैसे होता है? क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड आप इस्तेमाल करते हो, ऑनलाइन शॉपिंग करते हो, आपके सीवीवी नंबर डालते हो, है ना। यूपीआई, जब यूपीआई ऐप खोलते हो अपना अंगूठा लगाकर यूपीआई का पिन नंबर भी डालते हो। आपने मान लीजिए मैंने कल एक ट्रेन की टिकट बुक कराई थी, ठीक है, ट्रेन की टिकट बुक कराई, तो ट्रेन की टिकट बुक कराने में क्या हुआ, पहले तो ट्रेन की टिकट बुक कराई, ठीक है, ओके, उसने मेरा क्रेडिट कार्ड वगैरह सब कुछ मांग लिया, क्रेडिट कार्ड नंबर वगैरह मांग लिया, सब कुछ हो गया, सीवीवी नंबर वगैरह डाला मैंने, फिर ओटीपी आया मेरे मोबाइल पे, सीवीवी भी आया, नंबर भी डाला और फिर ओटीपी भी आया, ओटीपी से मेरी टिकट बुक हुई। या फिर मैं गूगल पे पे जाऊंगा, गूगल पे पे क्या होगा, पहले मैं गूगल पे वगैरह डालूंगा, उधर गूगल पे जब ओपन करूंगा तो वहां पर भी आईडी मांगेगा, वहां पर आईडी मांगे ना, गूगल पे ओपन करने पर भी तो पिन नंबर मांगता है, और फिर जब ट्रांजैक्शन का अप्रूव करूंगा फिर से वहां पर एक पिन नंबर मांगेगा, एक गूगल पे को ओपन करने का पिन मांगेगा और एक दूसरी तरफ से फिर जो एक, एक और पिन नंबर जो ट्रांजैक्शन का अप्रूव करने का पिन मांगेगा, तो डबल हुआ वहां पर। That is additional factor authentication, इसको हम कहते हैं। तो अब ई मैंडेट और एडिशनल फैक्टर ऑथेंटिकेशन को यहां पर लिंक किया गया।
अभी तक क्या होता था, अगर आपने कोई ई मैंडेट लगा रखा है तो e mandate without additional factor authentication 15,000 तक ऑटोमेटिकली अप्रूव हो जाता था। यानी कि मान लीजिए आपने कोई बिजली का बिल है जो आपका पेमेंट करनी है 10,000 तक आता है, 14,999 आता है, तो आपके पास उसका अप्रूवल नहीं आता था, आपके पास उसका अप्रूवल नहीं आता था, ठीक है, आप उसको सेकंड बार अप्रूव नहीं करते थे। लेकिन वही बिल या फिर वही सिप या फिर वही पेमेंट जो सब्सक्रिप्शन के आपने करनी है और वो 15,000 से ज्यादा की है तो आपसे वो अप्रूवल मांगता है, उसका अप्रूवल आप दोबारा से देंगे, आप जो भी कोड होगा वो डालेंगे, फिर जाके वो ई मैंडेट अप्रूव होगा। यानी कि that is additional factor authentication 15,000 से ऊपर का चाहिए था। अब देखो एक तरफ मैंने ई मैंडेट दे रखा है जिसमें मैं ऑटोमेटिकली पैसा जा रहा है मेरा हर एक मंथ, ई मैंडेट दे रहा है ऑटोमेटिकली जा रहा है, तो भाई साहब मेरी झंझट नहीं है ना ई मैंडेट में, ऑटोमेटिक जा रहा है, बढ़िया बात है। लेकिन उसमें आरबीआई ने ये कह रखा है कि भाई साहब 15,000 तक ही ऑटोमेटिक जाएगा, 15,000 से ऊपर तो आपको फिर से हमारा ऑथेंटिकेशन देना पड़ेगा। तो इसी झंझट से यहां पर पीछे छुड़वाया है आरबीआई ने। आरबीआई कहता है भाई साहब अब हम 15,000 को छोड़ देते हैं पीछे, छोड़ा हम वो गलियां, अब इस 15,000 की लिमिट हम बढ़ा देते हैं 1 लाख, जाओ ऐश करो, ठीक है। तो यही 15,000 की जो लिमिट है जो आरबीआई ने यहां पर करी है, ये यहां पर बढ़ा दी गई है। 15,000 पहले थी, स्टैंड एट 15,000, और इसको यहां पर बढ़ाकर अब propose to exempt the requirement of AFA for transaction up to 1 lakh rupees, ये 1 लाख रुपए कर दी गई है। ये फिगर क्लियर है, समझ में आ गया? सर इसकी पीडीएफ हिंदी में मिलेगी? बंधु इंग्लिश में भी नहीं मिलेगी, हिंदी छोड़ो, हिंदी चाहिए? हिंदी बेटा एक काम करना है ना, अभी मैं वैसे रिस्क लूंगा नहीं, इधर ना एक ना ऑप्शन होता है यहाँ पर लैंग्वेज, ये देखो हिंदी है ना, तो हिंदी यहाँ पे क्लिक करोगे ना तो ये हिंदी में हो जाएगी वेबसाइट। हाँ हाँ ठीक है, नहीं नहीं, हम प्रेस प्रकाशनियां पढ़ रहे थे ना हम, हाँ प्रेस प्रकाशनियां हम क्या पढ़ रहे थे, ओ हो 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 हो, क्या पढ़ क्या रहे थे हम भाई साहब, अरे बता दे मेरे भाई क्या पढ़ रहे थे, खतरनाक। ये पढ़ रहे थे क्या? नहीं ये भी नहीं पढ़ रहे थे। अरे भाई छोड़ यार, ट्रांसलेटर को बुलाना पड़ेगा मेरे को, कहाँ गई? मुझे लगता है उसकी भी हिंदी नहीं आई यार, वो होना तो यहीं चाहिए था यार, लेकिन था ही नहीं। मुझे लगता है उसकी हिंदी आरबी ने भी नहीं दी उसकी हिंदी तो है।
अरे मौद्रिक नीति नहीं था, मौद्रिक नीति तो मॉनेटरी पॉलिसी था, ये चाहिए था statement of development regulatory policy, इसकी हिंदी नहीं थी, इसको हिंदी में उन्होंने निकाला ही नहीं भाई, वो कहते है ही नहीं, डिमांड ही नहीं हिंदी में, तो उन्होंने इसकी हिंदी भी नहीं निकाली। देख लो आरबीआई की वेबसाइट हिंदी में हमने कर दी, लेकिन इसकी हिंदी ना मिली हमें। चलो हो गया ई मैंडेट, समझ गए। चलो अगला चलते हैं, establishment of cloud facility for financial sector in India. Cloud facility, Google cloud वगैरह वगैरह, अमेजोन क्लाउड, बहुत सारे क्लाउड्स होते हैं ना, बादल बरसा पानी आया है ना, तो वो वाला क्लाउड नहीं है। ये बेसिकली एक सर्वर होता है जहां पर काफ़ी सारी चीज़ें स्टोर करके रखता है। आपको पता होगा यार क्लाउड सर्विस किससे यहाँ पर बचा हुआ है। कॉमर्स वाले स्टूडेंट जिनको मेरी तरह होंगे उनको नहीं पता होगा, है ना। मेरा मोए मोए क्यों हुआ भाई साहब, जब थी नहीं वहां पर हिंदी भाई साहब, वो हिंदी थी नहीं उसकी। मेरा मोए मोए आरबी का मोए मोए करो, मेरा काय का मोए मोए, है ना। तो यहां पर आपका हम बात कर रहे हैं, आ जाओ यार वापस आ जाओ क्लास में, लास्ट में मजाक करेंगे, लास्ट में करेंगे, ट्राई करेंगे, ठीक है। ये कुछ चीजें पढ़ लो फिर ट्राई करते हैं, फिर ढूंढते हैं हिंदी में। अब मैं यही है। सो क्लाउड फैसिलिटी यहाँ पर फाइनेंशियल सेक्टर देखो, फाइनेंशियल सेक्टर में बहुत सारा डाटा है, सब कुछ है, इतना सारा डाटा, इतनी सारे ट्रांजेक्शन, ना जाने क्या क्या हमारे जो फाइनेंशियल सेक्टर में अवेलेबल है, ठीक है। अब वो ये कह रहे हैं कि कौन सा इंस्टीट्यूशन अपने लेवल पे उस डाटा को स्टोर कर रहा है, कोई इंस्टीट्यूशन अपने लेवल पे कर रहा है, कोई इंस्टीट्यूशन अपने लेवल पे कर रहा है, तो क्यों ना एक अलग से फाइनेंशियल सेक्टर का एक क्लाउड बना दिया जाए जहां पर ये सारा का सारा डाटा स्टोर हो जाए, टोटल डाटा। तो उसी का प्रपोजल यहां पर आरबीआई ने रखा है कि establishment of cloud facility for the financial sector. और यहां पर ये जो क्लाउड फैसिलिटी सबसे पहले ऑपरेट किया जाएगा by the Indian financial technology and allied services. याद रख लेना, आ सकता है Indian financial technology and allied services जो कि सब्सिडरी है आपकी आरबीआई की, इसके द्वारा इस क्लाउड फैसिलिटी को पहले मैनेज किया जाएगा। उसके बाद फिर जब ये मैनेज करेगा और ये स्मूथ कर देगा फंक्शन को, फिर सभी बैंक्स फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को कहा जाएगा ठीक है आप अपने लेवल पे भी इस चीज को मैनेज कर सकते हो, ठीक है, ओके, गॉट इट। इफ्टास, ये याद रख लेना, इफ्टास, इफ्टास इसमें एक ऐसे इंस्टीट्यूशन है जो कि करेगा establishment of cloud facility for the financial sector in India को यहां पर सारा का सारा मैनेज। गॉट इट, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। Setting up of fintech repository, fintech financial technology, financial technology ऐसे जो इंस्टीट्यूशन जो कि ऑनलाइन आपका डिपॉजिट, ऑनलाइन लोन, ऑनलाइन लोन की सुविधा उपलब्ध कराते हैं फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी सेक्टर, उसकी बात कर रहे हैं। तो ये कह रहे हैं कि जितने भी फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी सेक्टर हैं, जितनी भी फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी कंपनीज हैं, फिनटेक कंपनीज हैं जितनी भी, उन सभी कंपनीज ने रोज ना रोज कुछ ना कुछ नई टेक्नोलॉजी लेकर आते हैं, कुछ ना कुछ नया प्रोडक्ट लेकर आते हैं, कुछ ना कुछ नया अपडेट लेकर आते हैं। उन सबका डाटाबेस यहां पर एक जगह पर उपलब्ध कराया जाए, ऐसा एक फिनटेक रिपोजिटरी बना दिया जाना चाहिए।
ठीक है, ये भी एक सिंपल सी इसमें ही खबर आई है, इसमें और कुछ पढ़ने वाला या जानने वाला ज्यादा नहीं है। तो ये पूरा का पूरा यहां पर, और हाँ इसमें एक चीज याद रख लेना, ये देखो यहां पर लिखा है will be operationalise by the, किसके द्वारा ऑपरेशनलाइज होगा ये फिनटेक रिपोजिटरी, ये याद रख लेना रिजर्व बैंक इनोवेशन हब के द्वारा होगा इन अप्रैल 2024 और अर्लियर। ये डेट मेंशन कर रखी है और reserve bank innovation hub mention कर रखा है, ये याद रख लेना। I hope so कि ये जो आरबीआई के द्वारा जो गाइडलाइंस आई हैं अभी हाल ही में, जो कि आरबीआई के मॉनेटरी पॉलिसी के साथ उसी दिन आई थी, ये सारी की सारी आपको पसंद आई होंगी, अच्छी लगी होंगी, समझने में मजा आया होगा आपको और बहुत कुछ आपने इसमें से नया सीखा होगा। एक बार बता दो कैसा लगा, अभी सेशन एंड नहीं हुआ, एक और टॉपिक करेंगे, ठीक है। एक बार ये बता दो, ये आठ पॉइंट्स, आठ थे, हाँ, सात पॉइंट्स थे, सात पॉइंट्स, मजा आया, कुछ नया सीखा, क्या क्या नया सीखा? मस्त सर एकदम, हम्म, हम शादीशुदा हैं। Translation risk, okay, hedging, date ही पूछ लेगा, हाँ बिल्कुल, सबके लिए कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ नया था, है ना, सबने कुछ ना कुछ नया सीखा। <laughs> छह सात चीजें नहीं सीखी, चलो बढ़िया। चलो इससे क्वेश्चन कैसे बन सकते हैं, इससे क्वेश्चन जो भी रहेंगे वो मैं आपके क्रॉसवर्ड में अपडेट कर देता हूँ। उम्मीद करता हूँ आप क्रॉसवर्ड में से इस आरबी क्विज को लगाओगे, आएंगे, हाँ लगा दूंगा, है ना, एक दो दिन दे दो आपको। पिछले मैंने सेशंस के भी उसके अंदर क्विज लगा चुका हूँ मैं, लगे हुए हैं उस क्विज उसमें, और इस सेशन के भी क्विज उसमें लग जाएंगे, ठीक है। तो हम क्विज पे ज़्यादा समय नहीं व्य-, व्य-, व्यतीत करते, क्योंकि क्विज तो आप अपने एंड पर भी पाँच सात मिनट में कर सकते हो। मेन फोकस रहता है कंसेप्ट को क्लियर करना, कंसेप्ट क्लियर है तो एग्जाम में आप क्वेश्चंस को भी अच्छे से अटेम्प्ट कर पाओगे। मैं आपको एक क्वेश्चन करवा दूं, फॉर एग्जांपल मैं आपको बता देता अच्छा हेजिंग ऑफ फॉरेन एक्सचेंज, आपको मैं कैसे समझाता हेजिंग क्या होता है। आप ये मत सोचो ना एग्जाम में अकेला इस न्यूज में से क्वेश्चन है, एग्जाम में अगर मान लो आ जाए what do you mean by hedging, नीचे चार ऑप्शन पांच ऑप्शन दे रखे, आप जब तक हेजिंग आपको पता ही नहीं है तब तक कैसे कर पाओगे। फॉरेन एक्सचेंज रिस्क नहीं पता तो कैसे ऑप्शन टिक करोगे, रट्टा नहीं मारना ना क्विज के थ्रू, तो आप रट्टा मारते हो एक वो उसी पॉइंट पर अटके रहते हो बस, है ना। तो क्विज आपके प्रैक्टिस के लिए होते हैं, थ्योरी आपकी समझ को और अच्छा बेहतर करने के लिए होती है, ठीक है। क्वेश्चन तो बन जाएंगे, बहुत इजीली बन जाएंगे, इतना मत सोचा करो क्वेश्चन क्या बनेंगे क्या नहीं बनेंगे। अगर आपका कंसेप्ट क्लियर है ना, अगर आपकी थ्योरी क्लियर है, क्वेश्चंस अपने आप क्लियर कर लोगे यार। अब आप एग्जाम में जाते थे, एग्जामिनेशन हॉल में, जब थ्यो-, जब आपके ग्रेजुएशन के एग्जाम में, तो ऑब्वियस है आप थ्योरी पढ़ के जाते थे, क्वेश्चन जो भी एग्जाम में आ जाता आप अपने अकॉर्डिंग मोल्ड करके आंसर लिख देते थे ना, बस वही चीज है।
ठीक है, चलो आगे चलते हैं। आ, इसमें प्रेस रिलीज में एक मॉनेटरी पॉलिसी से जुड़ा भी आया है। मॉनेटरी पॉलिसी को मैं आपकी आ, इसमें कुछ खास नहीं था, मॉनेटरी पॉलिसी में वही अनचेंज रहा है, कुछ चेंजेस नहीं हुआ, कुछ बदलाव नहीं हुआ है। तो CURRENT AFFAIRS की क्लास में टेबल वेबल दे दूंगा, नॉर्मल सा होगा, ठीक है। सीपीआई इतना एक्सपेक्टेड था, ये था वो था, वो एक दो दिन CURRENT AFFAIRS की क्लास में आजकल में जो होगी, कल या परसों जब भी होगी तो मैं आपको टेबल दे दूंगा, उसमें से मैं पढ़ा दूंगा, रूटीन की डेली क्लास में वो चीज़ करा दूंगा। अब आप में से बहुत सारे लोग ये भी सोचते हैं सर इसको डेली रूटीन की क्लास में करा दिया करो ना बेटा। अब देखो, मैं अगर तुम्हें डेली रूटीन की क्लास में सात पॉइंट कराता, ये सात पॉइंट डेली रूटीन की क्लास में कराता, तो इस क्लास को पैंतालीस मिनट हो चुके हैं, तो डेली CURRENT AFFAIRS की क्लास कब होती? तो यही मेन रीजन है, कुछ पॉइंट्स जो होते हैं जिन पे अलग से मुझे फोकस करके अलग से मुझे अच्छे समझाना होता है, इसलिए मैं RBI Corner लेकर आता हूं। जो डेली CURRENT AFFAIRS की क्लास है वो तो आप कर ही रहे हो, उसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स इसमें आ रहे हैं RBI Corner में। कुछ चीजें रिपीट भी हो जाते हैं, लाइक the UPI, उस दिन मैंने CURRENT AFFAIRS की क्लास में समझा दिया था, इसमें फिर से समझा दिया, ठीक है, लेकिन बाकी चीजें नहीं थी, इसलिए कनेक्टेड लेंडिंग वगैरह हमने कहाँ पढ़ा था, नहीं पढ़ा था हमने कभी भी। यही मोटिव है मेरा, ठीक है। अच्छा, एक और प्रेस रिलीज नोटिफिकेशन में आते हैं, प्रेस रिलीज फिर अगले सेशन में। और देखो प्रोसेसिंग ऑफ ई मैंडेट वाला हमने कर लिया अभी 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 यही चीज हमने करी थी। सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड स्कीम आई है, इस स्कीम को बेसिकली ये कुछ नई चीज नहीं है जो कि आई है यहां पर आरबीआई के द्वारा। ये सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड बहुत पुरानी स्कीम है, बहुत सालों से चली आ रही स्कीम है, ओके। और उसी में यहां पर एक और ट्रांच को यहां पर आपका कर दिया गया है कंटिन्यू कि एसजीबी जो है वो आप खरीद सकते हो। ये आपके ओपन हो चुके हैं, अठारह से बाईस दिसंबर ओपन होगा। फिर जो सीरीज फोर है वो बारह फरवरी से सोलह फरवरी के बीच में ओपन होगी। सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड से जुड़ी हुई इंस्ट्रक्शंस किसको दी गई हैं, यानी कौन-कौन एसजीबी को यहां पर सेल कर सकता है? Schedule commercial bank, post office, stock holding corporation of India, national stock exchange, Bombay stock exchange, clearing corporation of India limited, इन सबको इससे रिलेटेड यहां पर इंस्ट्रक्शन जारी की गई है, ठीक है, ओके। तो ये है आपका यहां पर सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड से संबंधित इन इनको इंस्ट्रक्शन जारी की गई है। अब ध्यान से सुनो, सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड्स क्या होते हैं। अगर आपने मेरी स्टैटिक बैंकिंग की क्लासेस पहले की हुई हैं तो डेफिनेटली आपको एसजीबी के बारे में पता होगा, नहीं पता तो थोड़ा सा सुन लो। फिर इस सर्कुलर पे, ये सर्कुलर क्या है, नोटिफिकेशन जो आया, छोटा सा नोटिफिकेशन है, इसके ऊपर मैं एक बार से फटाफट से गो थ्रू करवा दूंगा। सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड, आपको अगर एक मार्केट में जाकर गोल्ड खरीदना है, ऑब्वियस आप खरीदेंगे, पैसा देंगे, आपके पास फिजिकल गोल्ड आएगा उसके बदले में, लेकिन आप फिजिकल गोल्ड नहीं रखना चाहते, झंझट नहीं है भाई साहब, घर में चोरी होता है, चकारी हो जाती है, सेफ नहीं है वगैरह वगैरह। आप कहते हो कुछ मुझे ऑनलाइन सोना खरीदना है, तो ऑनलाइन सोना भी उपलब्ध है बहुत सारी जगह पर, आपके बहुत सारी वेबसाइट्स, बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं, पेटीएम वगैरह, उनमें भी आप ऑनलाइन गोल्ड खरीद सकते हो। लेकिन ये कुछ ऑनलाइन जो गोल्ड है ये कुछ हटकर है, कुछ अलग है। पहली चीज ये सॉवरेन है। सॉवरेन का मतलब ये गवर्नमेंट बैक्ड है, गवर्नमेंट की गारंटी है इसमें, यानी गवर्नमेंट आपको दे रही है।
Reserve Bank of India on the behalf of Government of India ये गोल्ड बॉन्ड जारी करता है। इन गोल्ड बॉन्ड्स में यहां पर आप परचेज करते हो, आप एज ए Individual इनको परचेज करते हो और उसके बदले में आपको यहां पर एक सर्टिफिकेट दिया जाता है, जो कि सर्टिफिकेट होता है equivalent to amount, equivalent to the value of the gold. अब equal to value of the gold कैसे हो सकता है? मुझे मान लीजिए पांच ग्राम सोना खरीदना, दस ग्राम सोना खरीदना है, तो आप इसमें दस ग्राम सोने का एक अमाउंट लगाइए कि इतना अमाउंट है दस ग्राम सोने का, ये लो पैसा, बैंक को आप जाएंगे पैसा दे दो, बैंक इसके बदले में आपको एक कागज का टुकड़ा, एक सर्टिफिकेट दे देगा जिसमें लिखा होगा दस ग्राम सोना आपका यहाँ पर हो चुका है, इतने इतने रुपए में आपको हमने दिया है, ये उसका प्राइस है। ठीक है, आपके पास फिजिकल गोल्ड ना होकर आपका सर्टिफिकेट आ जाएगा, और वो भी सर्टिफिकेट की आपको ज़रूरत नहीं है, वो आपका ऑनलाइन ही उसके रिपोजिटरी ऑनलाइन डाटाबेस क्रिएट होगा, तो आपका वो सर्टिफिकेट कहीं खो भी जाता है तो भी टेंशन नहीं, आपका पैसा बिल्कुल सुरक्षित है। इसके कुछ फीचर्स हैं, उनके ऊपर बात कर लेते हैं। लाइक दी जो इसमें मैक्सिमम अमाउंट है जो सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड्स की आप खरीद सकते हो, वो आप मिनिमम वन ग्राम से लेकर चार किलो तक खरीद सकता है एक Individual व्यक्ति। आप जैसा मेरा जैसा व्यक्ति चार किलो तक खरीद सकता है। ठीक है, एच यू फैमिलीज वो भी चार किलो, और जो ट्रस्ट है वो बीस केजी तक खरीद सकता है, ट्वेंटी केजीज आपका ट्रस्ट के लिए है। और बाकी अगर कोई कंपनी है, कोई पार्टनरशिप है, कोई और ऑर्गेनाइजेशन है, वो इसको नहीं खरीद सकती सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड्स को। केवल और केवल यहाँ पर individual, H U F, Hindu undivided family या फिर आपका ट्रस्ट जो है, यही तीन जो है ये आपके एलिजिबल हैं सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड को परचेज करने के लिए। मिनिमम एक ग्राम, Individual के लिए चार किलो, फोर केजीज। ठीक है, एक ग्राम, दो ग्राम, तीन ग्राम, पांच ग्राम। ये सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड्स होते हैं, ये ऑलवेज अवेलेबल नहीं होते, ये ट्रांचेज में अवेलेबल होते हैं, यानी कुछ समय के लिए ये यहाँ पर ओपन किए जाते हैं आरबीआई के द्वारा, और आरबीआई इनको बैंक्स की ब्रांचेज या फिर आ, कुछ post office, stock holding corporation, NSC, BSE, इनके थ्रू यहाँ पर ये कस्टमर्स को सेल करता है। अब ये ट्रांचेज कैसे होती हैं? ट्रांचेज यहां पर आपकी होती हैं ये वाली, जैसे ये ट्रांच हुई 18 दिसंबर से लेकर 22 दिसंबर की एक ट्रांच हुई, ये थर्ड सीरीज है। थर्ड सीरीज का मतलब 2023-24 फाइनेंशियल ईयर की ये तीसरी बार आ रहा है और 23-24 में चौथी बार आएगा इस डेट को। इस पीरियड के दौरान आप किसी बैंक में जाएंगे और बैंक में जाकर आप कहेंगे कि मुझे सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड खरीदना है, तो आपको सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड खरीदने के लिए कह देंगे, आप खरीद सकते हो। बैंक में जाएंगे, आपके खाते से आपको नहीं कहा पांच ग्राम खरीदना है, पांच ग्राम का इक्विवेलेंट पैसा आपके खाते से कट जाएगा और आपको उसके बदले में सर्टिफिकेट दे दिया जाएगा। अब जो पैसा कटेगा वो प्राइस क्या रहेगा, वो प्राइस डिसाइड किया जाता है आपका जब ये ट्रांच आती है ना, यानी कि 18 दिसंबर को, 18 दिसंबर से प्रीवियस तीन दिन, 18 दिसंबर प्रीवियस तीन दिन यानी कौन से, 15, 16, 17 दिसंबर, तीन दिन में यहां पर सोने का भाव जो है वो कितना रहा, उसका एवरेज। तीन दिन में जो सोने का भाव रहेगा उसका एवरेज यहां पर आपका 18 से 22 तारीख के बीच में आपको सोना उस प्राइस में मिल जाता है।
ठीक है, जो हमारे इंडिया की बुलियन एसोसिएशन है वो यहां पर तीन दिन का एवरेज प्राइस डिसाइड करके आरबीआई को दे देती है और आरबीआई उस बिहाफ पर 18 से लेकर 22 दिसंबर तक सेम प्राइस पर आपको 24/7 ये सोने जो जो है गोल्ड बॉन्ड है ये उपलब्ध करा देता है। आप घर पर बैठे इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से भी इस गोल्ड को अपने बैंक के इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से परचेज कर सकते हो। और इवन काफी बैंक्स तो घर पर बैठे बैठे इस पर फिफ्टी रुपीज का डिस्काउंट भी दे देते हैं पर ग्राम। ठीक है, अब ये तो हुआ बाइंग के क्राइटेरिया कि बाय कब कर सकते हैं और कौन कर सकता है, कैसे कर सकते हैं और प्राइस क्या रहेगा। अब बात आती है सर क्या हम इसको बेच सकते हैं? तो जी हाँ, इसको बेचा जा सकता है, लेकिन कुछ समय बाद। कैसे? इसका जो मैच्योरिटी पीरियड होती है वो होती है बेसिकली आठ साल, यानी कि ये पैसा जो है इसका आपको मिलेगा आठ साल के बाद। आठ साल के बाद जो पैसा है वो आपको ऑटोमेटिकली ही आपके अकाउंट में आ जाएगा। आठ साल बाद इसका पैसा ऑटोमेटिकली आपके अकाउंट में आ जाएगा। जिस अकाउंट से आपने इस गोल्ड को खरीदा था उस अकाउंट में आपका ऑटोमेटिकली पैसा कटकर आ जाएगा। अब कहोगे सर उस टाइम पैसा कैसे आएगा? उस टाइम पैसा ऐसे आएगा, मान लीजिए जब यहां पर सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड पहली बार आए थे तो मैंने उसमें इन्वेस्ट किया था, मैंने एक ग्राम इन्वेस्ट किया था उसके अंदर, एक ग्राम इतनी वैल्यू, इतना पैसा होता था, एक ग्राम कर लिया था, टेस्ट एंड ट्रायल किया था। तो उस टाइम पे मुझे याद नहीं, शायद तेईस सौ चौबीस सौ रुपये वैल्यू हुआ करती सोने की। अब देख लो आज की डेट में कितनी है। तो मेरे खाते में शायद वो उस दिन मैसेज आया था कि वो रिडीम होने वाले आठ साल हो चुके हैं उस चीज़ को। तो आठ साल बाद अब आज की डेट में देख लो वो तेईस सौ चौबीस रुपये छः छः हज़ार रुपये शायद बनेंगे, छः साढ़े छः हज़ार रुपये आ जाएगा, है ना, मेरे अकाउंट में। अब अब सोच रहा हूँ काश उस टाइम दस ग्राम चार किलो खरीद लिया होता, है ना, क्या बात है यार। फिर तो आज मैं शायद ये RBI Corner क्लास ही ना ले रहा होता, है ना, बैठा होता आराम से कहीं पर। खैर छोड़ो, वो हमारी आदत ही होती है सारे लोगों की, रिग्रेट करते रहते हैं हमारी चीज पर। खैर उससे बेहतर पोजीशन पे ही आज की डेट में, नो रिग्रेट्स। सो यहां पर आपका आठ साल बाद वो ऑटोमेटिकली मेरे खाते में उतना पैसा इक्विवेलेंट टू आ जाएगा, बशर्ते मेरा खाता चलना चाहिए। अब खाता बंद हो गया तो भाई साहब पता नहीं कहाँ आएगा। ठीक है, अब मुझे आठ साल बाद अब मुझे सर्टिफिकेट कहीं नहीं जाना दिखाने के लिए, भाई साहब सर्टिफिकेट लो, ये लो सर्टिफिकेट, मेरा पैसा दो, मेरा गोल्ड दो, नहीं, अपने आप आ जाएगा। और प्राइस कौन से पे आएगा? जिस दिन रिडम्पशन, रिडम्पशन बोलते हैं उसको, जिस दिन वो रिडम्पशन की डेट है ना, जिस दिन मैच्योरिटी की डेट है, उससे पिछले तीन दिन का एवरेज प्राइस, वही जैसे उसका तीन दिन का एवरेज प्राइस था वैसे तीन दिन का एवरेज प्राइस। ठीक है, सो वो हो गया, आपके खाते में ऑटोमेटिकली आ गया। अब कह रहे हो सर पहले चाहिए पैसा, सर कितने टाइम, मतलब फिजिकल गोल्ड में तो ये सुविधा होती है ना, जब मर्जी जाओ बेच दो। इसमें भी, इसमें आपको पांच साल में मिनिमम पांच साल बाद भी ऑप्शन दिया जाता है इस एसजीपी को वापस लेने का। कैसे ऑप्शन दिया जाता है? देखो एसजीपी में एक और फायदा होता है कि आपको यहां पर एवरी सिक्स मंथ्स बाद ब्याज भी मिलता है। सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड आप जितने का मिलते हो ना, खरीदते हो ना, आपको पर ईयर ढाई प्रतिशत ब्याज मिलता है। पर ईयर ढाई प्रतिशत आपको ब्याज मिलता है। छह महीने का कितना हुआ?
चलो एक क्वेश्चन देते हैं आपको, देखते हैं कितनी अच्छी मैथ्स है। ठीक है, मैंने तीन किलो चार सौ ग्राम सोना खरीदा, प्राइस है चौपन सौ पचास रुपये पर दस ग्राम का हो गया ना, ये हो गया, हाँ पर दस ग्राम का प्राइस, दस ग्राम का प्राइस होता है ना चौपन, नहीं नहीं एक ग्राम का प्राइस, सॉरी पर ग्राम का प्राइस ये है। ठीक है, और मैंने तीन किलो चार सौ ग्राम सोना खरीदा चौपन सौ पचास रुपये पर ग्राम में। ठीक है, इतने में खरीदा, मुझे इस पे ब्याज मिलता है कितना, ढाई परसेंट साल का। तो बताओ मुझे चार साल बाद कितना ब्याज मिल चुका होगा अब तक। मैं पानी वानी पीता हूं, इतनी देर कैलकुलेट करो। हर्षल सर आंसर बताओ, तुम, तुम नहीं बता सकते आंसर, तुम्हारा पेपर है सर का पेपर है, हैं? सर प्रैक्टिस करते हैं कि तुम लोग प्रैक्टिस करते हो? कल को दस क्वेश्चन आ जाएंगे यहां पर CURRENT AFFAIRS के, तुम कहोगे कपिल सर बताओ, कपिल सर के आंसर थोड़ी ना सही होंगे, तुम्हारे आंसर सही होने चाहिए, तुम रिवाइज करते हो, मैं थोड़े ना रिवाइज करता हूं। अभी एक, एक करोड़ कहाँ, एक लाख अठारह लाख तिरपन हजार रुपये कहाँ पहुंच गए? अरे भाई मैं ब्याज पूछ रहा हूं, मैं ब्याज पूछ रहा हूं, ब्याज कितना होगा? अठारह लाख तिरपन हजार ब्याज होगा क्या अठारह लाख तिरपन हजार का? भाई साहब अठारह लाख एक लाख, अच्छा एक, कोई एक लाख लिख रहा है, कोई अठारह लाख लिख रहा है, क्या लिख रहे हो तुम? अबे इतना ब्याज मिलेगा क्या? हैं, क्या बात कर रहे हो भाई? सुन लो, अबे टोटल इंटरेस्ट पूछा तुमसे, क्या तुम कैलकुलेट कर रहे हो यार? हे प्रभु, हे दीनानाथ, तीन केजी है मालिक, हाँ तीन केजी चार सौ ग्राम, इतना प्याज बन जाएगा? अच्छा ठीक है ठीक है, चलो सही बता रहे हैं, चलो ठीक है, मैं गलत था, मेरा मोए मोए हो गया क्या? मोए मोए मोमेंट फॉर मी। <laughs>
अरे बाप रे बाप, शाम को मैंने कुछ आपको बोला था, हाँ याद है, बिल्कुल याद है मुझे, क्वेश्चन याद नहीं लिख देता लेकिन याद तो है, कुछ बोला तो था आपने। चलो समझ गए मेरी बात, मतलब इससे कि ढाई परसेंट ब्याज मिलता है, ढाई परसेंट ब्याज मिलता है, यानी कि सेमी एनुअली एक पॉइंट पच्चीस मिलता है, ठीक है, हाफ ईयरली। अब ये मत पूछना सर ढाई परसेंट सर साल का, सर सेमी एनुअली एक पॉइंट पच्चीस कैसे हुआ, ठीक है, <laughs> ये मत पूछना, मैं फिर सच में डायलॉग मारना पड़ेगा ये प्रभु दीनानाथ वाला मुझे, हैं, ठीक है। सो ये जो भी आपकी कैलकुलेशन थी सही थी गलत थी जो भी थी, है ना, कैलकुलेटर लेके बैठे तो मुझे पता नहीं, उम्मीद करता हूँ कंसेप्ट समझ में आया होगा कि आपको ब्याज मिलता है। अब ब्याज कैसे मिलता है? ब्याज आपको मिलता है एवरी सिक्स मंथ्स बाद। सिक्स मंथ्स बाद एक डेट होती है पर्टिकुलरली, जैसे छह महीने बाद आपकी छठा महीना जून आ गया, दिसंबर आ गया, तो आपकी डेट होती है पर्टिकुलर, उस डेट को आप यहां पर पांच साल बाद, मैंने क्या कंसेप्ट बताया था, मैं बता रहा था कि पांच साल बाद आप इसको रिडीम कर सकते हो। एक तो आठ साल बाद तो ऑटोमेटिकली होता है, पांच साल बाद इसको रिडीम कर सकते हो। रिडीम कैसे कर सकते हो? पांच साल बाद जब आपकी इंटरेस्ट की डेट होती है ना, जिस दिन आपको इंटरेस्ट मिलता है उसको कूपन बोलते हैं, वैसे बॉन्ड के केस में इंटरेस्ट को कूपन बोलते हैं, ठीक है। जब आपको वो कूपन मिलता है, कूपन का जो ब्याज आपको मिलता है, उस दिन आप यहां पर रिडीम करवा सकते हो अपने एसजीबी को। लेकिन उसके लिए आपको यहां पर एटलीस्ट एक महीना पहले रिक्वेस्ट देनी पड़ेगी बैंक में जाकर, वहां पर एक फॉर्म होगा रिडम्पशन का, वो फिल करना पड़ेगा और आपका रिडम्पशन वाले दिन यहां पर आपकी रिक्वेस्ट लगाई जाएगी आरबीआई के पास और आपका पैसा जो है वो वापस आपको मिल जाएगा। लेकिन जो आठ साल बाद आपको पैसा जिस दिन मिलता है, जिस दिन आपका वो आठ साल पूरे हो जाते हैं। और यहां पर थोड़ी रिस्ट्रिक्शन होती है पांच साल से लेकर आठ साल तक कि जब छह महीने बाद ही आप उसका पैसा निकाल सकते हो, ऐसे नहीं है कभी भी आप निकलवा सकते हो। अब आप चाहते हो कि सर उससे पहले भी हो जाए, तो उससे पहले की भी सुविधा उपलब्ध है। उससे पहले की यहां पर सुविधा कुछ ऐसी है कि आप अपने एसजीबी को डीमैट में कन्वर्ट करा सकते हो, डीमैट में डलवा सकते हो। डीमैट मतलब डीमैटरियलाइज्ड अकाउंट है ना, जिसमें आपका जो फिजिकल चीज होती है वो ऑनलाइन हो जाती है, लाइक द शेयर्स है ना, शेयर्स आपके ऑनलाइन फॉर्मेट में पड़े रहते हैं। एसजीबी में आपके डीमैटरियलाइज फॉर्म में हो सकते हैं, डीमैट में हो सकते हैं। तो अगर कोई व्यक्ति सामने वाला आपसे डीमैट के डीमैट में ही अगर ऑनलाइन ही आपसे गोल्ड लेने के लिए रेडी हो जाए, यानी एसजीबी जो है वो ट्रांसफरेबल होते हैं, डीमैट के थ्रू आपको यहां पर अगर वो रेडी हो जाए लेने के लिए तो आप उसको अपना सेल कर सकते हैं, यानी कि उसके लिए आपको बायर चाहिए बेसिकली। अब शेयर मार्केट देखो बहुत बड़ी होती है, कोई ना कोई सेलर बायर बायर सेलर मिलते रहते हैं, आपको कुछ ढूंढने की जरूरत नहीं मिलती कि मैं अपना शेयर सेल कर रहा हूं तो सामने से बायर नहीं है, कुछ ना कुछ हो जाएगा एडजस्टमेंट। लेकिन एसजीबी क्योंकि मार्केट बहुत बड़ी मार्केट तो है नहीं कि आप बेचने जाओगे वहां पर अवेलेबल होगा बायर, वेट करना पड़ेगा, हो सकता ना हो, और मोर ओवर बायर आपसे क्यों खरीदेगा, आप डायरेक्ट वहां से खरीद लेगा,
ये भी हो सकता है, है ना। तो ये चीज यहां पर थोड़ी सी ट्रेडिंग मार्केट में इतनी ज्यादा पॉपुलैरिटी नहीं है एसजीबी की। तो मान के चलो जब आप एसजीबी खरीदते हो, मान के चलो पांच साल का लॉक इन पीरियड उस पर लग गया, पांच साल बाद आप बेच पाओगे रिडम्पशन डेट पर, इंटरेस्ट कूपन डेट पर, और आठ साल बाद तो आपको मैच्योरिटी पे पैसा मिल जाएगा। सारा का सारा चीज एसजीबी का समझ में आ गया, आपको याद होगा। अब उसके बाद के नोटिफिकेशन की तरफ चलते हैं, देखते हैं जितने हो पाएंगे उतने हम इस क्लास में कवर कर लेंगे। और <clears throat> अगला जो नोटिफिकेशन आया है वो आया है 18 दिसंबर का, that is the formation of new district Mauganj in the state of Madhya Pradesh, assignment of lead bank responsibility. ये लीड बैंक से रिलेटेड मैंने पहले भी आपको एक बार न्यूज कराई थी, जब यहां पर राजस्थान में बहुत सारे नए डिस्ट्रिक्ट्स बने थे, जिसके बाद यहां पर लीड बैंक की रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो कुछ बैंक्स को असाइन की गई थी। तो मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगा कि इन सेशन में हो सकता है कुछ चीजें रिपीट हो, तो मैं आज की डेट में अभी लीड बैंक के बारे में दोबारा नहीं बताने वाला, क्योंकि प्रीवियस सेशन में इनके बारे में हम डिस्कशन कर चुके हैं। तो I would request कि आप उन सेशंस को साथ साथ देख लीजिए अगर आपने नहीं देखे हैं तो, क्योंकि वो सेशंस भी इक्वली इंपॉर्टेंट आपके लिए है, क्योंकि मैं इसमें करंट तो करवा ही रहा हूं, साथ साथ कंसेप्ट भी क्लियर करा रहा हूं। तो इस पर्टिकुलर लीड बैंक के कंसेप्ट को मैं यहां पर छोड़ता हूं, क्योंकि अभी दो तीन पुराने सेशन में ही हमने इसके बारे में डिटेल में पढ़ा है। बाकी जो ये न्यूज है CURRENT AFFAIRS से पर्पज से ये इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। हाँ, लीड बैंक का कंसेप्ट जरूर इंपॉर्टेंट है, वो आप देख लीजिएगा, ठीक है। ओके, चलो हम अगले न्यूज पे चलते हैं। अगली न्यूज जो है वो क्या कहती है, अगली न्यूज जो आई है वो 19 दिसंबर की, investment in alternative investment fund. Reserve Bank of India ने कुछ गाइडलाइन जारी की और ये गाइडलाइन रिलेटेड टू आई है investment in alternative investment fund से संबंधित। ये गाइडलाइन किन के लिए जारी की गई है, ये इंपॉर्टेंट है यहां पर आपका। ये गाइडलाइन जो जारी की गई है ये जारी की गई है इनके लिए, ठीक है। ये भी याद रखना है क्योंकि एग्जामिनर पूछ रहा है, है ना, किसके लिए गाइडलाइन जारी की। तो जितने कमर्शियल बैंक्स हैं जिसमें finance, small finance bank, LAB, RRB ये इंक्लूडेड है, all primary urban cooperative banks है, ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, ऑल एनबीएफसी है, इन सब के लिए यहां पर ये आपकी गाइडलाइंस को जारी किया गया है, ठीक है। ओके, पहली चीज तो ये। अब यहां पर जो गाइडलाइन जारी की गई है वो क्या गाइडलाइन जारी की है, किस लिए जारी की गई है, उनको समझने से पहले हमें यह समझना बहुत जरूरी है कि आखिरकार अल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड्स होते क्या हैं। इसको हम समझेंगे पहले, उसके बाद हम इन सर्कुलर के ऊपर, इस सॉरी इस नोटिफिकेशन के ऊपर बात करेंगे आखिरकार क्या है। तो चलिए समझते हैं अल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड होता क्या है, एआईएफ क्या चीज है, ये क्या है। आप सभी लोग शेयर मार्केट में सुना होगा, देखा होगा, कभी किया होगा इन्वेस्टमेंट, आपने नहीं किया तो देखा सुना तो होगा ही होगा। मगर यहां पर
ये जरूरी नहीं है कि आप हमेशा इन्वेस्टमेंट जो है शेयर मार्केट स्टॉक मार्केट में ही करें। अगर मैं बात करूं शेयर मार्केट स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट करना हमारे पूरे के पूरे इंडियन फाइनेंशियल मार्केट का एक बहुत ही छोटा सा हिस्सा है। हमारे लिए बहुत बड़ा हो सकता है, लेकिन पूरे पूरे इंडस्ट्री के लिए, फाइनेंशियल इंडस्ट्री के लिए, फाइनेंस मार्केट जो हम कहते हैं उसमें काफी छोटा रोल प्ले करता है। इसके अलावा भी यहां पर बहुत सारे ऐसे तरीके हैं जिनके थ्रू यहां पर कंपनीज जो है इन्वेस्टमेंट लेती हैं। Basically stock market share market में होता क्या, यही होता है ना, आप किसी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करते हो, उस कंपनी को पैसा चाहिए, आप उस कंपनी को पैसा दे देते हो, उसके बदले में वो आपको उस कंपनी के शेयर दे देती है। सिंपल सा फंडा, राइट। लेकिन यहां पर इसके अलावा भी कंपनीज जो होती हैं जो आपको शेयर देती हैं उसके बदले आपसे पैसा लेती है, इसके अलावा भी बहुत सारे अलग-अलग तरीकों से पैसे का जुगाड़ करती हैं। और जो अलग तरीके होते हैं शेयर मार्केट शेयर्स के अलावा, स्टॉक के अलावा जो अलग तरीके होते हैं जहां से कंपनी जुगाड़ करती है अपनी पैसों का, इन्वेस्टमेंट का, फंड्स का, उन्हीं को हम अल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड कहते हैं। ये alternative investment fund securities and exchange board of India SEBI का एक रेगुलेशन है, अल्टर-, सेबी अल्टरनेटिव रेगुलेशन फंड 2012। क्या है? 2012। 2012 का एक रेगुलेशन है सेबी का, उसके अंडर ये रेगुलेट किए जाते हैं। तो ये भी एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि अल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड किसके द्वारा रेगुलेट किए जाते हैं? सेबी के द्वारा। सर्कुलर आरबीआई ने निकाला है। मैं जब भी सर्कुलर बोलूं समझ लेना नोटिफिकेशन, ठीक है, वो मुंह से निकल जाता है। नोटिफिकेशन आरबीआई निकाल रहा है, रेगुलेट सेबी कर रहा है। सर ये क्या फंडा है? अभी आएगा वो फंडा, अभी आएगा, है ना। अभी अगर दिमाग में कंफ्यूजन है, सर ये क्या चक्कर है, हम पढ़ा आरबीआई की साइट रहे हैं, आप बता रहे हो AIF is regulated by the SEBI. जी हाँ, AIF is regulated by the securities and exchange board of India alternative investment fund regulations 2012 के तहत इसके रिलेटेड जो गाइडलाइंस है वो दी गई थी। अब आगे चलते हैं एआईएफ। मैंने ये तो बता दिया कि बहुत सारे अलग-अलग तरीके के तरीके होते हैं जिनके थ्रू यहां पर इन्वेस्टमेंट ली जाती है। अब वो तरीके हैं क्या, उन तरीकों के ऊपर बात करते हैं, ठीक है। देखो एआईएफ जो होते हैं वो बेसिकली यहां पर तीन तरीके के होते हैं, जिसमें एक होता है कैटेगरी 1, दूसरा होता है कैटेगरी 3, तीसरा होता है कैटेगरी 3। तीन कैटेगरीज में डिवाइड किए जाते हैं। कैटेगरी 1 में जो होती है, इसमें यहां पर सबसे पहले एक आपने नाम सुने होंगे डेफिनेटली, जो मैं लिखने वाला हूं सबके नाम सुने होंगे। आपने सुना होगा वेंचर कैपिटल के बारे में, आपने सुना होगा एंजल फंड के बारे में, सुना है? नहीं सुना? कोई बात नहीं। आपने सुना होगा यहां पर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड के बारे में, आपने बिल्कुल नहीं सुना होगा सोशल वेंचर फंड के बारे में, ठीक है, आपने नहीं सुने होंगे, हो सकता सुने हो कहीं। ये एक ऐसे तरीके venture fund, venture capitalist, angel fund, आपने SHARK टैंक तो देखा होगा ना। SHARK टैंक में क्या होता है, चार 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 पांच जजेस बैठे होते हैं सामने, सामने जो पैसा लेने आता है, 70 लाख दे दो, 1 करोड़ दे दो, 5 करोड़ दे दो, 50 लाख दे दो, मांगने आते हैं ना वो लोग। तो जो सामने बैठे हैं ना, जो सामने वो जजेस बैठे हैं, जो उनके बिजनेस में इन्वेस्ट करते हैं, वेंचर कैपिटलिस्ट उनको कहते हैं। वो उनके बिजनेस में इन्वेस्ट कर रहे हैं वेंचर कैपिटलिस्ट। किसी नए स्टार्टअप को, किसी नई बिजनेस को जो अभी उभर रहा है, जो अभी स्टार्ट होने वाला है, कोई एसएमई है, है ना, स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज है, उनको फंड देते हैं वेंचर कैपिटलिस्ट। एंजल फंड होते हैं, एंजल किसको कहते हैं? परी, पापा की परी, पापा का परा, है ना, ठीक है, पापा की परी है तो पापा का परा क्यों नहीं हो सकता? तो हो सकता है ना, है ना, लड़कियों को तो पापा की परी से चढ़ाते हो तुम लोग, तो पापा का परा क्यों नहीं हो सकता? तुम पापा के परे हो अगर लड़की पापा की परी है तो, है ना। तो जो एंजल हुआ, परी हुई, है ना, तो परी क्या करती है, आपके जो भी आपने विश की है उसको पूरा करती है। तो वैसी ही विश अगर कोई कह रहा है कि मुझे पैसा चाहिए, मुझे पैसा चाहिए, पैसा चाहिए, मेरी विश है, मेरी विश पूरी करो, तो ऐसी कोई विश पूरी कर दे तो एंजल फंड हो गया, एंजल इन्वेस्टर हो गया, है ना। अब आपको क्या सर वेंचर कैपिटलिस्ट और एंजल फंड में फर्क क्या होगा? पैसे तो दोनों ही दे रहे हैं, तरीका अलग है। जब अंदर हम घुसते हैं ना उनकी फॉर्मेलिटीज़ पे, उनके इन्वेस्टमेंट करने के तरीके पे, उनका जो पैसा वापस मिलता है उस तरीके पे, तो वहां पर डिफरेंस आ जाता है, ठीक है। अब जितने भी चीजें मैं बताने वाला हूं ना, ये सारी सारी चीजें तो वही हैं, करनी तो इन्वेस्टमेंट ही है, बस क्या है उनके नाम अलग अलग है, उनका तरीका इन्वेस्टमेंट करने का अलग अलग हो जाता है, ठीक है, ओके। अगला आता है इंफ्रास्ट्रक्चर फंड। इंफ्रास्ट्रक्चर फंड हुआ ऐसी कंपनी या फिर ऐसा इन्वेस्टमेंट करना जो कि इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़ा है। आपने रोड्स रोड बनाते, कोई कॉन्ट्रैक्टर बनाता है उसकी कंपनी इन्वेस्टमेंट कर दिया, आपने कोई ब्रिज बना रहा है, कोई हॉस्पिटल स्कूल बना रहा है, उन कंपनी में इन्वेस्टमेंट कर दिया, तो वो इन्वेस्टमेंट फंड में आ गया। एसवीएफ सोशल वेंचर फंड, जो सोशल सोसाइटी के लिए यहां पर कोई यहां पर नया प्रोजेक्ट लेकर आए हैं, बड़े प्रोजेक्ट सोसाइटी को और अपलिफ्ट करने के लिए सोशल वेंचर फंड हो गया। तो इस तरह के यहां पर फंड जो होते हैं वो कैटेगरी 1 में आते हैं। कैटेगरी 2 में जो फंड्स आते हैं उनमें एक होता है private equity fund, private equity fund होता है। एक दूसरा प्रकार होता है यहां पर डेट फंड का, ठीक है। एक तीसरा प्रकार होता है फंड्स ऑफ फंड्स का। थोड़ी सी मेरे पास जगह कम है, लेकिन इनके नोट्स वोट्स बाद में बना लेना, ठीक है, मैं पहले बता रहा हूं, इनके नोट्स वोट्स बना लेना, अभी मत बनाना, भी सुनो सारी बातें मेरी। दूसरा प्रकार होता है प्राइवेट इक्विटी, ठीक है, यानी कि कोई भी अनलिस्टेड कंपनी जो कि अभी स्टॉक मार्केट में लिस्ट नहीं हुई है, उसमें अगर कोई फंड इन्वेस्ट कर रहा है, ये बड़ी कंपनी में हो सकती है। यहां पर हम बात कर रहे थे छोटी मोटी कंपनीज की, स्टार्टअप स्टार्टअप्स की, है ना। ये कंपनीज हो सकती है बड़ी कंपनी जो ऑलरेडी एस्टेब्लिश है, बड़ा अच्छा धंधा कर रही है, ठीक है। डेट फंड लोन के रूप में पैसा लिया गया, डेट, है ना। फंड्स ऑफ फंड्स हो गया कि ऐसी कंपनी इन्वेस्ट करना जो आगे फर्दर अल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड में इन्वेस्ट कर रही है, समझ गए। आपने फंड्स ऑफ फंड्स में दे दिया पैसा कि वो आगे किस, वो आगे फिर इस कैटेगरी में, इस कैटेगरी में, उस कैटेगरी में इन्वेस्ट कर रही है, वो कहीं पर भी इन्वेस्ट कर रही है, वो फंड्स ऑफ फंड्स। तीसरी कैटेगरी में आता है आपका public fund, public fund for private investment. इसको पाइप बोलते हैं वैसे, बेसिकली पाइप, ठीक है। पाइप, पाइप क्या बोलते हैं? Private investment in public equity, private investment public equity. यहां पर क्या था? प्राइवेट इक्विटी, यहां पर क्या है? Public equity, private investment in public equity. Private investment यानी कि मैंने प्राइवेटली उसमें इन्वेस्ट किया, ऐसी कंपनी में इन्वेस्ट किया जहां पर जो कंपनी लिस्टेड है, जो कंपनी यहां पर स्टॉक मार्केट में अवेलेबल है शेयर्स उसके, तो ऐसी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करना पाइप फंड कहलाते हैं, ठीक है। एक और टाइप होता है कैटेगरी थ्री में, that is the hedge fund. Hedge fund कौन से होते हैं? हेज फंड ऐसे फंड होते हैं जहां पर मैं कोई डेरिवेटिव्स में, फ्यूचर फॉरवर्ड ऑप्शंस मार्केट में ट्रेडिंग करता हूं, वो आपके हेज फंड्स में आ गए। Derivatives, risk derivative, foreign exchange derivative, swap वगैरह, उनमें इन्वेस्टमेंट करना, that is the hedge fund. Chart समझ में आया? कुछ कुछ ज्यादा घुसना नहीं है, जितना समझाया उतना समझो। एआईएफ तीन कैटेगरीज में, कैटेगरी वन, कैटेगरी टू, कैटेगरी थ्री, बोलते ही इनको कैटेगरी वन है, ठीक है। Category one, two, three. Category one में चार प्रकार, कैटेगरी टू में तीन प्रकार, कैटेगरी थ्री में दो प्रकार। क्लियर है फंडा? एकदम बढ़िया से कुछ नया समझा आया? घुसना मत अभी, अंदर मत घुसना, अंदर ज्यादा घुसने लग गए तो फिर वो तो मैं मतलब वो तो वो वाली बात हो जाएगी, फिर आप छोड़कर कल को शेयर मार्केट में ही करने लगे, सर क्या करना पढ़ाई वढ़ाई करके, सर शेयर मार्केट में बढ़िया पैसा है, बढ़िया धंधा है, आप पढ़ाई देते हो, है ना। तो वो इस <laughs> ज़्यादा नहीं घुसना, जितना समझाया बस उतना समझाओ, दैट्स इट. उतना आपके एग्जाम पॉइंट से रेलेवेंट है और आपके नॉलेज को बढ़ाने के लिए बहुत है, ठीक है। सो ये हो गया क्लियर, बढ़िया से समझ में आ गया होगा, आई होप सो, ठीक है। तो इतना तो इन सब चीजों से आप जज लगा रहे, जजमेंट लगा सकते हो कि ये कुछ अलग हटकर फंड है जो नॉर्मल हम स्टॉक मार्केट में करते हैं, ये एक अलग तरीका है जिससे कोई एक कंपनी पैसा उठा सकती है। मैं एक कंपनी पैसा उठा सकता हूं किसी दूसरे इन्वेस्टर से, वो इन्वेस्टर मेरी कंपनी इन्वेस्ट कर रहा है इन इन तरीकों से, वेंचर कैपिटल, एंजल फंड के थ्रू, इन्वेस्टमेंट फंड के through, social venture, private equity, debt fund, fund of fund, pipe, hedging. Clear, got it? ठीक है, समझ गए? कोई डाउट? पाइप वाला बेटा, Private investment in public equity. Public equity यानी कि जो मार्केट में लिस्ट है कंपनी उसमें इन्वेस्टमेंट करना। पीई में क्या था कि जो अनलिस्टेड कंपनी है उसमें इन्वेस्टमेंट करना, पाइप में जो लिस्टेड कंपनी है उसमें इन्वेस्ट करना, पाइप। ठीक है, ओके। हाँ बिल्कुल आएगी यार, क्यों नहीं आएगी। जीए, जीए का कोई भी एग्जाम लोगे यार उसमें काम आएगी। अब तुम लोग बाइफर्केशन लग, करने लग जाओ कि उसमें आएगी उसमें नहीं आएगी, फिर बेटा छोड़ दो। अगर तुम्हारी ऐसी सोच है ना कि अगर कोई क्लास ले रहा है, कोई मेंस की क्लास ले रहा है मान लीजिए, अब तुम मुझसे पूछने लग जाते हो सर ये उसमें आएगा, उसमें आएगा कि नहीं आएगा, उसमें नहीं आएगा तो उसमें आएगा। यार बैंक एग्जाम में कोई सिलेबस बाइफर्केशन कहीं पर लिखा हुआ है कि आईडीबीआई में ये सिलेबस है, उसमें ये सिलेबस, उसमें ये सिलेबस, सभी में सेम ही तो सिलेबस है यार। तो जहां से ज्ञान मिल रहा है कर लो। और मोर ओवर ये आधे पौने घंटे क्लास नहीं भी कर लो, कर भी लोगे तो क्या इसका कुछ कहीं और काम नहीं आएगा? काम तो आनी आनी है, जहां से भी कर लोगे, है ना। ये तुमने करनी है नहीं उसके वक्त कहीं और बतियाना ही है, और क्या इससे बढ़िया पढ़ लो, कुछ नॉलेज ले लो। अब आते हैं हम एआईएफ के बाद अगले पॉइंट पे। एआईएफ समझ में आ गया। अब चलते हैं आखिरकार ये एआईएफ जो है जिसने सेबी के रेगुलेशन के अंडर काम कर रहा है, आखिरकार उसका आरबीआई से क्या लेना देना? बात तो सही है, क्या लेना देना भाई आरबीआई से। चलो, अरे बाप रे बाप, ये क्या हो गया, नो सिग्नल। अच्छा ठीक है, अच्छा वो समझ गया, ठीक है, वो स्लीप मोड पे चला गया था। अच्छा आ जाओ मेरे भाई। Regulated entities make investment in unit of AIF. चलो छोड़ो यार, इसको मैं बाद में पढ़ाऊंगा तुम्हें, पहले मैं समझा देता हूं ये है क्या, हुआ क्या असली का कहानी क्या हुई है, नहीं तो तुम्हें समझ में नहीं आएगा, है ना। ऐसे लाइन टू लाइन पढ़ेंगे तो तुम और कहीं घूम जाओगे, सीधा ही चलते हैं। जितने भी बैंक्स हैं हमारे इंडिया में, इनमें यहां पर पैसा जो आता है, आप लोग डिपॉजिट कराते हो पैसा, इन पैसे का बैंक्स क्या करते हैं, लोन देते हैं। क्या बैंक सिर्फ और सिर्फ अकेला लोन देते हैं? नहीं, बैंक्स लोन के अलावा इस पैसे को इन्वेस्ट भी करते हैं। अब बैंक इन्वेस्टमेंट कहां पर करते हैं? अलग-अलग चीजों में कर सकते हैं, किसी भी फर्दर दूसरी कंपनीज में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट कर सकते हैं हम लोग, किसी भी तरह के बॉन्ड्स में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं हम लोग, कोई मनी मार्केट में इन्वेस्टमेंट किया हमने, कैपिटल मार्केट में इन्वेस्टमेंट किया हमने जो कंपनीज वगैरह की हैं। अब कंपनीज में इन्वेस्टमेंट करने का यानी कैपिटल मार्केट में इन्वेस्ट करने का क्या तरीका है, क्या तरीका है? उन कंपनीज के शेयर खरीद लो, या फिर सही कहा, ठीक है, या फिर एआईएफ में के थ्रू इन्वेस्टमेंट करेगा बैंक, ये भी तो कर सकता है, ठीक है, ओके, बहुत बढ़िया, समझ में आ गया होगा। अब आगे चलते हैं। अब एक बैंक जो है, एक बैंक जो है वो किसी एआईएफ में पैसा लगाता है और वो एआईएफ जो है किसी एक ए कंपनी में पैसा लगाती है, ठीक है। अब अकेले बैंक ने नहीं लगाया इस एआईएफ में पैसा, और भी बहुत सारे लोगों ने इसमें पैसा दिया जिसने ए कंपनी में पैसा लगाया, ठीक है, ओके, गॉट इट। अब एक तरफ ए कंपनी जो है वो यहां पर आज से कुछ महीने पहले, कुछ महीने पहले यहां पर ए कंपनी, कुछ महीने पहले जो ए कंपनी थी वो बैंक के पास आई थी, इसी बैंक के पास आई थी और उसको कहा था मुझे लोन दे दो। ये कहता, बैंक कहता ठीक है लोन दे देते हैं, बैंक ने उसको लोन दे दिया ए कंपनी को। इस ए कंपनी ने यहां पर तीन महीने बाद, यहां पर क्या दिक्कत है यार, ए कंपनी ने जो लोन मांगा बैंक ने उसको लोन दे दिया, लेकिन तीन महीने बाद, छह महीने बाद, कुछ समय बाद यहां पर ये ए कंपनी जो है इसको जो रीपेमेंट है वो करना इसने बंद कर दिया। अब बैंक जो है ए से पैसा मांग रहा है, भाई साहब पैसा लाओ, पैसा लाओ, पैसा तुम दे नहीं रहे हो मुझे, ठीक है, ठीक है। और उसी तरफ दूसरी तरफ एक एआईएफ है, जो एआईएफ के थ्रू जो है बैंक ने इसी ए कंपनी ने इन्वेस्ट कर दिया। कहानी समझ में आ रही है? पहले तो ए ने लोन भी ले लिया, उस बोरोइंग का, उस बोरोवर, ये बोरोवर बन गया बैंक का, ठीक है, डेटर बन गया बैंक का, और दूसरी तरफ यहां पर बैंक ने ए में इन्वेस्ट भी कर दिया। ये चीज क्या तुम्हें लीगल लग रही है? Is it legal? Yes और नो? बताओ जरा, is it legal? Yes और नो? क्या कहती जनता?
नो, नहीं। वैसे ये गलत भी नहीं है, आप मतलब मैंने आपको पूछा इस तरह से है कि आपको लग रहा है हाँ गलत है, यही इंटरव्यू होता है, आपसे ऐसे दबाव डाल के पूछते हैं ना कि वो कहते हैं हाँ यार ये गलत ही होगा, वैसे तो चलो इलीगल बोल ही देते हैं ना, जरूरी नहीं है बेटा इलीगल हो, है ना। ये किया जा सकता है इन्वेस्टमेंट, और किया जा रहा था, हो रहा था, ऐसा नहीं है नहीं हो रहा था, अब तक हो रहा था। लेकिन यहां पर क्या होता है कि अगर ए ने रीपेमेंट अगर नहीं कर रहा है तभी वो इलीगल है ना। अगर वो रीपेमेंट दे रहा है, सब कुछ बढ़िया चल रहा है, फिर काहे की इलीगल, फिर तो सही चल रही थी। लेकिन कहानी कुछ ऐसी हुई कि पिछले दिनों में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के समझ में एक चीज आई जिसमें उसको ये लगा कि भाई साहब ये सब चीजें हो रही हैं, और इस सब चीजों को यहां पर एक नाम भी दिया गया, ठीक है, एक नाम भी दिया गया, और वो नाम था एवरग्रीनिंग। एवरग्रीनिंग नाम दिया गया। अगर कोई भी कंपनी, कोई भी कंपनी, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन जिसने बैंक से लोन ले रखा है और वो लोन नहीं चुका पा रहा है और बैंक ने उसको आउट ऑफ टर्म जाकर एक और लोन प्रेजेंट कर दिया है, एक और पैसा दे दिया है किसी तरह से, ताकि वो अपना जो पिछला लोन है उसको चुका सके, जबकि वो सक्षम नहीं है उसको चुकाने में, उसको एवरग्रीनिंग कहते हैं। एवरग्रीनिंग है, ग्रीन वॉशिंग है, एक सेकंड यार मुझे कंफर्म करने दो, मैं गलत ना बोल रहा हूं आपको। ये नीचे कैसे जाएगा, हाँ ठीक है, यहाँ एक टर्म आएगी ना, एवरग्रीनिंग है, सही बोल रहा हूँ यार मैं, वही मैं गलत कैसे हो सकते हैं अपने, है ना। तो एवरग्रीनिंग इसको कहते हैं। अब सर ये कैसे पॉसिबल होगा सर, एक, एक कस्टमर जो है, एक बोरोवर जो है, उसको लोन दिया है और वो लोन चुका नहीं पा रहा है और उसको बैंक ने एक और लोन दे दिया। ये चीज यहां पर मतलब कहना नहीं चाहिए लेकिन होती है, फ्रेंकली बोलूं। क्यों होती है? मान लो किसी ने हजार करोड़ का लोन ले रखा है, है ना, अब हजार करोड़ का लोन ले रखा है, वो चुका नहीं पा रहा, एनपीए हो जाएगा। सौ करोड़ का ही ले रखा, पचास करोड़ का लेगा, एनपीए हो जाएगा। एनपीए हुआ तो बैंक को प्रोविजनिंग करनी पड़ेगी, उसका प्रॉफिट डाउन होगा, सब लफड़ा छपड़ा छपड़ाएगा, फिर इंक्वायरी बैठेगी स्टाफ के ऊपर कि भाई साहब लोन एनपीए कैसे हो गया, तुमने दिया था लोन, लैब इंक्वायरी बिठाओ, inspection department, audit department, RBI, ये वो फलाना ढिंगना, सीबीआई सब आ जाएंगे उसमें। तो अपनी प्रीवियस गलती को छुपाने के लिए बैंक वाले को पता लग गया कि भाई साहब ये ऐसा हो सकता है एनपीए हो जाए, तो हम ना एनपीए होने से पहले ना इसको बचा लेते हैं ताकि हमारा जो काम क-, काम कम किया ना उस पर पर्दा डल जाए। तो उस पर पर्दा डालने के लिए उसको एक और लोन दे दिया कि बेटा ले ये लोन ले ले, ठीक है, इस लोन से ना पिछला लोन चुका देना, तो ये लोन तो थोड़ा समय पड़ा है इसको चुकाने में, कोई बात नहीं, इसको बाद में चुका लेना।
समझ गए, उसको एक टाइम दे दिया गया जिसको एवरग्रीनिंग कहा। तो this is the kind of evergreening कि भाई साहब आपने रीपेमेंट नहीं की, चलो कोई बात नहीं, हम क्या एक काम करते हैं, हमने इन्वेस्टमेंट तो करनी करनी है, हम इन्वेस्टमेंट आपके इन कंपनी में कर देते हैं। और यही चीज आरबीआई के पकड़ में आ गई। आरबीआई कहता है ऐसा बैंक कर रहे हैं, तो आरबीआई ने कहा भाई साहब रुक जाओ, अब ये काम नहीं होगा, ये काम नहीं चलेगा। आप यहां पर अब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने जिन बैंक्स को निर्देश दिए उनको ये कहा कि आप उन कंपनीज में अल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड के तहत यहां पर इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते जिनमें आपने किसी भी तरह का लोन दे रखा है, जिनके यहां पर आपका लोन चल रहा है, या फिर इवन पिछले 12 महीने में आपने किसी भी तरह का लोन उनके यहां पर आपके यहां चल रहा था। और अगर ऐसा है तो नेक्स्ट 30 डेज के अंदर अंदर आप उस लोन को या फिर उस इन्वेस्टमेंट को यहां पर वापस ले लीजिए। जो इन्वेस्टमेंट आपने करी है उस इन्वेस्टमेंट को पीछे खींच लीजिए। लोन चुकाना तो पॉसिबल नहीं है, इन्वेस्टमेंट तो आप ले सकते हो ना, इन्वेस्टमेंट आपको लेनी है। और अगर आप 30 दिन के अंदर अंदर ये इन्वेस्टमेंट वापस नहीं लेते हो तो आपको equivalent to that investment provision करना पड़ेगा। जैसे हम एनपीए में प्रोविजन करते हैं ना, वैसे ही आपको अपनी कैपिटल में से पैसा साइड में रखना पड़ेगा कि मान लो मैंने 100 करोड़ इन्वेस्ट कर रखा है उस कंपनी में, तो 100 करोड़ रुपए अपनी कैपिटल में से निकाल लो, उसको साइड रखो, उसको आप कहीं यूज नहीं कर पाओगे। दिस इज द गाइडलाइन जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अभी बैंक्स के लिए एआईएफ के संदर्भ में निकाली है। क्लियर है? मैंने बड़े सिंपल वे में आपको बताया। अब मैं तुम्हें सर नोटिफिकेशन पढ़ने के लिए कहता हूं, पढ़ को देखो कि समझ में आया कि नहीं आया। कौन सा बटन दबाना है? हाँ ये दबाना है, है ना। लो बेटा 2 मिनट लगाओ, पढ़ो जरा, खत्म है ये यहां तक जो मैंने समझाया सब लिख दिया यहां पर, अब पढ़ो। राजेश वो चीज इनसाइडर ट्रेडिंग होती है, वो नहीं है, ये टोटली डिफरेंट है वो कंसेप्ट। हाँ सर वो चीज़ की जा सकती है, लेकिन जानबूझ के करना वो गलत है ना, इंटेंशनली करना वो तो फिर आप पूरा पूरा चीज़ें करते ही हैं। दूसरा लोन तो दिया ही दिया है। यहाँ पर जो एवरग्रीनिंग का मतलब जो यहाँ पर बताया गया ना, वो ये बताया गया कि आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो उस कंपनी में। बहुत छोटू छोटू है, ले बेटा बड़ा कर देते हैं इसको, मैं बंद कैसे करूं? हाँ ठीक है, अब आ गया पढ़ने में, पढ़ो पढ़ो।
देखो आज सुबह क्लास ली ना, मैंने स्पेशली मेंशन किया कि आज की क्लास की लेंथ देखकर डरना मत, है ना। अब एक कमेंट आ गया, अरे सर एक घंटे क्लास डेढ़ घंटा कर दिया आपने। <laughs> ये देखो, है ना, पढ़ा कि नहीं पढ़ा, समझ में आया कि नहीं आया? वो अगली सरकार चुराएगी प, प, परम, है ना, तुम्हें क्या टेंशन है उसकी। RBI Corner की क्लास कब होती है? ये हफ्ते में एक बार होती है यार, मैं बता देता हूँ उसी दिन सुबह कि कब होगी ना। हफ्ते में एक दिन तो होगी होगी, थर्सडे फ्राइडे को ही मोस्टली लेता हूँ मैं। मैं सोच रहा हूँ एवरी फ्राइडे ही कर दूँ। अच्छा यहाँ पर एक वर्ड, हाँ यार अंकित भाई यहाँ अपस्ट्रीम क्यों नहीं है? अरे तुम्हें अप डाउन स्ट्रीम एक वर्ड आया होगा, तुमने पढ़ा डाउन स्ट्रीम? किसने पूछा नहीं मेरे से डाउन स्ट्रीम क्या है। अब बताओ, अब समझ में आया? अरे बताओ तो सही, इतनी देर होगी पढ़ते हुए कि घूम गया है दिमाग, घूम गया। <laughs> चलो पढ़ते हैं। आज यही न्यूज मैक्सिमम टाइम लगी क्योंकि इसमें मजेदार चीजें हैं। देखो सबसे पहले चीज तो लिखिए रेगुलेटेड एंटिटीज। रेगुलेटेड एंटिटीज का मतलब ये सारे मैं दोबारा से पढ़ा रहा हूं, रिवीजन हो जाएगा, ध्यान से सुनो जो मैंने समझाया अभी। रेगुलेटेड एंटिटीज यहां पर बैंक की बात कर रहे हैं, रेगुलेटेड यानी कि बैंक्स, ठीक है। Make investment in units of AIF, ठीक है, as part of their regular investment operation, routine में जैसे इन्वेस्टमेंट करते हैं वो कर रहे हैं। However certain transaction of REs यानी कि bank involving AIF that raise regulatory concern have come to our notice, यानी कि आरबीआई कहता है हमारे नोटिस में आई है वो चीज। These transaction, ये ट्रांजैक्शन कौन सी है? Entail substitution of direct loan exposure, substitution of, substitution of direct loan exposure of RE. ये क्या कह रही है? जो आरई ने लोन दिया है उसके सब्स्टिट्यूट कर दिया, मतलब लोन तो दिया दिया, उसको सब्स्टिट्यूट कर रहे हैं किससे? उसको सब्स्टिट्यूट कर रहे हैं जो बोरोवर को लोन दिया है with indirect exposure through investment in units of AIF, यानी कि लोन को रिप्लेस कर रहे हैं वो इन्वेस्टमेंट करके एआईएफ में।
ठीक है, यही चीज मैंने समझाई, ये चीज उनके नोटिस में आई। In order to address concern related to possible evergreening through this route, समझ गए, एवरग्रीनिंग हो रही थी ये चीज, इट इज एडवाइज कि क्या करना चाहिए। RE shall not make investment in any scheme of AIF which has downstream investment either directly or indirectly in a debtor company of the RE. RE की डेटर कंपनी कौन सी होगी? जिसमें उसने लोन दे रखा है, जिसमें उसने लोन दे रखा है वो डेटर हो गया, है ना, जिससे उसको पैसा लेना है वापस बैंक को, वो डेटर हो गया। उसमें किसी भी तरह की डाउनस्ट्रीम इन्वेस्टमेंट नहीं होनी चाहिए। डाउनस्ट्रीम इन्वेस्टमेंट होती है एक प्रकार की इन्वेस्टमेंट ही है, यहाँ पर जो वर्ड है वो ऐसे कंफ्यूजन के लिए लिखा हुआ है। एक होती है डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, ठीक है, एक डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की किसी विदेशी कंपनी ने यहाँ पर इंडिया में इन्वेस्टमेंट किया, हम एफडीए बोलते हैं ना किसी को, है ना। उसी तरह से एक डाउनस्ट्रीम इन्वेस्टमेंट होगी कि भाई साहब एक इंडियन कंपनी ने किसी दूसरी कंपनी इन्वेस्टमेंट कर रहा है, तो that is the downstream investment, ठीक है। अब वो इंडियन कंपनी वो फॉरेन कंपनी की सब्सिडरी भी हो सकती है, इंडियन कंपनी भी हो सकती है, उसको हम डाउनस्ट्रीम इन्वेस्टमेंट कहते हैं। The debtor company of the RE for this purpose shall mean any company to which RE bank has or previously had a loan investment exposure any time during the preceding 12 month, पिछले 12 महीने में, ठीक है, यही मैंने बोला था, 12 महीने में उसको लोन दिया या इन्वेस्टमेंट करी है, यहां पर ये वो कंपनीज होंगी, डेटर कंपनी वो कंपनी होंगी। If an AIF scheme in which RE is already an investor make a downstream investment in any such debtor company, then the RE shall liquidate its investment in scheme within 30 days. 30 दिन के अंदर अंदर पैसा भाई साहब वापस ले लो, इन्वेस्टमेंट जो किया है, ये कह दिया by the AIF. If RE have already invested into such scheme having downstream investment in the debtor company as on date, the 30 day period for liquidation shall be counted from date of issuance of this circular. ये सर्कुलर जिस दिन जारी हुआ है उससे 30 दिन तुम्हारे शुरू हो चुके हैं भाई साहब, काम धंधे पे लग जाओ, ठीक है। In case REs are not able to liquidate their investment within the above prescribed time limit, they shall make 100% provision. उनको 100% provision करना पड़ेगा अगर 30 दिन के अंदर अंदर नहीं करते हैं तो। In addition, investment by REs in subordinate units of any AIF scheme with the priority distribution model shall subject to full deduction from RE capital funds. Priority distribution model shall have same meaning as specified in the SEBI circular. अब यहां पर एक और वर्ड आपके सामने आता है कि सर ये प्रायोरिटी डिस्ट्रीब्यूशन मॉडल क्या है। यहां पर इन्होंने कहा है कि इन्वेस्टमेंट आरई में हुआ था, आरई के द्वारा किया गया था एआईएफ में, लेकिन investment by RE in subordinate units में किया गया। सबऑर्डिनेट यूनिट्स क्या हुई कि मैंने एआईएफ को पैसा दिया है, उसी तरह अब एआईएफ ने क्या हुआ, एआईएफ ने जरूरी नहीं है ना वो पैसा किसी एक कंपनी को दिया हो, या फिर उस कंपनी में हो सकता है कि पैसा 4-5 लोगों ने लगाया हो, ये भी तो हो सकता है। अकेले बैंक का पैसा उस कंपनी में नहीं लगा ना, उस कंपनी में और भी कंपनीज का पैसा लगा। तो बेसिकली क्या होता है कि यहां पर मान लीजिए किसी एक कंपनी में, एक ए कंपनी में मान लीजिए 100 यूनिट्स पैसे के लगे हैं, सौ रुपए लगे हैं मान लीजिए, है ना, ये पाई चार्ट है समझ लो, है ना, सौ रुपए लगे हैं, तो बैंक का हिस्सा तो इतना है, बैंक का हिस्सा मान लीजिए बीस परसेंट है, बाकी किसी और कंपनी का लगा है, किसी और कंपनी का, किसी और कंपनी का लगा है। अब जो इन्वेस्टमेंट हुई है वो इन्वेस्टमेंट करते क्यों हम, उसका रीजन क्या है कि भाई साहब वहां से कोई रिटर्न आएगा, पैसा रिटर्न मिलेगा तभी मैं इन्वेस्टमेंट कर रहा हूं, मैं, मैं, मैं फ्री फंड में थोड़ी ना पैसा दे रहा हूं, मुझे प्रॉफिट मिलेगा। अब जो प्रॉफिट मिलता है उस प्रॉफिट की डिस्ट्रीब्यूशन करनी होती है। प्रॉफिट की डिस्ट्रीब्यूशन किस बेस पर होगी? जो जो एआईएफ ने पैसा लगाया वो प्रॉफिट की डिस्ट्रीब्यूशन किस बेस पर किया, जिस बेस पर उसने इन्वेस्टमेंट किया, सिंपल सी बात है। लेकिन क्या होता है एआईएफ में जब इन्वेस्टमेंट की जाती है तो उनमें यहां पर कुछ मॉडल्स होते हैं स्पेसिफिक, जिन मॉडल्स के हिसाब से आपका जो है पैसा वापस मिलता है। पहले पैसा मान लीजिए उसने सौ, सौ रुपए लगे थे, अब कंपनी ने दस रुपए कमा लिए, ठीक है, अब दस रुपए जिसमें इन्वेस्टमेंट की थी जिस बंदों ने, जिन लोगों ने, उनको दस रुपए बांटने हैं, तो पहले तो उतना मिनिमम जो पैसा उनका इन्वेस्ट किया गया उस प्रोपोर्शन में बांटेंगे, फिर उसके बाद कुछ बच जाता है तो अलग प्रोपोर्शन में बांटेंगे, फिर कुछ कंपनीज को अलग प्रोपोर्शन में देंगे। तो एक बेसिक ना एक सेट क्राइटेरिया होता है, मैं वो यहाँ पर एटी ट्वेंटी का रेशियो होता है, फिर इतना रेशियो होता है, फिर इतना रेशियो होता है, वो स्टैंडर्डाइज्ड फॉर्मूलाज है, उन पे मैं नहीं जाऊंगा, ठीक है। तो उन फॉर्मूलाज के अकॉर्डिंग उनको जो प्रॉफिट का हिस्सा है जिन्होंने इन्वेस्टमेंट किया उनको वापस देना होता है, उसी को हम प्रायोरिटी डिस्ट्रीब्यूशन मॉडल कहते हैं कि किस डिस्ट्रीब्यूशन मॉडल के आधार पर यहां पर उनको पैसा वापस दिया जाता है। लेकिन यहां पर इस सेबी ने प्रायोरिटी डिस्ट्रीब्यूशन मॉडल के तहत जो एआईएफ में इन्वेस्टमेंट की जाती थी उसको बैन कर दिया था, बंद कर दिया था। क्यों बंद किया था? क्योंकि इसमें क्या किया जाता है, इसमें अगर किसी कंपनी का लॉस होता था, जो कंपनी प्रॉफिट जरूरी थोड़ी ना कमाएगी जिसमें इन्वेस्टमेंट किया, हो सकता है लॉस कमा कर ले। अब जब लॉस होता था तो उसमें क्या किया जाता था, उसमें अब जिस कंपनी जो कमजोर कंपनी होती है ना उसको किया जाता है भाई साहब लॉस होगी तुम्हें पैसा नहीं मिलेगा, छोड़ो तुम्हारा सारा का सारा पैसा गया। और जो कंपनी थोड़ी मोटी अच्छी खासी बढ़िया कंपनी जिसका दबदबा होता था उसको थोड़ा थोड़ा पैसा वापस लौटाते रहते, उसको पूरा पूरा लॉस बियर नहीं करे जाता। तो एक प्रायोरिटी डिस्ट्रीब्यूशन मॉडल एक बना रखा था ऐसी कंपनीज ने, एक प्रो राटा बेस पर उन सबको यहाँ पर लॉस बियर करने के लिए कहा जाता था, जो कि सेबी को लगा कि भाई साहब ये तो गलत बात है, ये सही नहीं है इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से, एआईएफ जो है जो इन्वेस्टमेंट करते हैं उनके लिए बिल्कुल गलत चीज है, तो प्रायोरिटी डिस्ट्रीब्यूशन मॉडल को बंद किया गया था। तो वही कह रहे हैं कि अगर कोई ऐसी स्कीम है जिसमें प्रायोरिटी डिस्ट्रीब्यूशन मॉडल के तहत किया गया था इन्वेस्टमेंट कभी, क्योंकि अभी सेबी ने कुछ टाइम पहले ही बैन किया है, तो वो यहां पर नवंबर तेईस का जो सर्कुलर है उसके अकॉर्डिंग यहां पर आपका ये काम करेगा, ठीक है, उसके बारे में यहां पर बात की है। नीचे वही सेक्शन वेक्शन लिखे हैं, ये भी याद रख लेना क्योंकि अभी हाल ही में जो एग्जाम हुआ था उसमें सेक्शन भी पूछ लिए थे कौन कौन से सेक्शन में यहां पर यह इफेक्ट में आएगा। क्लियर है एकदम? मजा आया न्यूज पढ़कर, अच्छा लगा, कुछ चीज नहीं सीखी? अरे सर क्या गजब सिखा दिया, बोल तो दो जरा।
अब बोलो, ऐसा ज्ञान कहीं मिलेगा क्या? मिलता है क्या ऐसा ज्ञान? इतनी गजब एक्सप्लेनेशन। मुझे मुझे आज खुद की तारीफ करने का मतलब कि ना, मुझे जो खुशी हो रही है ना, मुझे क्या बताऊं, है ना, आज खुद की तारीफ करने का मुझे अच्छा मतलब फील आ रहा है कि हाँ यार क्या बात है, क्या क्या है, क्या दिया मैंने आज। ब्यूटीफुल सेशन नहीं, सेशन तो अभी बाकी है मेरे दोस्त, है ना। <laughs> चल बेटा, चल बेटा कपिल, अगली क्लास में चल, अगली क्लास सॉरी अगले नोटिफिकेशन पे चलते हैं। हर्षल सर क्या कह रहे हैं, मुझे क्यों याद किया जा रहा, आपको किसने याद किया, है ना। आप तो बढ़िया धंधा कमा रहे हो यार, आप तो मार्केट को हिला रखा है। परसों मार्केट क्रैश हुई, आपको पता है क्यों क्रैश हुई? हर्षल सर ने अपने शेयर बेच दिए थे सारे, मार्केट डूब गई उस दिन, 800 पॉइंट्स, सेंसेक्स 800 पॉइंट डूब गया। मैंने हर्षल सर को फ़ोन किया, मैंने हर्षल सर क्या बात है, मार्केट कैसे डूब गया? तो सर मैंने अपनी सारी इन्वेस्टमेंट बेच दी। मैंने कहा पैसे चाहिए थोड़े, है ना। क्या तो सर वो क्रिसमस पार्टी करनी तो थोड़े बहुत पैसे चाहिए थे, घर जा रहा था तो इसलिए मैंने सारे निकाल दिए मार्केट में। मैंने अच्छा अच्छा ठीक है, मैंने बता देना यार, मुझे एटलीस्ट बता दिया करो पहले यार, है ना, थोड़ा बहुत। तो ये होता रहता है, चलता रहता है ना, थोड़ा ध्यान रखा करो। हम हम बीवी बच्चे वाले हैं, बाल बच्चे वाले हैं, हमारे पैसे डूब जाते हैं नहीं तो फिर। चलो आगे चलते हैं। अगली खबर है card on file tokenization enabling tokenization through card issuing banks. Okay, so यहां पर आपका card on file tokenization, tokenization के बारे में मालूम है कुछ हल्का फुल्का मालूम होगा, याद आ रहा होगा, पहले क्लास में हमने बात भी की है। बेसिकली आजकल आपने जब कोई ऑनलाइन पेमेंट करते हो तब वहाँ पर भी एक वर्ड लिखा जाता है कि आप टोकनाइज कराइए अपने कार्ड को, है ना, ऐसा कुछ लिखा भी आता है वहाँ पर, do you want to authorize या ऐसा करके, है ना। तो टोकनाइजेशन बेसिकली क्या होता है कि अभी तक जैसे आप कार्ड की डिटेल्स डालते हैं अपनी कोई भी परचेजिंग शॉपिंग वॉपिंग करने के लिए, कुछ भी ऑनलाइन पेमेंट की, कार्ड की डिटेल्स डाली, डिटेल्स डालने के बाद क्या होता है, डिटेल्स डालने के बाद आपका जो डाटा है कार्ड का ऑब्वियस है आगे जाएगा, पेमेंट गेटवे के पास जाएगा, है ना। पेमेंट गेटवे उस कार्ड को चेक वेक करके आगे फिर आपकी पेमेंट आपके अकाउंट से निकाल लेगा और उनके अकाउंट में डाल देगा, ठीक है। तो इज it secure, मतलब क्या वो सिक्योर है आपका कार्ड? आपका कार्ड का डाटा तो डिटेल तो चली गई। इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने ये कहा कि कार्ड की डिटेल जो है वो किसी के साथ शेयर नहीं होनी चाहिए। अब कार्ड की डिटेल शेयर नहीं होगी तो फिर कार्ड से पेमेंट कैसे होगी, कैसे ऑथराइजेशन होगा, कैसे पेमेंट गेटवे ऑथराइज करेगा। तो इसीलिए क्या किया गया, इसलिए कहा गया कि कार्ड की पेमेंट, कार्ड की डिटेल ना शेयर होके कार्ड का एक टोकन शेयर हो जाए। मतलब कार्ड का एक कह सकते हैं एक, एक ऐसा रैंडम नंबर्स जो हैं वो शेयर हो जाएं जो एनक्रिप्टेड फॉर्म में हो, जिसको इन्होंने नाम दिया टोकनाइजेशन, और उस टोकनाइजेशन के माध्यम से, उस टोकन कार्ड के माध्यम से यहां पर आपकी पेमेंट एग्जीक्यूट हो जाए। इस चीज को आरबीआई ने कर दिया, ठीक है।
ये कुछ वैसा ही है, मैं हमेशा एक ही एग्जांपल देता हूँ, मंदिर मस्जिद जहाँ पर भी आप जाते हो पूजा करने तो ऑब्वियस अपने जूते चप्पल या जो भी आप पहनते हो वो बाहर उतार कर जाते हो, और कुछ जगह पर व्यवस्था ऐसी होती है कि आप रखते हो और वहाँ से आप टोकन ले लेते हो, लेते हो ना, तो एक तरह से आपका टोकन क्या कर रहा है, आपकी फुटवेयर को आपका रिप्रेजेंट कर रहा है। सेम वैसे ही है, एक टोकन जो है कार्ड को रिप्रेजेंट कर रहा है, वो टोकन रैंडम नंबर है, इनक्रिप्टेड फॉर्म में है, और वो उसके थ्रू एग्जीक्यूशन हो जाता है आपकी ट्रांजेक्शन का। ठीक है, अभी तक क्या था, अब इस सर्कुलर में नोटिफिकेशन में क्या कहा है, अभी तक क्या था, अभी तक जो सिस्टम था कि आप जहां पर भी पेमेंट करते थे, जिस भी मर्चेंट वेबसाइट पे पेमेंट करते थे, वहां पर आपका टोकन जनरेट हो जाता था उसका, कि वहां से टोकन जनरेट। अब कहा क्या किया गया, अब जो कार्ड इश्यूइंग बैंक्स हैं, मतलब जो कार्ड इश्यू कर रहा है, मान लीजिए मैं आपका अकाउंट sbi में है तो sbi आपको कार्ड देगा, डेबिट कार्ड, तो sbi की एक ऐप होगी, उस ऐप पर जाकर आप उस कार्ड का टोकन जनरेट कर सकते हो परमानेंट। उस टोकन को आप इस्तेमाल कीजिए कहीं पर भी पेमेंट करने के लिए, तो आपको उस मर्चेंट की वेबसाइट जो है वो आपको कार्ड टोकन इश्यू नहीं कर रही, अब आपका बैंक ही आपको टोकन इश्यू करके देगा। ये चीज रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने इस नोटिफिकेशन के थ्रू निकाली है। गॉट इट, समझ गए? आप पढ़ोगे तो आपको सब समझ में आ जाएगा। It has been decided to enable COFT directly through card issuing banks institution also. This will provide card holder with an additional choice to tokenize their cards for multiple merchant sites. मतलब मैं एक ही टोकन अलग अलग वेबसाइट्स के लिए इस्तेमाल कर पाऊंगा थ्रू अ सिंगल प्रोसेस, एक ही सिंगल प्रोसेस के थ्रू। अब मुझे अलग अलग वेबसाइट पे जब पेमेंट करता हूं तो अलग अलग टोकन नहीं करने, मेरी खुद की बैंक के थ्रू ही मैं यहाँ पर mobile banking, internet banking channel के थ्रू ही मैं यहाँ पर टोकन जनरेट कर लूंगा और उसका फिर इस्तेमाल कर लूंगा। क्लियर है? गॉट इट? सही समझ में आ गया एकदम? समोसे खाने जाते हैं वहां टोकन, हाँ बिल्कुल, समोसे खाने जाते हैं वहां टोकन लेना पड़ता है, बिल्कुल एकदम सही बात है, एकदम सही बात है, है ना। जैसे उस दिन आ, हम लोग गए थे समोसे लेने, या कोई पता नहीं क्या, हाँ कुछ लेने गए थे, तो Smriti गई थी वहाँ पर कि ये टोकन दे दो। अच्छा हाँ जी मैम, हाँ अच्छा अच्छा टोकन चाहिए, हाँ जी हाँ समोसे का ठीक है दे देता हूँ आपको, ठीक है हाँ जी मैम। एक्चुअली ना हम ना होम डिलीवरी भी करते हैं, तो आपको मैं एक व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड कर देता हूँ, आप मुझे नंबर दे दीजिए, उस व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड कर दूँगा, हमारा कोई भी ऑर्डर होता है आप उस पर प्लेस कीजिएगा, घर पर आपके ऑर्डर आ जाएगा। Okay thank you so much ma'am, सामने ऐसा कह रहा था। फिर अभी उस दिनों के बाद 20-25 दिन बाद हम फिर से गए, जिसमें फिर Smriti फिर से टोकन लेने गई, है ना। इस बार कृत्वी उसके साथ थी। हाँ छोटू इनको टोकन देना, हाँ ये छोटू टोकन दे देगा आपको। चलो अगली न्यूज़ पे चलते हैं। भावनाएं समझ गए होंगे मेरी।
चलो अगली जो न्यूज़ है, reverse repo transaction reporting in form है रिटर्न, कुछ नहीं है, फर्जी न्यूज़ है। Liberalise remittance scheme for resident reporting हुई है, ठीक है, reporting on monthly return. CMS project implementation discontinue, rupee drawing arrangement, ठीक है। अच्छा ठीक है, इसमें मैं वैसे जनरल बता देता हूँ, इसमें कुछ ये जितनी भी न्यूज़ है ना, फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट रेगुलेशन 2023, हाँ ये न्यूज़ है समझने वाली, लेकिन ये न्यूज़ मैं आज नहीं समझाऊंगा, ये नेक्स्ट टाइम रखते हैं अपने। मैं फिलहाल आपको एक चीज और बता देता हूं जो इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम पॉइंट से मुझे लगती है। ये जो चार नोटिफिकेशंस है ना, एक दो तीन चार, ये चार नोटिफिकेशन, इन चारों नोटिफिकेशन में कुछ भी पढ़ने वाला नहीं है, अंदर घुस के कुछ भी याद करने वाला नहीं है, ठीक है। लेकिन एक चीज जो मुझे लगी जो एग्जाम पॉइंट से रिलेवेंट हो सकती है वो ये है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया देखो, जैसे इंडियन बैंक्स हैं, सभी बैंक्स इवॉल्व हुए, पहले ऑफलाइन काम होता था, अब ऑनलाइन सारा का सारा काम होने लग गया, कंप्यूटराइज सिस्टम के थ्रू काम होने लग गया। तो यहाँ पर आ, उसी तरह से रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में धीरे धीरे इवॉल्व हुआ। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एक रेगुलेटर की तरह काम किया। अब रेगुलेटर क्या होता है, ऑब्वियस है डाटा मंगाता है, जो भी एंटिटीज उसके अंडर काम करते हैं उनसे कोई ना कोई डाटा मंगाएगा, कोई रिपोर्टिंग करवाएगा, ये डाटा भेजो वो डाटा भेजो, ऐसे करो वैसे करो, है ना। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया अब से पहले, मतलब आज से पहले नहीं, कुछ समय पहले से, यहाँ पर आज से छह महीने पहले तक यहाँ पर जो डाटा मंगवाता था वो यहाँ पर मंगाता था XBLR फॉर्मेट होता है, ये लिखा हुआ ना XBLR, ये लिखा हुआ, ठीक है। XBLR एक फॉर्मेट होता है, इस फॉर्मेट के थ्रू, ये ऑनलाइन ही फॉर्मेट होता था, ऑनलाइन ही एंटिटी होती थी, इसके थ्रू यहाँ पर सारी की सारी रिपोर्टिंग करवाता था। किसी भी तरह का डाटा अगर RBI को भेजना है, मान लीजिए बैंक्स नहीं भेजना है, किसी भी एंटिटी ने भेजना, तो XBLR के थ्रू जाता था। अब यहां पर इस XBLR को डिसकंटिन्यू करके रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अपना एक नया सिस्टम शुरू कर दिया, जिसको इन्होंने नाम दिया centralised information management system. Centralised information management system CIMS, इसका फुल फॉर्म याद रख लेना, एग्जाम में पूछा जा सकता है, CIMS, ठीक है। XBLR पुराना हो गया, इसका छोड़ो फुल फॉर्म, ठीक है, लेकिन CIMS का फुल फॉर्म पूछा जा सकता है, ठीक है। सेंट्रलाइज्ड इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट सिस्टम, ये एक ऐसा सिस्टम है जिसमें हम अब रिपोर्टिंग कर रहे हैं। अब देखो न्यूज देखो क्या आई है, CMS प्रोजेक्ट इंप्लीमेंटेशन के बाद डिसकंटिन्यू कर दिया गया है XBLR से फॉर्मेट भेजना। Rupee drawing arrangement submission of statement return on CMIS portal के थ्रू आप सबमिट कीजिए अपनी statements. Trade credit for import submit कीजिए returns on issue bank guarantee for trade credits on the centralised information management system. समझ गए मेरी बात, ठीक है, समझ गए कि इसके थ्रू यहां पर भेजना, तो ये CMS पोर्टल यहां पर इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है।
चल, उम्मीद करता हूं अच्छा लगा होगा आपको आज का सेशन, बढ़िया लगा होगा आज का सेशन। तो इसलिए हम फोकस करेंगे डायरेक्शंस को छोड़ के बाकी में। तो ये यहां तक हम सारी खबरें पढ़ चुके हैं। इसके बाद आज जो हमने शुरुआत करनी है वो I think यहां से हम करेंगे, that is MHP exemption for transfer of receivables. ठीक है, MHP exemption for transfer of receivables. चलो एक बार, एक बार पढ़ोगे मेरे कहने पर इस खबर को, एक बार पढ़ो और बताओ समझ में आई कि नहीं आई, एक बार पढ़ो। कल आरबीआई असिस्टेंट में, चलो बढ़िया, ऑल द बेस्ट बेटा। अच्छा पढ़ो पढ़ो, साइड हो गया मैं। बेटा ऐप में कोई दिक्कत आ रही है तो तुम यार मेल कर दो ना, वेबसाइट पे खोलते हो ना वेबसाइट, उसके नीचे नीचे एक ईमेल आईडी है, ठीक है, मेल कर दो। वो क्या होता है कि कुछ ना कुछ ना तुम्हारे मोबाइल में अपडेशन की ज़रूरत होती है, वो हमारी टीम आपको कांटेक्ट करके वो अपडेट कर देगी आपके मोबाइल को, उसमें बता देगी आपको, सेटिंग सेटिंग चेंज करवा देगी, फिर सही चलने लग जाएगी। थोड़ा बड़ा करो, छोटू सा है, बहुत छोटू टेक्स्ट है यार, क्या बात कर रहे हो यार, मेरे मोबाइल में तो सही दिख रहा है। मोबाइल भी जूम हो जाता है, तुम्हें पता है मोबाइल में जूम ऑप्शन होता है, जूम कर सकते हैं आप मोबाइल को भी, क्या नहीं पता? मुझे तो सही दिख रहा है यार, क्या ही दिक्कत है। अरे यार फिर मैं बड़ा कर दूंगा फिर तुम्हें पढ़ने में नहीं आएगा। लो मैं कैसे पढ़ाऊंगा तुम्हें बताओ, ये लो और बड़ा कर दिया, बस इससे ज्यादा करूंगा तो टैक्स कट जाएगा। इतना टाइम नहीं लगाना, तुम, तुम तो पन-, बीस मिनट इस पे लगा दोगे, इतना टाइम थोड़े ना लगाने पढ़ने के लिए। और पढ़ने के बाद बताओ समझ में आया कि नहीं आया, ये तो बताओ। किस किस के नहीं पढ़ा पल्ले, और जिसके पढ़ा पल्ले वो भी बताओ कि भाई साहब सर मुझे समझ में आ गया, देखे तो सही। और जिसके नहीं समझ आया वो भी लिखो सर नहीं समझ में आया। एक कह रहा पढ़ा ही नहीं, चलो <laughs> काम ही खत्म। हाँ नहीं आया, नहीं आया, नहीं आया, नहीं आया, क्या बात कर रहे हो, समझ आ जाए तो यहाँ क्लास में कौन आता है? अरे फिर भी आते क्लास में तो किसी को भी नहीं आया, क्या बात कर रहे हो यार, हैं? कपिल सर के स्टूडेंट हो गए तुम्हें समझ नहीं आया, ऐसा कैसे हो सकता है, है ना? समझेंगे पन दस मिनट बाद या जितनी देर भी लगेगी उसके बाद मुझे बताना समझ में आया क्या नहीं आया, ठीक है। चलो इजी करते हैं इस न्यूज़ को। क्या है सबसे पहले देखते हैं। अब मैं थोड़ा सा जूम करूंगा क्योंकि मुझे लिखने के लिए थोड़ा स्पेस चाहिए होगा। आ, एक एक नोटिफिकेशन निकाला गया है आरबीआई के द्वारा, जिसमें उन्होंने एड्रेस किसको किया, all schedule commercial bank, all India financial institution, all NBFC. Important है, आप जानते हैं क्योंकि अभी हाल ही में भी जो एग्जाम हुआ था SBI PO में, उसमें ये भी पूछ लेते हैं कि MHP exemption for transfer receivables guidelines किसको एड्रेस कर रही है, तो ये चीज तो याद करनी करनी होती है हमें। और अगली चीज जो याद करनी है तो इसमें खैर वो चीज है नहीं, उसमें याद करना होता है कौन कौन से एक्ट के अंडर है। तो ये दो चीजें तो किसी भी नोटिफिकेशन में अगर होती हैं तो उनको छोड़ना मत, एग्जाम में पूछा जा सकता है। अब आते हैं न्यूज के अंदर। न्यूज क्या कह रही है, MHP exemption for transferable receivables. MHP क्या है? एमएचपी का पूरा नाम है मिनिमम होल्डिंग पीरियड। क्या नाम है? मिनिमम होल्डिंग पीरियड। इसमें कहीं लिखा भी होगा, कहीं ना कहीं तो नहीं लिखा तो कोई बात नहीं, मैं बता ही रहा हूं वैसे तो। मिनिमम होल्डिंग पीरियड, हाँ लिखा ही हुआ है देखो, ठीक है। मिनिमम होल्डिंग पीरियड क्या होता है, इसके बाद हम पढ़ेंगे ट्रांसफर ऑफ लोन एक्सपोजर क्या होता है, मिनिमम होल्डिंग पीरियड क्या है। यहां पर एक और वर्ड आपको मिलेगा, फैक्टरिंग वर्ड क्या है, इसको समझेंगे। और ये यहां पर ट्रांसफर रिसीवेबल्स का ट्रांसफर वगैरह वगैरह ये क्या होता है। सबसे पहले हम फंडा समझते हैं ट्रांसफर ऑफ लोन एक्सपोजर का। देखो, अगर आपने फॉर एग्जांपल किसी एक बैंक से लोन लिया, आपने लोन लिया किसी बैंक से, फॉर एग्जांपल SBI से लोन लिया, अचानक से कुछ दिन बाद, एक दो साल बाद कोई यहां पर HDFC, ICICI bank वाला आता है, प्राइवेट बैंक वाला आता है, आपको कहता है आपने कितने ब्याज पे लोन लिया, आप कहते हो दस परसेंट पे लिया। सर आपको हम लोन दे देंगे, आपको हम नौ परसेंट पे लोन दे देते हैं, आप लोन ले लो हमसे। आपका लोन जो ऑलरेडी चल रहा है, आपने एक हाउसिंग लोन लिया, ऑलरेडी चल रहा है, बढ़िया चल रहा है उस बैंक में, लेकिन दस परसेंट ब्याज पे चल रहा है। अब आईसीआईसीआई या कोई और बैंक आपके पास आकर कहता है कि सर हम नौ परसेंट पे आपको लोन दे देंगे, और वो ये भी कहता है कि सर आपका जो लोन चल रहा है, आप कहोगे सर फिर अभी मेरे को क्या फायदा, मेरा तो लोन ऑलरेडी वहां से चल रहा है, मैं आपके साथ मैं क्यों, नया लोन तो मुझे चाहिए नहीं है, ठीक है, मुझे नया घर तो बनाना है, तो मैं क्यों बोलूंगा आपसे, राइट। अब यहां पर सिचुएशन आती है कि वो एक तरीका बताता है बैंक वाला, वो कहता है कि कोई बात नहीं, आपको हम नया लोन नहीं दे रहे, आप जो ये लोन आपका चल रहा है इसी को आप हमारे बैंक में ट्रांसफर करवा सकते हो।
क्या सही सुना आपने? जी हां, इस लोन को आप हमारे बैंक में ट्रांसफर करवा सकते हो। ऐसा हो सकता है? Yes, this is feasible in the banking industry. एक लोन दूसरे बैंक में ट्रांसफर किया जा सकता है, जिसको हम ट्रांसफर ऑफ लोन एक्सपोजर भी कहते हैं या फिर उसको हम टेक ओवर भी कहते हैं। क्या कहते हैं उसको? Take over. यह शब्द काफी लोगों के द्वारा पहली बार सुना गया होगा, take over of the loan. एक बैंक दूसरे बैंक से लोन ट्रांसफर करा सकता है अपने पास, और वो लोन कितने अमाउंट पे ट्रांसफर होगा, जितना वहां आउटस्टैंडिंग था। मान लीजिए 10 लाख का लोन ले रखा था, अभी 9 लाख पेंडिंग पड़ा उसका, तो 9 लाख रुपए उधर ले जाएगा, इधर लोन खाता बंद हो जाएगा, उधर यहां पर लोन खाता उसका खुल जाएगा। ये एक इंटरनल मैकेनिज्म होता है दोनों बैंक्स के बीच में, दोनों आपस में ट्रांजैक्शन एग्जीक्यूट करते हैं और लोन अकाउंट जैसा वहां चल रहा है वैसा ही वहां चलेगा, बस बशर्ते वहां पर क्या होगा, उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट में डिफरेंस हो जाएगा। और ये चीज की जा सकती है और ये कस्टमर के फायदे के लिए होती है। कस्टमर को जहां पर इंटरेस्ट लगता है, जहां पर उसको लगता है कि मुझे फायदा है, वहां पर कस्टमर जा सकता है। इसमें बस जाने का एक थोड़ा बहुत नुकसान ये हो सकता है, कस्टमर को कुछ चार्जेस लग जाते हैं कि भाई साहब टेक ओवर के चार्जेस होते हैं, जो कि कोई बैंक वेव भी कर देता है। बैंक कहता है नहीं सर टेक ओवर के कोई चार्ज नहीं लगेंगे। दूसरी चीज ये भी हो सकती है झंझट की पहले मैंने लोन लिया था तब इतने सारे डॉक्यूमेंट्स मैंने साइन किया, अब फिर से मैं नए डॉक्यूमेंट्स पे साइन करूंगा, मेरा रूटीन बढ़िया बनी हुई है, मुझे कोई फ-, नुक्स-, मुझे कोई ज्यादा नुकसान हो नहीं रहा है, 10% और 9% पे अगर मैंने 20-25 लाख का लोन ले रखा है तो ज्यादा मेरे फर्क नहीं पड़ूंगा, ठीक है मेरी अच्छी खासी सैलरी है, इनकम है, जो थोड़ा बहुत लगेगा मैं इतनी टेंशन में रहूंगा, इधर साइन किया फिर उधर डॉक्यूमेंट साइन करूंगा। तो नॉर्मल जो कस्टमर होता है, नॉर्मल जो मिडिल क्लास आदमी होता है, वो इन झंझटों में नहीं पड़ता। ये झंझट तब शुरू होते हैं ज्यादा जब यहां पर आपने करोड़ों के लोन ले रखे हैं, जब यहां पर 30, 40, 50 करोड़ के लोन की बात आती है, 100 करोड़ के लोन की बात आती है, तब 0.1 या 0.50% भी या 1% भी आपको जब लोन कम मिलता है ना दूसरे बैंक से, तब यहां पर खेल शुरू होता है जब आपको इंटरेस्ट का डिफरेंस बहुत ज्यादा होता है। तो वहां पर जो कॉर्पोरेट क्लाइंट्स होते हैं ना, बड़े-बड़े क्लाइंट्स, वो यहां पर स्विच करते हैं दूसरे बैंक्स में। और ये मैंने प्रैक्टिकल अपनी लाइफ में भी देखा है, मैंने अपने खुद की ब्रांच से, बैंक से बहुत सारे लोन टेक ओवर होते हुए देखे हैं। कुछ दूसरे बैंक से हमारे पास आ जाते हैं, कुछ हमारे बैंक से दूसरे बैंक के पास चले जाते हैं। और नॉर्मली ये आजकल का एक सिनेरियो बना हुआ है कि प्राइवेट सेक्टर बैंक जो है वो पीछे पड़ते रहते हैं। मैं प्रैक्टिकल बात बता रहा हूँ, प्राइवेट सेक्टर बैंक जाएंगे, हर एक कस्टमर के पास जाएंगे पब्लिक सेक्टर के, कि आपको 10% मिल रहा है, 9%, हम आपको 8.5 देंगे, हम आपको 8% देंगे, हम आपको ये सर्विस देंगे, वो सर्विस देंगे। बहुत सारे कस्टमर्स यहां पर टेक ओवर करके प्राइवेट बैंक्स में जा रहे हैं लोन लेकर। तो ये यहां पर होता है ट्रांसफर ऑफ लोन एक्सपोजर, इसको कहते हैं।
लेकिन जो यहां पर ट्रांसफर ऑफ लोन एक्सपोजर है, ठीक है, इसमें कुछ कंडीशन होती है। इसमें वन ऑफ द कंडीशन, देखो कंडीशंस बहुत सारी हैं, take over of the transfer of the loans, पूरा पूरा सर्कुलर है। अगर मैं इस सर्कुलर को खोलूंगा, ये देखो मास्टर डायरेक्शन जब मैं खोलूंगा तो कम से कम पता नहीं कितने सौ पेज का ये सर्कुलर निकल जाएगा। लेकिन मैं पूरे के पूरे सर्कुलर पे नहीं अपनी दृष्टि अभी फिलहाल लगाने की कोशिश करूंगा, लेकिन हम फोकस करेंगे सिर्फ सिर्फ उस पॉइंट पे जिस पॉइंट में यहां पर तब्दीली हुई है, बदलाव हुए हैं। इस जो सर्कुलर में जो एक पॉइंट है जिसमें बदलाव हुआ है, जिससे रिलेटेड ये नोटिफिकेशन है, वो है minimum holding period. Minimum holding period क्या होता है? मिनिमम होल्डिंग पीरियड एक ऐसा पीरियड जिसको यहां पर आपको कंप्लीट करना होता है किसी भी लोन को टेक ओवर या ट्रांसफर करने से पहले। ऐसा नहीं है कि मान लीजिए मैंने लोन लिया और मैं तुरंत दस दिन बाद दूसरे बैंक के पास चला गया, भाई साहब चलो आ जाओ, दूसरा बैंक कहता आ जाओ दस दिन हुए कोई बात नहीं आ जाओ इधर आ, हम तेरे को टेक ओवर कर लेते हैं। नहीं, ऐसा नहीं है। एक मिनिमम होल्डिंग पीरियड होता है रिलेटेड टू दी लोन, उसको पूरा करने के बाद ही लोन को ट्रांसफर किया जा सकता है। ये मिनिमम होल्डिंग पीरियड कितना होता है पहले वो समझते हैं, फिर हम इसके ऊपर वापस आएंगे। तो इसके लिए मिनिमम होल्डिंग पीरियड को समझाने के लिए मैं आपको लेकर चलता हूं कहां पर, मैं आपको लेकर चलता हूं इसके मास्टर सर्कुलर के ऊपर, जो कि यहां पर काफी ज्यादा पन्नों का है, आठ सौ पचपन के बी का है। अगर डाउनलोड करेंगे तो पेजेस आपके सामने दिख जाएंगे। इसमें अगर मैं यहां पर कहीं सर्च करूंगा तो मिनिमम होल्डिंग पीरियड मुझे मिल जाएगा, ठीक है। हाँ, सर्च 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 का ऑप्शन नहीं आता क्या यहां पर कहीं पर? Search this page with Google, नहीं, कहां होता है बंधु सर्च? इस पेज में सर्च नहीं कर सकता कहीं पे? कर तो सकता हूं यार, कुछ तो होता होगा सोल्यूशन इसमें। हाँ, मैंने देखा था, कहां देखा था, हाँ ये आ ही गया ढूंढने के, ये लो minimum holding period. Minimum holding period की डेफिनेशन यहां पर इस 39 पॉइंट में दे रखी है। क्या दे रखी है? The transfer can transfer loans only after a minimum holding period as prescribed, which is counted from the date of registration of underlying security interest with the Central Registry of Securitization, Asset Reconstruction and Security Interest of India. सरसाई, सरसाई में जब वो रजिस्टर्ड होता है उसके अकॉर्डिंग उसका मिनिमम होल्डिंग पीरियड डिसाइड किया जाता है। सरसाई, सर सरसाई क्या है? याद होना चाहिए, मैंने ऑलरेडी क्लास में करवा रखा है, बहुत बार करवा रखा है। इसी RBI Corner में वन ऑफ द सेशन में मैंने आपको बताया था, याद है सरसाई। इसलिए मैं कहता हूं RBI Corner आप देख रहे हो अभी, बहुत बढ़िया बात है, लेकिन पिछले जितने RBI Corner लिए हैं उनको जरूर देख लेना, उनको फटाफट से निपटा देना, ताकि आप आगे आने वाले दिनों में जितने भी RBI Corner है जो कनेक्ट हो रहे हो पिछली न्यूज से, वो फिर एक सीक्वेंस हमारा बन जाए, ठीक है। तो सरसाई यहां पर मौजूद, आई थिंक सो सारे के सारे लोगों को पता होगा कि सरसाई क्या है। मैं शॉर्ट एंड स्वीट में बता देता हूं। ये एक ऐसी वेबसाइट है जहां पर कोई भी बैंक जब लोन एक लेता है, लोन देता है, तो उसके बदले में कोई सामने वाला पर्सन गिरवी रखता है ना, अपना मूवेबल प्रॉपर्टी, इमूवेबल प्रॉपर्टी, कोई घर, दुकान, मकान, कोई अपना सामान जो है वो गिरवी रखता है, तो उस गिरवी को जब हमें देता है तो उसको हम ये जो सरसाई साइट है इसके ऊपर हम रजिस्टर्ड करते हैं, इसके ऊपर जाते हैं, सरसाई का एक यूजर आईडी पासवर्ड होता है, उस पर हम उसको रजिस्टर कर लेते हैं, यह प्रॉपर्टी हमारे पास यहां पर गिरवी रखी हुई है। और फिर लेटर ऑन इस पर रजिस्टर करने का क्या फायदा, इस पर रजिस्टर करने का यह फायदा है कि दूसरे बैंक के पास मैं वही पर्सन लोन लेने चला गया और वहां पर उसने फोर्ज डॉक्यूमेंट, डुप्लीकेट डॉक्यूमेंट वहां पर दिखा दी, क्योंकि ओरिजिनल डॉक्यूमेंट तो मेरे पास जमा है बैंक में, वो दूसरे के पास जाएगा तो वहां पर लोन लेने से पहले वो सरसाई में सर्च करेगा, वो प्रॉपर्टी डालकर, प्रॉपर्टी नंबर डालकर कि सरसाई में रजिस्टर्ड है, वहां पर आ जाएगा इस फला फला बैंक के पास रजिस्टर्ड है, तो वो पकड़ में आ जाएगा कि भाई साहब आपकी प्रॉपर्टी तो रजिस्टर है उस बैंक के पास, उस बैंक में आपने लोन ले रखा है, हमारे पास क्यों आए हो आप, यानी चालबाजी कर रहे हो, गड़बड़ है। तो ये सरसाई का फायदा होता है। तो यहां पर यह कह रखा है कि मिनिमम होल्डिंग पीरियड कब से स्टार्ट होता है, जब आपने सरसाई में रजिस्टर कर लिया है अपने सिक्योरिटी इंटरेस्ट को। सिक्योरिटी इंटरेस्ट क्या होता है, कोई भी कस्टमर जब आपको सिक्योरिटी देता है, कोई भी आपको यहां पर प्रॉपर्टी गिरवी रखता है, कोई भी चीज मूवेबल या इमूवेबल जो भी चीज आपको गिरवी रखता है उसको हम सिक्योरिटी कहते हैं। और इंटरेस्ट यानी कि बैंक अपना इंटरेस्ट क्रिएट कर रहा है, ऑब्वियस है बैंक ने अपने पास गिरवी रखी तो बैंक का ही इंटरेस्ट है उसमें, बैंक का ही फायदा, बैंक को ही अब उसको संभाल के रखना है। अगर कल को वो कस्टमर नहीं लोन चुकाता है तो मैं उस, उस प्रॉपर्टी से फायदा उठाऊंगा, यानी कि मैं उस प्रॉपर्टी को बेचकर अपना लोन वसूल कर सकता हूं। तो that is known as the security interest. तो क्या दे रखा है, 3 months in case of loans with tenure up to 2 years. अगर किसी लोन का टेनर जो है मैच्योरिटी पीरियड 2 साल तक है तो उसे मिनिमम होल्डिंग पीरियड 3 मंथ होगा सरसाई में रजिस्ट्रेशन करने के बाद से। और अगर 2 साल से ज्यादा तो उसमें मिनिमम होल्डिंग पीरियड 6 मंथ्स होगा, यानी 6 मंथ से पहले मैं किसी भी लोन को टेक ओवर नहीं कर सकता या फिर दूसरे बैंक में ट्रांसफर नहीं कर सकता। ठीक है, ओके, समझ गए मेरी बात, आई होप सो। ठीक है, इमूवेबल मूवेबल दोनों का होता है। ठीक है, अभी आप समझो मेरी बात, कोई भी क्वेरी होगी बेटा मैं सब क्लियर करूंगा। इस न्यूज को समझ लो फ्लो में, है ना, एक बार दिमाग मत लगाओ ज्यादा, जो समझा रहा हूं उसको समझो, कोई भी डाउट होगा मैं क्लियर करके जाऊंगा, फ्लो में बनने दो। 6 months in case of loans with tenure of more than 2 years. ठीक है, ये क्लियर हो गया। अब आपकी सिचुएशन आती है, सर ये तो हो गया कि प्रॉपर्टी के ऊपर कि कोई प्रॉपर्टी गिरवी रखी, अब लोन तो बहुत सारे होते हैं जिसमें प्रॉपर्टी गिरवी नहीं रखते, अनसिक्योर्ड लोन जिनको हम कहते हैं, लाइक 10 लाख तक का मुद्रा लोन होता है, और भी कई सारे। अब दो सीजीटीएमएससी केस में 2 करोड़ तक का लोन हो गया, 5 करोड़ तक का लोन हो गया, उनमें भी प्रॉपर्टी नहीं होती। तो सर अनसिक्योर्ड लोन के केस में क्या, वो भी है। In case of loan where security does not exist or security cannot be registered with CERSAI, the MHP shall be calculated from date of first repayment of loan. जब उसने पहली बार कोई लोन की किस्त या लोन का ब्याज चुका है उस दिन से यहां पर उसका मिनिमम होल्डिंग पीरियड स्टार्ट हो जाएगा और वो फिर यही रहेगा 3 मंथ्स या 6 मंथ्स का। ठीक है, अगर प्रॉपर्टी है तो जिस दिन उस सरसाई से रजिस्टर किया, और सरसाई में रजिस्टर करने की डेट होती है जब आपने लोन दिया है ना, तो लोन देने से पहले आपको एक वक्त होता है, वो लोन का अमाउंट उसके खाते में डालने से पहले आपको सरसाई में रजिस्टर करना होता है, यह अनिवार्यता होती है, मैंडेटरी होता है।
ठीक है, ऐसा नहीं है आप कहोगे सर सरसाई में इसे कर लेंगे, एक महीने बाद कर लेंगे, दो महीने बाद हमारा तो पीरियड बाद में स्टार्ट होगा, नहीं। जब आप उसको लोन देते हो, लोन अकाउंट ओपन हो जाता है, लोन अकाउंट ओपन करने के बाद आप उसको पेमेंट ट्रांसफर करते हो ना, उस लोन अकाउंट ओपन और पेमेंट ट्रांसफर के बीच का जो समय होता है ना, उस टाइम आपको ये सरसाई में रजिस्ट्रेशन करनी पड़ती है, मैंडेटरी है। अगर नहीं करते तो कल को ऑडिट आती है, आप फंसोगे उसमें। Provided further that in case of transfer of project loan, ये प्रोजेक्ट लोन है, बड़े टर्म लोन जो मॉल बनाया, हॉस्पिटल बनाया, स्कूल्स बनाए, बड़ी बिल्डिंग, करोड़ों के जो टर्म लोन होते हैं, उन केस में MHP shall be calculated from date of commencement of commercial operation. अब मान लीजिए मैंने मॉल बनाया, मॉल बनाया तो मॉल बनाने में टाइम तो लगेगा, लोन तो मैंने पहले दिन से ले लिया, मॉल बनाने में दो साल लगेंगे। अब दो साल जब हो जाएगा पूरा का पूरा, जब मतलब जब मॉल यहां पर अपना काम स्टार्ट कर देगा, जब उसका कमर्शियल ऑपरेशन स्टार्ट हो जाएगा, मॉल का मतलब कोई भी ऐसा प्रोजेक्ट, मान लीजिए कोई रेजिडेंशियल प्रोजेक्ट ही हम बना रहे हैं, जब वो बिल्डिंग सारी की सारी खड़ी हो जाएगी, फ्लैट सारे बन जाएंगे, जब वो स्टार्ट हो जाएगा उसमें रहना, जब वो बेचना स्टार्ट कर देगा, उस दिन से उसकी फिर ये एमएचपी स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, नीचे भी यहां पर लिखा हुआ है, नीचे यहां पर जो चीज है एक और मैं आपको बता दूं, आ, अच्छा क्लीन ही होगा, सारा ही हो जाएगा, चलो ठीक है कोई बात नहीं। अरे यार <laughs> हाँ इससे होगा, ठीक है। अब यहां पर in case of the other entities, जो ये पॉइंट लिखा हुआ ना, such loans can not be transfer before completion of six months, अगर और कोई है इस केस में है, अगर ऊपर वाले केसेस के अलावा कोई और केस बनता है तो फिर सिक्स मंथ्स उसके अंदर गाइडलाइन है। अब ये जो आठ नंबर पॉइंट जिसका कलर थोड़ा सा अलग है, ये कलर अलग क्यों है? ये कलर इसलिए अलग है क्योंकि ये जो मेन सर्कुलर आता है ना, जब भी आरबीआई की वेबसाइट पे जो मेन सर्कुलर, आप देखो ये मेन सर्कुलर कौन सी डेट का है, आपको बताता हूं, एक और नई चीज सिखाता हूं। ये मेन सर्कुलर है चौबीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस का। इसके बाद देखो updated as on December अट्ठाईस, अपडेटेड एज ऑन पांच दिसंबर, ये अट्ठाईस दिसंबर वाली जो न्यूज हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। अब ये सर्कुलर तो बहुत बड़ा है, ओरिजिनल इस दिन आया, लेकिन आरबीआई इसको टाइम टू टाइम अपडेट करता रहता है। जब अपडेट करता है तो आरबीआई यहां पर डेट डालता है, यहां पर डेट डालता है और यहां पर भी डेट डाल देता है, और इसी कलर से जो चीज उसने अपडेट की है उसको भी उसी कलर से कर देता है, ताकि लोगों को पता चल जाए कि हाँ भाई ये चीज बदलाव की गई है। I think वो ऊपर चल निकल गई ना, थर्टी नाइन था, ये देखो ये बदलाव किया गया, और यही बदलाव जो अभी किया गया है उसी पर आते हैं हम। यही बदलाव जो ये पॉइंट्स लिखे हैं यही यहां पर लिखे हुए हैं, ये वाले। अब देखो, अब आपको समझ में आ गया minimum holding period, transfer loan exposure समझ में आ गया, ठीक है। ये मत सोचना कि सर एक ही न्यूज है इतनी देर लग गई, अरे कितने कंसेप्ट एक एक करके देखो, कितने कंसेप्ट क्लियर हो रहे हैं, है ना, तो उसके ऊपर फोकस करो। अब देखो अगला पॉइंट पढ़ते हैं। In order to dual secondary market operation of receivables, receivables आ गया एक नया वर्ड, ठीक है, receivables as a part of factoring business as defined under Factoring Regulation Act दो हज़ार ग्यारह has been decided that transfer of such receivables by eligible transfers will be exempted from M H P requirement, exempted subject to following.
अब यहां पर इन पे कंडीशन पे बाद में चलते हैं, पहले हम समझते हैं सर ये क्या रिसीवेबल्स और फैक्टरिंग बिजनेस। अभी तक तो सब आप प्रॉपर्टी की बात कर रहे थे, अभी तक तो आप लोन की बात कर रहे थे, हम तो यही कह रहे थे लोन के केस में लोन ट्रांसफर हो जाता है और उसमें मिनिमम होल्डिंग पीरियड होता है सर, लेकिन इसमें तो किसी तरह के लोन की बात ही नहीं की रखी है। इसमें कहां पर है लोन की बात? कोई लोन की बात नहीं है। लेकिन इसमें क्या बात है, इसमें जो बात कर रखी है वो बात कर रखी है रिसीवेबल्स की और बात कर रखी है फैक्टरिंग बिजनेस की। एक और बैंक्स में मैं हमेशा कहता हूं, बैंक्स में अकेला काम डिपॉजिट या लोन देना नहीं है। आपकी ड्यूटी में हमेशा ऐसा नहीं हो खाते खोल दोगे घर पर आके सो जाओगे, लोन दे दोगे बस that's it. उसके अलावा बैक एंड पे कितने काम होते हैं जो आपको करने हैं। मैं हमेशा कुछ ना कुछ नई चीज आपको ड्यूटी आपकी बताता रहता हूं ना। नॉर्मली आपको चीजें और कोई दिखती हैं लेकिन बैक एंड पे बहुत सारी चीजें। एक और फंक्शन बताता हूं आज, बैंक एक और फंक्शन करता है और वो कहलाता है फैक्टरिंग का बिजनेस, फैक्टरिंग का काम। फैक्टरिंग क्या होती है? फैक्टरिंग यहां पर होती है एक ऐसा मैकेनिज्म जिसके थ्रू बैंक अर्निंग कर सकता है, one of the another source of earning by the bank. और वो क्या है? मान लीजिए मेरा एक बिजनेस है, ठीक है, मैं कोई एक बिजनेस करता हूं। अब बिजनेस जब करता हूं ऑब्वियस उसमें उधारी होगी, मैं किसी को उधारी में पैसा दूंगा, उधार में दूंगा। जब कोई पर्सन मेरे से, मान लीजिए सी पर्सन है, इसने मेरे से उधारी की, ए मेरा बिजनेस है और सी पर्सन ने मेरे से उधारी की, तो ए के लिए सी जो कहलाता है वो क्या कहलाता है? डेटर। बेसिक क्लासेस में मेरी तो एटलीस्ट सुना होगा ये शब्द आपने बहुत बार, ठीक है। ए सी जो है ए के लिए डेटर कहलाता है क्योंकि सी ने ए से उधारी की, ए ने सी को उधार दिया, सी ने ए से उधारी की, तो ए के लिए जो सी है उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं वर्ड डेटर। ए की अकाउंटिंग बुक्स में वो ए जो है उसको डेटर के नीचे यहां पर लिखेगा कि हाँ भाई ये मेरे डेटर्स हैं, इन, इन सी ने, डी ने, ई ने, एफ ने मेरे से उधारी की है, सारे के सारे डेटर्स हैं। तो ग्रुप और सारे का सारे जितने उन्होंने उधारी लिए उनको हम डेटर्स कहेंगे। इसको एक और नाम से जानते हैं और उसको कहते हैं रिसीवेबल्स, जो यहां पर इस न्यूज में लिखा हुआ है, ठीक है, जो यहां पर लिखा हुआ ना रिसीवेबल्स वो यही है, डेटर्स या फिर रिसीवेबल्स। यानी कि इन्होंने उधारी ली है ए से, सी ने बिजनेस में उन्होंने माल दे दिया और उधारी कर ली। अब एक और बैंक क्या बिजनेस करता है इस रिसीवेबल से जुड़ा हुआ, ए को यहां पर इनकेस सी ने कहा कि भाई साहब मैं तुम्हें ना पैसा ना छह महीने बाद दूंगा, छह महीने बाद, तीन महीने बाद, चार महीने बाद, दो महीने बाद, जो भी है इनका फंडा, मान लीजिए छह महीने बाद दूंगा। ए को अचानक से जरूरत आन पड़ी कोई दो महीने बाद पैसों की, उसके बाद पैसों की किल्लत है, कोई भी कारण है, किसी भी वश, ठीक है। अब यहां पर ए क्या करेगा, ए जाएगा बैंक के पास। बैंक के पास जब ए जाता है तो बैंक कहता है, बैंक को ये कहता है कि भाई साहब मेरे पास डेटर्स हैं, मेरे पास रिसीवेबल्स हैं इतने इतने, ठीक है, आप मुझे लोन दे सकते हो? वो कहता है हाँ बिल्कुल दे सकते हैं। कौन सा लोन दोगे, कैश क्रेडिट
होता है ना cash credit loan. CC loan किस लिए दिया जाता है? सीसी लोन इसी केस के लिए दिया जाता है, मेरी डेटर उधारी भाई साहब ज्यादा हो रही है, है ना, मुझे स्टॉक खरीदना है, मुझे वर्किंग कैपिटल की नीड है, है ना, समझ गए, कनेक्ट कर पा रहे हो मेरी पिछली क्लासेस से, है ना। तो अगर आपको वो सीसी लिमिट बैंक ऑफर करता है तो आप कहते हो नहीं मुझे सीसी लिमिट नहीं चाहिए, ठीक है, कुछ और नई चीज बताओ। बैंक कहता है लो जी एक और नई चीज बता देते हैं, और वो क्या चीज है? बैंक कहता है कि आप अपने रिसीवेबल्स को ना मुझे बेच दो, सेल कर दो। कहता ठीक है मैं सेल कर देता हूं, और इस सेल जब आप करोगे तो हम आपको इस रिसीवेबल्स के बदले में पैसा दे देंगे। ये कहता अच्छा ये तो बढ़िया बात है। वो कहता है कि एक, एक करोड़ का रिसीवेबल्स है मेरे, एक करोड़ रुपए मुझे मिल जाएगा। वो कहता है ना बेटा इतनी आसानी से थोड़ी ना जाने दूंगा, तुम इतना मुझे बेवकूफ समझ रहा है, मैं बैंक हूं, कमाई तो करूंगा ही करूंगा, एक करोड़ के तुम्हारे रिसीवेबल्स हैं, मैं तुम्हें एक करोड़ क्यों दूंगा? वो कहता है नहीं लो भाई क्या फिर क्या मिलेगा सर, तुम्हें जरूरत है ना? कहता हाँ जरूरत है। लोन तुमने लेना नहीं, नहीं लेना, ब्याज तुम्हें देना नहीं, नहीं देना, कुछ तो मुझे देना पड़ेगा, तो लो बेटा बेच दो हमें अपने एक करोड़ के रिसीवेबल्स, हम आपको देते हैं अट्ठानवे लाख रुपए, ऐश करो। वो कहता एक करोड़, मेरे तो एक करोड़ के बेचे ना, अट्ठानवे लाख मैं क्यों लूंगा? वो कहता यार कमाल कर रहे हो, कुछ तो हमें भी मुनाफा होगा तभी तो तुम्हें दे रहे हैं। एक तरफ तुम अभी तीन महीने बाद हमसे पैसा लेने आ गए, तुम्हारा पैसा छह महीने बाद तुम्हें मिलना था, जरूरत तुम्हें है, हम तो कमीशन लेंगे लेंगे। वो कहता ठीक है चलो कमीशन ले लो। तो बैंक क्या करता है, इसमें दो लाख अपना कमीशन रख के बाकी उसका अट्ठानवे लाख जो है उसको दे देगा पैसे। टोटल रिसीवेबल कितने थे? एक करोड़ के थे। मैं ये एग्जांपल दे रहा हूं बच्चा, कहीं रियलिटी में समझ लेना कि दो लाख कितना कमीशन होगा, it's just an example, commission vary करता है बैंक टू बैंक, ठीक है, तो कोई फिक्स नहीं है कि आरबीआई ने कह रखा है ये फिक्स कमीशन है, ठीक है। तो दो लाख रुपए बैंक ने कमीशन ले लिया। आप कह रहे हो सर बैंक ने कमीशन ले लिया दो लाख रुपए, लेकिन ये तो भाई ये सी जिसने उधारी की थी ए से, ये पैसा तो बैंक को तो लेना पड़ेगा ना, एक करोड़ अट्ठानवे लाख बैंक कहां से करेगा? बैंक के पास जो होगा, जो ऑब्वियस है ए और सी ने आपस में कोई ना कोई एग्रीमेंट तो किया होगा ना, उधारी ऐसे हवा में तो नहीं ली होगी, कोई इनवॉइसेस होंगे, कोई बिल होंगे। जब ए ने सी को माल बेचा था तो इनवॉइस होगा ना, इनवॉइस यानी कि बिल होंगे। जैसे आप लोग हमारे कोर्स खरीदते हो तो एक आपके पास इनवॉइस आता है ना, रिसिप्ट आती है ना, तो आपके पास प्रूफ है ना कि हमने आ, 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 आपने हमारा कोर्स खरीदा है। कल को मैं आपका कोर्स मान लो कैंसिल कर दूं, मैं रातों रात आपको कहता हूं, लो भाई बेटा सारे सारे बच्चों का कोर्स कैंसिल कर दो, हाँ जी हाँ जी मैं टेक्निकल सारों के कैंसिल कर दो। तुम लोग आओगे बोलोगे सर हमारा कोर्स कैसे कैंसिल हो गया? मैं कहूंगा क्या प्रूफ है तुम्हारे पास? तुमको सर प्रूफ तो है नहीं, लेकिन है तुम्हारे पास, तुम्हारे पास रिसिप्ट है जो तुम्हारे पास आती है, पेमेंट रिसिप्ट आती है ना, तुम्हारे चैट बॉक्स में भी आती है, मेल में भी हो सकता आती हो, तो वो वाली यहां पर रिसिप्ट जो है, वैसा ही दोनों के बीच में एक इनवॉइस हुआ होगा, और ये सारे के सारे इनवॉइस क्या होते हैं, ए से ले लिए जाते हैं बैंक के द्वारा, वो सारे के सारे इनवॉइसेस बैंक के पास आते हैं और बैंक जब समय पूरे होता है छह महीने, तब ये बैंक पहुंच जाता है सी के पास और बैंक सी को कहता है बेटा ये जो इनवॉइस तुम्हारे बीच में एग्रीमेंट हुआ था ना, ये एग्रीमेंट अब तुम्हारा नहीं है, अब हम भी इसमें इन्वॉल्व हैं, अब तुम्हें पैसा जो है वो ए को नहीं देना है, अब हमारे, अब तुम्हारे बाप हम हैं, हमें पैसा लाकर दे दो जो तुमने इससे उधारी लिया था, लाओ भाई एक करोड़ पूरा का पूरा, तुम्हारा समय पूरा हो चुका है, ठीक है, तुम्हारा समय पूरा हो चुका है। और अब यहां पर सी जो है बैंक को एक करोड़ रुपए दे देता है, बैंक ने उसको अठानवे लाख दिए, दो लाख बैंक का कमीशन आ गया, and that's it. This is known as the factoring business. Factoring दो तरीके की होती है, एक होता है रिकोर्स फैक्टरिंग, एक होती है non recourse factoring. Recourse factoring और नॉन रिकोर्स फैक्टरिंग में क्या डिफरेंस है? इनमें डिफरेंस ये है कि इसमें अब देखो रिस्क का डिफरेंस है। कल को सी मुकर जाए, सी कहता मैं तो नहीं देता पैसा, बैंक को कहता मैं तो नहीं देता, मेरे तो हाथ खड़े हैं, है ना। तो इस केस में क्या होता है कि इसमें यहां पर गारंटी दी जाती है, ए कहता कोई बात नहीं अगर नहीं देगा तो मैं खड़ा हूं, और दूसरे केस में यहां पर गारंटी नहीं दी जाती, वो आप वसूलो जैसा आपको चाहिए आप वसूलो सी से, आप अपने मेथड साम दाम दंड भेद लगाओ, हमें उससे मतलब नहीं है। तो ये दो तरह के होते हैं, रिकोर्स और non recourse. I hope so factoring business समझ में आएगा, ये बैंक करता है, ठीक है, समझ गए मेरी बात, क्लियर है अभी तक? क्लियर, ओके डन, चलो आई होप सो क्लियर होगा। अब कुछ और वर्ड्स पढ़ते हैं यहां पर आपके। अब यहां पर हाँ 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 ठीक है, चलो। As a part of factoring business under Factoring Regulation Act 2011 has been decided that transfer of such receivables by eligible transferers by eligible transferers will be exempted from MHP requirement. जो भी यहां पर ट्रांसफर किया गया है रिसीवेबल्स के द्वारा, अब रिसीवेबल्स भी एक प्रकार का लोन ही तो है, बैंक ने उसको पैसा दे दिया और बैंक ने अपने पास उनको लोन को उठा लिया, वो बैंक के लिए अब लोन बन गए ना। सी जो था वो अब बैंक, सी ने पहले ए को पैसा देना तो बैंक को पैसा देना, इनडायरेक्टली हम ये कह सकते हैं ना, सी ने बैंक से ले लिया पैसा, इनडायरेक्टली हम कह सकते हैं ना, ठीक है। तो अब उसके लिए एक प्रकार से ये भी तो ट्रांसफर हुआ, ये भी तो ट्रांसफर हुआ कि ए को पैसा लोन, पहले लोन का पैसा चुकाना था सी को, लोन मतलब पैसा चुकाना था, अब बी को चुकाना है, तो ए ने बैंक को ट्रांसफर तो किया था, और क्या किया था, ट्रांसफर लोन एक्सपोजर ही था, type of transfer loan exposure था। वही चीज कह रहे हैं कि जो ट्रांसफर और लोन एक्सपोजर हुआ है उसको यहां पर जो रिसीवेबल्स के केस में उसको हमने एग्जेम्प्ट कर दिया है एमएचपी से। आरबीआई कह रहा है कि एग्जेम्प्ट कर दिया एमएचपी में, मिनिमम होल्डिंग पीरियड उसमें हमने रखा ही नहीं है कि आप रिसीवेबल्स कभी भी ट्रांसफर कर सकते हो दूसरे बैंक के पास, आप रिसीवेबल्स ले जाके कभी भी ट्रांसफर कर सकते हो, लेकिन उसके अंदर कुछ कंडीशन है। क्या कंडीशन है? Residual
Residual maturity of such receivables at the time of transfer should not be more than 90 days. यानी कि जो रिसीवेबल है उसकी रेजिडुअल मैच्योरिटी यानी कि जो एंडिंग डेट है, एंडिंग डेट यानी कि जब वो रिसीवेबल्स एंड होने वाला था वो डेट यहां पर 90 दिन से ज्यादा पेंडिंग नहीं होनी चाहिए। मतलब इतना लंबा नहीं होना चाहिए कि अभी भाई साहब 90 दिन से ज्यादा पड़े हैं, मतलब कि 3 महीने से ज्यादा नहीं होने चाहिए। 6 महीने पड़े हैं तो वो ट्रांसफर नहीं हो सकता, वो कोई बंदा जो है बैंक को रिसीवेबल नहीं दे सकता है अगर उसमें 90 दिन से ज्यादा का अभी जो पेंडिंग पीरियड है वो पड़ा है। पहली कंडीशन ये। As specified under clauses 10 to 15 of these direction, 10 to 15 क्या है, जो अभी मास्टर डायरेक्शन मैंने खोली थी ना उसके क्लोजेस थे ना, जिसके अंदर हमने तकरीबन वो थर्टी नाइन्थ नंबर क्लोज में मिनिमम होल्डिंग पीरियड पड़ा था, ऐसे उसके क्लोजेस थे ना 10 11 12, तो उन क्लोजेस की बात करें 10 से लेकर 35 नंबर तक के क्लोजेस जो हैं, the transferee conduct proper credit appraisal of the drawee of the bill before acquiring such receivables. यहां पर क्या कह रहा है, जो ट्रांसफरी है जिसने यानी कि बैंक ने वो रिसीवेबल्स को एक्वायर किया है, तो वो यहां पर पूरा प्रॉपर चेक करेगा जिसका वो उठा रहा है, जिसका वो रिसीवेबल उठा रहा है ना, रिसीवेबल्स को पहले चेक करेगा और रिसीवेबल्स भाई साहब पैसा देने लायक भी है कि नहीं है, कल को मेरा पैसा डूब जाए। तो बैंक की यहां पर पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी, बैंक उसको पूरा वेल से चेक करेगा, अच्छे से एनालिसिस करेगा कि ये पैसा मुझे दे पाएगा कि नहीं दे पाएगा। ये मतलब होता है proper credit appraisal. Credit appraisal मतलब जो क्रेडिट शब्द यहां पर बैंक में लोन से संबंधित भी होता है, तो लोन का जो अप्रेजल यानी कि लोन की असेसमेंट यानी कि लोन को असेस करना, कि जज करना कि ये लोन मुझे वापस चुका पाएगा नहीं चुका पाएगा, उसको हम क्रेडिट अप्रेजल कहते हैं। Of the drawee of the bill यानी कि सी, सी इसमें ड्रोई होता है, ठीक है, जो सी था वो ड्रोई है। बिफोर एक्वायरिंग सच रिसीवेबल, उन रिसीवेबल्स को पहले अपने पास लेने से पहले। अकॉर्डिंगली सुटेबल प्रोविजन, अरे भाई प्रोविजो आरबीआई की वेबसाइट भी गलती कपिल सर ने पकड़ी, क्या बात है। Suitable provision has been added to clause 39 of the MDTLE. MDTLE क्या है? एमडीटीएलई है master direction transfer of loan exposure. देखो, देखा ना, provision has been added to, वो वहां पर जो कलर अलग था ना, वो वहां पर लिख रखे कि हमने ऐड कर दिया उस प्रोविजन में, हमने उस क्लोज 39 में, 39 क्लोज नंबर पढ़ा था ना हमने वहां पे, पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था, वहीं यहां पर क्या 39 नंबर एमडीटीएलई में यानी कि ये वाले में हमने ऐड कर दिया थ्रू अमेंडमेंट डेटेड 28 दिसंबर 2023। All other provision shall continue to be applicable as hitherto. Yours faithfully, Vaibhav Chaturvedi ji, Chief General Manager, RBI. And that's it from my side. I hope so कि न्यूज अब क्लियर होगी होगी। एक बार फिर से इस न्यूज को पढ़ लो और मुझे बताओ कि न्यूज समझ में आई के नहीं आई। ये थी हमारी आम जिंदगी। प्रोविजो भी सही है क्या? अरे यार तुम भी ना यार, मैं, मैं शायद आरबीआई को मेल कर देता, पैसा वैसा मिल जाता मुझे गलती निकालने का।
अरे इतने शांत शांत बैठे होते, 200 लोग यहाँ पर सुन रहे हैं मेरी, इतना तुम्हें शानदार चीज बता दी है, हैं अभी भी तुम कह रहे हो सर कुछ आगे से कोई रिप्लाई नहीं कर रहे यार। यहाँ पर तुम्हें कोई मैथ्स रीजनिंग का कंसेप्ट बता दो, अरे वाह सर क्या बात है, मैथ्स रीजनिंग का तुम्हारा कंसेप्ट जिंदगी में काम नहीं आने वाला, उसको तुम शाबाशी देते रहते हो, अरे सर क्या स्क्वायर रूट का फॉर्मूला, अरे सर मजा आ गया। भाई साहब ये तुम्हारी जिंदगी भर की कमाई तुमने मैंने सिखा दी, जिंदगी भर काम आएगी, दुनिया को बताते फिरोगे, तुम्हारे मैनेजर को, तुम्हारे सीजीएम को ये ऐसे ऐसे होता है, वो तुमसे पूछेंगे तब, या कोई ऐसा कस्टमर आ गया तुम्हारी ब्रांच में, वहां पर तब तुम्हें वाई वाई होगी, वहां पर स्क्वायर रूट बताने पे वाई वाई नहीं होगी। और यहां पर हाँ ठीक है सर समझ में आ गया, हाँ ठंड बहुत है सर, कमेंट करने में मजा नहीं आ रहा, ठीक है, हाँ ठीक है सर, हो गया सर, कोई नहीं, मैं भी यहाँ तुम भी यहाँ, मैंने नौकरी कर रखी है, मुझे तो पता है तुम्हें बाद में क्या क्या दिक्कतें आने वाली है, कुछ दिक्कतों का सोल्यूशन बता देता हूँ तुम्हें, नहीं उसके वैल्यू रखनी अपने को है, अपने पढ़ा कर निकल जाएंगे। अब पूछो कोई सवाल है, कोई मन में कोई शंका है तो पूछो इस लोन से जुड़ी हुई, कोई भी किसी भी तरह का कोई समझ नहीं आए, कोई लाइन समझ नहीं आए, मतलब ये मत बोलना सर एक बार दोबारा समझा दो, कोई भी कुछ भी कहीं पर कोई दिक्कत है, पर ये तो दूसरे बैंक का बिजनेस खींच रहा है, गलत है, नहीं बेटा गलत नहीं है, आरबीआई ने इसको प्रोविजन दे रखा है, ठीक है। बैंक के कस्टमर बैठने के लिए सिटिंग अरेंजमेंट करें, अच्छा कर लेना भाई सिटिंग अरेंजमेंट, फिर तुम जब आएंगे ना वो। हाँ, रिसीवेबल और बिल डिस्काउंटेड में क्या डिफरेंस होगा? बहुत बढ़िया, सेम ही होता है शीतल। बिल डिस्काउंटेड क्या होता है कि बिल डिस्काउंटेड जरूरी ना बैंक के साथ ही हो, समझ रहे हो ना। जो कॉमर्स, कॉमर्स की टर्म में मैं बोलूँ ना, बिल डिस्काउंटेड एक बेसिक ना वो है, आ, एक बेसिक कंसेप्ट है, उसी कंसेप्ट के ऊपर ये रिसीवेबल या फैक्टरिंग बिजनेस वर्क करता है, ठीक है। जैसे हम कहते हैं ना यूपीआई, यूपीआई का इंटरफेस है जिसके ऊपर बहुत सारी एप्स काम करती है, तो वही चीज है बिल डिस्काउंटिंग जो मैंने समझाया बिल डिस्काउंटिंग ही है, लेकिन उसको समझाया मैंने बैंक के कंटेक्स्ट में, तो वहां पर जाकर ये डिस्काउंटिंग और रिसीवेबल्स या फिर फैक्टरिंग बिजनेस कहला देते हैं, ठीक है।
Sir gold loan purchase किया था विदाउट डीमैट के आईसीआईसीआई बैंक के ऐप से, बट कुछ भी रिसिप्ट नहीं मिला, एक रजिस्टर नंबर मिला तो उसको यार ये नहीं पता कश्यप मुझे यार जो तुम पूछ रहे हो। Secondary operation, secondary market operation बेटा वो होता है ना आपकी जो, जब भी आप किसी कैपिटल मार्केट स्टॉक मार्केट में डील करते हो तो आपका एक प्राइमरी मार्केट जहां पर आप फर्स्ट बार कोई चीज परचेज करते हो तो उसको हम प्राइमरी बोलते हैं, है ना। जब उसी चीज को दोबारा से डील किया जाता है, दोबारा सेल परचेज किया जाता है तो सेकेंडरी मार्केट बोलते हैं। यहां पर ये जो सेकेंडरी मार्केट वर्ड है, ये सेकेंडरी मार्केट वर्ड उसी से रिलेटेड। जो फैक्टरिंग बिजनेस होता है, ये फैक्टरिंग बिजनेस बेसिकली बैंक का बिजनेस नहीं है। बैंक के पास कस्टमर जरूरी नहीं आएगा कि आप बैठे बैठे बैंक के पास बिजनेस आएगा। हमारे पास बहुत सारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स होते हैं जहां पर कोई ऐसा कस्टमर जो है वो रिसीवेबल्स देना चाहता है। ट्रेड्स नाम का जैसे एक प्लेटफॉर्म है, उस पर वहां पर वो कस्टमर हमें देना चाहता है, बैंक उस रिसीवेबल को एक्सेप्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा है। ऐसे कई सारे बायर, कई सारे सेलर होंगे उस प्लेटफॉर्म पे, तो that is a secondary market. तो सेकेंडरी मार्केट है यहां पर रिसीवेबल्स की भी, रिसीवेबल्स की सेकेंडरी मार्केट अवेलेबल है। ऐसा नहीं है कि कस्टमर लोकल का कस्टमर आएगा तुम्हारे पास कि भाई साहब ये ले लो मेरे से, कोई भी कहीं से भी आ जाए तो उसके लिए एक पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म बनाया गया, उस प्लेटफॉर्म पे ये डीलिंग होती है आपस में। So that is why the word is used here the secondary market operation, ठीक है, जो कि लिंक करो capital market stock market, capital market stock market जिसमें आप डील करते हो ना डेली बेसिस पे सेल परचेज करते हो चीजों को, वो सेकेंडरी मार्केट होता है, राइट। क्वेश्चन किस तरीके से आएगा बेटा? क्वेश्चन जो है ना, पहली बात तो मैं सारा का सारा यहां पर बता चुका हूं बीच बीच में। क्वेश्चन इसमें से कुछ भी, अब इनमें कंडीशन पूछ लेंगे, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आएगा, ये कंडीशन पूछ लेंगे, इसमें से आपसे पूछ लेंगे कि कौन सी कंडीशन बनी है, कौन सी नई कंडीशन बनी है, कितने दिन का किया गया, 90 डेज का किया गया, 60 डेज का डेज पूछ लेंगे। वही है ना, इसमें है क्या, क्लोज नंबर पूछ लेंगे, क्लोज नंबर तो नहीं पूछेंगे, ठीक है, या फिर ये पूछ लेंगे कि कौन से इंस्टीट्यूशंस के लिए किया गया, इस तरह क्वेश्चन। बाकी मैं आरबीआई क्विज में दूंगा ही आपको क्वेश्चंस, पिछले RBI Corner के क्विजेस भी मैंने लगाए हैं, Crossword में अवेलेबल है, इसका भी क्विज आपका आ जाएगा, है ना, तो उसमें आपको क्वेश्चंस की क्लैरिटी और मिल जाएगी। ओके चलो that's it, आगे बढ़ते हैं, अगले न्यूज पे चलते हैं। I hope so मैंने सब बता दिया है। चलो गिव अवे करेंगे, करेंगे यार, गिव अवे, गिव अवे की पड़ी रहती है जब देखो, काम का नहीं, धंधा नहीं तुमने संभालना, पढ़ाई कर लो, गिव अवे खरीद लो, गिव अवे चाहिए तुम्हें खरीद लो, मॉक टेस्ट मिल रहा है तुम्हें, दुनिया भर के मॉक टेस्ट खरीद लोगे तुम, हैं, दुनिया भर के तुम्हारे वो मॉक टेस्ट है, दो कंपनी, तीन कंपनी, पांच कंपनी, तुम्हारे टीचर खुद जो चीजें देख देख के बना रहे हैं, क्वेश्चन चूज चूज करके दिल्ली में से डाल रहे हैं, उसकी फॉर्मेशन कर रहे हैं यहां पर, वो तुमने मॉक टेस्ट नहीं खरीदना। टीचर में विश्वास नहीं है, दूसरी कंपनी से विश्वास है। क्यों? क्योंकि तीसरे बंदे ने बोल दिया ये कंपनी में मॉक टेस्ट बढ़िया है। वो शुरू से वो कहता है ना, रघुकुल रीत चला आई, वैसे ही किसने बोल दिया पिछले साल मैं इससे पढ़ा था, पिछले साल Learning Niti के थे ही नहीं, तो वो बोलेगा क्यों? इस बार आए हैं विश्वास करके तो अगले साल तुम बोलोगे, पक्की बात है, तो खरीद लो। गिव अवे में चाहिए, गिव अवे मिलेगा एक को, तुम गिव अवे का वेट करते रहोगे, हैं तीन सौ पैंसठ दिन तो सर गिव अवे देंगे तब खरीदेंगे। अरे खरीद लो, क्या पता गिव अवे में रिफंड में आ जाए, रिफंड में भी आ जाएगा, हैं। चलो, एक बार खरीदा था पर आपने फ्री, मैंने कब फ्री कर दिया? मैंने तो नहीं फ्री किया कभी। आप नोटबुक्स भाई साहब छः छः महीने एक एक साल चलाने के बाद फ्री किया था उसको। चलो अच्छा, अगली न्यूज़ क्या है? अगली न्यूज़ है आपकी क्लासिफिकेशन एमएसएमई। क्या न्यूज़ क्या थी? बस यही थी क्या? क्लासिफिकेशन एमएसएमई थी बस। अच्छा, क्लासिफिकेशन एमएसएमई, ठीक है। देखो क्या है क्लासिफिकेशन एमएसएमई। सबसे पहली चीज इंपॉर्टेंट क्या पढ़नी है कि ये सर्कुलर किसको एड्रेस किया गया है, ठीक है, वो पढ़नी है। आरआरबी नहीं है इसमें, ध्यान रखना, एग्जाम में आता है तो आरआरबी नहीं है इसमें। इस न्यूज से रिलेटेड गाइडलाइन जो है आरआरबी को नहीं दी गई है। Small finance bank, local area bank और शेड्यूल कमर्शियल बैंक को दी गई। पहला क्वेश्चन तो यहीं पर ही एंड हो जाता है हमारा, ठीक है। उसके बाद नीचे देखेंगे कोई हमारी एक्ट वैक्ट है नहीं है कोई एक्ट, तो अगर होता तो उससे रिलेटेड दूसरा क्वेश्चन बन जाएगा। तो, तो ये फिक्स है अपना, दो क्वेश्चन तो अपने फिक्स है कि ऐसे बनेंगे। अब पढ़ते हैं क्या है इसमें दे रखा है। Please refer to para 2.4 to 2.7 master direction lending to MSME, ये ये डेट की है, inserted in terms of this one on the new definition of MSME, ठीक है, ओके, हाँ ठीक है ठीक है ठीक है। उद्यम, अच्छा एग्जिस्टिंग ये दे रखा था इन्होंने, ये किया था, और रिवाइज्ड इन्होंने ये किया था, ठीक है। पढ़ लिया, फटाफट पढ़ो एक बार, समझ में आ गया? अगर आ गया समझ तो अगले में चलते हैं फिर। बताओ भाई समझ में आया? निन्यानवे लिया हो Studyniti का, निन्यानवे लिया हुआ है, निन्यानवे तुम्हारा इकतीस जनवरी को खत्म हो रहा है बंधु, पता है तुम्हें? निन्यानवे लिया हुआ है, हैं? मुझे समझा रहे हो, गुरु हूं तुम्हारा। निन्यानवे लिया हुआ है Studyniti का, वैलिडिटी तो देख ले बंधु उसकी इकतीस जनवरी है, फिर क्या करेगा, आएगा तो यहीं। अच्छा तुम्हें तो गिव अवे मिला था, तुम्हारा गिव अवे कैंसिल करूंगा, ज्यादा हो रहा है। तुम्हें गिव अवे मिला था ना, गिव अवे में Learning Niti तुम्हें फ्री में मिला ना रमनदीप, हाँ मैडम ने दिया था तुम्हें। हाँ जी नमस्कार नमस्कार। हर्षल सर ने मिस कर दी न्यूज़ पिछली, कितनी शानदार बताई थी। सी ए पी डी एफ इस क्लास के बाद दे देता हूँ। बताओ बताओ समझ में आया कि नहीं आया?
अरे प्रणाम वालों, न्यूज समझ में आई कि नहीं आई, ये पूछ रहा हूं तुम्हें, प्रणाम। चलो आ जाओ, पता नहीं क्या कर रहे हो तुम। इस न्यूज में बेसिकली क्या है, इस न्यूज में सबसे पहले बात की गई है आपकी micro small and medium enterprises की, ठीक है। उनसे रिलेटेड एक गाइडलाइन यहां पर निकाल ली गई कि जो micro small and medium enterprises हैं उन, उनको लेकर यहां पर एक अमेंडमेंट किया गया बैंकिंग ट्रांजैक्शन से जुड़ा हुआ। देखो सबसे पहले तो टुकड़ों में वही समझेंगे। सबसे पहले हम समझते हैं एमएसएमई होता गया, micro small and medium enterprise की डेफिनेशन, ठीक है, उसके ऊपर बात करते हैं, फिर सारी, फिर आगे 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 हम चलेंगे। तो यहां पर master direction lending to MSME खोल लेता है, इसी के अंदर डेफिनेशन पक्का दे रखी होगी उन्होंने, होनी तो चाहिए, नहीं होगी तो बेइज्जती हो जाएगी, दे रखी है। देखो फिर से कलर चेंज हो गया ना, तो ये देखो इन्होंने क्या किया है, देखो 28 दिसंबर को इन्होंने अपडेट किया, ये ये डेट है जिनमें अपडेशन हुआ है, और ओरिजिनल सर्कुलर ये देखो 2017 का था, उसके बाद चेंजेस हुए। तो एमएसएमई की इन्होंने डेफिनेशन यहां पर दे रखी है कि micro small and medium enterprises हम किसको कहते हैं। माइक्रो एंटरप्राइजेस उसको कहते हैं जहां पर एक प्लांट एंड मशीनरी के अंदर इन्वेस्टमेंट और इक्विपमेंट में इन्वेस्टमेंट जो है वो 1 करोड़ से ज्यादा नहीं होती है और टर्नओवर जिसका 5 करोड़ से ज्यादा नहीं होता एक साल में। यानी कि कोई भी ऐसा बिजनेस जिसमें हमने कोई इन्वेस्टमेंट की है, अब प्लांट एंड मशीनरी का मतलब ये नहीं है कि जरूरी नहीं है कि सारे सारे वो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स की हम बात करें। नॉर्मल मान लीजिए मेरा अपना, मान लीजिए Learning Niti है, ठीक है, अब Learning Niti हमने स्टार्ट किया, Learning Niti हमने स्टार्ट किया, हमारी इन्वेस्टमेंट इसमें इक्विपमेंट्स की क्या है, मैंने बोर्ड लगाया, मैंने कंप्यूटर लिया, कैमरा लिया, ये लिया, वो लिया, ये लाइट्स वाइट्स लगाई, सब कुछ लगाया, इन सब इक्विपमेंट्स, हर्षल सर ने बोर्ड बोर्ड लगाया, सब कुछ। तो ये दोनों के दोनों जगहों पर जो इंस्ट्रूमेंट्स, जो इक्विपमेंट्स लगे हैं, इन सब का टोटल, यानी कि हमने जो इन्वेस्टमेंट की है इन इक्विपमेंट्स में, वो अगर 1 करोड़ से कम है, और साथ ही साथ अगर हमने जो आप लोगों को सामान बेचा ना, सामान मतलब जो हमने आपको Courses सेल किए हैं, उनकी जो संख्या है साल की, वो अगर 5 करोड़ से ज्यादा नहीं है, दोनों अगर कंडीशन मीट होती है तो हम एक माइक्रो एंटरप्राइजेस है, है ना, ठीक है। अगर हमने जो इक्विपमेंट में खर्चा किया है वो 10 करोड़ से ज्यादा है, 10 करोड़ से ज्यादा नहीं है, यानी कि 1 करोड़ और 10 करोड़ के बीच में है, ठीक है, और हमारी टर्नओवर जो है 5 से 50 के बीच में है, तो हम एक स्मॉल एंटरप्राइज है। और अगर हम ने जो खर्चा किया है वो 10 करोड़ और 50 करोड़ के बीच किया है, और हमारा जो एनुअल जो सामान हमने बेचा है आप लोगों को वो 250 करोड़ से ज्यादा नहीं है, तो हम एक मीडियम एंटरप्राइज है 50 से 250 के बीच में, और अगर इससे ऊपर चला जाता है तो लार्ज एंटरप्राइज है। अब मुझे आप ये बताओ कि हम माइक्रो में स्टैंड करेंगे, स्मॉल में स्टैंड करेंगे, मीडियम में? Learning Niti किस में आएगा, माइक्रो एंटरप्राइज है कि स्मॉल एंटरप्राइज है कि मीडियम एंटरप्राइज है, है ना? जरूर बताना कमेंट सेक्शन में मुझे। देखते हैं कितना दिमाग चलता है, कितना कॉमन सेंस है आपके अंदर।
है ना। तो यहां पर आपका ये micro small and medium enterprise की डेफिनेशन। अब क्या होता है कि एमएसएमई है, जितने भी एमएसएमई है, जो भी बिजनेस स्टार्ट कर रहा है, उसको यहां पर अपना कहीं ना कहीं रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। अब ऐसे थोड़ी ना मैं एमएसएमई डिक्लेयर कर दूंगा भाई मैं तो माइक्रो एंटरप्राइज हूं, है ना, कैसे पता लगेगा। उसको अपना रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता है। उसको रजिस्ट्रेशन कराने के लिए पहले अलग अलग लेवल पे अलग अलग चीजें यहाँ पर शुरुआत की गई थी पिछली सरकारों के द्वारा, पिछले गवर्नमेंट के द्वारा, धीरे धीरे इनमें कुछ तब्दीलियां आती रही। अभी जो लेटेस्ट फिलहाल जो चीज चल रही है, जिसमें एक कोई भी ऑर्गेनाइजेशन जब एक बिजनेस स्टार्ट करती है, लाइक the Learning Niti ने जब अपना बिजनेस स्टार्ट किया तो उन्होंने कहां रजिस्ट्रेशन कराया, कैसे होगा, कैसे उसका ऑफिशियल एक रजिस्ट्रेशन है। जैसे तुम्हारा रजिस्ट्रेशन क्या है, आधार कार्ड, वोटर आईडी, तुम्हारा एक रजिस्ट्रेशन, तुम्हारी पहचान है ना। वैसे हमारे बिजनेस की क्या पहचान है, तो बिजनेस की पहचान को करने के लिए अपने आप को रजिस्टर हम कराते हैं। कहां पर कराते हैं हम अपने आप को? उद्यम एक रजिस्ट्रेशन पोर्टल है, उद्यम पोर्टल, उद्यम पोर्टल, ये नाम भी लिखा उद्यम पोर्टल, यहां पर अपने आप को रजिस्टर कराते हैं। इस पे जब रजिस्ट्रेशन कराते हैं तो एक सेल्फ रजिस्ट्रेशन होता है, हमें सारी डिटेल्स वहां पर लिखनी होती है। उसके अंदर हम अपने इक्विपमेंट्स की डिटेल और अपनी टर्नओवर की डिटेल भी हम वहां पर लिख देते हैं कि इतनी एक्सपेक्टेड टर्नओवर। अब बिजनेस स्टार्ट करूंगा तो उस वक्त तो टर्नओवर होगी नहीं, एक्सपेक्टेड टर्नओवर लिख दे तो इतनी होगी। तो उसके अकॉर्डिंग मेरा एक सर्टिफिकेट जनरेट होकर कुछ दिन बाद आ जाता है। उस सर्टिफिकेट के ऊपर मेरी संस्था को यहां पर क्लासिफिकेशन दे रखा होगा, या तो माइक्रो का या स्मॉल का या मीडियम का। जो मैं फीडिंग करूंगा डाटा उसी के अकॉर्डिंग वो लोग मुझे micro, small and medium enterprises का दर्जा दे देंगे। ठीक है, तो ये मेरा एक उद्यम सर्टिफिकेट मेरे पास होता है एज अ प्रूफ कि मेरा ये बिजनेस है, Learning Niti के नाम से है, प्रोपराइटर ओनर उसका ये है, उसका एड्रेस ये है और ये सब चीजें हैं और वो माइक्रो एंटरप्राइज है और भी बहुत सारी चीजें लिखी होती है। अगर आपको जानना हो तो गूगल में जस्ट सर्च करना उद्यम सर्टिफिकेट सैंपल, है ना, उद्यम सर्टिफिकेट सैंपल ये लिखना, तो आपको वो एक पन्ने का होता है, एक पेज का होता है, कलर सा होता है, वो आपको दिख जाएगा। ठीक है, समझ गए? अभी तक गेस नहीं कर पाए तुम लोग, माइक्रो नैनो है ना, नॉट इवन माइक्रो, लार्ज मीडियम होगा, बहुत पैसा है, क्या बात है, है ना। <laughs> ठीक है, सो यहां पर आपका क्या है कि एमएसएमई ईडी एक्ट 2006 के तहत ये सब चीजें डिफाइंड है। ओके, तो ये तो हो गया एमएसएमई के बारे में, उद्यम रजिस्ट्रेशन आपके पास आ गया। अब यहां पर वापस चलते हैं इसके ऊपर, किसके ऊपर, इसके ऊपर वापस चलते हैं हम इस न्यूज के ऊपर। न्यूज में क्या कहा गया है? न्यूज में यह कहा गया है that is the
All the above enterprises are required to register online on Udyam registration portal and obtain the Udyam registration certificate. ये तो एग्जिस्टिंग गाइडलाइन थी। रिवाइज्ड गाइडलाइन इन्होंने क्या की है, all the above enterprises are required to registered online on Udyam registration portal and obtain the Udyam registration certificate. यहां तक तो सेम है, आगे एक लाइन जोड़ दी गई है फॉर पीएसएल। पीएसएल का मतलब है priority sector lending purposes, bank shall guided by classification recorded in Udyam registration certificate. Banks के द्वारा यहां पर आरबीआई ने सभी सभी बैंक्स को इंस्ट्रक्शन दी है किससे संबंधित, प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग से संबंधित। बैंक को यह कह रखा कि आप प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के तहत जो भी आपके टारगेट्स हैं उनको अचीव करो। उम्मीद ये है कि उम्मीद यही करता हूं कि प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के चैप्टर्स आपने मुझसे पढ़े होंगे, चाहे यूट्यूब पे चाहे कहीं पर भी आपने डेफिनेटली प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग पढ़ी होगी। तो वो बहुत बड़ा चैप्टर है, अभी मैं यहाँ पर वो डिस्कस नहीं करूंगा। उन प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के तहत सभी बैंक्स को इंस्ट्रक्शन दी गई कि मिनिमम इतने प्रतिशत आपको इन सेक्टर्स को देना है। अगर ये टारगेट्स आपके इन सेक्टर्स के पूरे नहीं होते तो हम आपसे कुछ ना कुछ वो जो बचता है पैसा प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग का टारगेट पूरा नहीं हो तो पैसा कहीं और वो नाबार्ड के आरएफ जो अकाउंट होता है नाबार्ड का, आ, उसमें रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर वाला अकाउंट होता है, उसमें इन्वेस्टमेंट करा देते हैं, या फिर प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग सर्टिफिकेट आपको खरीदने पड़ते हैं वो। तो उन्हीं सेक्टर्स में से एक सेक्टर होता है एमएसएमई का सेक्टर, कि एमएसएमई सेक्टर को भी अगर आपको लोन देना है और लोन देते हो तो वो भी हम प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग में पूरा कर लेंगे। अब मुझे ये बताओ कि मैं किसी एंटरप्राइजेस को अगर लोन दे रहा हूं, मैं उसको कैसे जस्टिफाई करूंगा कि वो एमएसएमई है? मेरे पास कोई आया, मैं उसको कैसे देखूंगा कि भाई साहब एमएसएमई में है क्या नहीं है? वो कह देता है मैं तो हूं एमएसएमई में, लेकिन उसका रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट में क्या उद्यम रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट ले लूंगा उसका, और उसमें अंदर लिखा होगा माइक्रो है, स्मॉल है या फिर मीडियम है, उसके बेस पर मैं जज कर लूंगा। वही यहां पर बात कर रहे हैं कि अगर आपको एमएसएमई जो उसको आपने लोन दिया उसको अगर एमएसएमई क्लासिफाई कर रहे हो तो उसका उद्यम रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आपको लेना अनिवार्य कर दिया गया है। तभी आपका जो, जो द्वारा उसको लोन दिया जाएगा पीएसएल के अंदर या लोन दिया जाएगा उसको हम पीएसएल में काउंट करेंगे। आरबीआई कहता है अगर आपने उससे उद्यम रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट नहीं लिया और उसको आपने अपने जो अकाउंट्स हैं उसके अंदर अगर आपने उसको फीड नहीं किया, जो हमारा सॉफ्टवेयर है उसके अंदर अगर आपने उस उद्यम रजिस्ट्रेशन पोर्टल का नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर सब कुछ नहीं डाला तो क्या होगा, तो यहां पर आपका तो क्या होगा, तो उद्यम रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट नहीं डाला तो आपका हम वो पीएसएल में काउंट नहीं करेंगे, तो पीएसएल का टारगेट आपका वो वाला नहीं काउंट किया जाएगा। अब micro small and medium enterprises की बात करें तो उसमें कौन कौन से लोन आते हैं। लाइक दी मैंने स्टार्टअप को लोन दिया, किसी स्टार्टअप को लोन दिया 50 लाख रुपए तक का लोन अगर मैं किसी स्टार्टअप को देता हूं ना तो वो मेरे एमएसएमई का पीएसएल का टारगेट जो है प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग का टारगेट वो पूरा करता है। इसी तरह से एक ग्रीन क्रेडिट कार्ड होता है, जीसीसी लोन होता है, एक टाइप ऑफ लोन होता है, वो अगर मैं देता हूं तो वो प्रायोरिटी सेक्टर के अंदर आता है। इसी तरह से 8-10 पॉइंट्स और होते हैं, जिस जिस टाइप का अगर मैं लोन देता हूं इन इन पर्टिकुलर एमएसएमईज को तो वो मेरे प्रायोरिटी सेक्टर के अंडर कवर हो जाते हैं।
ठीक है, आई होप सो कि ये पॉइंट समझ में आ गया होगा। यही चीज यहां पर लिखी हुई है कि आपको उनका सर्टिफिकेट लेना है, अपलोड करना है, तभी हम मानेंगे कि वो पीएसएल में आता है, नहीं तो नहीं मानेंगे। क्लियर है ये खबर? एक बार दोबारा से पढ़ लो, कोई दिक्कत कोई डाउट है तो पूछ लो मुझसे। समझ गए? Okay done. GST registration must है बिजनेस के लिए? नहीं बेटा, जीएसटी रजिस्ट्रेशन तभी मस्ट होता है किसी बिजनेस के लिए जब उसका एनुअल टर्नओवर 20 लाख से ज्यादा होता है, 20 लाख या 40 लाख। अगर आप कोई एक प्रोफेशनल बिजनेस कर रहे हो तब आपका जो एनुअल टर्नओवर अगर 20 लाख से ज्यादा है तब आप जीएसटी रजिस्ट्रेशन कराइए। अगर आप नॉर्मल ट्रेडिंग बिजनेस कर रहे हो, कोई सामान वामान बेचने का बिजनेस कर रहे हो, तो 40 लाख रुपए से ऊपर अगर आपकी साल की सेल जाती है तब जीएसटी सर्टिफिकेशन कराइए, नहीं तो तब तक जीएसटी सर्टिफिकेशन जरूरी नहीं है। अब जीएसटी सर्टिफिकेशन नहीं है तो फिर क्या होगा हमारे पास अल्टरनेट? तो उद्यम ही बनाना पड़ेगा। अब बैंक में अकाउंट खुलवाने जाते हो तो बैंक में अकाउंट खुलवाते हो किस क्या देते हो? Aadhaar card, PAN card, PAN card तो नहीं, आधार कार्ड, पासपोर्ट वगैरह, ड्राइविंग लाइसेंस ये दे सकते हो, तो इससे आपका अकाउंट खुलेगा। अब जिस बिजनेस का 40 लाख का टर्नओवर नहीं है, <clears throat> उसका जीएसटी नहीं है, तो जीएसटी के बिना क्या बैंक अकाउंट नहीं खोलेगा? खोलेगा, उसका उद्यम रजिस्ट्रेशन लेकर आओ, बैंक अकाउंट खोलेगा, क्यों नहीं खोलेगा? हाँ, लेकिन करंट अकाउंट के केस में हम लोग क्या करते हैं, हम लोग खुद जाकर वेरीफाई करते हैं लोकेशन। नॉर्मल सेविंग अकाउंट में आप घर में नहीं जाते उसके अकाउंट खोलने के लिए, या घर में चेकिंग करने नहीं जाते उसके, लेकिन करंट अकाउंट के केस में हम घर पर जाते हैं, घर पर उसका जो एरिया जहां पर वो काम कर रहा है, घर पर सॉरी उसके बिजनेस प्लेस पर जाते हैं, बिजनेस प्लेस में जहां पर वो काम कर रहा है उसकी फोटो वोटो लेते हैं और वो हमारे अकाउंट ओपनिंग में उसको अटैच करते हैं, तो एक बिजनेस का वेरिफिकेशन वैसे हो जाता है। ठीक है,
Is there any option to upgrade your crossword? नहीं बेटा सुनील, कोई ऐसा ऑप्शन नहीं है, ठीक है, समझ गए? Okay done. प्रॉफिट और टर्नओवर में डिफरेंस क्या है बेटा? प्रॉफिट होता है जो प्रॉफिट आपका मुनाफा कंपनी का, टर्नओवर होता है आपकी सेल्स। मान लीजिए आपने मुझे कोर्स दिया है, मुझे पैसा जो आप लोगों ने दिया है वो कितने पैसा दिया, एक मान लीजिए मेरा कोर्स है वन थाउजेंड का, फॉर एग्जांपल मेरा कोर्स है पूरा का पूरा साल का, है ना, आपने मुझे वन थाउजेंड रुपीज दिया, ऐसे आपने मान लीजिए सौ बच्चों ने मेरा खरीद लिया पूरे साल में, तो मेरे पास यहां पर कितना पैसा आ गया, एक लाख रुपए आ गया। तो एक लाख तो मेरा हो गया टर्नओवर, ठीक है। अब इसमें से मेरा एक लाख रुपए से मेरा खर्चा, जो मैंने सैलरी वैलरी देनी है बच्चों को, है ना, जो मेरे साथ काम करते हैं, कंटेंट बनाते हैं, क्विज होता है, ये है वो है, जो मेरी ऐप का खर्चा है, वो सब खर्चा निकालकर मेरी जेब में बचता है मान लीजिए दो हजार रुपए, है ना। तो जो मेरी जेब में बचेगा वो मेरा प्रॉफिट होगा। तो साल का मुझे सिर्फ दो हजार रुपये प्रॉफिट हो रहा है, है ना, ठीक है, इतना ही है बस। इसलिए कहता हूं खरीद लो यार, गरीबी आ रही है, समझ गए। हाँ, जीएसटी रजिस्ट्रेशन वाले भी, उद्यम सर्टिफिकेट तो मस्ट है, वो तो लेते लेते हैं, उद्यम वाला तो सभी लेंगे, ठीक है। पीएसएल के टारगेट एनुअल होते हैं। मैंने अभी बेटा बोला ना ईशान की बीस लाख तक अगर आप प्रोफेशनल बिजनेस करते हो, प्रोफेशनल मतलब मैं अगर टीचिंग ही बात करूं तो teaching is a kind of professional, doctor है, वकील है, चार्टेड अकाउंटेंट है, ये दीज आर प्रोफेशनल बिजनेस. तो अगर इनका जो प्रोफेशनल बिजनेस है बीस लाख से ऊपर का टर्नओवर जाता है तो जीएसटी मस्ट है। अगर ट्रेडिंग जैसे परचून की दुकान है तुम्हारे आसपास, कोई तुम सामान लेते हो खाने पीने का, मार्ट से लेकर आए, कोई रिलायंस से लेकर आए, कुछ भी लेकर आए, तो उनका अगर बिजनेस चालीस लाख से ऊपर जाता है ट्रेडिंग बिजनेस का, तो वो जीएसटी सर्टिफिकेशन मस्ट है, ठीक है। निखिल, वो दोनों का पैटर्न अलग अलग है, आपको जो समझ में आए वो आप खरीद सकते हो, है ना, कंटेंट मिल जाएगा सब में। इतना गलत नहीं बोलना था सर, इतना, इतना गलत, गलत मतलब क्या चीज मैं समझा नहीं, झूठ भी ठीक से बोलिए, कौन समय, अच्छा अच्छा प्रॉफिट, <laughs> अच्छा अरे यार अब एक बैलेंस शीट निकाल के दिखाऊं क्या तुम लोगों को, है ना। हाँ सर्विस, वही सर्विस। चलो आगे चले, अगले में चले। समझ में आया, मजा आया?
Payment infrastructure development fund extension of scheme. अभी आज तक हमने दो न्यूज पढ़ी है, कहीं समझ के कहना सर दो न्यूज कर ली सर, दो न्यूज, सिर्फ दो न्यूज हुई है। ये तो देखो दो न्यूज में कितने सारी टर्म्स तुमने पढ़ी यार, आज कितनी सारी टर्म्स हमने कर ली, बहुत सारी टर्म्स कर ली ना। एक और टर्म बताऊं, एक और टर्म बता देता हूं, एकदम से दिमाग में आई। हाँ, एमएसएमई के अंदर मैंने क्या कहा था, एमएसएमई अंडर मैंने कहा था कि स्टार्टअप्स जो हैं उनको यहां पर लोन दिया जाता है पचास लाख तक का, वो पीएसएल में आता है पचास लाख तक लोन। स्टार्टअप्स किसको कहते हो? जो एक नया धंधा स्टार्ट करते हो तो उसको स्टार्टअप क्या देते हो? कोई भी आया, आज मैंने मैंने यार एक्चुअली क्या है कि मैं दोस्त से पूछ रहा था क्या स्टार्ट, मैंने स्टार्टअप कर रखा है। स्टार्टअप की डेफिनेशन, उस दिन एक केस हुआ था, अगर आप पुराने स्टूडेंट हो तो आपको याद होगा, मैंने केस आपसे डिस्कस भी किया था, क्या मैं बात कर रहा हूँ, है ना, वो मैं अब दोबारा नहीं बात करूंगा, है ना। स्टार्टअप क्या होता है बेसिकली, और क्या है ये, हाँ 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 हाँ, स्टार्टअप हम एक ऐसे बिजनेस को कह सकते हैं जो बिजनेस दस साल से पुराना नहीं होना चाहिए, ठीक है, दस साल से पुराना नहीं होना चाहिए, ओके। दूसरा, दूसरी कंडीशन इसमें यह है कि उसका जो टर्नओवर है वो सौ करोड़ से ज्यादा नहीं होना चाहिए। वो एक प्रोपराइटर, सॉरी प्राइवेट लिमिटेड या फिर एक पार्टनरशिप या फिर एक लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप होती है, इसी में रजिस्टर होनी चाहिए। अगर वो एक यहां पर प्रोपराइटर है तो वो स्टार्टअप नहीं हो सकता, अगर वो कोई एचयूएफ है वो स्टार्टअप नहीं हो सकता, है ना, अगर वो पब्लिक कंपनी है, पब्लिक लिमिटेड, वो स्टार्टअप नहीं हो सकती। एक और कंडीशन, ये जो स्टार्टअप हमने रजिस्टर किया है, ऐसा नहीं है कि कोई मेरा ऑलरेडी बिजनेस चल रहा है मैं उसी बिजनेस को बदल दूं, उसी बिजनेस में बदलाव करके मैं दिखा दूं कि नया बिजनेस स्टार्ट किया मैंने, न्यू बिजनेस स्टार्ट किया। कोई पुराना बिजनेस अगर आप कर रहे हो उसको रीवैम्प करके उसमें कुछ हल्का फुल्का नाम वाम चेंज करके उसको प्राइवेट लिमिटेड करके आप उसको स्टार्टअप का दर्जा दिला रहे हो, वो चीज नहीं हो सकती, ठीक है। तो ये अगर कंडीशन पूरी करते हो, और एक और कंडीशन होती है जिसके तहत आप कुछ ना कुछ नया बिजनेस, कुछ नया इनोवेशन, कुछ नया डेवलपमेंट, कुछ इकोनॉमी के लिए कंट्रीब्यूट अगर आप कर रहे हो तभी। तो मोटा मोटी ये चार कंडीशन अगर आप फुलफिल करते हो तभी आप स्टार्टअप के लिए रजिस्टर कर सकते हो। स्टार्टअप के लिए रजिस्ट्रेशन आपको कराना पड़ता है, आपको स्टार्टअप इंडिया स्कीम जो है आपकी इंडिया की, जो डीपीआईआईटी डिपार्टमेंट है, उसके तहत अगर आपको रजिस्ट्रेशन कराना है तो आपको ये कंडीशन अगर फुलफिल करते हो तो वहां पर आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हो। और जब वो रजिस्ट्रेशन कबूल हो जाता है then it is known as the startup. और स्टार्टअप कराने का क्या फायदा? स्टार्टअप कराने का फायदा यह है कि आपको यहां पर आपको क्या करना पड़ता है, आपको यहाँ पर, आपको यहाँ पर टैक्स में छूट वूट मिल जाती है भाई साहब, है ना, कि आपको टैक्स नहीं भरना पड़ेगा इतने सालों तक वगैरह वगैरह, और भी बहुत सारी चीजें हैं जो छूट मिल जाती है। तो दिस इज स्टार्टअप, इसको स्टार्टअप कहते हैं। लो एक और टर्म आज हमने सीख ली यार। अगला क्या पढ़ रहा था मैं, पेमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर ओपन कर लिया था क्या? नहीं ना, ओपन नहीं किया ना। चलो, हे प्रभु, हे प्रेमानंद, हरिराम हर Krishna. Okay, payment infrastructure development fund extension of scheme and enhancement. अरे पेमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड उस दिन तो पढ़ाया तुम्हें, दोबारा नहीं पढ़ाऊंगा मैं, पहले कह रहा हूँ, ठीक है। तो RBI Corner में पढ़ाया था पहले, याद होगा, मैंने बहुत डिटेल में कहा था, आगे आगे पिछले पिछले सर्कुलर पर लेकर जाकर मैंने पेमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड पढ़ाया हुआ है, ठीक है। अब इसमें क्या किया गया, इसमें एक्सटेंशन ऑफ स्कीम, बस इतना मैं बता दूं, एक्सटेंशन कर दिया गया स्कीम का। सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, ये वाला, ठीक है, इनको याद करना आपको कि किसके बेस किसको दिया गया। और दूसरा क्वेश्चन हमारा सबसे नीचे चलो, एक्ट वैक्ट पूछ सकता है, तो ये रहा, इसमें एक्ट है तो इसमें एक्ट याद कर लेना, section 18 section 10 payment and settlement system act 2007, इससे क्वेश्चन बन सकता है। दो क्वेश्चन येलो निकाल दिए। इसके अलावा तो खैर बहुत इसमें और भी नीचे पूरा सर्कुलर ही है ना, लंबा चौड़ा है, है ना, ये सारा मैंने पढ़ा रखा है, आपको याद होगा। ये टीयर 1 टीयर 4 नहीं पढ़ा तो पढ़ लेना भाई साहब, मुझे याद है अच्छे से। अच्छा, इसमें क्या किया कि इसमें इन्होंने ना वो किया, डेट आगे एक्सटेंड कर दी, एक्सटेंडेड बाय 2 इयर्स, ये डेट याद रख लेना। जो लेटेस्ट खबर है वो 31 दिसंबर 2025 तक की है। बाकी जो चीजें हैं वही पुराने वाली इन्होंने की हैं, जो कमेटी वमेटी बैठी थी इसमें क्या होता है क्या नहीं होता, बड़ा ईजी है। अगर आपने पहले नहीं पढ़ा हुआ तो इसको पढ़ लोगे तो समझ में आ जाएगा, नहीं पढ़ा हुआ तो पिछला एक कोई RBI Corner का सेशन देखना, उसमें मैंने समझाया हुआ है, ठीक है। हाँ, पीओ में इसमें क्वेश्चन आया था, ठीक है, बिल्कुल। हाँ, क्योंकि ये पहले भी गाइडलाइन आई थी इसकी, ये देखो 6 अक्टूबर की गाइडलाइंस थी इसकी, है ना, रिलेटेड थी। चलो अगले पेज पे चलते हैं, अगली न्यूज पे। अगली न्यूज क्या कहती है? अगली न्यूज है fair lending practice, penal charges in loan account, extension of timeline for implementation of instructions, ठीक है। ये न्यूज भी पहले आई हुई है। सबसे पहली चीज क्या पढ़नी है हमें, किसको एड्रेस किया गया ये क्वेश्चन, और दूसरी चीज हमें क्या पढ़नी है, कोई एक्ट वैक्ट की बात की गई या नहीं की गई तो छोड़ो, ठीक है। लेकिन इसमें क्या है, fair lending practice, penal charge in loan account, extension और टाइमलाइन, इसमें भी टाइमलाइन एक्सटेंड की गया। इसमें पीनल चार्ज का क्या कंसेप्ट था ये भी मैंने पढ़ाया था पहले RBI Corner में, ये कंसेप्ट तो छोटा सा बता ही देता हूं वैसे। इसमें यह होता है कि आप बैंक में जब जाते, बैंक से कोई भी लोन लेते हो तो अगर आप लोन को नहीं चुकाते हो बैंक के, तो बैंक ऑथोराइज्ड है कि आपका जो
आपसे पीनल इंटरेस्ट चार्ज करना। पीनल इंटरेस्ट मान लीजिए बैंक में आपने दस परसेंट पे ब्याज पे लोन लिया हुआ है, अब आपने बैंक में एक महीना दो महीना पैसा नहीं चुका है, तो जो आपका ओवरड्यू अमाउंट है उसके ऊपर बैंक आपसे इंटरेस्ट एक्स्ट्रा चार्ज कर सकता है। एक परसेंट दो परसेंट तक बैंक को ऑथराइज है कि आप एक्स्ट्रा पैसा एक्स्ट्रा इंटरेस्ट चार्ज कर सकते हो। मान लीजिए दस परसेंट रूटीन में है, जो ओवरड्यू पैसा उस पर आप दो परसेंट और चार्ज कर लिया तो उस पर आपका बारह परसेंट आपको ब्याज देना पड़ेगा। ये बैंक को यहां पर एक गाइडलाइन इंस्ट्रक्शंस है बैंक के पास, ऑथराइजेशन है बैंक के पास ये चीज की। अब इसमें क्या हुआ, आरबीआई को यह लगा कि भाई साहब दो परसेंट एक्स्ट्रा वो भी बैंक चार्ज कर रहा है, कंपाउंडिंग हो रही है उसकी। मतलब ये तो होता है कि वन टाइम मैं चार्ज करूं, लोन इंटरेस्ट लगा, इंटरेस्ट के ऊपर इंटरेस्ट लग रहा है, तो इंटरेस्ट के ऊपर इंटरेस्ट लग के वो ओवरड्यू ज्यादा क्रिएट हो रहा है, तो ज्यादा ओवरड्यू क्रिएट होने पर मैं इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट पे मतलब दो परसेंट एक लेना चाहिए जितना ओवरड्यू अमाउंट है, लेकिन ओवरड्यू अमाउंट भी तो बढ़ रहा है दिन प्रतिदिन, ओवरड्यू अमाउंट भी तो बढ़ रहा है, हो रहा है ना ओवरड्यू भी मल्टीप्लाई नेक्स्ट डे, फिर मल्टीप्लाई नेक्स्ट डे, फिर मल्टीप्लाई, तो कंपाउंडिंग ओवरड्यू अमाउंट की भी हो रही है और ओवरड्यू अमाउंट की हो रही है तो उससे ऐसे इंटरेस्ट की भी कंपाउंडिंग तो वगैरह। भाई साहब ये तो खतरनाक की चीज है कि पेनल्टी आपकी चार्ज होती है एक अमाउंट पे, अब आप चार्ज करो कंपाउंडिंग पे, तो उसको कंपाउंडिंग यानी कि बैंक को ये कहा गया कि आप पीनल इंटरेस्ट मत चार्ज कीजिए बैंक से और किसी कस्टमर से, आप एक फिक्स अमाउंट चार्ज कर लीजिए सभी के सभी कस्टमर से कि आप अगर ओवरड्यू होगा, अगर आप पैसा नहीं जमा कराओगे तो हम आपसे हजार रुपये, दो हजार रुपये, दस हजार रुपये, पांच हजार रुपये, जब जो भी है वो आपसे फिक्स चार्ज करेंगे। तो ये गाइडलाइन आई थी, तो इसको पूरा करने के लिए आरबीआई ने कहा था, तो अभी तक पूरी नहीं हुई पी, कोई कारण है इंटरनल सिस्टम्स वैसे नहीं बन पाए, तो उसकी यहां पर गाइडलाइन को आगे एक्सटेंड कर दिया गया और उन्होंने कहा है कि ये गाइडलाइन यहां पर आपकी after एक अप्रैल 2024 but not later than 30 जून 2024 इन्होंने डेट दी है कि 30 जून 2024 तक आप इसको एक्सटेंड कर सकते हो, मतलब ये सब चीजें इंप्लीमेंट कर दी जानी चाहिए, ये वाला नया सिस्टम, ठीक है। तो इसका एक्सटेंशन किया गया इसी चीज का। ये गाइडलाइन 18 अगस्त 2023 को आई थी, मैंने पुराने सर्कुलर में पढ़ाई भी थी। अगली डायरेक्शन आई है, छोड़ो इसको। अगला, अगली है बेजल थ्री फ्रेमवर्क, एक न्यूज छोड़ते हैं, अगली बार करेंगे। चलो आते हैं डोमेस्टिक सिस्टमेटिकली इंपॉर्टेंट बैंक्स में डी सिब्स की बात करते हैं, ठीक है। डी सिब्स क्या है, सबसे पहले तो ये जानना जरूरी है कि आखिर डी सिब्स क्या है आपके लिए। अरे भाई आ जाओ यार, अब मुझे फ्लो बनाने दो, रोकना मत, ठीक है। डोमेस्टिकली सिस्टमेटिकली इंपॉर्टेंट बैंक्स, देखो इससे संबंधित कुछ गाइडलाइंस आई हैं, गाइडलाइन देखेंगे, लेकिन उससे पहले डी सिब्स समझते हैं। डोमेस्टिकली सिस्टमेटिकली इंपॉर्टेंट बैंक्स कुछ ऐसे बैंक्स होते हैं जो कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा एक पर्टिकुलर गाइडलाइन दे रखी है, उन गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग, उन क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग कुछ इंडियन बैंक्स अगर इसमें फॉल करते हैं तो उनको यहां पर अपने लेवल पर कुछ एक्स्ट्रा रिजर्व जो है मेंटेन करके रखने पड़ते हैं। अब ऐसा क्यों?
क्यों भाई ऐसा एक्स्ट्रा क्यों मेंटेन करना पड़ेगा इनके द्वारा? वो इसलिए है क्योंकि आपने देखा होगा जब 2008 का फाइनेंशियल क्राइसिस हुआ था, अगर आपको नहीं मालूम तो एक 2008 सन में बहुत बड़ा एक फाइनेंशियल क्राइसिस आया था। यूएसए में एक लीमन ब्रदर्स और बहुत सारी कंपनीज थी जो डूब गई थी, जिसकी वजह से पूरी पूरी दुनिया का फाइनेंशियल मार्केट जो थे बहुत भयंकर तरीके से कोलैप्स हुए थे और वो आज तक का हिस्ट्री का सबसे बड़ा फाइनेंशियल क्राइसिस माना जाता है। उस क्राइसिस के बाद यहाँ पर बहुत सारे जो दुनिया की संस्थाएं हैं, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, उन्होंने ये सोचा कहीं ना कहीं हमें अपने लेवल पर प्रिकॉशंस लेने की आवश्यकता है। और फिर उसके बाद बहुत सारी चीज़ों का ओरिजिन हुआ, बहुत सारी चीज़ों में यहाँ पर बदलाव देखने को मिला और उसी वक्त यहाँ पर उसी के बाद यहाँ पर एक और बदलाव देखने को मिला और वो था डोमेस्टिकली सिस्टमेटिकली इंपॉर्टेंट बैंक्स के रूप में। काफ़ी सालों बाद ये प्रोस्पेक्टिव, ये कंसेप्ट देखने को मिला, लेकिन जब ये कंसेप्ट आया तो इस कंसेप्ट में ये सोचा गया कि अगर एक, मैं इंडिया के पर्सपेक्टिव से बात कर रहा हूं, अगर इंडिया में कोई भी बैंक, अगर इंडिया में कोई भी बैंक जिसकी जिसकी बिजनेस, बिजनेस से मतलब यानी कि उसका लोन्स एडवांसेस, उसका डिपॉजिट, जो उसका पूरा पूरा बिजनेस है, उसकी जो बाकी असेट्स हैं, अगर मैं टोटल लगा लूं उसके बैंक के पूरे पूरे बिजनेस का, अगर उसका बिजनेस या फिर असेट ठीक है लो बिजनेस ना मत कहो, टोटल असेट्स जो है उस बैंक की, अगर वो हमारे देश की जीडीपी के 2% के बराबर है, क्या कह रहा हूं मैं, ध्यान से सुनना, हमारी जीडीपी जितनी है, ठीक है, उसके 2% के बराबर अगर किसी भी बैंक के असेट्स हैं तो वो बैंक यहां पर डोमेस्टिक सिस्टमेटिकली इंपॉर्टेंट बैंक्स की कैटेगरी में रखना चाहिए as per the guidelines given by the RBI. ऐसा क्यों? क्योंकि आप ये मान के चलिए कि अगर, अगर कोई भी बैंक जो कि यहां पर हमारे जीडीपी का 2% हिस्सा कवर करता है असेट्स के मुकाबले में, ठीक है, वैसे तो जीडीपी का हिस्सा नहीं होगा लेकिन इक्वल टू that अगर कवर करता है, तो अगर वो बैंक फेल हो जाता है, अगर वो बैंक को कहीं पर कोई नुकसान पहुंच जाता है, बैंक यहां पर डूब जाता है किसी भी कारणवश, तो उसका हमारी पूरी पूरी इकोनॉमी पर बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ेगा। इंपैक्ट कहने का मतलब यह है कि अभी भी जैसे क्लास में जितने भी लोग सुन रहे हैं, इनमें से मैं मान के चलता हूं, मुझे जहां तक आइडिया है कि एटलीस्ट 20 से 30 या 40% जनता का अकाउंट sbi में होगा या उनके मम्मी पापा का अकाउंट sbi में होगा, है ना, 100%। मतलब ये चीज मैं जो 30-40% का रेशियो है ये इतना आराम से होगा। अब आप देखो कि पूरे इंडिया में जितने लोग हैं उनका अगर मैं 30-40% जनता का अकाउंट sbi मानूं, बाकी 70% बाकी बैंक्स मानूं, या कईयों का ये भी हो सकता है बाकी बैंक में होता है लेकिन sbi में तो होता ही होता है, ये भी होता है, बहुत बार ड्यूल अकाउंट भी होते हैं, लेकिन sbi में तो होने को देखने को मिलता ही मिलता है। तो आप मान के चलिए कि हर एक दूसरे घर में, हर एक तीसरे घर में अगर एक अकाउंट sbi का है और sbi अगर डूब जाए तो आपका डिपॉजिट डूब जाएगा।
और चलो डिपॉजिट पूरा भी नहीं डूबेगा क्योंकि डीआईसीजीसी है जिसके तहत पांच लाख का आपको इंश्योरेंस क्लेम मिल जाता है, ठीक है। लेकिन स्टिल अगर आपका डिपॉजिट बहुत ज़्यादा है और अगर डिपॉजिट सारे डूब गए और sbi के डिपॉजिट वो डूब गया तो डीआईसीजीसी भी कितना क्लेम सेटल करेगा भाई, उसकी भी तो एक अपनी लिमिटेशन होगी, उसके पास भी इतना पैसा कहां से आएगा, ठीक है। तो इसलिए इन बैंक्स को यहां पर एक एक्स्ट्रा प्रिकॉशन रखा जाता है कि कल को ये डूबते हैं तो भाई गड़बड़ ना हो जाए, इसलिए इनको डूबने से, ये नहीं कहूंगा बचाने के लिए, डूबने से बचाया तो कोशिश की जा सकती है, लेकिन कहीं ना कहीं हम उसका एक प्रयास कर सकते हैं कि भाई ये कोशिश कर लो, एक इसके ऊपर स्ट्रिक्ट, थोड़ी सी स्ट्रिक्टनेस लगा दो, है ना, एक इसके लिए कुछ अलग से रूल्स बना दो ताकि ये उस डूबने के कगार पर पहुंचने से पहले एक वार्निंग मिल जाए और पता लग जाए कि भाई साहब उस तरफ ये जा रहा है और रोक लिया जाए किसी तरह से बैंक को। वही है डीसिप। तो इंडिया में ऐसे तीन बैंक को चिन्हित किया गया है जो कि डी सिप्स की कैटेगरी में आते हैं। पहला है sbi, दूसरा है एचडीएफसी, तीसरा है आईसीआईसीआई, ठीक है। ये तीन बैंक्स यहां पर आपके किस कैटेगरी में आते हैं? डी सिप की कैटेगरी में। ये तीनों बैंक्स को टू बिग टू फेल कहा जाता है, too big to fail, T T W O वाला नहीं, टी ओ ओ वाला, T O O big, T O O fail. बहुत बड़े हैं फेल होने के हिसाब से, अगर फेल हुए तो इकोनॉमी गई हमारी, ठीक है। तो ये डीसिप की कैटेगरी जो है एवरी ईयर रिव्यू की जाती है। इसी वक्त दिसंबर मंथ में इनका रिव्यू होता है कि अगर कोई चेंजेस लाने हैं, कोई और बैंक इंक्लूड करना है या इन बैंक्स को निकालना है, नए बैंक्स को डालना है, तो उसके लिए कुछ ना कुछ गाइडलाइंस बार बार लाई जाती है दिसंबर मंथ में। तो दिसंबर मंथ में फिर से यहाँ पर कुछ गाइडलाइन लाई गई और उसी गाइडलाइन के तहत ये नोटिफिकेशन आपका जारी किया गया। अब इस नोटिफिकेशन को अगर मैं पढ़ता हूं और आपको पढ़ाता हूं तो नोटिफिकेशन बहुत ज्यादा बड़ा है। इस नोटिफिकेशन में एक पर्टिकुलरली मेथोडोलॉजी दे रखी है किस तरह से हम डी सिप्स की कैलकुलेशन करते हैं, मतलब डी सिप्स के किन किन पैरामीटर्स के अकॉर्डिंग हम डी सिप्स का आंकलन करते हैं, जिनमें एक पैरामीटर में आने आपको सिंपल सरल बता दें कि दो परसेंट, ठीक है। लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे पैरामीटर्स होते हैं जिनके आंकलन के बाद ही यहां पर एक बैंक को इन कैटेगरीज में लाया जाता है। अकॉर्डिंग टू मी वो सारे के सारे मेथोडोलॉजीज, मेथड्स जो है वो आपके एग्जाम पॉइंट से रिलेवेंट नहीं है, नहीं तो मैं पढ़ा दूं फिर आप ही दूसरी जगह जाके कहोगे अरे कपिल सर तो बहुत हाई लेवल पढ़ा देते हैं। जैसे कई बात आप अपने हर्षल सर को भी बोल देते हो सर पता नहीं कहाँ हाई लेवल पढ़ा देते हैं, खैर वो एग्जाम रिलेवेंट ही होता है, लेकिन मेरे वाला जो मैं पढ़ा दूंगा अगर इसको आपको मेथड्स को, तो वो एग्जाम रिलेवेंट नहीं है, वो वाकई में एग्जाम से हाई है, तो आपके लिए वो जानना आवश्यक नहीं है। फिर भी मैं सर्कुलर आपको दिखा देता हूं, आप खुद दिखाएंगे कि सर ये रहने ही दो सर पता नहीं क्या है, है ना, ठीक है। तो अपने उसके ऊपर चलते हैं, लेकिन फिर भी मैं कुछ और चीजें इसके अंदर आपको क्लियर करूंगा।
ये देखो इन्होंने BCBS methodology for identification of G SIBs के बारे में बताई है, ठीक है। जी सिब्स का मतलब होता है ग्लोबल लेवल के कुछ banks, global systematically important banks. अगर कोई और बैंक जो विदेशी बैंक है उसके बारे में भी यहाँ पर गाइडलाइंस दे रखी हैं, तो ये पूरी पूरी गाइडलाइन दे रखी है BCBS framework for dealing with D SIBs के बारे में दे रखी है, मेथडोलॉजी क्या अडॉप्ट की जानी चाहिए, बैंक्स का सैंपल, ये सारे के सारे देखो ये पैरामीटर है साइज के हिसाब से जो मैंने अभी आपको बताया, इंटरकनेक्टेडनेस, ये सारे के सारे। तो अननेसेसरी ऐसे ही पढ़ने का कोई तुक नहीं है, है ना। ये सारा का सारा इतना सारा आपके जो बैंक एग्जाम में आप जा रहे हैं उसके लिए रेलेवेंट नहीं है। लेकिन हाँ, रेलेवेंट जो चीज है वो ये वाला चार्ट है। ये वाला चार्ट क्या कहता है, ये जो चार्ट आप मेरे पीछे देख रहे हो, अभी मैंने आपको कहा था कि एक बैंक को, एक बैंक को यहां पर आपका ये कहा जाता है कि आप, आप यहां पर प्रिकॉशन बरतिए, क्योंकि आप यहां पर डी सिब्स की कैटेगरी में क्या प्रिकॉशन बरतिए ये है इस चार्ट में, ठीक है। क्या प्रिकॉशन बरतनी चाहिए उस बैंक की जो सीईटी है, कॉमन इक्विटी, जो कॉमन इक्विटी है उस बैंक की, वो यहां पर जो टीयर वन की है, कॉमन इक्विटी टीयर वन जो है वो यहां पर उसकी इतने परसेंट से ज्यादा होनी चाहिए। ज्यादा होनी चाहिए सर क्या मतलब? आपको याद होगा आपने कभी बेजल नॉर्म्स पढ़े हैं, मुझसे कहीं से पढ़े होंगे आपने बेजल नॉर्म्स जरूर पढ़े होंगे। तो बेजल थ्री नॉर्म्स के तहत यहां पर आप क्या मेंटेन करते हो, capital, capital adequacy ratio maintain करते हो, और वो कितना होना चाहिए, नाइन परसेंट होना चाहिए। याद है आपको कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो नाइन परसेंट होना चाहिए, राइट, जिसको हम capital to risk weighted asset ratio भी कहते हैं, सी आर ए आर भी कहते हैं, सी ए आर भी कहते हैं, वो नाइन परसेंट मेंटेन होना चाहिए सभी बैंक्स का। अब उसमें अगर मैं पार्ट करूं सी ए आर के, उसमें एक फॉर्मूला होता है टीयर वन, उसका फॉर्मूला होता है tier one capital plus tier two capital divided by the risk weighted asset. उसमें जो टीयर वन है वो कॉमन इक्विटी टीयर वन C E T one कहलाते हैं, ठीक है, उसको हम सी ई टी वन कहते हैं, जो यहां पर आपका लिखा हुआ है, ये रहा सी ई टी वन, ठीक है। तो जो सी ई टी वन है वो ये कह रहा है कि जितने भी बैंक्स हैं जो इस डी सिब्स की कैटेगरी में हैं, उनको अगर सी ई टी वन यानी कि अकेला टीयर वन का divided by the risk weighted asset का जो रेशियो है वो बाकी बैंक्स के मुकाबले जो डी सिब्स में नहीं है उनको point two zero, point four zero, point six zero, point eight zero या फिर वन परसेंट एक्स्ट्रा मेंटेन करके चलना है। बाकी बैंक्स को क्राइटेरिया दे रखा है कि भाई इतना मेंटेन करना है, लेकिन डी सिब्स को कह रखा है कि आपको यहां पर उनसे इतने प्रतिशत एक्स्ट्रा मेंटेन करना है। अब सर ये तो इतने सारे क्यों है, पॉइंट टू भी है और वन परसेंट भी है, कौन सा मेंटेन करना है? उसके लिए इन्होंने बकेट्स दे रखे हैं वन टू थ्री फोर फाइव।
आप जो भी बैंक डी सिब्स की कैटेगरी में आता है वो बैंक जिस बकेट में आता है, बकेट कैसे डिसाइड होगी, ऊपर जो मैंने मेथड स्किप किए हैं आपके उनके हिसाब से, मान लीजिए sbi को उन्होंने बकेट नंबर दो में रख दिया उस मेथड्स को अडॉप्ट करके। अगर sbi बकेट नंबर दो में आता है तो दो नंबर में आने के लिए, दो नंबर में आने के बाद उसको यहां पर अपना टीयर वन जो मेंटेन करना है वो point four zero percent extra maintain करना है उन बैंक से जो डी सिब्स में नहीं आते हैं। अगर वो वन में आता है तो इतना, अगर थ्री में आता है तो इतना, फोर में आता है, फाइव में आता है इतना। क्लियर, समझ गए कि ये होता है डी सिब्स में आने का मतलब, और डी सिब्स में उनको क्या आगे करना होता है, उनको एक्स्ट्रा मेंटेन करना होता है, ये टीयर वन, ठीक है। बाकी इसमें वही सब चीजें हैं जो आपके एग्जाम रेलेवेंट नहीं है तो, लेकिन अब यहां पर ये देखो, ये इन्होंने यहां पर एक चार्ट भी दे रखा है कि डी सिब्स जो था वो दो, एक अप्रैल 2016 से अप्लाई हुआ था, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, डेट इंपॉर्टेंट होती है हमेशा, डेट याद रख लेना। सो ये डेट जो है ये इस तरह से दे रखी है और आप देख सकते हैं एवरी ईयर ये परसेंटेज बढ़ती जा रही है, एवरी ईयर ये परसेंटेज बढ़ती जा रही है। ये देखो इस बार 2019 के बाद ये point eight zero, point six zero, point four zero, two zero maintain हुई और ये अभी तक चलता जा रहा है, ये मेथड आपका, ठीक है, ये मेथड आपका चलता जा रहा है। अब इसके नीचे नीचे जाएंगे तो ये सर, ये नोटिफिकेशन बहुत बड़ा है। अब लेकिन आखिरकार ये सर, ये सर नोटिफिकेशन आया क्यों, और यहां पर लिखा है सर ये नोटिफिकेशन रिवाइज हुआ है 28 दिसंबर 2023 को। तो इस नोटिफिकेशन में था क्या ऐसा कि रिवीजन आया है? डीसिप्स तो मैंने बता दिया, अब इसमें कोई मेथड्स वेथड्स में चेंज नहीं हुआ, ये तो पुराना ही इन्होंने मेथड बताया कि ये मेथड ऐसे ऐसे है, लेकिन इन्होंने जो बदलाव किया है, मैं भी जब ये देख रहा था तो मैंने कहा कि कहाँ बदलाव हुआ है, तो थोड़ा सा ढूंढने से पता लगा कि इन्होंने एक प्रेस रिलीज निकाली थी और वो प्रेस रिलीज निकाली थी इन्होंने दिसंबर मंथ में, ठीक है। दिसंबर मंथ में जब इन्होंने प्रेस रिलीज, मुझे भी यहां पर कहीं थी, ठीक है, इन्होंने प्रेस रिलीज निकाली थी और उन्होंने ये कहा था कि ये तो असेसमेंट मेथोडोलॉजी हो ही गया जो हमने पढ़ा है, ये वाली नहीं, इन्होंने एक और प्रेस रिलीज निकाल ली थी भाई मेरे, वो इंपॉर्टेंट भी है यार, मिल जा भाई मेरे, कहीं तो हो जा। अरे मेरा हाथ नहीं काम कर रहा यार, यही समस्या है लाइव पढ़ाने की। ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये रहा, हाँ ये वाली, ये देखो इन्होंने क्या बदलाव किया था, इन्होंने ये बदलाव किया था। क्या बदलाव किया था? sbi को शिफ्ट किया गया बकेट नंबर थ्री से फोर में और एचडीएफसी बैंक को शिफ्ट किया गया वन से टू में।
ये बदलाव हुआ था। इससे पहले यहां पर जो प्रीवियस ईयर जो यहां पर बकेट्स हुई थी उसमें State Bank of India number 3 में आता था और आईसीआईसीआई बैंक और एचडीएफसी बैंक नंबर 1 में आते थे। लेकिन इस बार मेथोडोलॉजी में कुछ बदलाव किया गया, कुछ चेंजेस किए गए, जो भी किया गया उसके ऊपर हम नहीं जा रहे। उसके बाद जो चेंजेस किया गया उसमें स्टेट बैंक ऑफ इंडिया बदल गया और यहां पर एचडीएफसी बैंक भी यहां पर बदल गया। उसके बाद अब यहां पर पहले जैसे State Bank of India point six zero maintain करना होता था, अब उसको यहां पर पॉइंट एट जीरो मेंटेन करना है। एचडीएफसी को पहले पॉइंट टू जीरो, अब पॉइंट फोर जीरो। और ये कब से मेंटेन करने हैं, ये डेट बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रख लेना, 1 अप्रैल 2025 डेट पूछी जा सकती है। 1 अप्रैल 2025 इन्होंने डेट दी है जब से इनको यहां पर इस चीज को इंप्लीमेंट करना स्टार्ट करना है। अभी नहीं करना, अगले साल, एक साल बाद करना है। अभी 2024 चल रहा है, 1 अप्रैल 2025 से, तो इस साल उनको और, आ, इस साल और अगला फाइनेंशियल ईयर में उनको छूट दी गई है। ठीक है, क्लियर है, न्यूज समझ में आ गई? बस इतना ही समझ लो, आपके एग्जाम में जो क्वेश्चन आएगा उससे आपका रेलेवेंस हो जाएगा और आपका एग्जाम में क्वेश्चन सही बन जाएगा। ये वाली न्यूज आने वाली है, 100% आने वाली है। SBI Clerk में इस न्यूज में से क्वेश्चन आएगा ही आएगा, अच्छे से याद कर लीजिएगा। वैसे तो मैं RBI Corner में जितनी न्यूज करा रहा हूँ वो हर एक न्यूज़ इंपॉर्टेंट होती है और SBI PO mains में आपको देखने को मिला होगा, लास्ट ईयर भी ऐसे हुआ था और इस बार भी होने के चांस है। कोई भी न्यूज़ मिस नहीं करनी और खासकर कुछ न्यूज़ जैसे मैंने ये बता दी, ये तो आएगी आएगी, ठीक है। फिर मत कहना सर छोड़ दे, सर भूल गए, है ना। समझ में आ गया, क्लियर है बंधु? हाँ, हाथ ही नहीं उठ रहा आज तो हमारा, टूट गया। चलो आ, अगला है payment infrastructure development fund extension of scheme and enhancement. ये तो हो गया था ना, पेमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड ये तो कर लिया था। Fair lending practice penal charges in loan account ये भी कर लिया था। Master direction Reserve Bank of India internal ombudsman for regulated entities direction 2023। देखो मास्टर डायरेक्शन है, वैसे तो मास्टर डायरेक्शन मैं पढ़ने के लिए नहीं कहता क्योंकि बहुत बड़ी होती है, ठीक है, आ, लेकिन इन्होंने दे रखी है तो, लेकिन internal ombudsman for regulated entities के बारे में थोड़ा सा ज्ञान दे देते हैं हम। आपका स्टैटिक वाला बैंकिंग अवेयरनेस थोड़ा बहुत हो जाएगा क्योंकि क्वेश्चन आ सकता है सामने आया तो, कि internal ombudsman for regulated entities क्या है। बहुत बड़ा सर्कुलर है, ठीक है, इसके ऊपर नहीं जाएंगे हम, सिंपल मैं आपको कुछ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इसमें जो है वो दिखा दूंगा और बता देता हूं। Internal ombudsman for regulated entities या कह लीजिए ओम्बुड्समैन। ओम्बुड्समैन कौन होता है? ओम्बुड्समैन यहां पर एक व्यक्ति हो सकता है, एक ऑर्गेनाइजेशन हो सकती है जो उस व्यक्ति के तरह से काम करे, लेकिन ओम्बुड्समैन फिलहाल यहां पर इस इस नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग एक व्यक्ति है। अब ये व्यक्ति कौन है? ये व्यक्ति वो व्यक्ति है जो कि आपके द्वारा की गई कंप्लेंट्स या किसी तरह के डिस्प्यूट का निवारण करने के लिए बैठा है।
एक होता है आरबीआई का ओम्बुड्समैन, एक होता है इंटरनल ओम्बुड्समैन। आरबीआई का ओम्बुड्समैन यहां पर क्या काम करता है, इन केस अगर आप बैंकिंग सर्विसेज जुड़े हैं, किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से जुड़े हैं, कोई डिजिटल बैंकिंग वाली संस्थान से आपने कोई ट्रांजैक्शन करी है किसी भी तरह की, कि आपने पैसा दे दिया, आपका पैसा कट गया लेकिन वापस नहीं आया, व्हाट्सएवर बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो अगर आप किसी भी ऐसी संस्थान को अपनी ऐसी समस्या, चाहे बैंक हो, उनको अपनी कंप्लेंट करते हो, उनको अपने कंप्लेंट की, लेकिन लिखित में कंप्लेंट की, ऑफिशियल कंप्लेंट की, तभी ऑफिशियल कंप्लेंट करते हो, लिखित में कंप्लेंट करते हो, उसकी एक्नॉलेजमेंट आपके पास है, उसका जो टिकट आईडी या फिर जो इंक्वायरी नंबर है वो आपने ले लिया है, वो कंप्लेंट के ऊपर अगर कार्रवाई की जाती है, दो केसेस बनेंगे, अगर कार्रवाई की जाती है और बैंक या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के द्वारा आपको जवाब दिया जाता है और उस जवाब से आप खुश नहीं हो, सेटिस्फाई नहीं हो कि यार ये जवाब सही नहीं है, ठीक है, पहला केस। या फिर अगर आप ऐसी कंप्लेंट करते हो, ठीक है, और उसका जवाब आपको 30 दिन तक नहीं दिया जाता, तो आपके पास इन दोनों केसेस में आपके पास एक ऑप्शन है कि आप अपनी जो कंप्लेंट है उसको दाखिल कर सकते हो आरबीआई के ओम्बुड्समैन के पास। आरबीआई का ओम्बुड्समैन यहाँ पर ऑनलाइन एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसमें आप अपनी कंप्लेंट दाखिल कर सकते हो, आ, लेकिन आपको वहां पर बताना पड़ेगा कि या तो आप उनके कंप्लेंट से सेटिस्फाइड नहीं हो, जो कि आपने कंप्लेंट करी थी उसका कंप्लेंट का क्या रिप्लाई आया आपसे, वो सारे के सारे प्रूफ मांगेंगे, और साथ ही साथ अगर आपने कंप्लेंट करी और 30 दिन के अंदर रिप्लाई नहीं आया उसका भी वो प्रूफ वहां पर मांगेंगे, और अगर आप उस प्रूफ को देते हो तो आपकी कंप्लेंट सबमिट हो जाएगी। फिर आरबीआई ओम्बुड्समैन जो है बैंक से यहाँ पर अपने लेवल पर बात करेगा कि आपने इस कस्टमर की कंप्लेंट को आपने नहीं सुना है, 30 दिन हो गए, या फिर आपके इस कंप्लेंट के उत्तर से कस्टमर सेटिस्फाइड नहीं है। तो उसके बाद यहाँ पर बैंक्स थोड़े से एक बार से <coughs> हर काम को थोड़ा तेजी में करने लग जाते हैं कंप्लेंट को निवारण करने के लिए, आरबीआई से ऑर्डर आ चुके हैं, ठीक है, तो आरबीआई का ओम्बुड्समैन काम करता है। बहुत कुछ समय पहले आरबीआई का ओम्बुड्समैन जो ऑफिस होते थे वो आरबीआई के हर एक ऑफिस में उपलब्ध रहते थे, ठीक है। जैसे आरबीआई का मान लीजिए राजस्थान में ऑफिस है तो जयपुर, तो जयपुर में रहेगा, चंडीगढ़ में ऑफिस है तो चंडीगढ़ में रहेगा, दिल्ली में है तो दिल्ली में रहेगा, लखनऊ में है आ, आपका आ, कानपुर में है तो वहाँ पर ओम्बुड्समैन अवेलेबल रहेंगे। ऐसे ऐसे होता था, कैपिटल स्टेट कैपिटल सिटी में जो भी ऑफिस है वहाँ पर ओम्बुड्समैन अवेलेबल रहता था, ऑफिस होता था। लेकिन कुछ टाइम पहले यहाँ पर आरबीआई ने वो सारे के सारे ऑफिस को अबोलिश कर दिया, बंद कर दिया। अब आरबीआई ने ओम्बुड्समैन जो है एक ही जगह पर बिठा रखा है, that is RBI के चंडीगढ़ ऑफिस। आरबीआई के जो चंडीगढ़ ऑफिस है वहां पर पूरे इंडिया की जितनी भी ऐसी कंप्लेंट्स होती हैं वहां पर आती हैं। ऑनलाइन भी कर सकते हो, ऑफलाइन भी कर सकते हो, सब कर सकते हो, और इस सिस्टम को सेंट्रलाइज कर दिया है। मैन फोर्स जितनी भी है वो वहां पर आपकी लगा दी है, ठीक है। तो ये चीज यहां पर आपका आरबीआई के द्वारा की गई है इंटरनल ओम्बुड्समैन के रूप में, सॉरी आरबीआई के आरबीआई ओम्बुड्समैन के रूप में। लेकिन आरबीआई ने इस ओम्बुड्समैन स्कीम के तहत एक और यहां पर साथ ही साथ स्कीम निकाल ली जिसको आरबीआई ने इंटरनल ओम्बुड्समैन नाम दिया, ठीक है। आवाज आवाज सही आ रही है ना? हाँ, आरबीआई ने यहां पर इंटरनल ओम्बुड्समैन नाम दिया। अब जो इंटरनल ओम्बुड्समैन आरबीआई ने नाम दिया उसके तहत क्या किया गया, उसके तहत आरबीआई ने कहा कि हमारे पास तो ओम्बुड्समैन है, ठीक है, लेकिन आप बैंक के अंदर भी अपना एक ओम्बुड्समैन अपॉइंट करो जो कि एक बैंक का सीनियर रिटायर्ड सीनियर ऑफिशियल होना चाहिए, जिसको बैंकिंग के बारे में पूरी नॉलेज होनी चाहिए। और जो भी कंप्लेंट अगर कोई कस्टमर बैंक को करता है तो पहले उस इंटरनल ओम्बुड्समैन के पास कंप्लेंट जाए। पहले तो देखो ब्रांच मैनेजर के पास कंप्लेंट जाएगी, ब्रांच मैनेजर के थ्रू यहाँ पर कंप्लेंट, या फिर वो अगर कंप्लेंट को अगर बैंक की डायरेक्ट पोर्टल पर डाल देता है, बैंक के डायरेक्ट कंप्लेंट पोर्टल्स हैं वहां पर अगर आप रजिस्टर कर रहे हो तो इंटरनल ओम्बुड्समैन के पास कंप्लेंट जाती है, तो वो यहां पर आपका कार्रवाई करेगा, वो यहां पर सारा का सारा एनालाइज करेगा। तो अगर इंटरनल ओम्बुड्समैन बैंक के अंदर जो है उसके द्वारा भी सुलटारा नहीं किया जाता, फिर जाकर ये चीज आरबीआई के ओम्बुड्समैन पे पहुंचेगी। तो यही होता है इंटरनल ओम्बुड्समैन रेगुलेटेड एंटिटीज का। इससे रिलेटेड कुछ गाइडलाइन देखने को मिली है और ये गाइडलाइन यहां पर सभी के लिए अप्लाई है। CMD, C of the old commercial bank, schedule commercial bank, all NBFCs के लिए, नॉन बैंक सिस्टम पार्टिसिपेंट्स के लिए, ओवरऑल क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनीज, जितने भी यहां पर इंस्टीट्यूशन है सबके लिए यहां पर ये स्कीम एप्लीकेबल है, सबको यहां पर ये चीज अप्लाई करनी है। ठीक है, ओके। सो यहां पर आपका आ, ये देखो यहां पर ये तो इंटरनल ओम्बुड्समैन के बारे में है। ठीक है, यहां पर मैं आपको कुछ चीजें और इंपॉर्टेंट बता देता हूं इस इंटरनल ओम्बुड्समैन के बारे में, जो कि मुझे लगा था आपके एग्जाम पॉइंट से रिलेवेंट है। ठीक है, इसमें जो अप्लाई हुआ मान लीजिए शेड्यूल कमर्शियल बैंक, तो शेड्यूल कमर्शियल बैंक उन्हीं के ऊपर अप्लाई होगा जिनके 10 या 10 से ज्यादा बैंकिंग आउटलेट्स हैं। एनबीएफसी उन्हीं के ऊपर अप्लाई होगा जिनके यहां पर डिपॉजिट टेकिंग एनबीएफसी है विद 10 और मोर ब्रांचेस, या फिर नॉन डिपॉजिट टेकिंग एनबीएफसी जिनकी असेट साइज 5000 करोड़ से ऊपर है। ठीक है, उन्हीं के ऊपर ये आपका अप्लाई किया जाएगा। सारी क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनीज वगैरह उनके ऊपर भी अप्लाई रहेगा। ठीक है, जो इंटरनल ओम्बुड्समैन होता है वो एक रिटायर्ड व्यक्ति होना चाहिए, सर्विंग ऑफिस भी हो सकता है, जो जनरल मैनेजर के रैंक पे होगा ऑफ अनदर बैंक। ऐसा नहीं अपने ही बैंक का इंटरनल ओम्बुड्समैन अपॉइंट कर रहे हैं, दूसरे बैंक का रिटायर्ड एम्प्लॉय हो सकता है, सर्विंग ऑफिसर भी हो सकता है, जिसकी सर्विस जो है मिनिमम 7 साल की होनी चाहिए banking and non banking regulation supervision इस फील्ड में, और ये किसी भी तरह से पहले एम्प्लॉयड नहीं होना चाहिए, मतलब उसी इंटरनल ओम्बुड्समैन के पद पर पहले नहीं अपॉइंट होना चाहिए भाई साहब उसमें अपॉइंट है बाय द रेगुलेटेड एंटिटी और रेगुलेटेड एंटिटी रिलेटेड पार्टीज, कि वहां पर ऑलरेडी एम्प्लॉयड था उसी सेम टू सेम बैंक में, अब सेम बैंक में इंटरनल ओम्बुड्समैन बन गया, ऐसा नहीं होना चाहिए, किसी और संस्थान में ही होना चाहिए। तो एक क्राइटेरिया, और इसकी एज 70 ईयर से ज्यादा नहीं होनी चाहिए इस व्यक्ति की। ठीक है, I hope so कि थोड़ा बहुत आपको इंटरनल ओम्बुड्समैन का आइडिया लगा होगा, बाकी बहुत लंबा नोटिफिकेशन है आपका, जरूरत नहीं है हमें, अरे यार जरूरत नहीं है हमें यहां पर इसको पढ़ने की, तो इसलिए हम आगे बढ़ते हैं। ठीक है, अगला क्या कहता है, अगला है Basel 3 framework on liquidity standards, net stable funding ratio, review of national development banks.
लो, दिमाग के थोड़े पर्दे खोल लेना क्योंकि मैं बहुत कुछ नया बताने वाला हूं, ठीक है। दिमाग के पर्दे, कान वान सब खोल के बैठो। अब पहले अगर सीरियस नहीं थे, नींद आ रही थी, तो अब नींद खोल लो, क्योंकि जो मैं बताने वाला हूं इसमें एक भी लाइन मिस हो गई ना, सब गोल गोल हो जाना है। आज का हमारा हीरो, अभी तक तो थोड़ा बोरिंग चल रहा था ना, माहौल नहीं बना था RBI Corner का, अब देखना RBI Corner का माहौल बनाता हूं तुम्हें। अब पढ़ते हैं हम बेजल थ्री फ्रेमवर्क और liquidity standard, net stable funding ratio, review of national development bank. चलो जो भी आया है इस सर्कुलर के बारे में पढ़ेंगे। छोटू सा है नोटिफिकेशन, ज्यादा लंबा चौड़ा नहीं है, बस इतना ही है। लेकिन अब समझने वाली बात यह है कि सर ये नेट स्टेबल फंडिंग रेशियो क्या होता है, सही बात करी कि नहीं करी, ठीक है। इसके लिए सर्कुलर पे चलते हैं। सत्रह मई दो हज़ार अठारह का सर्कुलर बहुत कुछ कहता हुआ इसके ऊपर चलते हैं। देखो, बेजल गाइडलाइंस यहां पर जारी की गई थी, ठीक है। जैसे मैंने अभी आपको कुछ देर पहले भी बताया था, बेजल गाइडलाइन जो जारी की गई थी वो किस लिए जारी की गई थी कि फाइनेंशियल क्राइसिस यहां पर जो होता है उससे बैंक को यहां पर बचाने के लिए कि बेजल गाइडलाइंस के तहत उनको यहां पर कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो मेंटेन करना है, बहुत सारी चीजें उनको मेंटेन करके चलनी होती है। उसी के तहत बेजल थ्री जब नॉर्म्स आए, इनके तहत यहां पर उन्होंने दो चीजें और मेंटेन करने के लिए कहा। आपने कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो मेरे से जरूर सुना होगा, डेफिनेटली कहीं ना कहीं जो है पढ़ा होगा, जिसको आपको नौ परसेंट मेंटेन करके चलना होता है सभी बैंक्स को। लेकिन इसके अलावा बेजल थ्री नॉर्म्स के तहत सभी बैंक्स को इंस्ट्रक्शन दी गई कि उनको दो चीजें और मेंटेन करके चलनी है, जिसमें एक था एलसीआर और दूसरा था यहां पर एनएसएफआर। एलसीआर को कहते हैं हम लिक्विडिटी कवरेज रेशियो। क्या कहते हैं? Liquidity coverage ratio. और एनएसएफआर का यहां पर फुल नाम लिखा है नेट स्टेबल फंडिंग रेशियो। सबसे पहले एलसीआर को समझते हैं, लिक्विडिटी कवरेज रेशियो क्या होता है। देखो यहां पर ये दोनों के दोनों जो रेशियो हैं इनको इसलिए लिया गया कि बैंक्स के द्वारा वही प्रिकॉशन पर्पस से कि बैंक्स अगर डूबते हैं तो डूबने से पहले ही एक प्रिकॉशन पर्पस से उनको देख लिया जाएगा, वॉच करने के लिए, है ना। एक होता है ना कि जैसे हम कहीं स्विमिंग पूल में जाते हैं, आप तैरने के लिए जाते हो तो वहां पर एक मार्क लगा होता है ना, ये इतने फुट का है, इतने फुट का, इतने फुट का है, है ना, ऐसे मार्किंग लगी होती है, इतनी ऊंचाई है, इतनी ऊंचाई है। या किसी नदी में आप यहाँ पर डुबकी लगाने जा रहे हैं, वहां पर मार्किंग लगी होती है, इतने ऊंचा, इतना ऊंचा पानी जा रहा है। तो किस लिए होता है, एक आपको वार्निंग देने के लिए होता है कि आपकी हाइट अगर पांच फुट दस इंच है तो आप छह फुट वाले में मत जाएं, है ना, अगर आपको तैरना नहीं आता तो, इसलिए वार्निंग के लिए। तो सेम उसी तरह से एलसीआर एनएसएफआर भी यहां पर एक वार्निंग सिग्नल था कि ये रेशियोज बैंक को मेंटेन करने के चलना है। अगर इन रेशियोज को मेंटेन नहीं किया जाता तो बैंक के लिए एक वार्निंग सिग्नल है, तो आरबीआई को सचेत हो जाना चाहिए, आरबीआई को यहां पर एक्शन में आना चाहिए, हरकत में आना चाहिए कि भाई साहब ये गड़बड़ हो सकती है, बैंक डूब सकते हैं, इसलिए उनको पहले ही बचा लिया जाए। तो ये दो रेशियोज का यहां पर शुरुआत की गई, जिसमें एलसीआर था। सबसे पहले एलसीआर क्या कहता है? एलसीआर ये कहता है कि बैंक की जितनी भी हाई क्वालिटी लिक्विड एसेट्स हैं, बैंक के पास जितनी भी हाई क्वालिटी लिक्विड एसेट्स हैं, H Q L A full form है इसकी क्या, high quality liquid assets exam में पूछा जा सकता है, ठीक है, याद रख लेना। हाई क्वालिटी लिक्विड एसेट्स जो है इसको मैं डिवाइड मुझे करना पड़ेगा किससे, हाई क्वालिटी लिक्विड एसेट्स को मुझे डिवाइड करना पड़ेगा मेरे जितने भी अभी फिलहाल 30 दिन के कैश फ्लो से। HQLA divide by 30 days cash flow. 30 days cash flow मतलब जो बैंक्स के द्वारा यहां पर पैसा गया उसके हाथ से किसी कस्टमर के पास या उसके पास पैसा आया, तो 30 दिन का बैंक के पास कितना नेट कैश फ्लो बचा, कि बैंक के हाथ में 30 दिन के अंदर अंदर कितना पैसा बचता है जाने के बाद और आने के बाद, माइनस कर दिया, ठीक है, 30 दिन का एक फ्लो। 30 डेज का बैंक के पास कितना फ्लो है उसको मैं डिवाइड कर रहा हूं हाई क्वालिटी लिक्विड एसेट्स से। हाई क्वालिटी लिक्विड एसेट्स क्या होते हैं? हाई क्वालिटी लिक्विड एसेट्स होते हैं मेरे, that is the in the form of the cash and the government securities. High quality liquid assets का मतलब ये हो गया कि ऐसी कोई चीज जिसको मैं तुरंत कैश में कन्वर्ट कर सकता हूं, तो कैश तो अपने आप में ही कन्वर्टेड ही है, उसको मैं इस्तेमाल कर सकता हूं कैसे भी करके, और गवर्नमेंट सिक्योरिटीज जो गवर्नमेंट को मैं देकर पैसा उससे ले सकता हूं शॉर्ट टर्म वाली। शॉर्ट टर्म से मेरा मतलब है ऐसी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज जो एक साल के अंदर अंदर मैच्योर हो जाती हैं, उनकी मैं बात कर रहा हूं। तो इनको मैं हाई क्वालिटी लिक्विड एसेट्स कहता हूं। ऑब्वियस है कोई बैंक डूबने के कगार पर है तो गवर्नमेंट उसकी मदद करेगी, गवर्नमेंट सिक्योरिटी देकर उसके बदले में आपको पैसा मिल जाएगा। तो इसकी वैल्यू को डिवाइड जब मैं करूंगा 30 डेज के हमारे कैश फ्लो से, कैश फ्लो से अगर मैं डिवाइड करूंगा तो ये जो रेशियो है मेरा इक्वल टू 100% होना चाहिए, यानी कि मेरी high quality liquid asset must be equal to the 30 days cash flow से। इसका मतलब यह हुआ कि बैंक के पास कुछ नहीं बचा, बैंक के पास कोई रत्ती भर पैसा नहीं बचा, लेकिन बैंक के पास एटलीस्ट 30 दिन तक का पैसा एचक्यूएलए के फॉर्म में पड़ा होना चाहिए, ताकि अगले 30 दिन तक बैंक के हाथ से कोई पैसा अगर निकलता है, क्योंकि डिपॉजिटर आ रहे हैं लेने के लिए आ रहे हैं, बस लिए जा रहे हैं, लिए जा रहे हैं, लिए जा रहे हैं, लिए जा रहे हैं, पैसा जा रहा है, आ नहीं रहा, बैंक के डूबने की खबर आ गई तो डिपॉजिटर पैसा निकालने आएगा ना। तो कहने का तात्पर्य यह है कि बैंक के पास इतना पैसा उसके कैश और गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के फॉर्म में होना चाहिए जितना पैसा एक डिपॉजिटर अगले 30 दिन तक बैंक से निकाल सकता है। पॉइंट समझ में आया? आज की डेट में बैंक खत्म, ध्वस्त। 30 दिन तक बैंक से हमने पिछले महीने का असेसमेंट किया था, पिछले महीने बैंक से इतना पैसा निकला था, इतना कैश फ्लो हुआ था, ठीक है, नेट कैश फ्लो इतना हुआ था। तो हम मान के चलते हैं अगले 30 दिन होगा, इतना मैक्सिमम हो सकता है। अगले 30 दिन कोई पैसा आया नहीं, लेकिन 30 दिन पैसा जा रहा है, तो बैंक के पास वो डूबने के कगार के 30 दिन बाद तक इतना पैसा होना चाहिए कि वो उसकी भरपाई एचक्यूएलए से कर सके। ये रेशियो मेंटेन होना चाहिए एलसीआर के फॉर्म में, लिक्विडिटी कवरेज रेशियो इसको कहते हैं। समझ में आया कि नहीं आया बताओ जरा, कुछ नया सीखा क्या नहीं सीखा? सिंपल सा है, एलसीआर इसको कहते हैं। क्लियर है? ठीक है, मजा आया, कुछ नया सीखा? कितना आसानी से सीख लिया ना, बिना शोर शराबे के। शोर नहीं मचाया ना मैंने, मैं शोर मचा नहीं सकता, आज बहुत दर्द हो रहा है। <laughs> ठीक है, नहीं तो मैं तो चला, अरे यार क्या कर रहे हो तुम, आग वाग लगाओ यार कमेंट सेक्शन में, क्या कर रहे हो, इतना शानदार कंसेप्ट समझाया तुम्हें, है ना, तुमने आग वाग नहीं लगाई यार, क्या कर रहे हो यार, है जोश में नहीं आज। यहाँ तो बहुत <laughs> अलग अलग जगह पे ऐसी ऐसी जगह दर्द हो रहा है, बता भी नहीं सकता भाई मैं, है ना। <laughs> छुपाना भी नहीं आता, दिखाना भी नहीं आता। दूसरा बढ़ते हैं NSFR, net stable funding ratio. अभी तक हमने जो एलसीआर पढ़ा था, अभी मैंने क्या कहा था, एलसीआर में ऐसी लिक्विड एसेट्स जो कि यहां पर एक साल के लिए यहां पर काउंट की जाती है, जिनका गवर्नमेंट सिक्योरिटी जैसे एक साल के लिए, तो उसको शॉर्ट टर्म के लिए, ये शॉर्ट टर्म का था, शॉर्ट टर्म में आपको मेंटेन करना है, ठीक है। एनएसएफआर जो है ये लॉन्ग टर्म पर्पज से है, इसमें ऐसे डिपॉजिट्स, ऐसी आ, आ, कह सकते हैं ऐसी असेट्स, ऐसी चीजें इंक्लूड होती हैं जिनकी मैच्योरिटी एक साल से, ऐसे नहीं कहूंगा सारे के सारे एक साल से ऊपर की होंगी, लेकिन हाँ मैक्सिमम जो सिक्योरिटीज, जो मैक्सिमम इसमें डिपॉजिट्स होंगे, जो भी इसमें फंड्स होंगे, वो एक साल से ऊपर के होंगे, ठीक है, कुछ एक साल से नीचे के भी होंगे, लेकिन एक मैक्सिमम एक साल से ऊपर के होंगे। तो उसके लिए एनएसएफआर जो है, एनएसएफआर का भी एक फॉर्मूला है, और वो फॉर्मूला क्या है उस फॉर्मूले पर लेकर चलता हूं, फिर समझाते हैं।
पॉइंट कंसेप्ट समझ गए ना कि एलसीआर और एनएसएफआर किस लिए मेंटेन करना है कि बैंक को भाई साहब डूबने से बचाने के लिए वो कगार से पहले पकड़ लेंगे हम, ठीक है। सेम जो कंसेप्ट एलसीआर पे अप्लाई है वही एनएसएफआर पे अप्लाई है, बस एलसीआर का फॉर्मूला लग गया, एनएसएफआर का फॉर्मूला लग गया। एलसीआर का फॉर्मूला आपने समझ लिया, उसको 100% मेंटेन करके चलना है। अब एनएसएफआर का फॉर्मूला हम समझते हैं। एनएसएफआर का फॉर्मूला ये आपके सामने दे रखा है। NSFR equal to the available stable funding divided by the required stable funding is greater than equal to 100%। तो एलसीआर का फॉर्मूला क्या था? 100% मेंटेन करना है, उससे ज्यादा हो जाए अच्छी बात है। तो एलसीआर का फॉर्मूला भी यही था और एनएसएफआर का फॉर्मूला ये है, बस फर्क है दोनों के फॉर्मूले में। जो फॉर्मूला ड्राइव होता है, जिस कंसेप्ट से ड्राइव होता है, दोनों में वो फर्क है। एनएसएफआर का फॉर्मूला कैसे निकलेगा? एनएसएफआर का फॉर्मूला निकलेगा अवेलेबल स्टेबल फंडिंग को डिवाइड करेंगे हम रिक्वायर्ड स्टेबल फंडिंग से। अब सर अवेलेबल स्टेबल फंडिंग क्या है, रिक्वायर्ड स्टेबल फंडिंग क्या है? इसमें सबसे पहले तो स्टेबल फंडिंग जो वर्ड है ये दोनों में कॉमन है। तो स्टेबल फंडिंग का मतलब क्या है? स्टेबल फंडिंग का मतलब ये है कि ऐसी कोई फंडिंग जो कि स्टेबल रहती है आपकी। स्टेबल मतलब वो एक साल तक के लिए आपके पास सेफ पड़ी है, वो पैसा कहीं जाने का चांस बहुत कम है, कहीं नहीं जाएगा। एलसीआर में तो हमने ये देखा था ना, 30 दिन का देखा था हमने, कैश और गवर्नमेंट सिक्योरिटीज देखी थी। लेकिन एनएसएफआर में वो स्टेबल फंड्स, ऐसे फंड्स, ऐसा पैसा जो हमारे पास स्टेबल पड़ा है, हमारे पास बिल्कुल मजबूती से पड़ा है, उसका हिलने का चांस कम है। तो जो हमारे पास अवेलेबल है और जो हमारे पास रिक्वायर्ड है उसको हम डिवाइड, उसका हम फॉर्मूला में फिट करेंगे और वो हमारे पास 100% के इक्विवेलेंट और 100% से ज्यादा होना चाहिए, ठीक है। अब यहां पर आप पूछोगे सर अवेलेबल स्टेबल फंडिंग क्या है और रिक्वायर्ड स्टेबल फंडिंग में कौन से फंड्स आते हैं? बिल्कुल सही बात है, पूछने का हक भी बनता है। लो ले चलूं आपको उस दुनिया में कि जहां पर अवेलेबल स्टेबल फंडिंग और रिक्वायर्ड स्टेबल फंडिंग का आपका दे रखा है कंसेप्ट। लो पढ़ लो, ये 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 कंपोनेंट ऑफ एएसएफ कैटेगरी है, ठीक है, पढ़ लो। ज्यादा नीचे तक मत पढ़ना, दो तीन ही पढ़ना, नीचे तक पढ़ोगे तो थोड़ा सर चकराने लग जाएगा, है ना। देखो इसमें देखो residual maturity of less than 1 year, residual maturity of 1 year और more, maturity of 1 year more, है ना, दिख रहा है ना। Residual maturity of less than 1 year provided by retail and small business, non maturity deposit, term deposit with residual residual maturity less than 1 year, ठीक है। ये देखो मैच्योरिटी देखो तुम्हें, कुछ फंड्स में मैच्योरिटी 1 ईयर से कम है, कुछ फंड्स में मैच्योरिटी 1 साल से ज्यादा है। समझ में आया कि नहीं आया? दिख ही नहीं रहा, <laughs> नहीं दिख रहा छोड़ो, क्योंकि ये मैं दिखाना भी नहीं चाहता था, तुम वो ऐसे ही डरा रहा था, ठीक है। ये देखो ये जो कंपोनेंट होते हैं ना एएसएफ के, जो दोनों के दोनों अवेलेबल और रिक्वायर्ड वाले, ये भी बहुत ज़्यादा ये लो, है ना, ये बहुत ज़्यादा वो वाले हैं, है ना, बियॉन्ड दी लेवल है आपके एग्जाम के, क्योंकि आपके एग्जाम से रिलेवेंस नहीं रखते हैं। इसमें बहुत सारे फैक्टर्स आपके इंक्लूड किए जाते हैं, बहुत कुछ इंक्लूड किया जाता है। देखो आरएसएफ कैटेगरी के आगे, जिसमें coin and bank notes, cash reserve ratio, unencumbered level one asset, SLR securities, ये सारे के सारे इंक्लूड किए जाते हैं, ठीक है। तो ये आपको याद करने की नीड नहीं है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा आपके लिए ऊपर ऊपर से हो जाएगा, तो इसलिए हम इस चीज़ को यहीं पर ही स्किप करते हैं, आगे आपको नहीं करना है। उम्मीद करता हूं आपको एक आइडिया लग गया होगा एलसीआर और एनएसएफआर होता क्या है, पर्पस क्या है दोनों का। एलसीआर का फॉर्मूला तो मैंने समझा दिया कि वो बहुत ईजी था, एनएसएफआर का फॉर्मूला आपके बियॉन्ड समझने के हैं, क्योंकि उसके लिए आपको नीचे वाले टेबल कम से कम चार पांच टेबल्स ऐसे आएंगे जिनको याद करना पड़ेगा और आपके एग्जाम में वो नहीं पूछा जाएगा, इतना नहीं आता वो आपके एग्जाम में, तो टेंशन मत लो, ठीक है। तो अपने को नहीं करना है, मैं वही चीज़ करा रहा हूँ जितना आपके एग्जाम में आएगा, नहीं तो ऐसे तो बहुत कुछ है कराने के लिए, आरबीआई के वेबसाइट थक जाओगे, एक साल लग जाएगा तब भी इतना इतना कंटेंट इस पर पढ़ नहीं पाओगे, ठीक है। तो एलसीआर एनएसएफआर का कंसेप्ट समझ में आया, I hope so बढ़िया लगा होगा। अब आखिरकार जो ये खबर आई है, जो खबर आई है, इस खबर का क्या, ये न्यूज का क्या, न्यूज में क्या रखा है, review of the National Development Bank. इन्होंने कहा है कि जिन बैंक्स के ऊपर पहले ये एनएसएफआर एप्लीकेबल था उन बैंक्स में यहां पर कुछ बदलाव किया गया। देखो, funding with residual maturity of less than one year from sovereign public sector entity, multilateral and national development banks like the NABARD, NHB और सिडबी। तो पहले इन्होंने ये कहा था कि एनएसएफआर जो है इनको मेंटेन करना है, इनको मेंटेन करना है, लेकिन अब इन्होंने कहा है कि जो नेशनल डेवलपमेंट बैंक है उनकी कैटेगरी में हमने पहले नबार्ड, एनएचबी, सिडबी को शामिल किया था, अब हम यहां पर एग्जिम बैंक और एनएबीएफआईडी को भी शामिल कर रहे हैं। EXIM bank, N, NB, NABFID, NHB, SIDBI, ये सारे के सारे इस कैटेगरी में शामिल हो चुके हैं। जो भी यहां पर इन्होंने गाइडलाइंस दी थी आपकी पहले इसके तहत, आपका ये एनएसएफआर के तहत, बस इसमें इतना ही बदलाव है। ये देखो लिखा भी है, the National Development Bank, NABARD, NHB और SIDBI are considered as National Development Bank under the extent NSFR framework. अब रिव्यू किया गया है और डिसाइड किया गया है कि all India financial institution like the Exim Bank and the National Bank for Financing Infrastructure and Development, इनको भी शामिल कर लिया जाए एनडीबी में। तो एग्जाम में क्वेश्चन आएगा कि कौन से बैंक्स को शामिल किया गया है एनएसएफआर की कैलकुलेशन में एज पर दी एनडीबी के तहत यहाँ पर। तो राइट आंसर आपके दो बैंक्स रहेंगे, दो इंस्टीट्यूशन सॉरी कहूंगा रहेंगे, एग्जिम बैंक और दी एनएबीएफआईडी को इस में शामिल किया गया। और किसमें, एनएसएफआर की डेफिनेशन में, और एनएसएफआर क्या है वो मैंने अभी आपको बता दिया। समझ गए बंधु? ठीक है, I think जन दिसंबर के हो गए क्या कंप्लीट? अरे यार प्रभु, हाँ दिसंबर डन, बहुत बढ़िया, शाबाश। 2024 में एंटर हो चुके हैं, तालियां। 2024 में हम घुस चुके हैं अब। हाँ जी, क्या है? Review of instruction on bulk deposit for urban cooperative bank. अरे बल्क डिपॉजिट यार, ये फिर से आ गया बल्क डिपॉजिट, कितनी बार आएगा बल्क डिपॉजिट? बल्क डिपॉजिट की डेफिनेशन याद है, पिछले क्लास में हमने पढ़ी थी। बल्क डिपॉजिट क्या होता है? जो बैंक यहां पर इकट्ठा पैसा में एक एफडी कर देता है और उसके लिए आरबीआई ने गाइडलाइंस जारी करी थी पिछले दिन, जैसे शेड्यूल कमर्शियल बैंक के लिए 2 करोड़ की थी, है ना, आरआरबीज के लिए वो 15 लाख से 1 करोड़ कर दी गई थी, याद है गाइडलाइंस? ठीक है, उसी तरह से बैंक ने अब bulk deposit urban cooperative bank के लिए बदलाव कर दिया है, ठीक है, ओके। सो यहां पर आपका अर्बन कोऑपरेटिव बैंक के लिए बदलाव कर दिए हैं और ये अर्बन कोऑपरेटिव बैंक के लिए जो बदलाव किए हैं उसमें बल्क डिपॉजिट की डेफिनेशन क्या दी है कि टर्म डिपॉजिट और rupee 1 crore and above for schedule urban cooperative bank, जो जो टीयर 3 और टीयर 4 वाले अर्बन कोऑपरेटिव बैंक है उनके लिए बल्क डिपॉजिट की डेफिनेशन 1 करोड़ एंड अबव है, और ऐसे अर्बन कोऑपरेटिव बैंक जो कि टीयर 3 टीयर 4 के अलावा है उनके लिए टर्म डिपॉजिट की डेफिनेशन जो है वो 15 लाख है। बल्क डिपॉजिट की डेफिनेशन जो है वो 15 लाख है। अब बल्क डिपॉजिट कहते किसको है, मेरे हिसाब से जो पुराने स्टूडेंट्स उनको पता होगा, एक बार फिर भी रिवाइज करा देता हूं कि बल्क डिपॉजिट ऐसे डिपॉजिट होते हैं जिस अमाउंट से ऊपर अगर कोई व्यक्ति आपके पास डिपॉजिट कराने आता है तो उसको बैंक अपने डिस्क्रिप्शन पर अलग रेट ऑफ इंटरेस्ट दे सकता है, ऑफर कर सकता है, जो उस अमाउंट से नीचे के जो कस्टमर है उनको रेट ऑफ इंटरेस्ट देता है। आप बैंक में जाते हो, बहुत सारे रेट ऑफ इंटरेस्ट वहां लिखे होते हैं, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट वहां पर एफडी के इतने समय का इतने, इतने समय का इतना, वो सभी कस्टमर के लिए होता है। लेकिन अगर कोई कस्टमर आपके पास 3 करोड़ का डिपॉजिट लेकर आता है तो वो कहता है कि 3 करोड़ में मेरा इंटरेस्ट क्या होगा, तो आपको उस चार्ट के हिसाब से नहीं देना, उसके लिए बैंक ने अलग गाइडलाइंस जारी कर रखी होती है कि अगर कोई बल्क डिपॉजिट आता है उसके लिए आप रेट ऑफ इंटरेस्ट अलग दे सकते हो, ताकि थोड़ा सा कंपटीशन बने रहने के लिए, क्योंकि बड़ा एक अमाउंट रेट आ रहा है आपके पास तो उसको कंपटीशन को एक कवर करने के लिए बैंक्स ने ये गाइडलाइन जारी की है। आरबीआई ने कहा है कि आप कर सकते हो, लेकिन उसके लिए बल्क डिपॉजिट की डेफिनेशन यहाँ पर पर्टिकुलरली आरबीआई बताता है, वो बैंक्स टू बैंक वेरी नहीं करती, rate of interest bank to bank vary कर सकता है, बट डेफिनेशन एक जैसी रहेगी। तो उसके लिए यहाँ पर डेफिनेशन जो है वो 1 करोड़ या उससे ज़्यादा की कर दी गई है अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स के लिए, जो कि टीयर 3 टीयर 4 कैटेगरी में आते हैं, और ऐसे बैंक्स जो टीयर 3 टीयर 4 में नहीं आते, शेड्यूल अर्बन कोऑपरेटिव बैंक की बात कर रहा हूँ, उनके लिए एक 15 लाख की है। अब action against Paytm Payment Bank Limited under the section 35 of Banking Regulation Act 1949। Okay, so आप सभी को यहां पर बात पता होगी खैर, क्योंकि ये खबर जो है वो जन जन तक पहुंच चुकी है। I don't think कि कोई ऐसा व्यक्ति आज की डेट में, सीरियस हो जाओ, है ना, सीरियसली पढ़ते हैं, मजेदार तरीके से पढ़ते हैं। बहुत बहुत सारे लोगों को इसके बारे में कंफ्यूजन है, घर घर की ये बात है पेटीएम से जुड़ी हुई, क्योंकि पेटीएम एक ऐसा ब्रांड अपने आप को बन चुका था कि इसने बैंकिंग की टर्म को बदल दिया था। बैंकिंग की टर्म को इनका मतलब कि कैसे कि हम कोई भी चीज किसी को पैसा ट्रांसफर करना होता है ना, तो हम ये नहीं कहते थे मुझे यूपीआई करो, मुझे मेरे पैसे मेरे वॉलेट में भेज दो। हम ये कहते हैं कि पेटीएम है तुम्हारे पास, पेटीएम कर दे यार पैसा। ऐसे ही बोलते हो ना तुम, आज की डेट में भी यही बोलते हो, अरे यार वो मुझे पैसा भेजना नहीं, अरे पेटीएम करना मुझे पैसा। अच्छा भैया वो जो भी चाट पकौड़ी तुम खाने जाते हो, भैया पेटीएम है, चाहे उसके पास पेटीएम ना हो, चाहे उसके पास फोन पे हो, चाहे उसके पास गूगल पे हो, लेकिन वो एक अपने जबान पर चढ़ाई पेटीएम हुआ हुआ है ना। तो चाहे उसके पास उसके खुद का बैंक का यूपीआई कार्ड हो, चाहे उसको स्कैन वो पेटीएम वाला हो तब भी। तो यहां पर पेटीएम के ऊपर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने हाल फिलहाल में रोक लगाई। ये रोक किस लिए लगाई गई, क्या इंप्लीकेशन है, क्या इसका प्रभाव पड़ेगा, उससे पहले थोड़ा सा बैकग्राउंड पे चलते हैं पेटीएम के। पेटीएम यहां पर जो शुरुआत हुई थी उसकी पेरेंट कंपनी 197 कम्युनिकेशन के तहत इसकी शुरुआत की गई थी। इस शुरुआत में यहां पर जब पेटीएम आया था तो पेटीएम एक वॉलेट सुविधा आपको उपलब्ध कराता था। वॉलेट सुविधा किस तरह की? वॉलेट सुविधा को हम बैंकिंग की भाषा में कहते हैं prepaid payment instruments. Prepaid payment instruments क्या होते हैं? प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट्स जो कि यहां पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा कुछ ऑर्गेनाइजेशंस को लाइसेंस दिया जाता है ताकि वो आप लोगों को वॉलेट सर्विस उपलब्ध करा सके। <clears throat> प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट्स यहां पर अलग-अलग लेवल के अलग-अलग तरीके के होते हैं, ठीक है। एक जिसमें होता है semi prepaid instrument, full KYC prepaid instrument, है ना। बहुत सारे आज की डेट में मार्केट में ऐसे वॉलेट सर्विसेज उपलब्ध हैं जिनमें आप मैक्सिमम दस हजार रुपए तक ही अपना पैसा रख सकते हो। और इवन जो फुल केवाईसी प्रीपेड इंस्ट्रूमेंट है जिनमें आप अपने केवाईसी करवाने के बाद, यानी कि आप अपने आईडी प्रूफ देने के बाद, ऑफिशियली वैलिड डॉक्यूमेंट्स जो आप एक अकाउंट खोलवाते हो उस टाइम जो देते हो, Aadhaar card, driving licence etcetera etcetera, total छह ऐसे ओबीडीज होते हैं, उनको देने के बाद आप दस हजार से ऊपर की भी ट्रांजैक्शन कर सकते हो। और एक यहां पर वॉलेट होता है जो कि क्लोज्ड पीपीआई भी कहलाता है। तो तीन तरह के यहां पर वॉलेट्स होते हैं, एक होता है क्लोज्ड पीपीआई, एक होता है सेमी प्रीपेड, एक होता है फुल केवाईसी, ठीक है, ओपन, ओपन के प्रीपेड इंस्ट्रूमेंट भी कह सकते हो। तो क्लोज्ड वाला कौन सा हुआ? क्लोज्ड वाला प्रीपेड इंस्ट्रूमेंट वो हुआ जो कि एक स्पेसिफिकली किसी एक कंपनी के साथ ही जुड़ा है। कैसे? फॉर एग्जांपल, अगर आप मान लीजिए कोई Studyniti से हमारा कोर्स खरीद रहे हो, वैसे हमारे यहाँ पर ऐसा सुविधा नहीं है लेकिन जस्ट एग्जांपल ले रहा हूं, Studyniti से आपने कोई कोर्स परचेज किया, मान लीजिए आपने फाइव हंड्रेड रुपीज का कोई कोर्स परचेज किया, हमने आपको कह दिया फाइव हंड्रेड रुपीज कोर्स परचेज करने के बदले में हम आपको पर फाइव हंड्रेड हम आपको फिफ्टी कॉइन्स देंगे। फिफ्टी कॉइन्स कौन से? फिफ्टी कॉइन्स ऐसे ही सिंबॉलिक कॉइन्स देंगे, कोई कॉइन सिक्का नहीं देंगे, भारतीय करेंसी नहीं देंगे भारत की, हम सिंबॉलिक कॉइन देंगे। तो सिंबॉलिक कॉइन क्या होगा, वहां पर एक जगह पे आपके अकाउंट में कहीं पर रिफ्लेक्ट करता है फिफ्टी पॉइंट्स, फिफ्टी कॉइन्स, ऐसे करके बहुत सारी वेबसाइट्स पर है।
लेकिन वो 50 कॉइन्स को आप किसमें इस्तेमाल कर सकते हो, कल को फ्यूचर में आप कोई और हमारा कोर्स खरीदते हो तो उस पर आप 50 कॉइन्स का इस्तेमाल करके कुछ डिस्काउंट प्राप्त कर सकते हो। तो इसको हम क्लोज्ड पीपीआई कहते हैं, क्लोज्ड पीपीआई कहलाता है। फिर एक आता है सेमी, जो मैंने आपको बताया सेमी क्लोज्ड कह लीजिए, है ना। उसमें आप 10 आपका वॉलेट है उसके अंदर आप लिंक कर सकते हो, अपना पैसा डाल सकते हो, उसके अंदर कॉइन का कोई रजिस्ट्रेशन नहीं, आप अपना पैसा डाल सकते हैं 10,000 तक। और तीसरा होता है जिसमें ओपनली कितना भी पैसा आप डाल सकते हो, ठीक है। I hope so कि ये एक फर्क समझ में आ गया होगा। अब जब यहां पर ये प्रीपेड इंस्ट्रूमेंट्स मार्केट में आए तो उस टाइम पे सबसे पहला जो सबसे पुराना हमारे दिमाग में आता है वो पेटीएम आता है। तो पेटीएम ने यहां पर आपका आरबीआई से इस प्रीपेड इंस्ट्रूमेंट को प्रीपेड इंस्ट्रूमेंट की तरह काम करने का लाइसेंस प्राप्त किया और आरबीआई ने उनको दिया। तभी आपको याद होगा कि बहुत साल पहले तक आप पेटीएम के वॉलेट में ज्यादा पैसा नहीं रख सकते थे, वहां पर रिस्ट्रिक्शन थी कि यार इतना ही पैसा रख पाओगे। क्यों? क्योंकि तब यहां पर जो पेटीएम था वो एक सेमी क्लोज्ड पीपीआई था, वो फुल्ली केवाईसी वाला पीपीआई नहीं था, वो सेमी क्लोज्ड वाला था। फिर उसको आरबीआई ने अपग्रेड किया फुल केवाईसी में, तब जाकर आप उसमें और भी पैसा रख पाए। अब ये तो हुई हिस्ट्री पेमेंट सॉरी पेटीएम की। 2017 में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने बहुत सारे ऐसे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को कहा कि हम एक नए टाइप का बैंक खोलने जा रहे हैं जो कि कहलाता है पेमेंट बैंक। पेमेंट बैंक का लाइसेंस हम डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, जिसके साथ स्मॉल फाइनेंस बैंक के भी लाइसेंस दिए गए, that is separate category, but हम यहां पर पेमेंट बैंक की सिर्फ जिक्र करेंगे। पेमेंट बैंक का लाइसेंस यहां पर देने के लिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने इनवाइट की एप्लीकेशन, जिसमें से पेटीएम, जिसकी पेरेंट कंपनी 197 कम्युनिकेशन है, उसने भी यहां पर अप्लाई किया और पेटीएम को भी यहां पर पेमेंट बैंक ओपन करने के लिए लाइसेंस दे दिया गया। अब यहां पर देखो, पेमेंट बैंक, पेमेंट बैंक जो है वो आपका लाइसेंस मिला किसको? पेटीएम को। दो चीजें यहां पर मैं सेपरेट करना चाहता हूं। एक चीज है पेटीएम वॉलेट, एक चीज है Paytm payment bank. These both are separate things. ये दोनों को आप पहली बात मिक्स मत कीजिए। आज की डेट में अगर आप सोच रहे हैं कि ये एक ही चीज है तो आप गलत हैं। पेटीएम का वॉलेट सिस्टम जो है that is the prepaid instrument, and Paytm का जो बैंकिंग सिस्टम है that is the payment bank. आज की डेट में जो रोक लगाई गई है वो पेटीएम के पेमेंट बैंकिंग के ऊपर रोक लगाई गई है, ना कि पेटीएम के जो पेमेंट सिस्टम है, जो वॉलेट सिस्टम है, उस पर रोक लगाई गई है। I hope so कि आप ये चीज थोड़ी सी माइंड में क्लियर कर चुके होंगे कि दोनों में क्या डिफरेंस है, क्योंकि सबसे पहले जब ये खबर आई थी तब हमारे बीच में यही आनन फानन में एक सोच पैदा हो गई थी, अब मेरा क्या होगा, अब क्या करेंगे, अब ये पैसा गया, कहाँ गया, क्या होगा। अगर आप वॉलेट यूज कर रहे हो, वॉलेट में पैसा पड़ा है, इस्तेमाल कर पाओगे, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। पेमेंट बैंक में आपका पैसा गया है, अगर आपका अकाउंट खुला हुआ है, उसके अंदर जो पैसा पड़ा है वो आप इस्तेमाल, वो भी इस्तेमाल कर सकते हो, वो भी आता हूं उस पर, वो भी इस्तेमाल कर सकते हो। लेकिन सेपरेट फंक्शन है वो। क्लियर है ये चीज? पहली चीज क्लियर है कि आरबीआई ने पेटीएम पेमेंट बैंक के ऊपर रोक लगाई है और क्या पेटीएम था, कैसे वो पेमेंट बैंक में कन्वर्ट हुआ। I hope so कि ये चीज क्लियर होगी। एक बार कमेंट सेक्शन में बता दो कि सर बिल्कुल सर ये क्लैरिटी आपने दे दी है कि क्या डिफरेंस था इनके बीच में, क्या हिस्ट्री थी और क्या प्रेजेंट यहां पर हुआ है। I hope so कि बहुत सारे लोग, बहुत सारे लोग यहां पर अब कंफ्यूजन जो है वो क्लियर हो गया होगा। स्टिल यहां पर बहुत सारे स्टूडेंट्स के मन में यह भी कंफ्यूजन होगा कि सर लेकिन आज की डेट में अगर मैं पेटीएम वॉलेट को अप्लाई करता हूं, पेटीएम वॉलेट को ओपन करता हूं, नया खुलवाता हूं, तो स्टिल वो वहां पर मुझे अलाउ नहीं करता है। वो कहता है कि पेटीएम पेमेंट बैंक के थ्रू ही सब कुछ ट्रांजैक्शन होगा। I agree, बिल्कुल है, क्योंकि यहां पर उन्होंने उस चीज को लिंक कर दिया था, लिंक कर दिया था। आज की डेट में जो पेटीएम वॉलेट है वो आपके पेटीएम पेमेंट बैंक के साथ लिंक्ड है। क्यों लिंक्ड है? क्योंकि आरबीआई ने ही उसको पेमेंट बैंक का जब लाइसेंस दिया तो उन्होंने इन दोनों फंक्शंस को लिंक कर दिया। आज की डेट में दोनों फंक्शंस लिंक हैं, लेकिन अगर कल को पेटीएम बैंक का लाइसेंस कैंसिल हो जाता है तो पेटीएम बैंक जो पेमेंट बैंक है वो पेमेंट बैंक काम करना बंद कर देगा, लेकिन जो पेटीएम वॉलेट है, जो प्रीपेड इंस्ट्रूमेंट है, जिसके ऊपर रिस्ट्रिक्शन रहेगी कि पांच हजार दस हजार रुपए तक ही पैसा इसमें रख सकते हो, जो वॉलेट फंक्शन है वो वॉलेट फंक्शन चलता रहेगा, उसमें कहीं पर नहीं। It depends कि आरबीआई किस तरह का निर्देश आगे फ्यूचर में देता है। अभी तक आरबीआई ने उस तरह का निर्देश नहीं दिया है, इसलिए आज की डेट में आपके लिए एक प्रकार से वो दोनों चीजें सिमिलर हैं, दोनों चीजें बंद पड़ी हैं या बंद होने वाली है कह लीजिए। ठीक है, ओके, क्लियर है ये चीज, ओके। अब यहां पर आ, आगे बढ़ते हैं, थोड़ी सी और चीजें देखते हैं क्या है यहां पर। पेटीएम पेमेंट बैंक के ऊपर जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने रोक लगाई, वो रोक लगाई है 29 फरवरी की। 29 फरवरी को यहां पर इन्होंने कहा है कि नो फर्दर डिपॉजिट और क्रेडिट ट्रांजैक्शन और top up shall be allowed in any customer account, prepaid instrument, wallet, FASTag, NCMC etcetera after 29 February 2024 other than an interest, cashback और refund which may be credited any time. ये देखो यहां पर साफ साफ मेंशन है ना। अब देखो हम जब फटाफट पढ़ते हैं चीजों को तो हमें एक ही चीज समझ में आती है, लेकिन यहां पर मेंशन कर रखा है प्रीपेड इंस्ट्रूमेंट। यही चीज मैंने आपको डिफरेंस बताया कि आरबीआई ने उनके प्रीपेड इंस्ट्रूमेंट पे भी रोक लगाई है और आरबीआई ने उनके जो दोनों चीजें लिंक है उन पे भी रोक लगाई है। यहां पर ऐसा नहीं है कि उनके सिर्फ और सिर्फ पेमेंट बैंक के। अब फ्यूचर में, अब बीच में खबर आई थी कि जियो फाइनेंशियल सर्विस जो है, जियो जो है वो पेमेंट पेटीएम के, एक तो यार पेटीएम और पेमेंट में कंफ्यूज हो जाता हूं, पेटीएम का जो वॉलेट फंक्शन है उसको खरीदने की तैयारी कर रहा है। एक तरफ आरबीआई उसको यहां पर डिस्पोज कर रहा है, एक तरफ जियो फाइनेंशियल सर्विस उसका वॉलेट सिस्टम खरीदने की तैयारी कर रहा है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि हो सकता है कि आरबीआई इनका ये वाला सिस्टम जो है, जो बैंक अकाउंट वाला सिस्टम है, इसको बंद कर दे और वॉलेट सिस्टम जो है, जो प्रीपेड इंस्ट्रूमेंट है विद फ्यू लिमिट्स कि पांच हजार रुपए तक ही डिपॉजिट करा पाओगे, दस हजार तक करा पाओगे, उसको चलाने दें, ठीक है। हाल फिलहाल में इन्होंने सब पे रोक लगा दी है। लेकिन इसके अंदर अगर आपको कोई कैशबैक आना है, आज की डेट में आपने कोई स्कीम के अंदर एनरोल किया, उसका एक महीने बाद कैशबैक आएगा, आ जाएगा। आपने ब्याज आपको मिलना है जो बैंक देता है वो ब्याज आ जाएगा, इस तरह की सब चीजें। और साथ ही साथ जब तक आपका पैसा उसके अंदर पड़ा है तब तक आप उस पैसे को इस्तेमाल भी कर पाओगे। ऐसा नहीं है कि आरबीआई ने कह दिया कि कस्टमर का पैसा उसके अंदर गया, डूब गया, उसको आप इस्तेमाल नहीं कर पाओगे, उसको आप यूज नहीं कर पाओगे, उसके अंदर से विड्रॉ नहीं हो पाएगा। लेकिन for safety purpose, for precaution purpose, यही कहा, यही सभी जगह कहा जाता है कि हमारे पेरेंट्स भी ये सलाह देते हैं, अरे यार पेटीएम वॉलेट में कोई पैसा पड़ा तो निकाल ले, है ना, यही कहते हैं। क्यों, लेकिन आरबीआई ने ऐसा कुछ नहीं कहा। आरबीआई कहता है उनतीस फरवरी के बाद भी आप इसके पैसे को निकाल पाओगे, ठीक है। ओके, आई होप सो कि क्लियर होगी ये चीज़। सारी की सारी चीज़ें वही लिखी हुई हैं। फास्टैग में भी मेरा खुद के पास दो फास्टैग हैं, दो फास्टैग मेरे दोनों पेटीएम के ही फास्टैग हैं, तो उसके अंदर भी मिनिमम जो अमाउंट है वो शायद पड़ी भी है कि नहीं पड़ी, अब पता नहीं, रिचार्ज करवाया था याद नहीं, देखना पड़ेगा, लेकिन उसको भी इस्तेमाल कर पाऊंगा। इस्तेमाल तो हो ही जाएगा फास्टैग में, जो भी अगर पैसा पड़ा है तो इस्तेमाल हो जाएगा, निकल जाएगा उसमें से पैसा। No other banking service other than those referred in the second, like fund transfer, irrespective of the name and nature of service, like the AEPS, IMPS, uh, ये Bharat bill payment operating unit जिसके थ्रू आप बिल पे करते हो, यानी कि बिल पेमेंट सर्विस जो है, यूपीआई फैसिलिटी जो है, वो भी यहां पर आपकी अफेक्ट होगी ही होगी, वो भी यहां पर अवेलेबल नहीं रहेगी। इसके अलावा नोडल अकाउंट ऑफ 197 कम्युनिकेशन, ये नाम क्यों है? क्योंकि इसकी पेरेंट कंपनी का नाम है। And payment, payment, Paytm payment service are to be terminated at the earliest after the before the February 20। Nodal accounts कौन से हैं कि इनकेस आरबीआई के पास उनका अकाउंट है, क्योंकि ये सब चीजें ट्रांसफर होता है आरबीआई के थ्रू ही होता है। तो अगर कोई अकाउंट है किसी तरह के, कोई और अकाउंट इनके बैंक में किसी तरह का अकाउंट है, वो सारे के सारे टर्मिनेट बंद हो जाने चाहिए। उसके अंदर कोई भी यहाँ पर आपका क्रेडिट नहीं आना चाहिए। लोग इसके अंदर ऐसा ना हो जमा करवाते रहे पैसा, तो जब तक अकाउंट नहीं होगा तो लोग जमा नहीं करवा पाएंगे, ठीक है। तो वो चीज नहीं होनी चाहिए। और अगर कोई सेटलमेंट होनी है, आपको किसी से पैसा लेना है, उस अकाउंट में ही पैसा आएगा, तो वो पैसा भी आपका तुरंत आप मंगवा लीजिए, डेट दे रखे, इस डेट तक आपका पैसा वो सेटल डाउन हो जाना चाहिए। इसके बाद सेटलमेंट भी हम अलाउ नहीं करेंगे। ये चीज थी हिस्ट्री, मैंने बता दी आपको। प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट से शुरुआत हुई थी, वॉलेट से शुरुआत हुई थी, कैसे वो पेमेंट बैंक बना मैंने वो बताया। उसके बाद अब आरबीआई ने रिस्ट्रिक्शन लगाई है, ये मैंने बताया। अब मेन मुद्दे पर आते हैं कि आरबीआई ने रिस्ट्रिक्शन लगाई क्यों है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने जो पेमेंट बैंक के ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगाई है, पेटीएम के ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगाई है, वो उसके पीछे बहुत सारे कारण हैं। उनमें से एक बहुत जो बड़ा कारण नजर आ रहा है, वो कारण आपको याद होगा पिछले साल भी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने पिछले साल भी यहां पर एक प्रेस रिलीज रिलीज किया था, 2022 की बात है। उसमें यहां पर इन्होंने यह कहा था कि पेटीएम बैंक जो है वो किसी भी तरह से नए कस्टमर को ऑनबोर्ड नहीं कर पाएगा। यही था onboarding of new customer by Paytm payment bank will be subject to specific permission grant की जाएगी तब। अभी ऐसा क्यों किया गया था? ये बेसिकली इसलिए किया गया था कि जो पेटीएम पेमेंट बैंक था, जब यहां पर कोई भी अकाउंट ओपन होता है तो उसके लिए केवाईसी नॉर्म्स को पूरा करना जरूरी है। ऑफिशियली वैलिड डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, छह ऑफिशियली वैलिड डॉक्यूमेंट्स होते हैं, उनके में से कोई भी एक ऑफिशियली वैलिड डॉक्यूमेंट आप बैंक में दीजिए, आपका अकाउंट ओपन हो जाता है। जिसमें से PAN card is not officially valid document, मेरे जो रेगुलर स्टूडेंट्स हैं उनको पता होगा, ठीक है, बाकी कंफ्यूजन आपको हमेशा रहता है, but PAN card is not officially valid document. अकेला पैन कार्ड देकर आप बैंक में अकाउंट नहीं खुलवा सकते, आरबीआई का, आरबीआई कहता है, जानकार बनिए, सतर्क रहिए, है ना। तो आ, ये जो छह ऑफिशियली वैलिड डॉक्यूमेंट है इनको देकर अकाउंट खुलवा लीजिए। लेकिन पेटीएम ने क्या किया था, जो एक मार्केट में हवा बन रही है, जो चीजें सुनने को मिल रही हैं, उसी के अनुसार मैं कह रहा हूं कि पेटीएम ने ये कहा था, पेटीएम ने ये किया कि जो अकाउंट उनके यहां पर खोले गए वो उन केवाईसी नॉर्म्स को पूरा किए बिना ही खोल दिए गए। यानी कि अगर मान लीजिए किसी पर्सन का अकाउंट खोलने के लिए आधार कार्ड चाहिए या वो छह ऑफिशियली वैलिड डॉक्यूमेंट में कोई एक चाहिए, तो वो नहीं लिया गया, ऐसे ही अकाउंट खोल दिए गए बैक एंड पे किसी के भी। अब सर ऐसे अकाउंट खोल दिए गए जिससे क्या फायदा, मतलब पेटीएम बैंक को क्या लेना देना ऐसे किसी का अकाउंट खोल के, है ना। क्यों किया गया? इसलिए किया जाता है क्योंकि उसको समझने वाले आपको यह समझना पड़ेगा केवाईसी क्यों किया जाता है। किसी भी अकाउंट की केवाईसी यानी किसी भी अकाउंट को खोलने से खोलते वक्त उस पर्सन के बारे में आइडेंटिटी प्रूफ जो है हम क्यों लेते हैं, इसलिए लेते हैं कि कल को अगर उस अकाउंट में किसी भी तरह की ऐसी ट्रांजैक्शन होती है जो कि ट्रांजैक्शन यहां पर एक मनी लॉन्ड्रिंग का हिस्सा बनती है, मनी लॉन्ड्रिंग यानी कि ब्लैक मनी को व्हाइट मनी में कन्वर्ट कराना, टेररिज्म फंडिंग यहां पर उसके थ्रू होती है, तो ऐसा अकाउंट जो है वो यहां पर आपका मनी लॉन्ड्रिंग में विलुप्त आया जाता है और ऐसे अकाउंट को ट्रैक किया जाता है फिर लेटर ऑन कि भाई इसका ओनर कौन है, किसका अकाउंट है ये। तो जब अकाउंट देखा जाता है किसका अकाउंट है तो उस पर्सन के पास बात की जाती है, उस पर्सन के पास जाया जाएगा। अगर उस अकाउंट में उस पर्सन का जो आईडी प्रूफ है, एड्रेस प्रूफ है, वो सही मेंशन ही नहीं है, वो गलत मेंशन है, तो जो भी यहाँ पर ईडी है, जो भी हमारे यहाँ पर एजेंसीज हैं, सीबीआई हो या जो भी हो, जो बैक एंड पे इस तरह का काम करते हैं मनी लॉन्ड्रिंग है, ये एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट वैसे मनी लॉन्ड्रिंग काम देखती है, तो उस पर्सन को ट्रैक कैसे करेंगे, उस पर्सन को देखेंगे कैसे, कौन है ये पर्सन, ठीक है। तो पेमेंट बैंक ने, पेटीएम बैंक ने ऐसे बहुत सारे अकाउंट खोले जो कि बिना केवाईसी के ओपन किए गए थे और जिस वजह से यहाँ पर एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने हमारे इंडिया के जो एजेंसीज हैं उनने उनके बारे में थोड़ी सी गड़बड़ लगी कि ऐसा क्यों किया जा रहा है। बहुत सारे मनी लॉन्ड्रिंग केसेस उनको यहाँ पर देखने को मिले कि इन अकाउंट्स के थ्रू यहाँ पर पैसा रूट किया जा रहा है, गलत तरीके से यहाँ पर पैसा दूसरे दूसरे अकाउंट्स में ट्रांसफ़र हो रहा है इन अकाउंट्स के थ्रू, और जबकि इन अकाउंट्स को हम जब ट्रैक कर रहे हैं तो कोई पर्सन एग्जिस्ट ही नहीं बोल रहा, इस पर्सन की केवाईसी नहीं है, हम उस पर्सन को ट्रैक कैसे करें, और जब तक उस पर्सन को ट्रैक नहीं करेंगे तब तो वो कैसे पता लगेगा पैसा कहाँ से आए, है ना। मनी लॉन्ड्रिंग अगर आपने मुझसे पढ़ा होगा तो मैंने मनी लॉन्ड्रिंग को बहुत डिटेल में समझाया, जिसके अंदर एक कंसेप्ट होता है लेयरिंग का, ठीक है। लेयरिंग वन ऑफ द तरीका of money laundering, one of the stage of money laundering is the layering. Layering के अंदर यही होता है कि एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट से तीसरे से चौथे पांचवें छठे दसवें अकाउंट में पैसा transfer to transfer to transfer किया जाता है, एक लेयर बना दिया जाता है, एक ऐसा जंजाल बना दिया जाता है कि हम उस अकाउंट से अकाउंट ट्रांसफर हुए अमाउंट को पहचान ही नहीं पाते, पता ही नहीं लगता कौन सा अमाउंट किस अकाउंट से कहां पर गया है। छोटे छोटे टुकड़े कर देते हैं, फिर बड़ा टुकड़ा करके शेल कंपनी को भेजते हैं, शेल कंपनी से बाहर विदेश में जाता है, विदेश से फिर पैसा इंडिया में इन्वेस्ट हो जाता है। पूरा पूरा एक स्टेज यहां पर आपके बनते हैं अलग अलग लेवल पे मनी लॉन्ड्रिंग के, तो उसी के अंदर यहां पर इन अकाउंट्स को भी देखने को मिला। दूसरा कारण यह भी जो सुनने को आया है वो ये आया है कि यहां पर तकरीबन बहुत सारे ऐसे अकाउंट थे जिनमें एक ही पैन कार्ड लिंक्ड था, एक पैन कार्ड को बहुत सारे अकाउंट से लिंक किया गया था, ये भी सुनने को आया है। अब पैन कार्ड से लिंक किया गया था बहुत सारे अकाउंट का, सर इससे क्या लेना देना, बात तो सही है, मतलब हमने ये तो सुन लिया सर केवाईसी नहीं किया गया था, लेकिन ये तो सुनो क्यों जरूरी था, ठीक है। अब ये तो सुन लिया होगा तुमने कि सर पेटीएम ने, ये तो आपने बहुत सारे लोगों ने ये सब चीजें सुन ली होगी कि सर पेटीएम बैंक में पैन कार्ड जो था वो लिंक था, एक पैन कार्ड बहुत सारे सुन लिया, हाँ यार बहुत मेजर लैप्स है, एक पैन कार्ड कैसे लिंक हो सकता है। अरे भाई क्यों लिंक था, क्या उसकी वजह से क्या कॉन्सिक्वेंस हुए, ये तो समझो, उसको समझाता हूं। अगर एक अकाउंट के एक बहुत सारे अकाउंट के साथ एक पैन कार्ड लिंक है तो क्या होगा, पैन कार्ड अकाउंट में डलता क्यों है? इसलिए डलता है क्योंकि आपके पैन कार्ड से आपका बैंक अकाउंट जब लिंक होता है तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट आपके बैंक अकाउंट की डिटेल्स को ट्रैक कर सकता है, आपके बैंक अकाउंट में क्या ट्रांजैक्शन हो रही है उसको ट्रैक कर सकता है, ठीक है। और अगर आपके बैंक अकाउंट में अगर आपके बैंक अकाउंट में अगर पैन नंबर नहीं डला हुआ तो पचास हजार रुपये से ऊपर आप अपने बैंक अकाउंट में पैसा भी जमा नहीं करा सकते, ये भी आरबीआई और ये भी हमारे देश का जो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट है वो कहता है, ठीक है। लेकिन हाँ कुछ केसेस हैं, पैन कार्ड क्यों बनाया जाता है? पैन कार्ड उन्हीं लोगों के द्वारा बनाया जाता है जो कि इनकम टैक्स पे ही हैं, जो इनकम टैक्स पे करते हैं। अब कोई पर्सन इनकम टैक्स पे है ही नहीं, कोई इनकम टैक्स पे ही नहीं करता, वो पैन कार्ड क्यों बनाएगा? सही बात है, वो क्यों बनवाएगा? तो उसके लिए भी प्रावधान है। अगर आपके पास पैन कार्ड नहीं है और अगर आपका बैंक अकाउंट अगर पचास हजार से ज्यादा जमा कराना चाहते हैं अकाउंट में पैसा, तो बैंक उसके लिए यहाँ पर फॉर्म सिक्सटी की जो सुविधा है, फॉर्म सिक्सटी एक होता है, उसकी सुविधा उपलब्ध कराता है, जो कि एक डिक्लेरेशन होता है कि उसमें लिखा होता है कि मेरे पास पैन कार्ड नहीं है, मैं पैन कार्ड होल्डर नहीं हूं, मैं इनकम टैक्स पे नहीं हूं तो इसलिए मैं पैन कार्ड आपको सबमिट नहीं करा सकता हूं, तो हम फॉर्म 60 जमा करा देते हैं। इनकम टैक्स पे कौन नहीं हो सकता? जिसकी इनकम, जो इनकम टैक्स स्लैब है हमारे यहां पर, उसके अकॉर्डिंग इनकम टैक्स पे करने के दायरे में आती नहीं है, तो पैन कार्ड क्यों बनवाएगा? किसी की इनकम 1 लाख रुपए सालाना है, वो क्यों पैन कार्ड बनाए जब उसको इनकम टैक्स पे ही नहीं करना तो, है ना, राइट। तो फॉर्म 60 भरकर अपना बैंक में ट्रांजेक्शन कैरी आउट कर सकता है। लेकिन पैन कार्ड है, आपकी इनकम मान लीजिए आपकी, आपने इनकम टैक्स पे किया, इनकम टैक्स में डिक्लेरेशन दी आईटीआर में, उसमें डिक्लेरेशन दे दी कि भाई साहब मेरा 3 लाख रुपए सालाना मेरी इनकम है, और आपने 3 लाख के हिसाब से अपना टैक्स वैक्स बनता है नहीं बनता वो आपने पे कर दिया, आईटीआर फाइल कर दी। लेकिन जब बैंक में आपके ट्रांजेक्शन देखिएगी तो उसके अंदर आपकी सालाना साल की 6 लाख की ट्रांजेक्शन उसके अंदर जमा थे पैसे, तो आपका इनकम 3 लाख है, आपने डिक्लेयर किया 6 लाख कैसे जमा हो सकते हैं? नहीं जमा हो सकते, पॉसिबल ही नहीं है, है ना, ठीक है। 6 लाख की ट्रांजैक्शन आपने डिक्लेयर इनकम टैक्स वो 3 लाख करा है, आपके अकाउंट में 6 लाख के यहाँ पर आपकी ट्रांजैक्शन यानी क्रेडिट की ट्रांजैक्शन है आपकी, तो कैसे है, यानी कहीं ना कहीं गड़बड़ है ना। तो इस चीज को ट्रैक करने के लिए पैन कार्ड आपके अकाउंट में डाला जाता है। ये चीज ऐसा नहीं होता हर एक अकाउंट को ट्रैक किया जा सकता, पॉसिबल है नहीं, कुछ चुनिंदा अकाउंट्स को यहाँ पर ट्रैक एक रैंडम सिस्टम के थ्रू इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को ट्रैक करता है और वो पैन कार्ड के थ्रू ही पॉसिबल है, इसलिए पैन कार्ड डालना बहुत ही जरूरी है। और पे, पेमेंट बैंक, पेटीएम बैंक में यही हुआ कि एक PAN card N number of account के साथ लिंक था, तो आप सोच सकते हो कि कितने एक ही पैन कार्ड जिन लोगों का पैन कार्ड नहीं था उनके अकाउंट में स्टिल वो ट्रांजैक्शन कर रहे थे, और जो पैन कार्ड जिसके साथ लिंक था वो पता नहीं किस पर्सन का था और उसके अकाउंट में कितनी number of transaction income tax department को दिख रही होंगी। इनकम टैक्स सोच रहा है कि बंदा तो 2 लाख रुपए आईटीआर फाइल कर रहा है और उसके अकाउंट में तो एन नंबर ऑफ ट्रांजेक्शन है, ये कैसे पॉसिबल है। और जिन लोगों ने अपने पेटीएम वॉलेट के थ्रू, पेमेंट बैंक के थ्रू ट्रांजेक्शन करी, उनको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ट्रैक ही नहीं कर पाया क्योंकि उनका पैन कार्ड ही लिंक नहीं था। समझ आया बंधु खेल क्या चल रहा था? ये खेल चल रहा था। और भी कई reason X Y Z C V Z reason और भी मार्केट में घूम रहे हैं, लेकिन मोटा मोटी हम इन्हीं रीजंस को मानते हैं कि यही एक रीजन थे जो मेजोरिटी ऑफ जगह पर यहाँ पर सुनने को मिले, अलग अलग अखबारों के थ्रू हमें सुनने को पढ़ने को मिल रहे हैं, ये मोटा मोटी रीजन थे। न्यूज समझ में आई? क्लियर है न्यूज? क्या न्यूज थी? एक और था कि पेमेंट बैंक में जैसे आप 2 लाख से ज्यादा जमा नहीं कर सकते, तो कह रहे थे बहुत सारे पैसा और भी जमा कर दे, जो कि मुझे थोड़ा सा अजीब सा लगता है, 2 लाख जब लिमिट है उससे ज्यादा कैसे जमा होगा। ठीक है, क्लियर है कि नहीं क्लियर एक बार बता दो, कुछ डाउट है तो पूछ लो, नहीं तो फिर हम आगे बढ़ते हैं। बेटा एफडी फिर कैसे होगा ना, जब आपका वॉलेट में आपके पैसे ही नहीं आप जमा करा पाओगे। एफडी दूसरे बैंक के थ्रू लिंक होता है, लेकिन उसके लिए पहले आपको पैसा जमा कराना पड़ेगा तभी तो एफडी लिंक होगा, है ना। तो कैसे करा पाओगे एफडी दूसरे बैंक से जब सिस्टम ही इनका बंद कर दिया गया है, सारा का सारा रोक दिया गया है? How you will be able to do FD, है ना।
कोई डाउट, समस्या, कुछ, कुछ भी समस्या, एक भी चीज है पूछ लो, अभी पूछ लो। और कैसी लगी खबर बताओ। क्लियर हो गया? हिस्ट्री से लेकर ज्योग्राफी से लेकर सिविक्स तक सब क्लियर हो गया? बेटा जिसकी एफडी क्लियर हो रही है, जुलाई में हो रही है, तो आपको पैसा मिल जाएगा। बोला तो है कि जो पैसा उसके अंदर पड़ा है वो आपको मिल जाएगा, लिखा हुआ है यहां पर साफ साफ, टेंशन ना लो, पैसा पड़ा है निकाल सकते हो जब तक पैसा पड़ा है उसके अंदर। नहीं बिट्टू, आरबीआई ने कुछ नहीं कहा। सर पेटीएम के केवाईसी स्टार्ट क्यों किया था, उससे पहले बिना केवाईसी वॉलेट चलता। बेटा पुरुदुत, तुमने स्टार्टिंग से शायद वीडियो देखी नहीं, मैंने स्टार्टिंग में इसका रीजन ऑलरेडी बता दिया था। अब जाके मेरे दो सौ रुपये सेफ हुए। <laughs> अच्छा भाई, वो जो गर्लफ्रेंड वाला था, तुम हो गया, गर्लफ्रेंड को तसल्ली होगी है ना, समझ में आ गया उसको, गर्लफ्रेंड को तुम्हारी मेडिकल लाइन में है यार, हमें भी नंबर नंबर दो तो कई बार कोई बीमार बीमूर होते हैं हम लोग भी, ऐसे डॉक्टर के पास जाते हैं, खर्चा वर्चा करते हैं, घर पे बैठे सलाह मिल जाएगी यार, है ना, है ना। अरे डॉक्टर के पास जाना पड़ता है इतनी ठंड में, है ना, सर्दी जुकाम की दवाई लेने के लिए। हमने तुम्हारी मदद की, हमारी भी मदद कर दो यार कुछ। जी सर, सिलेक्शन बाद आएंगे आपसे मिलने, लो ये कह रहे सिलेक्शन, मैं अभी बात कर रहा हूँ तो सिलेक्शन के बाद। चलो अगली खबर पे चलते हैं। <laughs> मेरा मूड अभी इतनी जल्दी कराने का था नहीं, सुनी उसको तुमने स्टार्टिंग में करवा दी, अब तुम भाग जाओगे, है ना। अरे हो गया बस, आज तो पेटीएम की न्यूज़ ही तो करने आए थे, और क्या करनी थी, बस छोड़ो अब आगे नहीं चलते। ऐसे कैसे चलेगा भाई। अच्छा, हमने उस दिन I think जनवरी का स्टार्ट कर दिया था नोटिफिकेशन, है ना, जनवरी के नोटिफिकेशन हमने ये पढ़ लिया था। ये टेररिस्ट वाला और, अ, को कोई ज़रूरत नहीं है पढ़ने की, ठीक है, मैं आपको बताता रहता हूँ, ज़रूरत नहीं है इसको पढ़ने की, टेररिस्ट वाला। मास्टर डायरेक्शन पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। Amendment to master direction of KYC, ठीक है। लो अभी केवाईसी की हम बात कर रहे थे, केवाईसी से जुड़ी हुई एक और खबर आती हुई यहां पर, और ये खबर किसको एड्रेस की गई है, सभी को एड्रेस की गई है, सभी को, सभी के लिए, जितने भी यहां पर banks, prepaid, payment bank, small finance, RRB, जो भी एंटिटीज हैं जिनको आरबीआई रेगुलेट करता है, जो केवाईसी नॉर्म्स आपकी फॉलो करते हैं, उन सब के लिए यहां पर यह चीज कही गई है। क्या कही गई है? यह कही गई है यहां पर आपकी रेगुलेटेड एंटिटीज जो शब्द लिखा है इसका मतलब सभी बैंक्स की बात कर रहे हैं, ठीक है। Have to undertake customer due diligence as per the process laid down for their customer. Definition of the politically exposed person जो है वो यहां पर सेक्शन 3 में जो दे रखी है उसको यहां पर इन्होंने कुछ बदलाव किया है। तो पॉलिटिकली एक्सपोज पर्सन की जो डेफिनेशन है उसमें हो गया है are individuals who are और have been entrusted with prominent public functions by foreign country including the heads of state, government, senior politician, senior government, judicial military officer, senior executive of state owned corporation and the important political party officials. Section 3 of have been removed. Okay, the relevant section of MD on KYC are hereby amended. ठीक है, तो यहां पर क्या किया गया, यहां पर देखो केवाईसी नॉर्म्स अभी हमने बात की, अकाउंट खुलवाते हो केवाईसी नॉर्म्स करते हैं। अब उसके बाद क्या होता है नेक्स्ट स्टेप हमारा, केवाईसी नॉर्म एक बार आपने करा दिया है ना। अब आज की डेट में तुम्हारा नाम है राम रंगीला, मान लो जी, है ना, राम रंगीला तुम्हारा नाम है, है ना, श्याम रंगीला, राम रंगीला, इस तरह कोई भी नाम है, A B C X Y Z, है ना। तो अब यहां पर तुम्हारा नाम जो है वो कल को तुमने बदलवा लिया नाम, 5 साल बाद तुम्हें अच्छा नाम नहीं लग रहा, तुम्हें कहा नहीं यार मेरा नाम अच्छा नहीं लग रहा मुझे, मैं नाम अपना राम से श्याम करवा लेता हूं, ठीक है, आपने अपना नाम राम से श्याम करवा लिया। अब बैंक में तो तुम्हारा अकाउंट राम से नाम से चल रहा है, अब तुमने अपना अकाउंट नाम श्याम करवा लिया, है ना। बैंक में तुम ट्रांजैक्शन कर रहे हो, सब कुछ बढ़िया कर रहे हो, ओके चल रहा है, है ना। बैंक वाले भी कह रहे हैं कि ठीक है, हम बैंक वालों को क्या पता कि आपने अपना नाम बदला ली, कोई बदलाव नहीं। कल को यहां पर फ्यूचर में कोई 10 साल 15 साल बाद ऐसा फील हुआ, कहीं एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट तुम्हारे खाते में ऐसी ट्रांजैक्शन हो रही है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, इधर से पैसा उधर से पैसा, धाएं धाएं पैसा, इनकम टैक्स वाले तुम्हारे तुम्हें ढूंढने के लिए आ गए, है ना, ईडी वाले तुम्हें ढूंढने के लिए आ गए, है ना, बैंक में गए, हाँ भाई बताओ यार ये किसका खाता है जिसमें इतनी ट्रांजैक्शन हो रही है, लाओ भाई डिटेल लाओ, अच्छा ये सर राम रंगीला जी हैं, राम रंगीला एड्रेस निकालो, हाँ एड्रेस है लिखो, ये एड्रेस है, है ना, लिख लिया, पहुंच गए, हाँ भाई राम जी बाहर आओ, कहते राम जी कौन, मैं राम जी, राम जी से मिलना है, कहते राम जी तो कोई नहीं रहते, आप कौन हो, कहते मैं श्याम हूँ, हमें राम जी से मिलना है। अड़ोस पड़ोस पता किया, वो कहता नहीं यहाँ तो कोई राम नहीं रहता, यहाँ तो श्याम रहता है। कहाँ गए राम जी, कहाँ गए राम जी, ढूंढो, राम जी तो दिल में है, जाना कहाँ है वैसे, है ना। तो खैर टॉपिक पे आते हैं वापस। इसलिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ये कहता है कि आप अपने कस्टमर को 3 कैटेगरी में बांटिए, ठीक है। पहली कैटेगरी लो रिस्क कस्टमर, दूसरी कैटेगरी मीडियम रिस्क कस्टमर, तीसरी कैटेगरी, 4 में बांटिए, तीसरी कैटेगरी हाई रिस्क कस्टमर, चौथी कैटेगरी वेरी हाई रिस्क कस्टमर, ठीक है। और इसलिए यहां पर आपका एक ने लिखा राम मंदिर में है, राम मंदिर में, राम दिल में है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। सो यहां पर ये चार टाइप के कस्टमर होते हैं। अब कौन लो रिस्क है, कौन मीडियम रिस्क है, कौन हाई रिस्क है, इसकी डेफिनेशन कुछ इस तरह से आप कह सकते हो कि जो यहां पर लो रिस्क कस्टमर है वो आप जैसे मेरे जैसे लोग नॉर्मल चाय पानी पीते हैं, सुबह नाश्ता किया, दो परोंठे उसमें खाए, दो रोटी दोपहर को खा ली, एक सब्जी मिल गई, दही मिल गई, शाम को एक दाल के साथ दो सूखी रोटी घी के लगाकर, घी भी मिला तो मिला, नहीं मिला तो नहीं मिला, सलाद खा लिया, मूली गाजर खा के रात को थोड़ा बहुत ऐसी कोई मीठा वीठा खा लिया, बर्फी खा के सो गए। सुबह फिर से उठे, क्लास ले ली, फिर से नाश्ता, दो परोंठे मिला, चाय मिली नहीं मिली क्या फ़र्क पड़ता है ना, फिर से नाश्ता, फिर से रोटी खा ली, दो रोटी खाई, रात को दो रोटी खाई, सो गए। ये आम जनता चल रही है ना, बढ़िया आम जिंदगी चल रही है अपनी, है ना। ये होते हैं लो रिस्क कस्टमर, आप जैसे मेरे जैसे व्यक्ति, ठीक है। दूसरे आते हैं मीडियम रिस्क कस्टमर, थोड़ा सा बढ़िया लेवल के, है ना, जो दो रोटी के अलावा बाहर फास्ट फूड वगैरह अफोर्ड कर सकते हैं भाई, वो भी खा लेंगे, आ, आन दे, ये भी आन दे, वो भी आन दे, है ना। थोड़ा सा मतलब हाई जेंट्री हो गया, मतलब कि इनकम इनकम के बढ़िया इनकम होगी, है ना, अच्छे खासे। फिर आते हैं high risk, high risk customer corporate, हाँ भाई अंबानी जी, ये वो, पीछे पूरी फौज चल रही है, है ना, गाड़ियाँ गाड़ियाँ, वो गाड़ी वो गाड़ी है, पोर्श खड़ी है, इधर वो खड़ा वो खड़ा है ना, तो वो सारी गाड़ियों गुड़ियों वाले जो अमीर पार्टी है ना, वो सारे हो गए हाई रिस्क वाले। और वेरी हाई रिस्क में आ गए कि भाई साहब उनसे भी कहीं और लेवल के, और जिनमें एक कैटेगरी आती है politically expose person. Political expose person कौन होते हैं? पॉलिटिशियंस। पॉलिटिशियंस कौन से? ये वाले, किसी स्टेट गवर्नमेंट का हेड, मोदी जी का कहीं तो खाता होगा, कोई तो अकाउंट होगा मोदी जी का, कहीं पर तो होगा। मोदी जी हाई रिस्क में आते हैं भाई साहब, क्या बात कर रहे हो मोदी जी, मोदी जी मुख्यमंत्री, prime minister, minister, union minister, cabinet minister, किसी पॉलिटिकल पार्टी के अध्यक्ष राहुल गांधी, सोनिया गांधी, जितने भी यहां पर पॉलिटिशियन हैं हमारे हिंदुस्तान के, सारे सारे high risk, very high risk में आते हैं, ठीक है। Senior politician, senior government, judicial के, मिलिट्री ऑफिसर, सभी के सभी लो भाई साहब, ठीक है। हाँ, जिनके घरों में ब्रोकली को हरी गोभी बोलते हैं, हाँ ब्रोकली वाले अमीर हाई रिस्क वाले हो गए और लो रिस्क वाले हरी गोभी वाले हो गए, मेरे जैसे लोग, है ना। तो ये लोग जो हैं ये वेरी हाई रिस्क, इनको क्या करना होता है, जिस तरह से यहां पर इनकी रिस्क कैटेगराइजेशन है इसके अकॉर्डिंग ही इन लोगों का क्या करते हैं, इन लोगों की केवाईसी की जाती है। केवाईसी इनके time to time, low risk customer की केवाईसी को दोबारा से करवाया जाता है दस साल बाद, जो मीडियम रिस्क वाले होते हैं उनकी केवाईसी को आठ साल बाद करवाया जाता है, और जो वेरी हाई रिस्क और हाई रिस्क की कैटेगरी में कस्टमर होते हैं उनकी केवाईसी को एवरी टू इयर्स बाद करवाया जाता है। यानी कि दो साल अकाउंट खुलवाया उन्होंने तो दो साल बाद हम उनको फोन करके कहेंगे भाई साहब दोबारा से अपना केवाईसी कराओ, दोबारा से अपना आईडी प्रूफ जमा कराओ। क्लियर, समझ गए? ठीक है, तो वही पॉलिटिकली एक्सपोज पर्सन जो होते हैं वेरी हाई रिस्क कैटेगरी में, वो यहां पर केवाईसी के अंदर उनकी डेफिनेशन दे रखी है, उसी डेफिनेशन में थोड़ा बदलाव किया गया। उस डेफिनेशन में यहां पर ये नई डेफिनेशन शामिल कर दी गई, पॉलिटिकली एक्सपोज पर्सन कौन कौन हो सकता है जो यहां पर लिखे हुए हैं, ठीक है, इन सबको। और इन्होंने इवन फॉरेन कंट्री यहां पर एक वर्ड ऐड किया कि फॉरेन कंट्री के द्वारा अगर किसी को रिकॉग्नाइज किया गया कि वहां का कोई फॉरेन पॉलिटिशियन है जो इन, मान लीजिए उसको कहीं, अ, उसको अकाउंट खुलवाना है, है ना, या फिर फॉरेन कंट्री के द्वारा किसी को इंडिया में रिकॉग्नाइज किया गया पॉलिटिशियन, तो उनको भी यहां पर आपका पॉलिटिकल एक्सपोज पर्सन में हम डाल देंगे। क्लियर है खबर ये वाली, समझ गए? नहीं समझे? सर आज S I B S T C Bangalore में टॉपिक यही चल रहा है, आपका एक्सप्लेनेशन बहुत बढ़िया लगता है। अरे कहो ना उनको गेस्ट फैकल्टी बुला ले, हम भी ट्रेनिंग सेंटर में गेस्ट फैकल्टी के रूप में आ जाएंगे। अभी तो ट्रैक सूट पहनना है, सूट बूट पहन के आ जाएंगे। Sir such type of rigorous action taken by RBI beneficial. बेटा इकोनॉमी की बात नहीं होती, ये कुछ वैसा ही है कि स्कूल में आप तो पढ़-, पढ़ते थे तो स्कूल में एक डिसिप्लिन नाम की कोई चीज़ होती है, है ना। अब स्कूल में अगर डिसिप्लिन तुमने ब्रेक किया है और उसके लिए तुम्हें सज़ा नहीं मिलेगी तो उसका मतलब क्या, बाकी लोग भी वही करने लगेंगे। और स्कूल में जो एक मेन मोटिव है स्कूल का, जहां पर आपको पढ़ाई करवाई जाती है, एक्टिविटीज़ करवाई जाती है, स्पोर्ट्स सिखाया जाता है, एक्स्ट्रा करिकुलर के लिए आपको वहां पर चीज़ें बिठाई जाती हैं, तो वो चीज़ें ना होकर दूसरी चीज़ें होने लग जाएंगी। तो ऑब्वियस है, इसका इकोनॉमी की बात नहीं कर रहे हैं यहाँ पर, ये बात कर रहे हैं कि उन्होंने किया तो गलत किया। मतलब I don't think आपने क्वेश्चन क्यों पूछा, बस क्वेश्चन ही नहीं, गलत क्वेश्चन पूछा, इसका कोई लॉजिक नहीं था क्वेश्चन का। फिर भी आप मैंने आंसर दिया कि नॉर्मल सा फंडा यार, आपने रूल्स रेगुलेशन तोड़े हैं तो उसका इफेक्ट तो मिलेगा ही मिलेगा यार, है ना, क्यों नहीं मिलेगा। ठीक है, चलें आगे, चलो हाँ जी आगे बढ़ते हैं हम। अगला नोटिफिकेशन क्या है? हम्म, ला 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 ला। ये पढ़ लिया हमने, risk manage interbank holdings, hedging of foreign exchange risk, ये I don't think आपके काम का होगा। हाँ ये, ये नहीं आपके काम का, छोड़ो इसको। हाँ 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 हाँ, हाँ, ये क्या हो गया, नीचे वाला उड़ कैसे गए, ऑल मंथ्स करना पड़ेगा। अरे यार ऑल मंथ्स नहीं हो, हाँ ठीक है, हाँ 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 ये था मास डिक्शन, ठीक है, ये वाला नहीं पढ़ना, ये वाला भी नहीं पढ़ना, यूएनएससी वाला, ये वाला भी नहीं पढ़ना। Credit investment concentration norm, credit risk transfer, ये वाला भी आपके मतलब का है नहीं।
N B F C M L, नहीं यार, ये आपके मतलब का नहीं है, ये आपके ऊपर से जाएगा सिस्टम। ये अभी इसके लिए आप तीन चार साल जब नौकरी करोगे ना बैंक की, तब आपको ये सर्कुलर समझ में आएगा, ये आपके मतलब का है नहीं। Guidelines on appointment, reappointment, statutory auditor of state cooperative bank and central cooperative bank, ये भी वैसे एग्जाम पॉइंट से रेलेवेंट है नहीं वैसे तो, लेकिन चलो एक चीज़ वैसे बता देता हूँ। स्टैचुरी ऑडिटर, यहाँ पर एक हेडलाइन आई है, मैं नीचे नहीं जाऊँगा, ठीक है, नीचे इरेलीवेंट चीज़ें हैं, इतना आपके एग्जाम में रेलेवेंट नहीं है, लेकिन वैसे नॉर्मल आपको प्रैक्टिकल चीज़ बता देता हूँ। यहाँ पर एक वर्ड लिखा है guidelines on appointment, reappointment, statutory auditor of state cooperative bank, state cooperative bank, central cooperative bank के बारे में दे रखा है, ठीक है, ओके, हाँ हाँ ठीक है, रहेंगे, ठीक है, रहेंगे। तो यहाँ पर आपका guidelines on appointment, reappointment, statutory auditor, यहाँ पर वर्ड लिखा स्टैचुरी ऑडिटर और लिखा साथ में बैंक। अब स्टैचुरी ऑडिटर क्या होते हैं, देखो, हाँ, जो भी ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है हमारे, या फिर कह लीजिए कोई भी कंपनी है, ठीक है, वो कंपनी यहाँ पर अपनी ऑब्वियस है पूरे के पूरे साल की जो एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स होती हैं उनको बनाती है, ठीक है। और इवन वो कुछ कंपनीज ऐसी होती है जिनको क्वार्टरली बेसिस पर हर एक क्वार्टर में अपना रिजल्ट जो है पब्लिश करना होता है। रिजल्ट मतलब फाइनेंशियल रिजल्ट कि पिछले तीन महीने में उन्होंने क्या क्या काम किया, क्या उन्होंने सेल किया, क्या उन्होंने प्रॉफिट अर्न किया, क्या स्टेटस रहा, क्या ऑपरेटिंग प्रॉफिट रहा, वगैरह वगैरह, बहुत सारे जो अकाउंटिंग के टर्म्स है, अगर आप कॉमर्स के स्टूडेंट हो आप समझ गए होंगे, तो बैलेंस शीट बैलेंस शीट सब बनानी पड़ती है, ठीक है। उसी तरह से जो बैंक्स होते हैं वो भी उसी कैटेगरी में आते हैं जहां पर उनको अपनी जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स होते हैं वो क्वार्टरली बनानी पड़ती है और उसको जनरल पब्लिक में यहां पर पब्लिश भी करना पड़ता है एवरी क्वार्टर में, ठीक है। अब जब भी मान लीजिए मैं अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना देता हूं, मैं उसको पूरा पूरा बता देता हूं, ये मेरी सेल हुई, ये ये हुआ, ये हुआ। अब उसका मकसद क्या होता है? उसका मकसद होता है एक तो जनरल पब्लिक को देना, उस स्टेटमेंट को जनरल पब्लिक को ये चीज़ें पता होनी चाहिए। जनरल पब्लिक को क्यों पता होनी चाहिए? मतलब मेरे, मेरा एक बिजनेस है, मैंने एक कंपनी खोल रखी है, मान लीजिए मेरा बैंक है, मैं sbi हूं मान लीजिए। अब sbi की जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स है क्वार्टरली बेसिस पर जो रिजल्ट आएगा उसका, वो जनरल पब्लिक को क्यों मालूम होना चाहिए? मैं क्यों बताऊं आपको, क्या करना है बताओ?
sbi ने अपने फाइनेंशियल रिजल्ट या फिर किसी बैंक ने अपने फाइनेंशियल रिजल्ट जनरल पब्लिक को क्यों दिखाए, क्यों दिखा रहा है? नॉलेज रखना है, होना ही चाहिए। तो टू परचेज शेयर, डिपॉजिट और लोन्स के लिए, for investment form portfolio, listed है पब्लिक का पैसा, राइट टू इंफॉर्मेशन ताकि रेपुटेशन सही रहे, बिजनेस बढ़े और मैं शेयर खरीदूं क्योंकि मेरा पैसा इन्वेस्टेड है, इन्वेस्टमेंट कर सके क्योंकि उसका कस्टमर बढ़ेगा। यू आर अमेजिंग। अच्छा <laughs> ताकि हम लोग को पता लगे कि बैंक बढ़ेगा नहीं, मैं लिस्टेड हूँ इसलिए और पब्लिक कंपनी है। बिल्कुल, जिन लोगों ने ये उत्तर दिया है कि ये एक लिस्टेड कंपनी है और वो एक पब्लिक कंपनी है, या मैं इसको सरल भाषा में कहूँ कि बेटा ये एक ऐसी कंपनी है जिसका जो शेयर है, यानी कि टुकड़ा, बहुत सारे टुकड़े हैं उस कंपनी के जिसको हम शेयर बोलते हैं ना, है ना, एक एक टुकड़ा, कईयों के पास दस शेयर हैं, कईयों के पास किसी कंपनी के बीस शेयर हैं, है ना। तो वो शेयर होल्डर कौन होते हैं? Share holder are also known as the owner of the company. अगर मेरे पास किसी भी कंपनी के, लाइक जैसे हर्षल सर यहाँ पर किसका नाम ले रहे थे, कौन सी कंपनी का नाम ले रहे थे, मैं नाम ही भूल गया, है ना, जिस भी कंपनी एनएचपीसी का नाम लेते हैं, एनएचपीसी का मान लीजिए मैंने शेयर खरीद रखा है, ठीक है, मान लीजिए मैंने शेयर उसका कितने में खरीदा, 89 में खरीदा, ठीक है, तो 89 में जो खरीदा है, जो आज की डेट में 120 शायद हो गया, तो वो 118 20 जो भी हो गया, तो 102 पे आ गया आज की डेट में, कोई बात नहीं, देखते हैं क्या होता है। तो अगर मैंने उसका खरीद रखा है तो मैं ओनर हूं उसका, है ना, मैं ओनर हूं उस कंपनी का, उतने पैसे का, उतने परसेंटेज का, जितने परसेंटेज के शेयर मैंने खरीद रखे हैं, टोटल नंबर ऑफ शेयर जितने भी है उसके, तो मैं ओनर हूं यार, मालिक हूं, मुझे क्या जानने का हक नहीं है कि कंपनी क्या कर रही है? मुझे पता नहीं लगना चाहिए कंपनी में कितना प्रॉफिट है, कितना सेल है, कितना बेच रहा है, कितना डूब रहा है, क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा। मैं ओनर हूं यार, चाहे मेरा पांच शेयर है, चाहे मेरे पास एक शेयर है, मालिक हूं मैं एक शेयर का। मैं तुम्हारा एक शेयर इक्वलेंट टू परसेंटेज निकालो, पॉइंट जीरो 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 जो भी वन निकलता है, है ना, जो भी निकलता है, मैं उतना मालिक हूं, तो मेरा हक बनता है। इसलिए that is the main reason कि जितनी भी लिस्टेड कंपनीज होती हैं जिनमें बैंक्स भी शामिल हैं, उनको अपने जो रिजल्ट्स हैं क्वार्टरली पब्लिक में डिस्क्लोज करने पड़ते हैं, ताकि जो शेयर होल्डर्स हैं उनको उसका पता लग सके कि हाँ भाई मैं शेयर होल्डर हूं, मैं मालिक हूं कंपनी का, मुझे तो बता दो। इसलिए ये मेन रीजन है, बाकी कोई रीजन नहीं है शेयर बढ़ेगा कम होगा इन्वेस्टमेंट करने के लिए नहीं, this is the actual reason, ठीक है। तो यहां पर आपका अब मैंने मान लीजिए उसके बैलेंस शीट फाइनेंशियल स्टेटमेंट मैंने तो बता दी, अब मैं एज अ कंपनी मैं अपनी बैलेंस शीट को कम क्यों बताऊंगा? मैं तो बनाऊं प्रॉफिट हो गया जी पांच करोड़ हो गया, बीस करोड़ हो गया, पचास करोड़ हो गया, बढ़िया। मैं ज्यादा दिखाऊंगा तो लोग जो शेयर होल्डर है वो खुश हो जाएंगे, अरे वाह यार कंपनी को प्रॉफिट हो गया, हाँ ठीक है बढ़िया बात है कंपनी को प्रॉफिट हो गया। कंपनी के प्रॉफिट में से हिस्सा भी तो मिलता है शेयर होल्डर को, जिसको हम डिविडेंड कहते हैं, हाँ हाँ बढ़िया हो गया, बढ़िया हो गया, है ना। तो अब उनको देखकर दूसरे लोग भी जिनके पास उसके शेयर नहीं है वो लोग भी कर कहेंगे अरे यार उस कंपनी का प्रॉफिट देख कितना अच्छा हो गया, उस कंपनी का शेयर यहां पर बढ़ेगा, अब अच्छा अपने भी खरीद लेते हैं। एक मेंटालिटी तो बनती है ना, मार्केट में उसकी डिमांड बढ़ जाएगी, डिमांड बढ़ेगी तो ऑब्वियस है शेयर प्राइस यहां पर बढ़ने का अनुमान है, हो जाता है, एक डिमांड सप्लाई का तो खेल है शेयर मार्केट, और है क्या। तो यहां पर बात मैं क्या कर रहा था कि मैं एज अ कंपनी मैं अपना सब कुछ बढ़िया दिखाना चाहूंगा, पॉजिटिव दिखाना चाहूंगा। यहां पर खेल शुरू होता है ऑडिटर्स का। अब भाई साहब मैं तो अपने आप को मैनिपुलेट करके कुछ भी दिखा दूं, लेकिन अगर मैं बैंक्स की बात करूं तो बैंक्स भी ऐसा करेंगे। तो इसलिए यहां पर खेल होता है ऑडिटर्स, जो चार्टेड अकाउंटेंट्स होते हैं, जिनका एक मेन फंक्शन शुरू होता है कि जो भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट उस कंपनी ने, ऑर्गेनाइजेशन ने या बैंक्स ने अपनी बनाई है, उसको स्क्रूटनी करना, उसको थोरोली यहां पर सही तरीके से देखना कि as per accounting standards, as per accounting principles जो कि डिफाइंड है यहां पर, उनके अनुसार यहां पर उनकी अकाउंटिंग स्टेटमेंट जो है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है वो बनी है नहीं बनी, उनमें अगर कोई खामियां हैं तो उनको पूरा किया जाएगा और उनको बाकायदा सही तरीके से बनाया जाएगा। तो सेम वही चीज अप्लाई होती है बैंक्स के ऊपर। बैंक्स की जो क्वार्टरली स्टेटमेंट्स आती हैं, उन क्वार्टरली स्टेटमेंट को बनने से पहले, फाइनल अप्रूवल होने से पहले स्टैच्यूटरी ऑडिटर जो होते हैं उनको अपॉइंट किया जाता है और उनसे स्टैच्यूटरी ऑडिटर से बैंक की जो बैलेंस शीट्स होती हैं, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स होती हैं, उनको स्क्रूटिनी की जाती है, उनको अच्छे से एनालाइज करवाया जाता है, उनमें जो कमियां हैं उनको पूरा किया जाता है और फिर जाके वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है मार्केट में रिलीज होती है, यानी कि जनरल पब्लिक के पास पहुंचती है। ऐसे तो कोई भी कुछ भी मैनिपुलेशन कर ले। याद होगा आपको एक केस सत्यम का। सत्यम एक कंपनी थी बहुत साल पहले, मुझे साल याद नहीं कौन सा ईयर था वो, उसमें यहां पर एक केस पाया गया था सत्यम कंपनी में। यहां पर जो, जो उसके स्टैट्यूटरी ऑडिटर थे, हाँ कौन सी कंपनी थी statutory auditor, water house price water क्या ऐसा कुछ नाम था, है ना, तो जो भी नाम था कोई ना कोई बता देगा अभी। तो वो कंपनी ने जो स्टैट्यूटरी ऑडिटर थी वो कंपनी के साथ मिली हुई थी। इवन जो सत्यम ने कहा, सत्यम कंप्यूटर ने कि ये हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, उसके अंदर उन्होंने मैनिपुलेशन किया और सीए फर्म जो थी, चार्टेड अकाउंटेंट फर्म भी उसके साथ मिल गई। और फिर बहुत बड़ी एक धांधली सामने आई जब जाकर वो शेयर होल्डर, वो पैसा डूब गया, कंपनी डूब गई, सब कुछ हो गया, है ना, ठीक है। सत्यम कंप्यूटर की बात करो, गारमेंट कहां से आ गया सत्यम गारमेंट, कुछ भी, सत्यम कंप्यूटर की बात करो तो सत्यम कंप्यूटर थी, है ना, प्राइस वाटर हाउस शायद ऐसा कोई कंपनी थी, मुझे याद नहीं आ रही कौन सी कंपनी थी या कोई और कंपनी थी, चलो छोड़ो। अब जब ये हुआ तो उसके बाद एक और चीज सामने आई, एक और चीज बनी, क्या बनी थी, एनीवन हैव एनी आइडिया कि ये जो सत्यम कंप्यूटर वाला केस हुआ था और स्टैच्यूटरी ऑडिटर की उसके अंदर जो एक पाई गई थी, है ना, खामियां पाई गई थी कि उन, उनके साथ मिल गए थे, उसके बाद एक एजेंसी का निर्माण हुआ था जो कि आज की डेट में जितने भी चार्टेड अकाउंट्स हैं उनके, उनको सुपरवाइज, उनको रेगुलेट करती है। क्या वो एजेंसी का नाम है बताओ जरा।
अरे आईसीएआई नहीं है यार, आईसीआई तो शुरू से इतने सालों से है, कहाँ आईसीआई में हो? अरे कोई तो समझदार निकल जाओ। ये देखो आईसीआई तक टिके हो। हे प्रभु, कोई तो समझदार निकल जाओ, एक व्यक्ति जो समझदार। अब तो, तो गूगल ही कर लेते तुम लोग। हाँ हाँ हाँ। <laughs> आइए इरडाई तो इंश्योरेंस की है यार, क्या कर रहे हो, हैरानी हो रही है। इकरा, मैं आगे नहीं बढ़ूंगा जब तक तुम बताते नहीं मुझे। अब मैं अनाउंस करूँ ना कि मुझे बताओ आंसर और ना तुम्हें एक साल का कोई Subscription फ्री दे दूंगा, है ना। अब भी देखना गूगल कर लोगे सब तुम लोग। चलो छोड़ो, जाने दो। तो यहां पर उसी केस के बाद एक एजेंसी ऐसी बनाई गई थी जिसका नाम मुझे भी याद नहीं आ रहा, इसलिए तो आपसे पूछा था। टीचर को जब खुद ही याद नहीं होता तभी तो क्वेश्चन पूछता बच्चों से, मुझे खुद याद नहीं आ रहा क्या नाम था। वो छुपाने के लिए तो मुझे, मुझे कोई चीज़ याद नहीं आ रहा, मैं बच्चों से पूछ लेता हूँ, सीधी सीधी बात है। बताओ बताओ बच्चों आंसर बताओ, है ना। खुद को याद नहीं आ रहा या फिर समय मिल जाता है पूछने का, है ना, ये भी तो है, है ना, सही बात है। तो यहाँ पर तुम्हें लगता, सच में लगता मुझे याद नहीं है, क्या बात कर रहे हो, इतना, इतना कच्चा खिलाड़ी समझ रखा है इस, इस गेम का, है। बैंकिंग के फील्ड में हमसे कच्चा, हमसे पक्का कौन होगा। चल छोड़ो। तो ये स्टैट्यूटरी ऑडिटर अपॉइंट किए जाएंगे, उसकी एलिजिबिलिटी दे रखी है स्टेट कोऑपरेटिव बैंक की, सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक की, ठीक है, ओके। चलो
ये मारा, एक बच्चे ने बीच में आंसर सही दिया है, मैं बताऊंगा नहीं किसने दिया, एक ने दिया आंसर, सिर्फ एक ने सही दिया, उसने दोबारा भी लिख दिया। मास्टर सर्कुलर नहीं पढ़ना, second schedule to Reserve Bank of India norms for inclusion, ये पढ़ते हैं। हम्म, ये अच्छा है, आएगा क्वेश्चन, बन सकता, बढ़िया क्वेश्चन बन सकता। देखो इसमें क्या आया है, इसमें यहां पर second schedule to Reserve Bank of India Act 1934 में सेकंड शेड्यूल, आरबीआई के सेकंड शेड्यूल में किसको शामिल किया जाता है, याद होगा आपको, इतना बेसिक आइडिया होगा, है ना, याद है, मैंने बहुत बार पढ़ा है कि जिसकी <coughs> पेड अप कैपिटल इक्विटी जो है वो यहां पर आपका 5 लाख है और जनरल पब्लिक के इंटरेस्ट में काम करे तो उसको हम सेकंड शेड्यूल आरबीआई के में शामिल कर लेते हैं, ठीक है। अब यहां पर ये गाइडलाइन आई है प्राइमरी अर्बन कोऑपरेटिव बैंक से रिलेटेड। इन्होंने कहा है अगर मैं प्राइमरी अर्बन कोऑपरेटिव बैंक को अगर मैं शेड्यूल बैंक सेकंड शेड्यूल में शामिल करना चाहता हूं तो उसके लिए क्या-क्या चीजें फॉलो करनी पड़ेंगी, ठीक है। सब्सिक्वेंट टू रिलीज, ये कुछ रिलीज किया था पिछले दिनों में, देखते हैं। It has now been decided to revise the eligibility norm. अभी एलिजिबिलिटी नॉर्म्स जो है इसके रिवाइज करने की बारी आ चुकी है और रिवीजन के बाद इन्होंने कुछ कंडीशंस को फुलफिल करने के लिए कहा है। और ये कंडीशंस क्या है, Government of India dated this has been publish in Gazette of India on September 23 2023। मेरी धर्मपत्नी का जन्मदिन होता है 23 सितंबर को। Notifying that licensed tier 3 and tier 4 primary urban cooperative bank fulfilling the criteria stipulated were financially sound and well managed urban cooperative bank by Reserve Bank of India subject to maintenance of minimum deposit as per tier 3 or would be eligible to financial institution uh, CRAR of at least 3% more than minimum CR, no major regulatory and supervisory revision shall be based on a such financial RBI inspection report, audited financial statement. हाँ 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 ठीक है, ओके। सो इन्होंने यहां पर कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में बदलाव किया है अर्बन कोऑपरेटिव बैंक के। अर्बन कोऑपरेटिव बैंक के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में बदलाव किया गया। क्या बदलाव किया गया वो इन्होंने कहा है कि जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है एक अर्बन कोऑपरेटिव बैंक को सेकंड शेड्यूल में शामिल करने का, उसमें हम बदलाव करते हैं। क्या बदलाव करते हैं, ये बदलाव यहां पर भी लिखा हुआ है और ये बदलाव यहां पर भी लिखा हुआ है। इस बदलाव का जिक्र इन्होंने कहा है इससे रिलेटेड है जो सर्कुलर इन्होंने यहां पर दे रखे हैं। एक बार सर्कुलर देखते हैं क्या है। Revise regulatory framework for urban cooperative bank on July 19 2022, ठीक है। 19 जुलाई 2022 को यहां पर इन्होंने अर्बन कोऑपरेटिव बैंक के लिए यहां पर एक फ्रेमवर्क निकाला था जिसके तहत उन्होंने कहा था कि अगर कोई अर्बन कोऑपरेटिव बैंक है उसके लिए उन्होंने गाइडलाइन दी थी कि अर्बन कोऑपरेटिव बैंक को यहां पर हम 4 टीयर में बांटते हैं, जिसके तहत यहां पर आपका मिनिमम नेटवर्थ जो है वो नेटवर्थ जो है 2 करोड़ होनी चाहिए फॉर टीयर 1,
टीयर वन की कैटेगरी में यहां पर अगर आपकी एक अर्बन कोऑपरेटिव बैंक आता है तो उसकी नेटवर्थ दो करोड़ होनी चाहिए अगर वो सिंगल डिस्ट्रिक्ट में ऑपरेट होता है। और अगर उसके अलावा जो टीयर्स हैं tier one, tier two, tier three, tier four में आते हैं तो उनकी जो है पांच करोड़ उनकी नेटवर्थ होनी चाहिए, ठीक है। उनका minimum capital to adequacy ratio जो है वो नाइन परसेंट होना चाहिए अभी जो फिलहाल चल रहा है बेजल वन के अनुसार, उसके बाद बेजल टू, बेजल थ्री भी आया है यहां पर आपका। और इवन इन्होंने ये भी कहा कि सी आर ए आर दो दस परसेंट होना चाहिए इकतीस मार्च दो हज़ार चौबीस तक, ग्यारह परसेंट होना चाहिए इकतीस मार्च दो हज़ार पच्चीस तक, बारह परसेंट होना चाहिए दो हज़ार छब्बीस तक, ठीक है। तो ये दो हज़ार छब्बीस तक उनको बारह परसेंट करना है, ठीक है। आ, इसके अलावा उनको financially sound and well manage की जो क्राइटेरिया है उसको यहां पर पूरा करना है और उनको दस परसेंट अपनी जो ब्रांचेस हैं वो यहां पर आपकी ओपन करनी है इस फाइनेंशियल ईयर के एंड पे, ठीक है। ये इनके अलावा एलटीवी रेशियो का भी कुछ डिफाइन कर रखा है, ठीक है। तो ये तो एक फ्रेमवर्क है। अब यहां पर एक बार वापस चलते हैं। अब इन्होंने इसी फ्रेमवर्क में कुछ बदलाव किया है। क्या बदलाव किया है देखो, Subject to maintenance of minimum deposit required for categorization as tier three. वहां पर हमने टीयर थ्री की डेफिनेशन पढ़ी थी, पांच करोड़ उसकी नेटवर्थ होती है टीयर थ्री की। तो इन्होंने कहा है टीयर थ्री जो अर्बन कोऑपरेटिव बैंक है उसकी कंटिन्यू दो साल तक उसको मिनिमम डिपॉजिट अपना, अपना रखना है, जो कि उसके लिए एलिजिबिलिटी है टीयर थ्री में आने की। टीयर थ्री में आने की यहां पर एलिजिबिलिटी जो है डिपॉजिट की, उसको लगातार दो साल रखना है। अब टीयर थ्री में आने की एलिजिबिलिटी आ, देखते हैं नहीं किसी सर्कुलर में लिखी होगी, हाँ ये लिखी हुई। Tier one, tier two, tier three होते कौन है? टीयर वन में वो बैंक होते हैं जिनका डिपॉजिट जो है वो यहां पर सौ करोड़ तक आता है। टीयर टू में वो होते हैं जिनका डिपॉजिट जो है सौ से हजार करोड़, टीयर थ्री में हजार से दस हजार करोड़, टीयर फोर में दस हजार करोड़ से ज्यादा के जो बैंक्स हैं वो यहां पर टीयर फोर में आते हैं अर्बन कोऑपरेटिव बैंक, ठीक है। तो अर्बन कोऑपरेटिव बैंक की ये डेफिनेशन है, इस तरह से बाइफर्केशन होता है। ये वाला जो पोर्शन है इसको अच्छे से याद कर लेना, ये चार कैटेगरीज याद कर लेना। एग्जामिनर पूछ सकता है आपसे कि tier one urban cooperative bank जिसके अंदर डिपॉजिट साइज इतना होगा, टीयर टू में इतना होगा, टीयर थ्री में इतना होगा, टीयर फोर में इतना होगा। अभी हमारे जो नोटिफिकेशन है उसमें बात क्या कर रखी थी, उसमें बात कर रखी थी कि ऐसे टीयर थ्री की ऑर्गेनाइजेशन जो है, टीयर थ्री में जो कैटेगराइज है उनकी मिनिमम डिपॉजिट जो क्राइटेरिया है वो दो साल के लिए पूरा फुलफिल होना चाहिए। इनका क्राइटेरिया है टीयर थ्री का हजार करोड़, यानी कि दो साल कंटिन्यू इनके हजार करोड़ मिनिमम कंटिन्यू होने चाहिए। पहली कंडीशन ये फुलफिल होनी चाहिए, तब जाके वो सेकंड शेड्यूल में आएंगे। ये तो पहली condition I hope so clear है। पहली कंडीशन क्लियर है सभी के माइंड में कि पहली कंडीशन जो है वो ये है कि दो साल तक हमें ये करना है, तब जाके वो सेकंड शेड्यूल में आ जाएंगे।
दूसरी कंडीशन उन्होंने ये भी लिखा है financially sound and well managed urban cooperative bank होना चाहिए। फाइनेंशियली साउंड की डेफिनेशन यहां पर इस सर्कुलर में होगी, पक्की है, है ना, ये देखो लिखी हुई है। फाइनेंशियली साउंड की डेफिनेशन ये लिखी हुई है कि इनका एनपीए इतना होना चाहिए, सीआरएआर इतना होना चाहिए, किसी तरह का सीआरआर एसएलआर में डिफॉल्ट नहीं होना चाहिए, नेट प्रॉफिट पिछले तीन साल का इस तरह से होना चाहिए, कोई लॉस नहीं होना चाहिए, सीबीएस होना चाहिए, ये क्राइटेरिया दे रखा है। तो ये भी क्राइटेरिया फुलफिल कर दिया गया मान लो, है ना। और कोई क्राइटेरिया है? फाइनेंशियली साउंड होना चाहिए, टीयर थ्री का दो साल के लिए होना चाहिए, हाँ ये भी तो क्राइटेरिया है। जो कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो है वो तीन परसेंट ज्यादा होना चाहिए मिनिमम से। मिनिमम हमने कितना पढ़ा था, बारह परसेंट था, दो हज़ार छब्बीस तक उसको बारह परसेंट करना है, तो यानी दो हज़ार छब्बीस तक उसको बारह प्लस तीन पंद्रह परसेंट करना पड़ेगा। जितना वो मिनिमम उस सर्कुलर में हमने अभी पढ़ा था उससे प्लस तीन परसेंट ज्यादा पढ़ना पड़ेगा। और किसी तरह की सुपरवाइजरी कंसर्न, जैसे अभी पेटीएम के ऊपर रूल्स रेगुलेशन जो इंपोज किए गए, डिसिप्लिन एक्शन लिया गया, तो ऐसा कुछ अर्बन कोऑपरेटिव बैंक के ऊपर नहीं होना चाहिए। तो अगर ये सारे के सारे क्राइटेरिया अगर अर्बन कोऑपरेटिव बैंक फॉलो करता है तो वो यहां पर आरबीआई के second schedule to Reserve Bank of India में शामिल होने के लिए एलिजिबल हो जाएगा। एक बार फिर से करें, फिर से करें, थोड़ा सा कंफ्यूजन है, सुनो अब मुझे। अर्बन कोऑपरेटिव बैंक को यहां पर शामिल होना है सेकंड शेड्यूल में, उसके लिए आरबीआई ने गाइडलाइन जारी की है, ठीक है। गाइडलाइन में क्या है कि ये क्राइटेरिया आपको फुलफिल करने हैं, डन। क्राइटेरिया क्या है, कौन से क्राइटेरिया फुलफिल करने के बाद यहां पर आप अर्बन कोऑपरेटिव बैंक जो है सेकंड शेड्यूल में शामिल हो जाएंगे। पहला क्राइटेरिया, एक आप फाइनेंशियली साउंड, जो फाइनेंशियली साउंड की डेफिनेशन है जो आरबीआई के अनुसार जो हमने इस सर्कुलर में पढ़ी है, ये पूरी होनी चाहिए, ठीक है। दूसरी डेफिनेशन, अगर आप यहां पर अर्बन कोऑपरेटिव बैंक जो सेकंड शेड्यूल में होना चाहिए वो टीयर थ्री बैंक होना चाहिए, टीयर थ्री की कैटेगरी में होना चाहिए, और टीयर थ्री वाले कैटेगरी के अकॉर्डिंग आपके जो डिपॉजिट होते हैं वो दो साल तक मेंटेन होने चाहिए पिछले दो साल में। तो टीयर थ्री का क्राइटेरिया क्या था, टीयर थ्री के अनुसार आपके मिनिमम डिपॉजिट जो है हजार करोड़ होने चाहिए, दूसरा क्राइटेरिया। तीसरा क्राइटेरिया कह रहा है capital to risk weighted asset ratio जो है सी आर ए आर या फिर कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो जो है वो आपका तीन परसेंट ज्यादा होना चाहिए, किससे, जो आपको मिनिमम प्रिस्क्राइब कर रखा है। मिनिमम प्रिस्क्राइब कितना कर रखा है, मिनिमम प्रिस्क्राइब ये रहा, मिनिमम प्रिस्क्राइब इन्होंने अलग अलग कर रखा है अलग अलग सालों में, दस परसेंट, फिर ग्यारह परसेंट, फिर बारह परसेंट। जो मान लीजिए आज की डेट में दस परसेंट है तो उससे इन्होंने क्या कहा है, उससे इन्होंने कहा है कि आपका जो है वो तीन परसेंट ज्यादा होने नहीं, तेरह परसेंट होना चाहिए। ये क्राइटेरिया फुलफिल करते हो, you are good to go under the second schedule, you are good to go to apply for the second schedule under the RBI Act. Got it? समझ गए, क्लियर है, डन, डन एंड डस्टेड। मजा आया, समझ में आया, घुसा दिमाग में, क्लियर है? चलो डन। अरे हमारे पास आए हो, क्या क्लियर नहीं होगा बताओ तो सही, सब पढ़ा देंगे। आरबीआई के वेबसाइट का कोना कोना जला देंगे हम, है ना। अगला क्या है, formation in the state of Madhya Pradesh lead bank के बारे में पहले पिछले RBI Corner में बात की है, मैं दोबारा नहीं करूंगा, ठीक है। आगे क्या है, streamlining of internal compliance monitoring function leveraging use of technology. Okay, ये क्या है, internal compliance monitoring function leveraging use of technology. अरे यार मैं थ्योरी थ्योरी ना लिखा करो, कोई ढंग की चीज दिया करो। Workflow solution, okay done, ठीक है। इसमें क्या कह रखा है, इसमें ये कह रखा है कि यहाँ पर बहुत सारे बैंक्स हैं जो टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते हैं, बहुत सारी चीज़ें इस्तेमाल कर रहे हैं, नई नई चीज़ें इस्तेमाल हो रही हैं, नई नई चीज़ें डिस्कवर की जा रही हैं, नई नई टेक्नोलॉजी आ रही है, लेकिन उन टेक्नोलॉजी में स्टिल कहीं ना कहीं मैनुअल इंटरवेंशन भी है। ऑब्वियस है, टेक्नोलॉजी है तो मैनुअल इंटरवेंशन तो होगा ही, ऐसा तो है नहीं टेक्नोलॉजी अपने आप आकर पासबुक प्रिंट कर देगी, है ना। पासबुक प्रिंट करने के लिए थार पे तो जाना पड़ेगा ना, तो इसलिए अब थार पे रोबोट तो जा नहीं सकता, तो इसलिए यहाँ पर जो है टेक्नोलॉजी तो है लेकिन इंटरवेंशन, मैनुअल इंटरवेंशन, तो इन्होंने यही कहा है कि जो मैनुअल इंटरवेंशन है उसको थोड़ा सुधारा जाए, उसको बढ़िया किया जाए, है ना, अच्छा किया जाए, उसके रिलेटेड गाइडलाइंस हैं जो कि I don't think कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ से रिलेटेड है, ठीक है। चलो, अरे बेटा इसको स्किमिंग नहीं कहते, इसको पढ़ना कहते हैं। ये चीज जो मैंने अभी की है ना, स्किमिंग नहीं कहते इसको, बारह साल की मेहनत कहते हैं, जो बैंक में हमने की है, ईमानदारी से की है, जो नौकरी की है ना, उसकी वजह से हम इतनी जल्दी जल्दी इन चीज़ों को पढ़े, क्योंकि इस बैंक में डेली बेसिस पे पाँच छः सर्कुलर बैंक के आते थे, एक एक सर्कुलर दस दस पन्नों का, पाँच पाँच पन्नों का होता था। अगर मैं रोज़ सुबह उन पांच सर्कुलर को दस मिनट में नहीं ख़त्म करूँगा, बैंक में सुबह सवा नौ साढ़े नौ जाकर उनको पाँच मिनट में दस मिनट में ख़त्म नहीं करूँगा, उसके बाद तो कस्टमर आने शुरू हो जाएंगे। अगर वो कस्टमर कोई आया और उसने मुझसे कोई काम करवा लिया, बड़ी एक इंपॉर्टेंट चीज़ बता रहा हूँ, अगर कस्टमर आया और उसने मुझसे कोई काम करा लिया जबकि वो गाइडलाइन बैंक ने सर्कुलर निकाल के सुबह चेंज कर दी थी, तो मेरी तो नौकरी गई ना, ठीक है, समझे। तो ये जो सर्कुलर है आरबीआई के सर्कुलर है, तो आरबीआई के सर्कुलर है, इसके बाद बैंक अपना सुबह सर्कुलर निकाल लेगा
और वो सर्कुलर को आपको डेली बेसिस पर पाँच छः सात दस तक सर्कुलर डेली बेसिस पर आते हैं, उनसे जो भी आपका रिलेवेंट सर्कुलर होता है, आपके काम से सर्कुलर होता है, आपको डेली बेसिस पर उसका अपडेट करना पड़ता है अपने आप को। अगर उन सर्कुलर्स को आप पढ़ोगे नहीं और उन सर्कुलर्स को स्पीड से नहीं पढ़ोगे, अच्छे से नहीं पढ़ोगे, स्पीड से पढ़ने का मतलब नहीं है मैंने बहुत उसको एक एक वर्ड को स्किप कर दिया, मैंने उनको एक एक वर्ड को पढ़ा है, बहुत अच्छे से पढ़ा है, लेकिन वो स्पीड ऐसी बन गई है कि मैं उसको दस से पंद्रह मिनट में मैं वो सारे सर्कुलर पढ़ सकता हूँ, ताकि मैं अपना जो डेली रूटीन का काम है वो काम बहुत सही तरीके से सुचारू रूप से कर सकूं, ताकि मेरे से कोई गलती ना हो जाए और गलती होने की वजह से कल को बैंक मेरे ऊपर कुछ ना इल्जाम लगाए कि आपने सर्कुलर के अकॉर्डिंग काम नहीं किया और ये आपको हम यहाँ पर अकाउंटेबिलिटी करते हैं, आपकी जारी करते हैं, आपके अकाउंटेबल हो, आपने गलत किया है ना। तो इसलिए ये चीज होती है। अभी तो मैथ्स रीजनिंग इंग्लिश ही सीख रहे हो, असली खेल तो अभी बाकी है। Guidelines on import of gold by tariff rate quota holder under the India UAE SEPA as notified by the International Financial Service Center Authority. बस क्या बड़ा छोटा सर्कुलर है। हाँ हाँ पे राह पे। ओके ठीक है। तो यहां पर सर्कुलर किसके नाम जारी है? ऑथराइज्ड डीलर बैंक के नाम जारी है। ऑथराइज्ड डीलर बैंक्स कौन से होते हैं? ऐसे बैंक जो कि यहां पर फॉरेन एक्सचेंज में डील करते हैं, फॉरेन एक्सचेंज फंक्शन उनको दे रखा होता है, जो उनको पहले लाइसेंस दिया जाता है आरबीआई के द्वारा, ऑथराइज्ड डीलर का लाइसेंस दिया जाता है, उनके कुछ ब्रांचेस को लाइसेंस दिया जाता है। सभी ब्रांचेस यहाँ पर ऑथराइज्ड डीलर के लिए अवेलेबल नहीं होती फॉरेन एक्सचेंज के लिए, ठीक है। और सेकंड चीज, सेक्शन वेक्शन याद कर लेना, फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट, इसी तरह के क्वेश्चन पूछ रहे हैं, राइट, ठीक है, ओके। सो ये दो चीजें तो इंपॉर्टेंट हुई, हर एक नोटिफिकेशन में ये चीज तो हम देखते ही हैं। सबसे पहले किसको जारी किया वो पूछ सकता है एग्जामिनर, और लास्ट नंबर जो सेक्शन वेक्शन होते हैं वो याद करने हैं तो कौन से एक्ट के तहत है। ये दोनों चीजें अगर पिछले नोटिफिकेशन में मेरे से मिस हो गया कोई भी चीज तो वो पढ़ लेना, इंपॉर्टेंट रहेंगी, ठीक है। अब इसमें क्या कह रहा है, इसमें यहाँ पर simple short short and sweet में बता दूं, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने यहां पर ऑथराइज्ड डीलर ब्रांचेस को ये दिशा निर्देश दिए थे कि जो यहां पर इफ्सका, इफ्सका के जिक्र किया गया था ना यहां पर, हाँ इफ्सका जो है, हाँ उसके थ्रू यहां पर अगर कोई भी
गोल्ड को इंपोर्ट करता है, मान लीजिए जो गांधीनगर गुजरात में इसका है, वहाँ पर बहुत सारे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, वहाँ पर कोई अपना अकाउंट है, वहाँ पर बहुत सारे लोग जो गोल्ड को इंपोर्ट करते हैं, तो अगर वहाँ के थ्रू गोल्ड को इंपोर्ट, यानी पेमेंट जो है इफ्सका के रूट होकर जाती है, इफ्सका के थ्रू हो गया, इफ्सका एरिया में जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है उनके थ्रू जाती है, तो अगर मुझे गोल्ड इंपोर्ट करना है तो उसके लिए मुझे 11 दिन पहले एडवांस पेमेंट दी जाती है। 11 दिन पहले एडवांस पेमेंट ली गई, कस्टमर ने दी मुझे, मैं मान लीजिए एक बैंक हूँ, ठीक है, मुझे 11 दिन पहले कस्टमर ने एडवांस पेमेंट दी और उस 11 दिन एडवांस पेमेंट जो मुझे दी गई है उसके उसको मैं आ, कहीं बाहर विदेश में मैं भेजूंगा, वहां से गोल्ड इंपोर्ट हो रहा है, ठीक है, बैंक के थ्रू ट्रांजैक्शन रूट हुई, गोल्ड आ गया, राइट, बिल्कुल सही तरीके से आ गया। अब यहाँ पर आ, एक अलग से डीजीएफटी जो है, directorate general of foreign trade, इसने गाइडलाइन निकाली जिसके तहत इन्होंने, ये गाइडलाइन कोई नई नहीं है, पहले की गाइडलाइन है, जिसके तहत उन्होंने एक टैरिफ रेट कोटा, यही है ना शायद टैरिफ रेट कोटा, हाँ टैरिफ रेट कोटा जो है, इसके तहत यहाँ पर कुछ ऐसे जो गोल्ड को काम करते हैं, गोल्ड का बिजनेस करते हैं, ऐसे ज्वेलर्स जो हैं, उनको एक पर्टिकुलरली कोटा दे रखा है कि आपको इतने कोटा है आपके पास। कोटा मतलब होता है कि हाँ भाई इतना अमाउंट आप इतने रुपए के इतने अमाउंट के इतने वॉल्यूम का गोल्ड इंपोर्ट कर सकते हो, आपके इतना कोटा है, ठीक है। तो उन ज्वेलर्स को ये साइन कर रखा है कि आप कर सकते हो इंपोर्ट। अब यहां पर इस टैरिफ रेट कोटा के तहत जो एलिजिबल ज्वेलर्स हैं, जो डीजीएफटी ने उनको साइन कर रखा है, उनको भी यहां पर इफ्सका के थ्रू गोल्ड जो है इंपोर्ट करने का एक यहां पर दिशा निर्देश दे दिए गए हैं कि आप वहां पर जाकर भी गोल्ड इंपोर्ट उनके इफ्सका के थ्रू भी कर सकते हो, जहां पर आपको 11 दिन जो एडवांस पेमेंट है वो आप दे सकते हो और उसके थ्रू गोल्ड इंपोर्ट हो जाएगा। अब सर ये चीज की क्यों, मतलब क्या फायदा इसका इतना कुछ करने का, क्यों? क्योंकि इफ्सका के थ्रू जो चीज की जा रही है उस चीज पर यहां पर एक एक्स्ट्रा कंसेशन दिया जाता है, एक परसेंट की छूट दी जाती है, जो ड्यूटी व्यूटी लगती है, टैक्स वैक्स लगता है, उस पर एक परसेंट का कंसेशन देती है हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, इसलिए यहां पर उसके थ्रू रूट किया जाता है। तो उन लोगों को जो टैरिफ रेट कोटा के तहत यहां पर इंपोर्ट करते हैं उनको फायदा हो गया है। I know कि कुछ चीजें इसमें आपको हो सकता है कि इधर उधर ऊपर नीचे जा रही हो, लेकिन जो न्यूज है वो यही है। अब इस चीज को और सिंप्लीफाई तरीके से मैं भी नहीं समझा पाऊंगा, है ना, जितना समझाया उतना समझ में आ गया, <laughs> बहुत बढ़िया बात है। इससे ज्यादा सिंपल नहीं हो सकती है न्यूज को समझाने में, क्योंकि इसमें कई चीजें कॉम्प्लिकेटेड है, मैं मानता हूं, क्योंकि इसको समझने के लिए आपको बहुत डिटेल में और चीजें जानना पड़ेगा। गोल्ड बुलियन कैसे इंपोर्ट होता है, क्या क्राइटेरिया, अच्छा कितना कंसेशन है, क्या है। तो इंडिया और यूएई के बीच में जो एक एग्रीमेंट किया गया था जिसके साथ इंपोर्ट किया जाता है गोल्ड, उसी एग्रीमेंट को हवाला देते हुए यहाँ पर ये गाइडलाइन जारी की गई है। यूएई बहुत बड़ी मार्केट है गोल्ड की, है ना, यूएई से बहुत बड़ा गोल्ड, बहुत सारा गोल्ड स्मगल वगल ही होता है ना, तो यही है, है ना। तो ये है, जितना आपको समझ में आया बहुत बढ़िया बात है, जो नहीं समझ आया छोड़ देना, बट ये वाला ये सेक्शन वेक्शन याद रख लेना, है ना, सिंपल सरल भाषा में समझ लेना। Under the India United India और यूएई के बीच में जो टैरिफ कोटा होल्डर्स हैं उनको अब इस प्लेटफॉर्म के थ्रू, जो इंडिया इंटरनेशनल बुलियन एक्सचेंज जो है, जो इफ्स्का पे है, उसके थ्रू वो रूट कर पाएंगे अपने पैसे को, और उसके थ्रू यहाँ पर एक परसेंट कंसेशन जो है वो अवेल कर पाएंगे। ठीक है, चलो ला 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 लो भाई, नोटिफिकेशन जनवरी के तो हो गए कंप्लीट, फरवरी में कोई आया नहीं। प्रेस रिलीजेस में, प्रेस रिलीजेस तो मैंने I think जनवरी की उठाई नहीं ना अभी तक कोई भी। जनवरी की यार देखनी पड़ेंगी यार, है ना, मतलब देखनी इन द सेंस, क्योंकि ये बहुत सारी चीजें ना इसमें 95% चीजें इरेलीवेंट होती हैं प्रेस रिलीज में। एक काम करते हैं, नेक्स्ट सेशन में हम प्रेस रिलीजेस को उठाएंगे इसमें, है ना। एक प्रेस रिलीज आई थी एक दिन, उस दिन एक क्वेरी भी आई थी, मैं वो ले लेता हूँ, अभी जाना मत, एक मैं एक मैं लूंगा, एक मैं लूंगा एक ना, क्योंकि वो नोटिफिकेशन में नहीं आई वो चीज, लेकिन वो प्रेस रिलीज में जरूर आई होगी। Let me search that thing. वो एक स्टूडेंट का कमेंट भी आया था तो मुझे याद है, वो चीज मुझे करनी है, वो चीज बता देता हूँ वो चीज मैं ना, कि उसमें 99% चीजें आपके पढ़ने वाली नहीं होती, नोट, नोटिफिकेशन सारे पढ़ने वाले होते हैं। हाँ ये रहा, ये रहा, ये रहा इकतीस, ये वाली, ये करानी थी मुझे, हाँ ये वाली करानी है मुझे, ये सुनते जाओ, है ना, ये मैं लास्ट करते हैं अपने। RBI digital payment index release किया गया सितंबर 2023 का, ठीक है। बाकी जो इंपॉर्टेंट होगी मैं सॉर्ट करके लाऊंगा, फिर अगली बार हम कर लेंगे। ये अब मुझे करवानी थी, ये मैं ढूंढ भी रहा था, मुझे पहले मिली भी नहीं थी। तो RBI digital payment index सितंबर 2023 का रिलीज किया गया है। इसमें यहां पर इसके अनुसार जो इंडेक्स के अनुसार जो इंडेक्स जो है वो स्टैंड करता है 418.77 पे, 418.77 पे इंडेक्स यहां पर आज की डेट में एग्जिस्ट करता है। आज की डेट मतलब सितंबर 2023 का। और इसका मार्च 2018 में जो बेस था वो 100 था। मार्च 2018 में यहां पर जो है वो यहां पर जो बेस था उसका 100 था और सितंबर 2023 में 418.77 था। ये इसके अंदर डीपीआई के बारे में आई है। अब सर डीपीआई होता क्या है, डिजिटल पेमेंट इंडेक्स से निकाला कैसे सर, 100 का 413 बन 418 बना कैसे, ये तो चलो याद कर लिया, लेकिन बना कैसे, ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके लिए इन्होंने पिछली कोई गाइडलाइन दे रखी है, उसके ऊपर चलते हैं। जनवरी 1 2021 की गाइडलाइन है, देखते हैं इसके अंदर है वो चीज।
हाँ है, बिल्कुल है, क्यों नहीं है। देखो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने आरबीआई डिजिटल पेमेंट इंडेक्स जारी किया। डिजिटल पेमेंट इंडेक्स का मतलब सोचो, थोड़ा सा दिमाग लगाओ, यही होगा ना कि सर डिजिटल पेमेंट्स कितनी हो रही हैं। मान लीजिए 2018 में हम मान के चलते हैं कि सौ, सौ रुपए नहीं है वो, है ना, 100 यूनिट्स है, कुछ भी उन्होंने लगा लिया, ये 100 है, ये डिजिटल पेमेंट्स हो रही हैं, इतनी वैल्यू की हो रही हैं। आज की डेट में 418 जितनी भी थी वो, है ना, जो भी 400 मान लीजिए, 400 यानी कि 4 गुना बढ़ गई है डिजिटल पेमेंट्स। सिंपल सरल भाषा में हम तो ये कह सकते हैं ना कि पहले कोई चीज 1 थी, आज वो 4 हो गई है, 4 टाइम्स बढ़ गई है, यानी कि डिजिटल पेमेंट इंडेक्स है, यानी डिजिटल पेमेंट्स जो हैं, जो ऑनलाइन हम पेमेंट्स करते हैं, पहले हम 2018 में इतनी ज्यादा नहीं करते, लेकिन फिर उसके बाद कोविड, कोविड आया, वो डीमोनेटाइजेशन हुआ और उसकी वजह से आज की डेट में वो डिजिटल पेमेंट का ग्राफ जो है 4 गुना बढ़ गया। सिंपल सरल भाषा में तो हम ग्राफ को देखकर ये बोल सकते हैं, ठीक है। लेकिन इन्होंने यहां पर उसके कुछ पैरामीटर्स दिए हैं कि हम भाई साहब ऐसा नहीं है हवा में बात नहीं करते, हम कुछ पैरामीटर्स के, जिसमें उन्होंने ये कहा है कि पेमेंट अनेबलर्स में के बेस पर हम 25% इसके अंदर निकालते हैं, पेमेंट अनेबलर्स, पेमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर के बेस पर, payment infrastructure supply side, payment performance, consumer centricity 5%, ये वेटेज देकर हम डीपीआई निकालते हैं। अब सर ये क्या है, पेमेंट अनेबलर्स क्या है, पेमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर क्या है, ये डिमांड साइड सप्लाई साइड क्या है, इसके बारे में भी पैरामीटर जो है major sub parameter under each parameter are available here. लो यहां पर मिलेगा, पक्की बात है। क्या खुला, पीडीएफ खुली है तो क्या मिलेगा इस पीडीएफ में, खुल जा। अरे क्या बात है, मस्त चीज मिली है, यही तो चाहिए था। लो अब समझ में आया कि डिजिटल पेमेंट इंडेक्स उन्होंने 100 का 400 क्यों किया, किस बेस पर किया, कि उन्होंने असेसमेंट किया हर एक पैरामीटर को। उन्होंने पेमेंट अनेबलर पैरामीटर को निकाला, पेमेंट अनेबलर में इंटरनेट मोबाइल, इंटरनेट बैंकिंग कितने यूज कर रहे हैं, mobile banking, Aadhaar bank account क्या है, आधार लिंकेज, पार्टिसिपेंट्स, मर्चेंट्स का पूछा गया। पेमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर डिमांड साइड में debit card, credit card, prepaid payment instrument जो मैंने अभी क्लास स्टार्ट करते हुए बताया था, customer registered, FASTag, payment infrastructure supply side, bank की ब्रांचेस कैसे कर रही हैं, कितनी बढ़ रही हैं, बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट कितने बढ़ रहे हैं, एटीएम क्या बढ़ रहा है, POS terminal, QR code, intermediaries, payment performance में digital payment system, digital payment system volume wise, value wise कितना बढ़ रहा है, unique users, paper clearing, currency, cash withdrawal कितने हो रहे हैं, कंज्यूमर सेंट्रिसिटी, फ्रॉड वोरड, ये सब चीजें। तो इन सब चीजों का मिश्रण करने के बाद और इन सब चीजों के महत्वता देने के बाद, वेट का मतलब महत्वता है कि इतनी चीज के इतना हमने फैक्टर लिया है, 25% लिया है, 10% लिया है, 15% इसमें लिया है, 45% लिया और 5% इसका फैक्टर लेने के बाद हमने अपनी कैलकुलेशन की, हमने स्टैटिस्टिक्स बनाया और उस स्टैटिस्टिक्स को हमने यहां पर डिस्प्ले किया जो कि मार्च 2018 में 100 था और उस स्टैटिस्टिक की आज की डेट में वैल्यू सितंबर की 418.77 आती हुई नजर आ रही है। डन।
समझ गए? डीपीआई। आई होप सो कि जिसका भी वो क्वेश्चन था, जिसका भी वो कमेंट था, मैंने एक दो दिन पहले पढ़ा था कि सर ये क्या होता है उसके बारे में बता दो, तो आई होप सो कि अब क्लियर हो गया होगा। तो ये वाला ज़रूर याद कर लेना और साथ में वेट्स ज़रूर याद रख लेना, कितना कितना वेट है ना, पच्चीस परसेंट पंद्रह, अच्छा क्वेश्चन बन सकता है वेटेज का भी। और ये वाला भी under the payment and labour which is not the following, मतलब कुछ ऐसा क्वेश्चन। ठीक है, कैसे लगा सेशन एक बार बता दो कमेंट सेक्शन में यार, बताओ जरा, है ना। और बाकी कमेंट्स इसके बाद भी करने हैं, सेशन एंड होने के बाद भी कमेंट करने हैं भाई बंधु, है ना। और सुबह आप आते ही हो, कोई भी कोर्स आपको परचेज करना है सबके एक्सक्लूसिव Subscription available है। JAIIB/DB&F मुझसे पढ़ना है उसके लिए आपको एक्सक्लूसिव Subscription है। अगर आप मेरे अच्छा RBI Corner के क्विजेज लगा रहे हो ना, पिछले क्विजेज available है, ठीक है। RBI Corner के क्विजेज कहाँ पर available है? Crossword Package के अंदर, ठीक है। तो crossword क्या है? Crossword PDF plus quizzes course है उसको। और अगर आप लोग मेरा CURRENT AFFAIRS का और Video Courses का एक्सेस चाहिए जिसमें वीकली सेशंस कंडक्ट कराता हूँ, बैंकिंग अवेयरनेस आपको स्टैटिक वाली जो कराता हूँ सारी की सारी वो चाहिए, तो फिर वो मेरा मेरा कोर्स available है, वो कोर्स आप परचेज कर सकते हो। मेरा ये वाला, ठीक है, ये वाला कोर्स available है, इस कोर्स को परचेज कर लेना। इसका लिंक विंक सारे डिस्क्रिप्शन में आपके लगे हुए हैं, ठीक है। ये कोड है, कूपन लगा के और कम हो जाएगा। इसके अंदर Crossword Package इंक्लूडेड रहता है, ठीक है, ओके। शाहरुख खान की पिक्चर थी काल, क्या पढ़ा है सर kapil kathpal, <laughs> अरे यार, ठीक है, okay. Any other thing, any other query? I don't think अब क्वेरी क्वेरी लेने का टाइम बचा नहीं है। बाकी जरूर बताना कमेंट सेक्शन में, एक बार एंड कर देना स्ट्रीम मुझे, और सेशन एंड करने के बाद ज़रूर आपका वेट रहेगा आपके कमेंट्स का, बड़े प्यारे प्यारे कमेंट्स का। क्या क्या सीखा ये ज़रूर बताना, आज कितनी टर्म सीखी, एक एक चीज़ कैसे कैसे क्या क्या चीज़ें सीखी, यही चीज़ें ज़िंदगी भर काम आएंगी। मैं हमेशा कहता हूँ।